Hello everyone, welcome to ExamQuest. ये हमारे Biology का मैराथन सेशन है जिसके हैंड रिटन notes आप हमारे Telegram Channel से डाउनलोड कर सकते हैं। ये हैंड रिटन notes हमने नाइन्थ और टेंथ क्लास की एनसीईआरटीज़ को रेफर करके बनाया गया है। हमारा जो इस लेक्चर का, इस मैराथन सेशन का मोटिव है, वो मोटिव, पहला मोटिव ये है कि मेजॉरिटी जो चीज़ें हैं Biology की, वो चीज़ें आपको ये लेक्चर देखने से ही याद हो जाएं। तो बार-बार चीज़ों की मैं रिपीटिशन करूंगा ताकि वो चीज़ें आपके मन के अंदर बैठ जाएं। जो हमने लेक्चर को फॉर्मेट रखा है वो ऐसे नहीं रखा कि नाइन्थ और टेंथ में जैसे चैप्टर्स थे हम वैसे ही कवर करें। हमने फॉर्मेट इंपॉर्टेंस के अकॉर्डिंग रखा है। जो चीज़ें जितनी इंपॉर्टेंट है हमने उसको उतना पहले कवर किया है। जैसे जैसे इंपॉर्टेंस कम होती गई है हम उन चीज़ों को पीछे की तरफ कवर करते गए हैं। लेकिन आप कोशिश यही कीजिएगा कि आप ये पूरी वीडियो देखें। अगर आप इस वीडियो को दो बार देख लेते हैं और फिर उसके बाद सिर्फ हमारे notes को ही पढ़ते रहते हैं तो आपका Biology को लेके जो ज़्यादातर डर है वो यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। दूसरा जो हमारा मोटिव है वो मोटिव इसी बात से है कि Biology को सुनते ही आर्ट्स और कॉमर्स के बच्चे या फिर जिन्होंने बायो नहीं पढ़ी थी उनके मन में डर बैठ जाता है कि Biology कैसे होगी। तो Biology को हम कहानी के माध्यम से एक सिंपल लैंग्वेज में समझा रहे हैं ताकि आपको चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा याद हो जाएं। एक चीज़ जो हम यहाँ पे पहले डिस्क्लेमर देना चाहते हैं वो डिस्क्लेमर ये है कि जो हमारे ये notes हैं ये हम मान के चल रहे हैं कि अस्सी परसेंट तक आपके सिलेबस को कवर कर लेते हैं। हो सकता है उससे ज़्यादा भी हो, लेकिन हम इसको यही मानेंगे कि पिचहत्तर से अस्सी परसेंट आपका सिलेबस हमारे इन वीडियो से कवर हो जाएगा। लेकिन अगर आप इसकी फुल कवरेज करना चाहते हैं तो लूसेंट, जो जनरल नॉलेज की लूसेंट आती है, उसमें साइंस सेक्शन में आप Biology को एक बारी पढ़ सकते हैं। ये पढ़ना आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा क्योंकि ऐसे बहुत सारे फैक्ट होते हैं जो कि हैंड रिटन notes के अंदर नहीं लिखे जाते। हैंड रिटन notes बेसिकली आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने में, चीज़ें काम कैसे कर रही हैं इसके ऊपर फोकस करता है, और hand written notes most important चीज़ों को कवर करता है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होती पर आपको वो पता होनी चाहिए। तो उन चीज़ों के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप पहले बहुत जल्दी से ये मैराथन सेशन अच्छे से कर लें। पहला आपका कोशिश यही होनी चाहिए कि हमारे notes को आप अच्छे से रट डालें। उसके बाद आप लूसेंट की Biology की बुक को लेके बैठेंगे और आप उसको पढ़ेंगे। आप देखेंगे कि इसको पढ़ना बहुत ईजी हो रहा है क्योंकि ज़्यादातर चीज़ें आपको याद हो जाएंगी। इसमें भी आप सिर्फ एक दो रीडिंग करेंगे लूसेंट की और आपका Biology का सेक्शन यहाँ पे पूरा हो जाएगा। तो इसी के साथ हम अपने मैराथन सेशन को, Biology के मैराथन सेशन को स्टार्ट करते हैं। Biology के अंदर जो हमें पहला चैप्टर करना है उसका नाम है the cell. सेल की स्टडी को साइटोलॉजी कहा जाता है और सेल को सबसे पहली बार रॉबर्ट हुक ने डिस्कवर किया था। ये आप एक बार डेफिनेशन देख लेना, नाम यहाँ पे याद रखने की जरूरत नहीं है, बस एक दो बार देख लेना इसको। देखिए, हम अगर अपने ह्यूमन बॉडी की बात करें तो हमारी ह्यूमन बॉडी ढेर सारे फंक्शंस कर रही है। आप उन फंक्शंस को खुद आइडेंटिफाई कर सकते हैं। कैसा फंक्शन है, आपने खाना खाया, उसको डाइजेस्ट करना है। डाइजेस्ट करने के बाद जो वेस्ट बनेगा उस वेस्ट को एक्सक्रीट करना है, अपने शरीर से निकालना है। फिर आप रेस्पिरेशन कर रहे हैं, रेस्पिरेशन का एक सिस्टम बना हुआ है।
आपकी बॉडी को सीधा रखने के लिए आपके अंदर हड्डियों का एक स्केलेटल सिस्टम बना हुआ है। तो इस तरह के ढेर सारे आपके बॉडी के अंदर सिस्टम्स हैं और ये जो सिस्टम है ये अलग-अलग फंक्शंस कर रहे हैं। ये जितने भी सिस्टम की अगर हम बात करें, अगर मैं बात करता हूँ रेस्पिरेशन की, तो रेस्पिरेशन के अंदर आप सबने देखा होगा कि आपकी नोज इन्वॉल्व है, आपकी लंग्स इन्वॉल्व हैं। तो इस तरह से आपके जो रेस्पिरेशन है इसके अंदर ढेर सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं। आप कह सकते हैं कि हर एक सिस्टम जो है, जैसे रेस्पिरेशन सिस्टम की बात की है, हर एक सिस्टम को चलाने के लिए हमें ऑर्गन्स चाहिए होते हैं, ठीक है। ऑर्गन्स का अपना एक स्पेसिफिक फंक्शन होता है, जैसे लंग्स का अपना एक काम होगा, नोज का अपना एक काम होगा। लंग्स के काम को नोज नहीं कर सकती और नोज के काम को लंग्स नहीं कर सकते। तो सिस्टम को चलाने के लिए ढेर सारे ऑर्गन्स चाहिए होते हैं और ये जो ऑर्गन्स है ये स्पेसिफिक फंक्शंस परफॉर्म कर रहे हैं और हर एक ऑर्गन किसी ना किसी टिश्यू से मिलके बना होता है। टिश्यूज आते हैं साथ में और वो एक ऑर्गन को बना देते हैं। ये जो टिश्यूज होते हैं ये टिश्यूज सेल्स से मिलके बने होते हैं। तो हमारी बॉडी के अंदर ढेर सारे सेल्स होते हैं। तो कुछ सेल ऐसे होते हैं जिनका एक डेफिनेट फंक्शन होता है, वो इकट्ठे होते हैं और वो इकट्ठे होकर एक टिश्यू बना देते हैं। और मान लीजिए इस टिश्यू का मैंने एग्जांपल ले लिया, मसल टिश्यू बना दिया, मसल का एक टिश्यू बना दिया। अब ढेर सारी मसल्स जो हैं वो इकट्ठी होके कोई ना कोई ऑर्गन बना देंगी और ये जो ऑर्गन है, ढेर सारे ऑर्गन मिलके कोई ना कोई सिस्टम बना देंगे। हो सकता है हमारा स्केलेटल सिस्टम बने, हो सकता है हमारा रेस्पिरेशन सिस्टम बने, हो सकता है हमारा नर्वस सिस्टम बने। नर्वस सिस्टम जैसे जिसमें ब्रेन इन्वॉल्व होता है, सोचने की चीज़ें होती हैं। तो बेसिकली मैंने क्या कहना चाह रहा हूँ अपने इस एग्जाम्पल के माध्यम से, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हर एक चीज़ सेल से बनी होती है। ढेर सारे सेल्स मिलके टिश्यूज बनाते हैं, ढेर सारे टिश्यूज मिलके ऑर्गन्स बनाते हैं और ढेर सारे ऑर्गन्स मिलके कोई ना कोई सिस्टम बनाते हैं। और हमारा बॉडी ढेर सारे सिस्टम से ही बना हुआ है, जैसे digestive system, respiratory system, nervous system. तो ढेर सारे सिस्टम से हमारा शरीर बना हुआ है। तो जो पहला चैप्टर है उसके अंदर हम सेल के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए हर एक चीज की शुरुआत कहाँ से हो रही है, सेल बना, सेल से टिश्यू, टिश्यू से आपके ऑर्गन, ऑर्गन से सिस्टम। तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि हमारी लाइफ का जो बेसिक, जो फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ है वो क्या हो जाएगी, वो सेल हो जाएगी। तो सेल को रॉबर्ट हुक ने सबसे पहली बार डिस्कवर किया और उसके ऊपर स्टडी चालू हो गई। स्टडी करते गए तो हमें सेल की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स पता चली, कुछ बातें पता चली, उन बातों के बेसिस पे हमने सेल की theory बना दी। सेल theory क्या कहता है? सेल theory ये कहता है कि हर एक ऑर्गेनिज्म सेल से मिलके बना है। या तो वो ऑर्गेनिज्म एक सिंगल सेल से मिलके बना होगा या एक से ज्यादा सेल से मिलके बना होगा। तो जो ऑर्गेनिज्म एक सिंगल सेल से मिलके बना होता है उसको हम यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म कह देते हैं, और जो ऑर्गेनिज्म ढेर सारे सेल्स से मिलके बना हुआ है उसको हम मल्टी सेलुलर कह देते हैं।
ठीक है, तो पहली थ्योरी क्या हो गई कि हर एक ऑर्गेनिज्म सेल से ही बना हुआ है, या तो एक सिंगल सेल से बना होगा या ढेर सारे सेल से बना होगा। हर एक सेल किसी ना किसी प्री एग्जिस्टिंग सेल से ही बनता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि पहले एक सेल एग्जिस्ट करता है, ये सेल डिवाइड होता है, ये सेल डिवाइड होता है और मान लीजिए दो नए सेल बन गए, पर ये जो दो नए सेल बने हैं ये पूरी तरह नए नहीं है। क्यों? क्योंकि ये एक पुराने सेल से निकल के आए हैं। फिर ये वाले जो सेल बने हैं ये दोबारा डिवाइड होंगे, ये डिवाइड हुए और फिर से कुछ सेल बन गए, फिर जो सेल बने हैं वो डिवाइड होंगे। ठीक है, तो इस तरह करके शरीर के अंदर सेल की जो संख्या है वो इंक्रीज होती जाती है, लेकिन हर एक सेल किसी ना किसी पुराने सेल से ही बना होता है, किसी ना किसी पुराने सेल से बना होता है। यानी कि अगर हम बच्चे की भी बात करें तो बच्चे को बनाने में भी एक सेल लगता है जिसको स्पर्म सेल कहा जाता है, वो भी एक तरह का सेल है। तो जो सेल है एक ही सेल से आपके आगे के सेल बनते जाते हैं। तो सेल थ्योरी में दूसरा पार्ट क्या कहता है कि हर एक जो भी सेल एग्जिस्ट कर रहा है आज की डेट में वो किसी ना किसी पुराने सेल से मिलके बना है। ठीक है, ऑर्गेनिज्म जो है वो दो तरह के होते हैं, यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के एग्जाम्पल हो गए अमीबा, बैक्टीरिया और क्लेमिडोमोनास। इसके अंदर आपको मैंने क्या बताया, मैंने आपको एग्जांपल दिया हमारे शरीर का। हमारे शरीर में डाइजेस्टिव सिस्टम का एक अलग सिस्टम बना है जिसमें अलग ऑर्गन है। ठीक है, रेस्पिरेटरी सिस्टम का एक अलग सिस्टम है जिसमें नोज भी आएगी, आपके लंग्स भी आएंगे। एक्सक्रीटरी सिस्टम में आपकी किडनी आ जाएंगी। ठीक है, तो आपके अलग अलग सिस्टम है जो अलग अलग फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं। तो जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं उसके अंदर अलग अलग सेल अलग अलग फंक्शन परफॉर्म कर रहा होता है। लेकिन जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है इसके अंदर तो एक ही सेल है, इसके अंदर सिंगल सेल होता है। तो इसके अंदर डाइजेशन कौन कर रहा है? यही सेल कर रहा होगा। एक्सक्रीशन कौन कर रहा है? यही सेल करेगा। इसके अंदर सांस लेने का काम कौन कर रहा है? यही सेल कर रहा है। तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में हर एक फंक्शन वो सिंगल सेल जो एग्जिस्ट करता है वही परफॉर्म करता रहता है। तो ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, जो सेल्स हैं, cell fundamental unit of life है, बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ है। ढेर सारे सेल जिनका एक कॉमन ओरिजिन होगा और जो एक स्पेसिफिक फंक्शन कर रहे होंगे, वो सारे के सारे मिलके टिश्यू सेल टिश्यूज बना देंगे। ढेर सारे टिश्यूज मिलके ऑर्गन्स बना देंगे और ढेर सारे ऑर्गन्स मिलके सिस्टम बना देंगे। यानी कि मान लीजिए आपके शरीर में ये सारे सेल हैं, इन सेल में से ये सारे सेल सिमिलर काम करते हैं तो ये एक टिश्यू बना देंगे। ये वाले सेल इनका अपना एक कोई काम है तो ये अपना अलग टिश्यू बना लेंगे। ठीक है, ये टिश्यू से कोई और ऑर्गन बनेंगे, इस टिश्यू से कोई और ऑर्गन बनेंगे। तो इस तरह से हमारा जो है बॉडी बनती है। सबसे छोटा सेल जो है उसको बैक्टीरिया सेल कहा जाता है। बैक्टीरिया का सेल सबसे छोटा होता है और सबसे लार्जेस्ट सेल जो अभी तक मिला है वो ऑस्ट्रिच के अंडे में जो योक वाला हिस्सा होता है वो सबसे लार्जेस्ट सेल पाया गया है।
अब सेल को डिवीजन के बेसिस पे ही हमने तीन पार्ट में डिवाइड कर रखा है। देखिए, पहले एक सेल था, इस सेल का अपना कोई फंक्शन नहीं है, इसका कोई स्पेसिफिक फंक्शन नहीं है। इसका काम क्या है, इसका स्पेसिफिक फंक्शन नहीं है तो इसका काम क्या है, ये डिवाइड होता है, ये डिवाइड होता है और अलग अलग सेल बनाता है। और ये जो सेल आए हैं, इन सेल का अपना एक स्पेसिफिक फंक्शन होता है, ठीक है। ये सेल क्या काम कर रहा है, ये कोई भी काम नहीं कर रहा है, ये सिर्फ डिवाइड हो जाता है। सेल का डिवाइड होना बहुत ही नेचुरल चीज है, उसको काम नहीं मान सकते आप, ठीक है। लगभग हर सेल डिवाइड होता है, ठीक। तो ये वाला जो सेल है, जहां से हमने ए सेल कह देते हैं इसको, ये सेल का कोई काम नहीं है, ये सिर्फ बैठे बैठे डिवाइड होता जा रहा है। ये डिवाइड होता है तो अलग सेल बनते हैं, और जो अब ये नए सेल बने हैं, इन सेल का कोई ना कोई स्पेसिफिक फंक्शन होगा, ठीक है। तो जो सेल जिसका कोई स्पेसिफिक फंक्शन नहीं है, जो सिर्फ जो सिर्फ डिवीजन कर सकता है, उस सेल को कहा जाता है अनडिफरेंशिएटेड सेल। तो अगर मैं इस सेल की बात करूं, ये एक अनडिफरेंशिएटेड सेल है। जब ये डिवाइड होके इसने नए सेल्स को जन्म दे दिया और ये नए सेल अपना एक स्पेशल फंक्शन करने लग गए, ठीक है, अपना एक डेफिनेट फंक्शन करने लग गए, तो उसको कह दिया जाता है डिफरेंशिएटेड सेल्स। अब मान लीजिए कुछ सेल इसमें से अजीब तरीके के निकले, ठीक है, इसने डिवाइड होके ये ढेर सारे सेल बना रखे हैं मान लीजिए। अब इसके अंदर एक सेल बहुत ही अजीब निकला, सी सेल मान लेते हैं। ये सी सेल क्या कहता है, ये कहता है कि मेरा अपना स्पेसिफिक फंक्शन तो है, पर जब मेरा मन करेगा मैं दोबारा से अपनी पुरानी अवस्था में एक ही स्टेज पे पहुंच जाऊंगा, तब मेरा कोई स्पेसिफिक फंक्शन नहीं रहेगा, मैं सिर्फ अपने आप को डिवाइड करके नए सेल बनाने लगूंगा। तो ऐसे सेल जो कि अभी तो स्पेसिफिक फंक्शन कर रहे हैं, यानी कि अभी वो डिफरेंशिएटेड सेल है, लेकिन वो कभी भी रिवर्ट कर सकता है, वापस जा सकता है अपनी इस वाली पोजीशन में, अनडिफरेंशिएटेड पोजीशन में, उसको डी डिफरेंशिएटेड सेल कहा जाता है। तो बेसिकली क्या है, एक आपका इंसान के शरीर के अंदर एक सेल होता है, स्टेम सेल, ठीक है, जो कि प्लेसेंटा के अंदर भी पाया जाता है, इसीलिए प्लेसेंटा को सेव करने की आज की डेट में लोग कोशिश करते हैं। तो ये स्टेम सेल क्या करता है, इसका काम होता है कि ये अपने आप को डिवाइड कर ले अलग अलग तरह के सेल में, और ये जो सेल है ये अलग अलग आगे जाके ऑर्गन बना देगा, ठीक है। तो अभी हमें क्या चाहिए होता है, अगर हमें कोई ऑर्गन चाहिए तो हम इंतजार करते हैं कि कोई और आदमी अपने ऑर्गन को डोनेट करेगा तो हमें वो ऑर्गन मिल जाएगा। मान लीजिए अगर विज्ञान इतनी तरक्की कर ले, साइंस इतनी तरक्की कर ले कि हम अपने स्टेम सेल को स्टेम सेल को कंट्रोल करके ऑर्गन्स उगा सकें, ठीक है। हमारे प्लेसेंटा के अंदर जब बेबी बॉर्न होता है तब स्टेम सेल होता है, अगर हम उसको सेव करके लैब के अंदर ही ऑर्गन को उगा लें तो हमें इस डोनर की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, बड़े आराम से ये काम हो जाएगा, है ना। तो ये जो स्टेम सेल है, ये इसका काम क्या है, इसका काम है कि मैं सिर्फ डिवाइड होके अलग अलग सेल बना दूंगा। तो ये जो स्टेम सेल है ये आपका अनडिफरेंशिएटेड सेल होता है, अनडिफरेंशिएटेड सेल होता है, ये डिवाइड होके अलग अलग तरह के सेल बना लेता है और इन सेल का अपना अपना कोई काम होता है। तो ये जिनका अपना अपना कोई काम होता है उनको डिफरेंशिएटेड सेल कह देते हैं। अब इन डिफरेंशिएटेड सेल में से अगर कोई सेल मनमौजी निकल आया और उसने कहा कि भाई मेरा अभी तो अपना अलग काम है, पर मैं कभी भी कभी भी स्टेम सेल बन जाऊंगा, स्टेम सेल बन जाऊंगा और स्टेम सेल बन के अब मैं स्टेम सेल का काम करने लगूंगा। तो ऐसे सेल को हम क्या कह देते हैं, डी डिफरेंशिएटेड सेल, ठीक है। अभी इसके ऊपर, स्टेम सेल के ऊपर बहुत ज़्यादा रिसर्च हो रही है। अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे होंगे तो आप देख रहे होंगे, हम यही कोशिश कर रहे हैं, हम डी डिफरेंशिएटेड सेल बनाने की काफ़ी कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। पर हमारे स्कोप से हमें ज़्यादा उसको जानने की ज़रूरत नहीं है अपने पेपर के लिए। तो आप सिर्फ इतना याद कर लीजिए कि डिफरेंशिएटेड सेल कौन से हैं, अनडिफरेंशिएटेड कौन से और डी डिफरेंशिएटेड कौन से होते हैं। आई होप आपको याद हो गया होगा। सेल चाहे किसी भी तरह का हो, किसी भी तरह का सेल हो, उसके अंदर तीन चीजें हमेशा पाई जाती हैं। वो तीन चीजें क्या हैं? तीन चीजें ये हैं कि एक आउटर कवरिंग होगी, एक आउटर कवरिंग होगी और इस आउटर कवरिंग के अंदर एक लिक्विड सा, एक जेली टाइप का, जिसने भी जेली खाई है वो उस जेली को याद कर लें, यहाँ पे एक जेली टाइप का लिक्विड इसके अंदर भरा होगा। तो एक आउटर मेम्ब्रेन है जिसके अंदर ये जेली भरी होगी। आप इसको एक गुब्बारा समझ लीजिए, समझ लीजिए कि ये एक बलून है, इस बलून के अंदर हमने ढेर सारी जेली को ठूस ठूस के भर दिया है। तो हर एक सेल के अंदर एक तो ये आउटर कवरिंग होगी। इस आउटर कवरिंग को हम क्या कहेंगे? इस आउटर कवरिंग को कहा जाता है सेल मेम्ब्रेन या फिर प्लाज्मा मेम्ब्रेन, कोई भी नाम आप इसको दे सकते हैं, ठीक है। तो हर एक सेल के अंदर एक तो ये आउटर कवरिंग होगी, अंदर की जेली जैसी लिक्विड होगी और इस जेली जैसे लिक्विड के अंदर आपका जेनेटिक मटेरियल पड़ा होगा। तो ये तीन चीजें हर एक सेल के अंदर पाई जाती हैं, ठीक है। तो कुछ सेल ऐसे होते हैं जहां पे ये चीजें बिल्कुल ऐसे ही पड़ी रहती हैं, यानी कि एक ऐसे कवरिंग है, ये कवरिंग है, इस कवरिंग के अंदर ये लिक्विड भरा हुआ है और इसी के अंदर ऐसे ही हमने जेनेटिक मटेरियल को सस्पेंड कर दिया। तो ये जो है ये पुराने सेल होते थे, ये बहुत ही सिंपल सेल हैं, इसके अंदर ज्यादा कॉम्प्लिकेशन नहीं होती। ये बहुत पुराने सेल होते हैं और इनका नाम होता था प्रोकैरियोटिक सेल, ठीक है, प्रोकैरियोटिक सेल बहुत पुराने सेल होते हैं। आज की डेट में क्या ये पाए जाते हैं? आज की डेट में भी पाए जाते हैं। कहाँ पे पाए जाते हैं? ये यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स के अंदर ही पाए जाते हैं। मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म के अंदर कभी भी प्रोकैरियोटिक सेल नहीं होते हैं, ठीक है। तो इस सेल के अंदर आपको क्या याद करना है कि एक कवरिंग होगी जिसको हम सेल मेम्ब्रेन कह देंगे, अंदर जेली जैसी फिलिंग होगी और इसी जेली जैसी फिलिंग के अंदर जेनेटिक मटेरियल सस्पेंडेड पड़ा होगा। ये जो जेली जैसी फिलिंग होती है, इस जेली जैसी फिलिंग को साइटोप्लाज्म कहा जाता है, साइटोप्लाज्म कहा जाता है। ये जो जेनेटिक मटेरियल है इसको जेनेटिक मटेरियल ही कहेंगे। आउटर कवरिंग का नाम सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन। सेल मेम्ब्रेन का काम क्या है? देखिए, मान लीजिए मैंने सेल निकाल के किसी टेबल पे रख दिया है, ये टेबल के ऊपर मैंने सेल निकाल के रख दिया, तो इस सेल के चारों तरफ जो भी एनवायरनमेंट है इसको कहा जाएगा कि ये इसका एनवायरनमेंट है। इस एनवायरनमेंट के अंदर ढेर सारी चीजें होंगी और ये सेल है, इस सेल के अंदर ये जेली जैसी फिलिंग है और अंदर जेनेटिक मटेरियल है। तो ये जो आउटर कवरिंग है, आउटर कवरिंग का जो काम होता है, इसका काम होता है सेमी परमिएबल, सेमी परमिएबल होती है ये, यानी कि इस सेल को अगर अपने एनवायरनमेंट से कोई चीज चाहिए होगी तो उसको अंदर आने देगा, अगर कोई चीज नहीं चाहिए होगी तो उसको वहीं पर रोक लेगा। यानी कि वो क्या कह रहा है, परमिएबल का मतलब होता है अंदर आने दे रहा है, ठीक है। तो वो क्या कर रहा है, वो सेमी परमिएबल है, यानी कि सबको नहीं आने देता, जो उसको लगता है कि हाँ ये आ जाए सिर्फ उसको आने देता है, बाकियों की एंट्री रोक देता है। सेल के अंदर का जो सामान है, सेल के अंदर का जो सामान है उसमें अगर कोई सामान वेस्ट प्रोडक्ट होता है तो उसको वो अपने सेल से बाहर निकाल देता है। जो सामान उसके लिए वेस्ट नहीं होता, उसको चाहिए होता है, उसको अंदर ही कैद करके रखता है। तो ये जो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है, इसका काम क्या है, जो सामान चाहिए उसको अंदर आने देगा, बाकियों को नहीं आने देगा। जो सामान अंदर इसके शरीर के अंदर वेस्ट लग रहा है, इसके अंदर जेली के अंदर वेस्ट लग रहा है, उसको निकाल देगा, बाकी सामान को अंदर भरे रखेगा। तो सेल मेम्ब्रेन का क्या नेचर होता है, सेमी परमिएबल नेचर होता है। तो ये बहुत ही सिंपल से प्रिमिटिव, प्रिमिटिव सेल होते हैं। इसके अंदर मैंने क्या बताया कि एक आउटर कवरिंग है, लिक्विड जैसी फिलिंग है, और यहीं पे ही जेली जैसी चीज हमने पड़ी डाल दी है इसके अंदर। जेनेटिक मटेरियल इस जेली के अंदर ही पड़ा हुआ है। इसके अंदर जो ये जेनेटिक मटेरियल है ये किसी चीज, किसी और बक्से से कवर नहीं होता। आप ऐसे इमेजिन करिए कि एक बड़ा बक्सा है, बड़े बक्से के अंदर एक छोटा बक्सा है। तो ये जो सेल है इसके अंदर सिर्फ ये बड़ा बक्सा है और इस बड़े बक्से के अंदर ही सारा सामान हमने ठूंस के भर दिया है, ठीक है। तो ये वाले जो बक्स, ये वाला जो सिस्टम होता है जिसके अंदर अंदर कोई भी छोटा बक्सा नहीं होता, उसको कहा जाता है कि इसके अंदर ट्रू न्यूक्लियस नहीं है। इसके अंदर जेनेटिक मटेरियल है, पर वो जेनेटिक मटेरियल जेली के अंदर ही पड़ा हुआ है, वो किसी और बक्से के अंदर कैद नहीं कर रखा। तो इसमें क्या कह देते हैं हम, इसको कह देते हैं कि इसके अंदर ट्रू न्यूक्लियस एब्सेंट है, यानी कि जो जेनेटिक मटेरियल है उसको हमने किसी बक्से में बंद नहीं किया, यानी कि एक और मेम्ब्रेन यूज करके उस मेम्ब्रेन के अंदर नहीं डाला। ये आपको अब और क्लियर हो जाएगा जब आप पढ़ेंगे यूकैरियोटिक सेल के बारे में। यूकैरियोटिक सेल क्या होते हैं? इस सेल के अंदर भी तीन चीजें तो जरूर होंगी। एक तो आपकी सेल मेम्ब्रेन, जिसका काम क्या है, एनवायरमेंट से अच्छी चीज है तो अंदर आने देगा, नहीं तो नहीं आने देगा। सेल के अंदर कोई खराब चीज पड़ी है तो उसको बाहर निकाल देगा, वरना उसको बाहर नहीं जाने देगा। तो ये एक सेल मेम्ब्रेन होती है सबसे टॉप पे। फिर इसके बिल्कुल बीचों बीच में एक और बक्सा होता है, यानी कि एक और मेम्ब्रेन होती है, एक और मेम्ब्रेन होती है, ठीक है, मैं इसको बक्सा कहूंगा, ठीक है। इस बक्से के अंदर एक और बक्सा होता है और जो हमारा जेनेटिक मटेरियल है वो जेनेटिक मटेरियल इस दूसरे बक्से के अंदर रखा होता है, ठीक है। ये जो सेल मेम्ब्रेन, एक और मेम्ब्रेन हमने बना रखी है, ये वाला जो पूरा हिस्सा है इसको कहा जाता है न्यूक्लियस। कैसा न्यूक्लियस? True nucleus. तो जो यूकैरियोटिक सेल होते हैं उसके अंदर ट्रू न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। ये बहुत ही एडवांस्ड होता है और कंप्लीट होता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि एक तो सेल मेम्ब्रेन है, फिर ये जेली लायक यहाँ पे पूरे में जेली लायक चीज पड़ी होगी। इस जेली लाइक चीज का मैंने आपको नाम क्या बताया था? साइटोप्लाज्म।
ठीक है, तो इसके अंदर साइटोप्लाज्म होगा। फिर एक बक्सा होगा, बक्सा यानी कि एक और मेम्ब्रेन होगी, जिस मेम्ब्रेन के अंदर ट्रू न्यूक्लियस है ये, इसके अंदर आपका जेनेटिक मटेरियल पड़ा होगा, जेनेटिक मटेरियल पड़ा होगा। इसके अलावा साइटोप्लाज्म के अंदर ढेर सारी और चीजें होंगी। इन सारी चीजों को हम कलेक्टिवली क्या कह देते हैं? ऑर्गेनेल। इन सबको हम ऑर्गेनेल कह देते हैं। ये जो ऑर्गेनेल है इसका कुछ और काम होगा, इसका कुछ और काम होगा, इसका कुछ और काम होगा। प्रोकैरियोटिक के अंदर आपको क्या ये ऑर्गेनेल दिख रहे थे? वो नहीं थे, ठीक है। तो ये एडवांस्ड होता है, कंप्लीट होता है। ये हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर यूकैरियोटिक ही मिलता है, सिवाय बैक्टीरिया के और ब्लू ग्रीन एल्गी के। तो बैक्टीरिया और ब्लू ग्रीन एल्गी में यूकैरियोटिक सेल क्यों नहीं मिलते? क्योंकि बैक्टीरिया और ब्लू ग्रीन एल्गी के अंदर प्रोकैरियोटिक सेल होते हैं, ठीक है। आपको याद रखना है कि यूकैरियोटिक सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया होता है, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट सिर्फ और सिर्फ प्लांट सेल में होता है, एनिमल सेल में नहीं होता। याद करने के लिए आप इतना याद करें, सिर्फ याद करने के लिए बता रहा हूं कि क्लोरोफिल, क्लोरोफिल किसमें होता है? प्लांट में होता है। तो क्लोरो के जैसा ही साउंड करने वाला क्लोरोप्लास्ट भी सिर्फ और सिर्फ प्लांट सेल के अंदर होगा, जानवरों के पास क्लोरोप्लास्ट नहीं होता है, ठीक है। यहाँ पे ढेर सारे ऑर्गेनेल्स पड़े हैं। तो अब देखिए ये सेल कैसा होता है। एक सेल मेम्ब्रेन है, इसके बीचों बीच एक और मेम्ब्रेन बनी होती है, यानी कि एक बक्सा है, उस बक्से के बीचों बीच एक और बक्सा है। इस बक्से के अंदर आपका जेनेटिक मटेरियल होता है। इस बक्से को तो हम न्यूक्लियस नाम दे देते हैं, ठीक है। इसके अलावा, इसके अलावा ढेर सारे और छोटे-छोटे बक्से इधर उधर पड़े रहते हैं, छोटे-छोटे बक्से इधर उधर पड़े रहते हैं, यानी कि ढेर सारी ऑर्गेनेल होते हैं और ये ऑर्गेनेल भी मेम्ब्रेन के अंदर पड़े होते हैं, ठीक है। ये साइटोप्लाज्म के अंदर ऐसे ही नहीं घूम रहे, ये किसी ना किसी और दूसरे बक्से के अंदर पड़े होते हैं। आप मेम्ब्रेन को बक्से से याद करेंगे, ठीक है। अब हम इन्हीं चीजों को देखते चलेंगे। उससे पहले मैं आपको एक कहानी बताऊंगा, ठीक है। इस कहानी से आपको चीजें याद हो जाएंगी। तो ये कहानी क्या है, देखिए, ढेर सारे ऑर्गेनेल होते हैं हर सेल के अंदर जिसका अपना एक यूनिक फंक्शन होता है, अपनी एक यूनिक जॉब होती है। सेल के बीचों बीच में सेंटर में न्यूक्लियस होता है। न्यूक्लियस जो है वो कंट्रोल सेंटर कहलाया जाता है। ये सेल, हर एक सेल का अपना एक न्यूक्लियस है और ये जो सेल है, ये सेल क्या काम करेगा और ये काम कैसे करेगा, ये कौन डिसाइड करता है? ये काम न्यूक्लियस डिसाइड करता है। न्यूक्लियस के अंदर होता है डीएनए। डीएनए होता है, डीएनए क्या होता है? न्यूक्लियस के अंदर डीएनए होता है जो कि जेनेटिक मटेरियल होता है। ये जो डीएनए है ये एक लंबे लंबे फाइबर जैसी स्ट्रैंड में होता है और उस स्ट्रैंड का नाम होता है क्रोमेटिन। क्रोमेटिन, ठीक है। न्यूक्लियस के अंदर डीएनए है और डीएनए किस फॉर्म में आपको मिलेगा? क्रोमेटिन की फॉर्म में आपको ये मिलेगा।
जब सेल डिवाइड होता है, मैंने क्या कहा था कि हर एक सेल जो है वो डिवाइड होकर नए सेल बनाता है, ठीक है, ये काम होता है, यानी कि सेल की डिवीजन हो रही होगी। तो ये भी सेल जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये सेल भी डिवाइड होगा। तो जब भी सेल की डिवीजन होनी होती है तो ये जो क्रोमेटिन है, ये क्रोमेटिन कंडेंस हो जाता है, जम जाता है, जम जाता है, थोड़ा सा टाइट हो जाता है, और कंडेंस होके ये क्या बना लेता है, ये बना लेता है क्रोमोसोम। क्रोमोसोम तो क्या कह सकते हैं हम, क्रोमोसोम के अंदर जेनेटिक मटेरियल होता है, ठीक है, एक सेगमेंट ऑफ डीएनए क्रोमोसोम के अंदर पहुंच जाता है। तो न्यूक्लियस के अंदर डीएनए, डीएनए किस फॉर्म में, क्रोमेटिन की फॉर्म में, क्रोमेटिन कंडेंस होता है तो वो क्रोमोसोम बन जाता है। तो मैंने न्यूक्लियस की बात की, न्यूक्लियस के अंदर मैंने आपको बताया डीएनए होता है, डीएनए किस फॉर्म में होगा, क्रोमेटिन की फॉर्म में होगा, क्रोमेटिन कंडेंस होकर क्रोमोसोम बनेगा। ऐसे ही न्यूक्लियस के अंदर एक और बक्सा होता है, और उस न्यूक्लियस के अंदर जो एक और बक्सा होता है उसका नाम होता है न्यूक्लियोलस, इसका नाम होता है न्यूक्लियोलस। न्यूक्लियोलस का काम क्या होता है, न्यूक्लियोलस का काम होता है राइबोसोम्स को बनाना, राइबोसोम्स को बनाना। तो न्यूक्लियस के अंदर आपको एक तो डीएनए मिलेगा और न्यूक्लियस के अंदर आपको न्यूक्लियोलस मिलेगा, न्यूक्लियोलस बनेगा, मिलेगा। और न्यूक्लियोलस क्या करता है, न्यूक्लियोलस जो है आपको राइबोसोम बना के देता है। राइबोसोम जो है वो होते हैं आजाद पक्षी। ये आजाद पक्षी न्यूक्लियस के अंदर नहीं रहना चाहते, ये बने हैं न्यूक्लियोलस के अंदर। ये न्यूक्लियोलस से निकलते हैं और फिर न्यूक्लियस से भी निकल जाते हैं, और न्यूक्लियस से निकल के कहाँ जाते हैं, ये आपका सेल है, सेल के अंदर न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियोलस। वो न्यूक्लियोलस से निकलेगा न्यूक्लियस में आएगा, न्यूक्लियस से निकलेगा कहाँ आ गया, वो आ गया साइटोप्लाज्म के अंदर। वो कहाँ पे आ गया, साइटोप्लाज्म के अंदर आ गया। तो न्यूक्लियोलस के अंदर राइबोसोम बनता है और वो राइबोसोम क्या करता है, न्यूक्लियोलस और न्यूक्लियस को छोड़ के एग्जिट कर जाता है और वो कहाँ पे आ जाता है, वो साइटोप्लाज्म में आ जाता है। अब ये जो राइबोसोम है, ये राइबोसोम भी दो तरह के होते हैं। ये क्या कहते हैं, कुछ राइबोसोम कहते हैं कि मैं तो बहुत ही आजाद हूं, मेरे को हमेशा फ्री रहना है, मेरे को फ्री रहना है। तो ये साइटोप्लाज्म के अंदर तैरते रहते हैं, साइटोप्लाज्म में ऐसे ही घूमते फिरते रहेंगे। कुछ ऐसे होते हैं जो बाहर निकले, उनका किसी के साथ अफेयर हुआ लेकिन उनका फिर दिल टूट गया, तो वो क्या कहते हैं कि भैया मेरे को अफेयर नहीं करना, मेरे को फ्री नहीं रहना है, ठीक है, अब मैं क्या करूंगा, मैं स्टेबल हो जाऊंगा, मैं किसी के साथ जुड़ के रहूंगा। तो वो क्या कहते हैं कि भाई हम कहाँ पे जुड़ के रहेंगे, हम ऐसे राइबोसोम हैं जो कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ जुड़ के रहेंगे, ठीक है। तो क्या हो रहा है, न्यूक्लियस के अंदर आपको डीएनए मिल रहा है, डीएनए क्रोमेटिन की फॉर्म में होता है, जो जब डिवीजन हो रही होती है तो वो कंडेंस होके क्रोमोसोम बनाता है, ठीक है। न्यूक्लियस के अंदर जो दूसरी चीज आपको मिल रही है वो है न्यूक्लियोलस। न्यूक्लियोलस राइबोसोम बनाते हैं और राइबोसोम बहुत ही फ्री होते हैं और वो बाहर निकल जाते हैं न्यूक्लियस के, और बाहर निकलने के बाद कुछ राइबोसोम हमेशा फ्री रहने की कोशिश करते हैं और वो साइटोप्लाज्म के अंदर फ्री में तैरते रहते हैं, ठीक है, ये किसी से जुड़े नहीं होते।
बाकी राइबोसोम जो होते हैं वो कहते हैं कि भाई हम तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हमें बहुत पसंद है, हम तो इसके साथ रहेंगे, वो जाके एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ जुड़ जाते हैं। अब सवाल आता है कि ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कुछ नहीं होता, ये एक तरह की ट्यूब होती है। अब भाई इस राइबोसोम को न्यूक्लियस से, न्यूक्लियोलस था, न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियोलस था, ये न्यूक्लियस से बाहर आना चाहता है तो क्या करता है, यहाँ पे ऐसे ऐसे ढेर सारी ट्यूब लगी हैं, वो उस ट्यूब के अंदर घुस जाता है और उस ट्यूब के रास्ते से बाहर निकल के आ जाता है। याद रखने के लिए बता रहा हूँ। तो ये जो ट्यूब होती है, ये ट्यूब होती है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी हम आगे देखेंगे, दो तरह की होती है, या तो रफ होगी, ठीक है। अब भाई शादी कर लिया, उसने क्या कहा था कि भाई पहले मेरा मैं फ्री रहता था और अफेयर करता रहता था जहां मेरा मन करता था, लेकिन फिर मेरा दिल टूट गया, तो अब मैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ शादी कर लेता हूँ। शादी करने के बाद या तो वो आदमी रफ निकलेगा, अब वो तो उसका नेचर जानता नहीं है ना राइबोप्लाज्म, तो या तो वो आदमी रफ निकलेगा या फिर वो स्मूथ निकलेगा, ठीक है। तो ये हम आगे देखेंगे। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ये सिर्फ याद करने के लिए बता रहा हूँ, असली में कोई अफेयर और वो सब नहीं हो रहा है, ठीक है। सारी लव मैरिज भी अच्छी है, सब कुछ अच्छा है, ठीक। तो ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो तरह के होते हैं। फिर अब क्या होता है, राइबोसोम निकल के आ गया। राइबोसोम का असली में काम होता क्या है, राइबोसोम करना क्या चाहता है अपनी जिंदगी में, ठीक है। वो हमेशा क्या फ्री रहना चाहता है, उसका मकसद क्या था? राइबोसोम का मकसद था, राइबोसोम का मकसद था कि मैं प्रोटीन बनाऊंगा। राइबोसोम प्रोटीन बनाता है। राइबोसोम का काम क्या है, राइबोसोम प्रोटीन बनाता है। प्रोटीन जो है हमारा शरीर सही से यूज कर सके, हमारा शरीर सही से यूज कर सके, उसके लिए हमें एक चीज चाहिए होती है जिसका नाम होता है गोल्जी बॉडी या फिर गोल्जी एपरेटस। गोल्जी बॉडी या गोल्जी एपरेटस क्या करती है, राइबोसोम का जो प्रोटीन होता है उसको पकड़ लेती है, पकड़ के या तो उसकी शेप को वो चेंज कर देगी, उसको बंडल की शेप में कर देगी, या फिर उसके ऊपर वो लिपिड लगा देगी। लिपिड लगाने के बाद हमारी बॉडी जो है उस प्रोटीन को यूज कर सकती है, या फिर वो क्या कर देगी, इसके ऊपर किसी तरह का कार्बोहाइड्रेट लगा देगी। तो ये जो काम है ये कौन करता है, ये गोल्जी बॉडी कर देती है, ठीक है। तो ये हमारी एक तरह की कहानी थी जिससे आई होप आपको कुछ चीजें याद रह जाएंगी। अब अब हम एक बारी जल्दी जल्दी इसके डायग्राम को देख लेते हैं, ठीक है। ये इसका डायग्राम है जो अभी तक हमने पढ़ा है, उसी को एक बार देखेंगे। ये सबसे बाहर इसकी जो कवरिंग है ये है सेल मेम्ब्रेन, जिसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कह सकते हैं। ये सेलेक्टिवली परमिएबल होती है, ठीक है। ये न्यूक्लियस है, ज़्यादातर ये सेंटर में होता है, किसी किसी सेल में ये साइड में भी हो सकता है, पर ज़्यादातर आप इसको सेंटर में याद करेंगे, ठीक है। तो इस डायग्राम के पूरी तरह से मत चलिए, इसको सेंटर में मान के चलिए, ठीक है। तो ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के ठीक बाहर ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है, ठीक है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या बताया था मैंने, ये एक तरह की ट्यूब होती है, ठीक। तो ये उसी के साथ में एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम लगी हुई है। न्यूक्लियस है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ये सेल मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन के चार अंदर चारों तरफ क्या भरा हुआ है, सेल मेम्ब्रेन के अंदर क्या भरा होता है, एक जेली लाइक लिक्विड भरा होता है जिसको हम कहते हैं साइटोप्लाज्म। ये होता है साइटोप्लाज्म, ठीक है। ये जेली जैसा एक लिक्विड इसके अंदर भरा होता है। फिर ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर भी एक जेली जैसी चीज भरी होती है, ठीक है, जिसको कहा जाता है न्यूक्लियोप्लाज्म, ठीक है, न्यूक्लियोप्लाज्म। साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म दोनों जेली जैसी चीज है। नाम कैसा है, अगर न्यूक्लियस के बाहर जेली जैसी चीज की बात करें तो वो साइटोप्लाज्म, और न्यूक्लियस के अंदर जेली से जैसी चीज की बात करें तो वो न्यूक्लियोप्लाज्म, ठीक है। न्यूक्लियस के अंदर आपके यहाँ पे होता है न्यूक्लियोटाइड और आपके ये जेनेटिक मटेरियल पड़ा होता है। न्यूक्लियोटाइड के अंदर आपका क्या बन रहा है, ये देखिए, सॉरी न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियोलस है, मैं शायद न्यूक्लियोटाइड बोल गया हूँ गलती से। तो न्यूक्लियोलस का क्या काम होता है, ये यहाँ पे राइबोसोम बनाता है। राइबोसोम क्या करता है, राइबोसोम न्यूक्लियस से बाहर आ जाता है with the help of endoplasmic reticulum, जो एक तरह की पाइप होती है, टनल होती है। वो उस टनल से, यहाँ से राइबोसोम्स जो हैं इस टनल से होते हुए एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से बाहर आ जाता है। बाहर आने के बाद ये जो राइबोसोम्स हैं, ये राइबोसोम्स या तो आज़ाद पंछी की तरह रह रहे होंगे, ठीक है, अगर वो आज़ाद पंछी की तरह रह रहे हैं तो उनको कहा जाता है फ्री राइबोसोम्स, ये रहे आज़ाद पक्षी की तरह। कुछ लोग होते हैं वो कहते हैं कि भाई हम तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से ही जुड़ के रहेंगे, तो वो बन जाते हैं अटैच्ड राइबोसोम्स। गोल्जी बॉडीज का क्या काम होता है, राइबोसोम्स प्रोटीन बनाती है, वो प्रोटीन हमारा शरीर, हमारे सेल्स, हमारी बॉडी यूज कर सके तो उस प्रोटीन के अंदर कुछ चेंज कर रहे होते हैं, उसको यूज करने की फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए। वो चेंज कौन कर रहा है, गोल्जी बॉडीज कर रही है। चेंज कैसे कर देती है, इसके ऊपर या तो लिपिड लगा देगी या फिर इसके ऊपर कार्बोहाइड्रेट लगा देगी, जिसके बाद हमारी बॉडी उसको यूज कर सकती है। तो ये गोल्जी बॉडीज होती हैं। अब हमें बात करनी है लाइसोसोम्स की और माइटोकॉन्ड्रियन की। माइटोकॉन्ड्रियन प्लूरल में माइटोकॉन्ड्रिया भी कह सकते हैं आप इसको। माइटोकॉन्ड्रियन को कहा जाता है power house of cell. Power house क्यों कहते हैं? क्योंकि जो हमारा सेल है, सेल हमेशा एक काम कर रहा होता है जिसका नाम होता है सेलुलर रेस्पिरेशन। हमारा जो सेल है वो सांस ले रहा होता है और उस सांस लेने को कहा जाता है सेलुलर रेस्पिरेशन। सांस लेने का जो पर्पस होता है, हम भी सांस क्यों लेते हैं? जब आप दौड़ रहे हैं तो आपकी सांस और भी ज़्यादा तेज हो जाती है, जब आप बैठे हैं तो सांस थोड़ी सी कम हो जाती है। सांस को आप इक्वेट करके रखेंगे, रेस्पिरेशन को आप इक्वेट करके रखेंगे एनर्जी से। सांस लेंगे तो एनर्जी आएगी। तो हमारे सेल में जो एनर्जी होती है वो किस फॉर्म में होती है, उसका नाम होता है ATP, adenosine triphosphate. Adenosine triphosphate ATP की फॉर्म में एनर्जी होती है। तो हमारा सेल रेस्पिरेशन कर रहा होता है और एनर्जी मिलती है एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट की फॉर्म में। और ये रेस्पिरेशन में कौन मदद करता है, माइटोकॉन्ड्रिया करता है, ठीक है। तो माइटोकॉन्ड्रिया क्या दे रहा है, एनर्जी दे रहा है, एनर्जी यानी कि पावर। तो इसीलिए माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है पावर हाउस ऑफ सेल होता है। लाइसोसोम क्या होते हैं, लाइसोसोम के अंदर एक तरह का एंजाइम होता है, एंजाइम का काम होता है चीजों को पचाना, चीजों को डाइजेस्ट करना। तो लाइसोसोम क्या करता है, कई बारी सेल का कोई हिस्सा खराब हो जाता है, ये उस खराब हिस्से को डाइजेस्ट कर जाता है, ठीक है, डाइजेस्ट कर, खराब हिस्सा है, मेरे को इसकी जरूरत नहीं है, डाइजेस्ट कर दिया, खत्म कर दिया, ठीक है। कई बारी क्या होता है, ये लाइसोसोम, ये सेल है, इस सेल के अंदर यहाँ पे लाइसोसोम है, ठीक है, लाइसोसोम है, इस लाइसोसोम को ऐसा लग जाता है कि ये जो पूरा का पूरा सेल है, ये सेल ही किसी काम का नहीं रहा, बेकार सेल है, ये कुछ नहीं करता, बस घर पे दिन भर दारू पी के पड़ा रहता है। तो लाइसोसोम क्या कहता है, ऐसे आदमी को जिंदा ही नहीं रहना चाहिए, ऐसे आदमी को तो सुसाइड कर लेना चाहिए। तो लाइसोसोम एंजाइम रिलीज करके पूरे के पूरे, पूरे के पूरे सेल को ही डाइजेस्ट कर जाता है। तो वो क्या कर गया, वो रहता भी इसी सेल में था और इसी सेल को वो डाइजेस्ट करके पूरा खत्म कर डाला। तो एक तरह से लाइसोसोम ने क्या कर दिया, सेल की सुसाइड करा दी, सुसाइड करा दी, ठीक है। तो लाइसोसोम सुसाइड करा देता है, ठीक है। एक बार आप ये डायग्राम्स देख लेना, काफी क्लियर हो जाएगा उसके बाद। अब जल्दी जल्दी स्ट्रक्चर देखते चलते हैं। स्ट्रक्चर क्या है, न्यूक्लियस सेंटर में होता है मोस्टली, कभी कभी साइड में भी हो सकता है, ठीक है। फिर मैंने आपको कहा, फिर एक चीज मैं आपको बताना चाह रहा हूँ यहाँ पे, प्रोटोप्लाज्म। प्रोटोप्लाज्म जेली लाइक चीजों को हम प्रोटोप्लाज्म कह देते हैं, याद रखने के लिए आप सिर्फ इतना याद रखें, जेली लाइक चीजों को प्रोटोप्लाज्म कह देते हैं। ये दो तरह का है, साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म। अगर न्यूक्लियस के अंदर जेली जैसे लिक्विड की बात की जाए तो उसको न्यूक्लियोप्लाज्म कह देंगे। न्यूक्लियस के बाहर, न्यूक्लियस के बाहर और सेल मेम्ब्रेन के अंदर, ठीक है, ये वाला जो हिस्सा है, इस हिस्से में जो जेली जैसी चीज है उसको साइटोप्लाज्म कह देते हैं, ठीक है। न्यूक्लियोप्लाज्म क्या हो गया, ये एक तरह का प्रोटोप्लाज्म है, ठीक है, प्रोटोप्लाज्म है जो कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर कंडक्ट होता है, इसको हम लिविंग पार्ट कहते हैं न्यूक्लियस का, ये याद करेंगे आप। साइटोप्लाज्म भी एक तरह का प्रोटोप्लाज्म है, ये थिक फ्लूइड है, ठीक है। साइटोप्लाज्म किसको कहा जाता है, देखिए ये सेल, ये उसका न्यूक्लियस, यहाँ पे जेली जैसी चीजें होंगी, ठीक है, जेली जैसी चीजें हैं लिक्विड फॉर्म में, और यहाँ पे ढेर सारे ऑर्गेनेल होंगे। ऑर्गेनेल कैसे हो गए, mitochondria, lysosome, endoplasmic reticulum, Golgi bodies, ये सब के सब ऑर्गेनेल्स होते हैं। तो ये जो लिक्विड जैसी चीज है, सिर्फ अगर हम लिक्विड जैसी चीज की बात करें तो इसको साइटोसोल कहा जाता है, और अगर हम साइटोसोल के साथ साथ ऑर्गेनेल को भी ऐड कर दें तो इन दोनों को मिला के कह दिया जाता है साइटोप्लाज्म। ये इसकी टेक्निकल डेफिनेशन है, तो आप ऐसे याद रखेंगे, ठीक है। तो लिक्विड पार्ट हो गया साइटोसोल, जो कि जेल लाइक सब्सटेंस होता है, ऑर्गेनेल को भी अगर जोड़ दिया जाए तो साइटोप्लाज्म कहते हैं, ठीक है। ये फिर से मैंने आपको बना के दिखा दिया कैसे हो रही हैं चीजें। न्यूक्लियस के अंदर डीएनए होता है, किस फॉर्म में, क्रोमेटिन की फॉर्म में। क्रोमेटिन ऐसे तार की तरह होते हैं, तार की तरह होते हैं जिसके अंदर डीएनए होता है, ठीक है। जब भी डिवीजन होनी होती है तो क्रोमेटिन कंडेंस हो जाता है और क्रोमोसोम बना लेता है। क्रोमोसोम के अंदर जेनेटिक मटेरियल होता है, और ये क्रोमोसोम जो है जब भी एक पेरेंट से आपने देखा होगा जैसे पेरेंट की नोज है वैसे ही उनके बच्चों की भी नोज हो जाती है। ऐसा क्या हो रहा है? क्योंकि पेरेंट की जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन है, पेरेंट के पास जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन है वो जेनेटिक इंफॉर्मेशन उनके बच्चों पे ट्रांसफर हो जाती है और वो ट्रांसफर करने का काम कौन कर रहा है? क्रोमोसोम कर रहा है। देखिए सेल डिवाइड होके ही तो नए सेल बनेंगे, ठीक है, तो पेरेंट के सेल से ही तो बच्चों के सेल बनेंगे। तो पेरेंट के सेल में जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन है वो लेके कौन जाता है बच्चों तक? क्रोमोसोम लेके जाता है, ठीक है। तो ये इनहेरिटेंस में ट्रांसफर ऑफ कैरेक्टर में काम करता है। प्रोटोप्लाज्म, प्रोटोप्लाज्म मैंने बता दिया, जिसके अंदर साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म दोनों आएगा। ज्यादातर प्रोटोप्लाज्म में 90% क्या होता है? कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन होती है। इसको फिजिकल बेसिस ऑफ लाइफ कहा जाता है। न्यूक्लियस क्या है? न्यूक्लियस के अंदर आपको क्रोमेटिन मिलेगा, यानी कि डीएनए वाली जो चीज थी ये ही कंडेंस होके क्रोमोसोम बन जाता है, न्यूक्लियोलस बनेगा। न्यूक्लियोलस में क्या बनता है? न्यूक्लियोलस में राइबोसोम बनते हैं। राइबोसोम जो हैं वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की मदद से बाहर आ जाते हैं और या तो वो फ्रीली साइटोप्लाज्म के अंदर घूमते रहते हैं, साइटोप्लाज्म कह लो या साइटोसोल कह लो, उसके अंदर फ्रीली घूमते रहते हैं, या फिर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ सेटल हो जाते हैं, अटैच हो जाते हैं, ठीक है। राइबोसोम्स ये हो गए, ठीक है। डीएनए क्रोमेटिन के अंदर, क्रोमेटिन कंडेंस हुआ, क्रोमोसोम बन गया। क्रोमोसोम के अंदर जीन होते हैं। जीन का मतलब है डीएनए का कुछ हिस्सा क्रोमोसोम के अंदर जाता है जो कि ट्रांसफर करता है बच्चों में कैरेक्टर्स को। इसको फंक्शनल यूनिट भी कह सकते हैं आप, ठीक है। जो जीन है, जीन फंक्शनल यूनिट होता है क्रोमोसोम की। राइबोसोम का मैं बता चुका हूं क्या होता है। राइबोसोम प्रोटीन सिंथेसिस करता है। एक और फैक्ट आप याद रखेंगे, राइबोसोम के अंदर आरएनए होता है, ठीक है। अभी के लिए आप सिर्फ इतना याद करेंगे। लाइसोसोम डाइजेस्टिव बैग या सुसाइड बैग, ये क्या करता है? ये एक तरह का एंजाइम प्रोड्यूस करता है फूड को डाइजेस्ट करने का। लेकिन अगर कभी कोई सेल मर चुका होता है या फिर डैमेज हो गया होता है तो ये पूरे के पूरे सेल को ही डाइजेस्ट कर जाता है, पूरे के पूरे सेल को ही खत्म कर देता है, सेल को सुसाइड करने पे मजबूर कर देता है। लाइसोसोम सेल के अंदर ही रह रहा है और सेल को ही खत्म कर दिया, सुसाइड हो गया, इसलिए सुसाइड बैग। एंजाइम प्रोड्यूस करता है फूड को करने के लिए, इसलिए digestive bag. Endoplasmic reticulum tube like चीज होती है। ये क्या करती है? देखिए ये सेल है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ये सेल मेम्ब्रेन, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, तो सेल मेम्ब्रेन से ऐसे ट्यूब जो है वो जा रही होती है, तो इस ट्यूब को एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहा जाता है। ये कहां से कहां तक जाती है? सेल मेम्ब्रेन से लेके, सॉरी न्यूक्लियर की मेम्ब्रेन जो है, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन से लेके, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से लेके आपकी सेल वॉल तक या फिर प्लाज्मा मेम्ब्रेन तक ये ट्यूब जा रही होती है, ठीक है। तो ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है जो कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से प्लाज्मा मेम्ब्रेन तक जा रहा है। किस काम आता है? मैंने आपको क्या बताया, राइबोसोम जो है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की ट्यूब यूज करके बाहर आ जाता है, साइटोप्लाज्म में रहने लग जाता है। तो ये क्या कर रहा है, ये प्रोटीन का ट्रांसपोर्ट कर रहा है फ्रॉम न्यूक्लियस टू साइटोप्लाज्म। तो ये ट्रांसपोर्ट करने में मदद करता है। ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से लेके सेल मेम्ब्रेन तक ऐसी टनल सी, ऐसी ट्यूब सी बनी होती है जिसके अंदर चीजें एक जगह से दूसरी जगह जा सकती हैं। ठीक है, दूसरा इसका काम क्या होता है, ये पूरे सेल को सपोर्ट प्रोवाइड करता है। ये एक तरह से जैसे हड्डियां आपकी होती है ना, वैसे ही काम कर रहा है। ये क्या करता है, ऐसे ऐसे ट्यूब बन जाती है तो हमारा सेल जो है उसको एक शेप मिलती है। ठीक है, तो आपको ये याद रखना है। एक और काम होता है इसका, और वो काम क्या होता है, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन और गोल्जी बॉडीज को बनाने में मदद करता है। गोल्जी बॉडीज का काम क्या होता है, प्रोटीन के अंदर ये ऐसे चेंजेस करती है जिससे हम अपनी बॉडी में यूज कर सकें। चेंज कैसे होगा, या तो उसके ऊपर लिपिड लगा देगी या फिर कार्बोहाइड्रेट लगा देगी। बार बार याद हो इसलिए मैं बार बार बता रहा हूँ। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो तरह के होंगे। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या तो रफ होगा या फिर स्मूथ होगा। अंतर क्या है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम असली में एक तरह की ट्यूब है। अब मैंने बोला कि कुछ कुछ राइबोसोम जो है वो इस ट्यूब को, इस ट्यूब के साथ चिपक जाते हैं। ठीक है, कुछ कुछ राइबोसोम जो हैं वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ अटैच हो जाते हैं। तो ऐसी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जिसके साथ ये राइबोसोम अटैच हो चुका है, उस एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं। ठीक है, और कुछ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ऐसे होंगे जिसके ऊपर कोई भी राइबोसोम नहीं लगा होगा, उसको स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहा जाता है। ठीक है, तो रफ के अंदर राइबोसोम सरफेस पे प्रेजेंट होते हैं, स्मूथ में एब्सेंट होते हैं। जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर राइबोसोम लगा है, राइबोसोम क्या करता है, राइबोसोम प्रोटीन बनाता है। तो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का काम क्या होगा, इस प्रोटीन को बनाने में और उसको ट्रांसपोर्ट करने में ये मदद करता है। स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर राइबोसोम नहीं होते, तो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का प्रोटीन से कुछ लेना देना है, कुछ लेना देना नहीं है। तो smooth endoplasmic reticulum lipid, lipid को बनाते हैं और उसको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करते हैं। अगला है गोल्जी कॉम्प्लेक्स। गोल्जी कॉम्प्लेक्स क्या करता है, ये प्रोटीन को कलेक्ट करता है और उसके ऊपर या तो ये लिपिड लगा देगा या फिर कार्बोहाइड्रेट लगा देगा। ये आपको याद रखना है, भले इसके अंदर लिखा नहीं हुआ है नोट्स के अंदर, आप इसको अलग से लिख लेंगे। ये प्रोटीन को एक यूजेबल फॉर्म के अंदर चेंज कर देता है। ठीक है, और ये गोल्जी बॉडी का एक काम और होता है कि यूजेबल फॉर्म में चेंज कर देता है हमारी बॉडी के लिए, तो ये प्रोटीन को सेल से बाहर निकालने में हेल्प करता है। ये आपको याद रखना है। प्लांट के अंदर गोल्जी बॉडीज की जगह क्या होता है, प्लांट के अंदर गोल्जी बॉडीज को डिक्टियोसोम के नाम से जाना जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया का काम क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया सेलुलर रेस्पिरेशन के लिए एक एंजाइम रिलीज करती है।
इस सेलुलर रेस्पिरेशन से हमें एनर्जी मिलती है और वो एनर्जी हम किस फॉर्म में स्टोर करते हैं? एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट की फॉर्म में स्टोर करते हैं, इसलिए इसको पावर हाउस ऑफ सेल भी कहा जाता है। प्लास्टिड्स, प्लास्टिड, प्लास्टिड याद रखेंगे आप, प्लास्टिड सिर्फ और सिर्फ प्लांट, प्लांट के सेल में मिलता है, एनिमल सेल में प्लास्टिड्स नहीं होते। एनिमल सेल में प्लास्टिड नहीं होते। एनिमल सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया होता है, प्लांट सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया के जैसा एक सब्सटेंस होता है जिसका नाम होता है प्लास्टिड। प्लास्टिड का काम क्या होता है? ये फैट को, प्रोटीन को और स्टार्च को सिंथेसाइज करने में मदद करता है। प्लांट्स का जो डीएनए है वो प्लास्टिड्स के अंदर भी पाया जाता है, प्लास्टिड्स के अंदर भी पाया जाता है, ये आपको याद रखना है। एक चीज और आपको माइटोकॉन्ड्रिया में याद करनी है जो कि क्वेश्चन बहुत बार आता है, डीएनए जो है शरीर मतलब सेल में कहाँ पे डीएनए मिल रहा है? ये आपकी सेल वॉल, ये आपकी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर आपका यहाँ पे क्रोमेटिन है, क्रोमेटिन के अंदर डीएनए है, क्रोमेटिन के अंदर डीएनए है, यानी कि डीएनए से ही क्रोमेटिन बनता है और क्रोमेटिन कंडेंस हो जाता है तो क्रोमोसोम बन जाता है। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि न्यूक्लियस के अंदर डीएनए प्रेजेंट होता है। एक और जगह होती है हमारे सेल में जहां पे डीएनए मिलता है और वो जगह होती है माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी डीएनए होता है। ये आपको याद रखना है कि डीएनए माइटोकॉन्ड्रिया में होता है या नहीं, ये आपको याद रखना है। बहुत पेपरों के अंदर ये सवाल बहुत बार पूछा गया है। प्लास्टिड प्लांट में मिलता है, प्लांट होते हैं ग्रीन कलर के, ग्रीन कलर के होने के लिए उनको पिगमेंट्स चाहिए होते हैं, तो प्लास्टिड्स के अंदर पिगमेंट्स पाए जाते हैं। ठीक है, प्लास्टिड को, प्लास्टिड को उनके कलर के बेसिस पे तीन फॉर्म में डिवाइड किया गया। प्लास्टिड्स को तीन फॉर्म में डिवाइड किया। प्लास्टिड सिर्फ और सिर्फ प्लांट में मिलते हैं। तीन कलर के बेसिस पे जो डिवाइड किया है उनका नाम क्या है? अगर वो कलरलेस होता है तो उसको हम ल्यूकोप्लास्ट कहते थे। ठीक है, ल्यूकोप्लास्ट कहा जाता है क्योंकि वो कलरलेस है। ल्यूको से आप याद रखेंगे व्हाइट या फिर कलरलेस, ये याद रखना है आपको। ठीक है, एक बीमारी होती है जो इंसानों के अंदर होती है, ल्यूकोडर्मा। ल्यूकोडर्मा के अंदर क्या होता है, इंसानों के स्किन पे व्हाइट पैच बन जाते हैं, व्हाइट पैच बन जाते हैं, जिसको कुछ लोग विटिलिगो, विटिलाइगो भी कहा कहते हैं, सफेद धब्बे बन जाते हैं। ठीक है, तो वो ल्यूकोडर्मा व्हाइट से बन रहा है, ल्यूकोप्लास्ट व्हाइट या फिर कलरलेस। ठीक है, तो ल्यूकोप्लास्ट जो है वो क्या काम करते हैं, वो सेक्स सेल्स या फिर स्टोरेज सेल का काम करते हैं, जहां पे वो तेल या फिर स्टार्च को स्टोर करते हैं। क्रोमोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट जो है आपने देखा होगा प्लांट के अंदर ये ब्राउन कलर का है, ये फिर पत्तियां आपकी ग्रीन कलर की है, तो ये जो कलर होते हैं क्रोमोप्लास्ट जो है वो डिफरेंट पार्ट को डिफरेंट डिफरेंट कलर प्रोवाइड करता है। क्लोरोप्लास्ट क्या करता है, क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्लोरोफिल होता है जो कि ग्रीन कलर का होता है, और ये जो क्लोरोफिल है ये CO2 और हाइड्रोजन को सनलाइट की प्रेजेंस में शुगर में या फिर ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देता है। शुगर क्या है, शुगर फूड है।
ठीक है, तो क्लोरोप्लास्ट का क्या काम होता है? क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्लोरोफिल होता है। ये कार्बन डाइऑक्साइड, प्लांट क्या करते हैं, एनवायरनमेंट से कार्बन डाइऑक्साइड ले लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि वो एनवायरनमेंट से CO2 लेके इस CO2 को हाइड्रोजन के साथ मिक्स करेंगे और सूरज की रोशनी लेंगे, सूरज की रोशनी लेंगे और इस CO2 और हाइड्रोजन को सूरज की रोशनी में वो शुगर के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं और ऑक्सीजन रिलीज करते हैं। ठीक है, तो ये हमारे सेल खत्म हो गए। एक हमें एनिमल और प्लांट सेल की डिस्टिंक्शन देखनी है। दोनों के अंदर ही माइटोकॉन्ड्रिया होता है, पर प्लांट्स के अंदर एक और माइटोकॉन्ड्रिया जैसा एक और ऑर्गेनेल होता है जिसका नाम होता है प्लास्टिड। प्लास्टिड के हमने तीन फॉर्म अभी देखे, ल्यूको, क्लोरो वाले, ये आपको देखने हैं। क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट यानी कि जिसके अंदर क्लोरोफिल होता है वो केवल और केवल प्लांट सेल के अंदर होता है। जब प्लास्टिड ही केवल और केवल प्लांट सेल के अंदर है तो क्लोरोप्लास्ट भी प्लांट सेल के अंदर ही होगा। फिर एनिमल सेल और प्लांट सेल के अंदर एक और चीज होती है जिसको वैक्यूल कहा जाता है। वैक्यूल जो है स्टोरेज का काम करती है। ठीक है, क्या याद रखना है कि प्लांट्स के अंदर जो वैक्यूल्स है वो बहुत ही बड़े होते हैं। अगर ये प्लांट का सेल है तो इस प्लांट के सेल में जो मेजर हिस्सा है वो ये वैक्यूल ऑक्यूपाई करता है, और इस वैक्यूल के अंदर प्लांट सेल के अंदर क्या होता है, मेजरली इसके अंदर पानी होता है, जबकि एनिमल सेल के अंदर वैक्यूल छोटा सा होता है, ज्यादा बड़ा नहीं होता। ठीक है, प्लांट सेल के अंदर हर सेल के अंदर एक सिंगल वैक्यूल होगा। एनिमल सेल के अंदर ये छोटा सा वैक्यूल होगा, लेकिन ये ढेर सारे होंगे, तीन चार हो सकते हैं, ज्यादा भी हो सकते हैं। तो एनिमल सेल के अंदर स्मॉलर वैक्यूल्स होते हैं और मैनी वैक्यूल्स होते हैं। प्लांट के अंदर एक सिंगल होता है पर एक बहुत बड़ा होता है वो। ठीक है, प्लांट सेल के अंदर आपको एक और चीज याद रखनी है, आपने देखा होगा प्लांट्स जो हैं बड़े ठोस से होते हैं, याद रखने के लिए बता रहा हूं मैं। तो प्लांट सेल ये वाला होता है जो मैंने अंदर बनाया है। ठीक है, तो ये प्लांट सेल है जो मैंने अंदर बनाया है। इस प्लांट सेल के सबसे लास्ट में, सबसे बाहर क्या चीज होती है, सेल मेम्ब्रेन होती है, सेल मेम्ब्रेन होती है। ठीक है, क्योंकि हर सेल की एक सेल मेम्ब्रेन जरूर होती है। ठीक है, चाहे वो एनिमल सेल हो चाहे वो प्लांट सेल हो। ठीक है, ये एनिमल सेल में सिर्फ और सिर्फ सेल मेम्ब्रेन सबसे बाहर होती है। प्लांट सेल में क्या होता है, एक और बाहर से एक और परत लगी होती है, एक और लेयर लगी होती है, और ये जो लेयर होती है ये बहुत ही हार्ड होती है, रिजिड होती है, और इस लेयर का नाम होता है सेल वॉल। ये दीवार की तरह ही काम करती है। ठीक है, तो ये जो है प्लांट सेल को एक रेक्टेंगुलर शेप प्रोवाइड कर देती है, रेक्टेंगुलर शेप, शेप प्रोवाइड करती है। तो प्लांट सेल में सेल मेम्ब्रेन भी होती है और सेल वॉल भी होती है। एनिमल सेल में केवल और केवल सेल मेम्ब्रेन होती है, इसके बाहर कोई भी रिजिड सी दीवार नहीं होती जो इसको रेक्टेंगुलर शेप दे, ऐसा नहीं होता है एनिमल सेल में, केवल और केवल प्लांट सेल के अंदर होता है। इसके साथ हमारा सेल वाला चैप्टर यहीं पे खत्म होता है।
अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं और आपको लग रहा है कि हम आपकी प्रिपरेशन में आपकी मदद कर रहे हैं, आपकी प्रिपरेशन में वैल्यू ऐड कर रहे हैं, तो आप इस यूपीआई आईडी पर हमें कुछ सहयोग कर सकते हैं पैसे डोनेट करके। ये अमाउंट कितनी भी हो सकती है, ग्यारह रुपये, इक्कीस रुपये, इक्यावन रुपये, आपके द्वारा डोनेट की हुई हर एक अमाउंट हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा हमें सपोर्ट प्रोवाइड करेगी। ये रिक्वेस्ट सिर्फ उन लोगों के लिए है जो कि सक्षम है, जो कि केपेबल हैं हमें डोनेट करने के लिए। अगर आप डोनेट नहीं भी कर सकते तो भी किसी तरह का गिल्ट नहीं है, आप बस वीडियो से अच्छे से सीखते रहिए। वीडियो पे आप अपना लाइक कीजिए, कमेंट छोड़िए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। पीडीएफ आप हमारे Telegram Channel से डाउनलोड कर सकते हैं। अब सेल देखने के बाद हम बायोलॉजी वाली चीज़ों को देखेंगे। तो ह्यूमन फिजियोलॉजी हमें देखना है। ह्यूमन फिजियोलॉजी के अंदर हमें ढेर सारे सिस्टम्स पढ़ने हैं कि हम खाने को कैसे पचाते हैं, कैसे सांस ली जाती है, ब्लड कैसे फ्लो कर रहा है, जब खाना खाने के बाद कुछ वेस्ट आया, हमारी बॉडी जो भी वेस्ट प्रोड्यूस कर रही है उस वेस्ट को कैसे एक्सक्रीट किया जा रहा है, स्केलेटल सिस्टम कैसा है, नर्वस सिस्टम यानी कि हमारे ब्रेन तक सिग्नल कैसे पहुंच रहा है, एंडोक्राइन सिस्टम, यहाँ पे हम कुछ एंजाइम्स वगैरह के बारे में पढ़ेंगे, और रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर हम प्रजनन के बारे में या ऑफस्प्रिंग को कैसे रिप्रोड्यूस किया जा रहा है, इन चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। इन्हीं सारे सिस्टम्स को मिला के हम कह सकते हैं कि ह्यूमंस जो हैं वो अपना सारा का सारा काम करते हैं। एक चीज़ मैं आपको यहीं पे बताना चाह रहा हूँ कि ये नर्वस सिस्टम जो है, जब भी मैं वर्ड बोलूँ नर्व्स, तो आप ये समझ जाएंगे कि नर्व्स, सिर्फ आप अपने माइंड में एक ऐसी इमेज बना लेंगे कि नर्व्स एक तरह की तार है जो आपके ब्रेन तक सिग्नल पहुंचा रही है। ठीक है, सिर्फ मैं याद रहे चीज़ें इजीली समझ में आ जाए इसलिए ये बता रहा हूँ। जैसे ही मैं शब्द बोलूँ नर्व्स, आप ये सोचेंगे कि ये तार सिग्नल ब्रेन तक पहुंचा रही है। यहाँ पे सुई चुभी, सुई चुभी है हाथ पे, तो हाथ पे जो नर्व्स होंगी वो जल्दी से सिग्नल ब्रेन तक पहुंचाएंगी और वो बताएंगी कि सुई चुभ गई है, तुझे दर्द हो रहा है, और तुम्हें पेन जो है वो फील होने लगेगा। आपने गरम गरम तवे के ऊपर अपना हाथ रख दिया, पता नहीं क्यों रखा पर रख दिया, तो जहां पे भी आपने हाथ रखा है तो हाथ की जो नर्व्स हैं वो ब्रेन तक सिग्नल पहुंचाएंगी कि मैंने किसी गर्म चीज के ऊपर हाथ रखा है, और ब्रेन तुरंत ही तुरंत ही कमांड देगा कि अपने हाथ को हटा ले, ये पागलपंतियां मत किया कर। ठीक है, तो नर्व्स का जब भी मैं बोलूंगा आपको ऐसे याद करेंगे। कुछ फैक्ट्स हैं, ये जो notes हैं ये मुझे नेट पे मिले थे, काफ़ी अच्छे notes लगे, इसलिए मैं डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए इन notes को यूज़ करूंगा क्योंकि इसका डायग्राम मुझसे इतना सुंदर नहीं बन रहा था। तो कुछ चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पे लिखनी होगी, प्रिंट आउट निकाल के आप उसको लिख लीजिएगा। जैसे अगर हम पढ़ें बायोलॉजी, हम पढ़ रहे हैं तो बायोलॉजी होती है बायो की study, study of bio. Bio का मतलब होता है लिविंग बींग्स, लॉजी का मतलब होता है टू स्टडी। ठीक है, तो बायोलॉजी के फादर किसको कहा जाता है? बायोलॉजी का फादर कहा जाता है एरिस्टोटल को। एरिस्टोटल को बायोलॉजी का फादर कहा जाता है। और क्यों कहा जाता है? क्योंकि एरिस्टोटल ने एक बुक लिखी थी जिस बुक का नाम था हिस्टोरिका एनिमेलिया। हिस्टोरिका एनिमेलिया नाम की इन्होंने एक बुक लिखी थी। इस बुक के अंदर उन्होंने इंसानों के या एनिमल्स के बारे में, एनिमल्स के बारे में लिखा था। तो ये जो बुक है ये बेसिस बनती है जूलॉजी का, यानी कि जानवरों की स्टडी का, एनिमल्स की स्टडी की ये बेसिस बनती है हिस्टोरिका एनिमेलिया। एरिस्टोटल ने लिखी, इसलिए एरिस्टोटल को बायोलॉजी का भी फादर कहा जाता है। ये जो शब्द है बायोलॉजी, ये शब्द हमें प्रोवाइड किया था लेमार्क ने। लेमार्क ने इस शब्द को इजाद किया था। एरिस्टोटल ने तो सिर्फ ये जूलॉजी के ऊपर बुक लिख दी थी, लेकिन बायोलॉजी किसने कहना चालू किया? लेमार्क ने कहना चालू किया। बायोलॉजी के अंदर हम तीन फील्ड पढ़ते हैं बड़ी बड़ी। पहली फील्ड होती है जूलॉजी। जूलॉजी का फादर कौन है? एरिस्टोटल ही है। बायोलॉजी के फादर भी एरिस्टोटल। जूलॉजी की जो बुक एरिस्टोटल ने लिखी उसका नाम हिस्टोरिका एनिमेलिया। ऐसे ही जो दूसरी फील्ड हम बायोलॉजी के अंदर पढ़ते हैं उस फील्ड का नाम होता है बॉटनी, जिसके अंदर हम पौधों के बारे में पढ़ते हैं। यहाँ पे जानवर आ गए, यहाँ पे प्लांट्स आ गए। बॉटनी के बारे में जो पढ़ते हैं उसकी बुक किसने लिखी थी? इसकी बुक लिखी थी थियोफ्रेस्टस ने। थियोफ्रेस्टस ने एक बुक लिखी थी जिस बुक का नाम था history of plantarum, history history of plantarum. और तीसरी स्टडी करते हैं हम माइक्रोबायोलॉजी की। माइक्रोबायोलॉजी यानी माइक्रो का मतलब होता है बहुत ही छोटे, सूक्ष्म। माइक्रोबायोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी का फादर कहा जाता है ल्यू, ल्यू वॉन हुक को। ल्यू वॉन हुक को माइक्रोबायोलॉजी का फादर कहा जाता है। और इसके अंदर हम किसकी पढ़ाई करते हैं? वायरस की करते हैं, बैक्टीरिया की करते हैं। इन सब चीज़ों की हम पढ़ाई माइक्रोबायोलॉजी के अंदर करते हैं। ये आप लिख लीजिएगा, ठीक है। अब हम ये डाइजेस्टिव सिस्टम करते हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम बेसिकली क्या है, जब भी आप खाना खाते हैं, कोई भी चीज़ आप खा रहे हैं, उसके अंदर मेजरली आप तीन चीज़ें तीन चीज़ें आप उस खाने के थ्रू लेना चाहते हैं। और भी चीज़ें होते हैं पर हम मेजर की बात कर रहे हैं। तो आप किसको लेना चाहते हैं? आप चाहते हैं कि खाने से आपको प्रोटीन मिले, खाने से आपको कार्बोहाइड्रेट्स मिले और खाने से आपको फैट्स मिले, ठीक है। पर आपने खाया है राइस और आप चाहते हैं कि उससे प्रो, प्रोटीन मिल जाए, उससे कार्बोहाइड्रेट मिल जाए या फैट्स मिल जाए, ये चीज़ें आप उससे लेना चाहते हैं। तो क्या होता है, जब आप राइस खाते हैं तो आपका शरीर जो है, ये जो राइस है ये एक कॉम्प्लेक्स फूड है। कॉम्प्लेक्स फूड यानी कि इसके अंदर प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट तीनों के तीनों मिक्स होंगे, साथ में और भी चीज़ें इसके अंदर मिक्स होंगी। आपका शरीर क्या करता है, इस राइस को डाइजेस्ट करना है, डाइजेस्ट करता है, और डाइजेशन कुछ नहीं है, वो सिर्फ इस कॉम्प्लेक्स फूड को एक सिंपल सब्सटेंस के अंदर चेंज कर देता है। सिंपल सब्सटेंस क्या हो जाएगा, प्रोटीन, प्रोटीन के बिल्डिंग ब्लॉक्स जैसे कि अमीनो एसिड, इनके अंदर चेंज कर देगा। हमारा जो शरीर है वो इस अमीनो एसिड को एब्जॉर्ब कर लेता है। आपका जो ये आपने जो राइस खाए, कार्बोहाइड्रेट्स खाए, फैट्स खाए, इन सबको वो किसी ना किसी सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करके अपनी बॉडी से एब्जॉर्ब कराना चाहता है। एब्जॉर्ब क्यों कराना चाहता है? क्योंकि जब आप खाना खाएंगे आपकी बॉडी से एब्जॉर्प्शन होगी तभी तो आपको एनर्जी मिलेगी।
तो डाइजेस्टिव सिस्टम क्या है? ये एक ऐसा सिस्टम है जो ढेर सारे ऑर्गन से मिला है और ये ऑर्गन क्या करते हैं, ये ब्रेक डाउन कर देते हैं कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपल एब्जॉर्बेबल फॉर्म्स के अंदर। मैंने क्या कहा, एब्जॉर्ब करना है तभी तो एनर्जी मिलेगी, ठीक है। मान लीजिए एक ये आपका शरीर है, आपने खूब सारा खाना खा लिया और खाना एज इट इज निकल गया, एज इट इज निकल गया, आपके शरीर ने उसको एब्जॉर्ब नहीं किया, आपके शरीर ने उससे ना प्रोटीन लिया, ना उसने कार्बोहाइड्रेट्स लिए, ना फैट लिए, तो आपकी ना तो मसल बन पा रही है, ना आप मोटे हो पा रहे हैं, ना आपकी बॉडी को एनर्जी मिल पा रही है, ठीक है। जैसा खाना आया था वो वैसे ही चला गया, तो आप क्या हो जाएंगे, आप कमजोर हो जाएंगे। तो आपकी बॉडी इतनी केपेबल होनी चाहिए कि वो उसको एब्जॉर्ब कर सके। और वो एब्जॉर्ब किसको करती है? क्या वो पोटैटो को एब्जॉर्ब करती है, क्या वो राइस को एब्जॉर्ब करती है, या क्या वो चिकन को एब्जॉर्ब करती है? नहीं, वो इन सबको एब्जॉर्ब नहीं करती, वो एब्जॉर्ब करती है सिंपल सब्सटेंस को, ठीक है। सिंपल सब्सटेंस, ऐसे सब्सटेंस जिनसे प्रोटीन बनता है, कार्बोहाइड्रेट बनता है और फैट्स बनते हैं, ये सिर्फ उनको एब्जॉर्ब कर पाती है। तो आप कुछ भी खाएंगे, मान लीजिए आपने चिकन खाया, तो आपका शरीर उसको तोड़ के प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स के सोर्सेज में कन्वर्ट कर देता है ताकि आपका शरीर उसको एब्जॉर्ब कर सके, ठीक है। जो इस चिकन का वेस्ट होगा, एब्जॉर्ब करने का जो भी वेस्ट होगा, उस सबको क्या कर दिया जाएगा, उसको एक्सक्रीट कर दिया जाएगा, अपने शरीर से निकाल दिया जाएगा। ये जो हम खाना एब्जॉर्ब करना चाह रहे हैं, इस खाने से क्या होता है, आप ग्रो करते हैं और आपकी बॉडी अपने आप को रिपेयर करती है इस एनर्जी से जो खाने से मिलती है। जो आप डाइजेस्टिव सिस्टम की अगर बात करें तो डाइजेस्टिव सिस्टम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, या हम ये कह सकते हैं कि डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर दो चीज़ें काम करती है। पहली चीज़ है एलिमेंट्री कैनाल। एलिमेंट्री कैनाल आपके मुंह से लेके, आपके माउथ से लेके आपके एनस तक खाना जो ट्रेवल कर रहा है वो एलिमेंट्री कैनाल में ट्रेवल करता है। माउथ में होगा, माउथ के बाद वो क्या करेगा, आपके स्टमक में जाएगा, स्टमक के बाद वो आपके इंटेस्टाइन में जाएगा, इंटेस्टाइन के बाद वो रेक्टम में जाएगा और रेक्टम के बाद एनस में जाएगा। ये आपकी एलिमेंट्री कैनाल होती है। फिर इनको डाइजेस्ट करने के लिए हमें कुछ एंजाइम्स की जरूरत पड़ती है, ठीक है। और वो एंजाइम्स कौन देता है, हमें कुछ ग्लैंड्स देते हैं, डाइजेस्टिव ग्लैंड्स देते हैं। वो दूसरी चीज है जो डाइजेशन में हेल्प करती है, ठीक है। तो जो हमारा पूरा मुंह से लेके मैंने एनस तक आपसे कहा है वो क्या होती है, एलिमेंट्री कैनाल होती है, और वो 30 फीट लंबी होती है। हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में दो पार्ट हैं, एलिमेंट्री कैनाल और ऐसी चीजें जो कि एंजाइम्स रिलीज करती है। जब मैं आपसे बात करूं कि हम एंजाइम की बात कर रहे हैं तो आपको अपने माइंड के अंदर ये सोचना है कि खाने को डाइजेस्ट करने के लिए हमें कुछ जूस की जरूरत पड़ रही है, वो जो जूस है वो एंजाइम है, ठीक है। सिंपल फॉर्म में बता रहा हूं मैं। एंजाइम क्या है, एंजाइम एक तरह का ऐसा जूस है जो आपको खाना पचाने में मदद करेगा, ठीक है। तो एलिमेंट्री कैनाल और डाइजेस्टिव जूस और डाइजेस्टिव ग्लैंड्स। एलिमेंट्री कैनाल को आप कैसे याद करेंगे, आप इसको याद करेंगे मौसी, रेक्टम और एनस। मौसी, रेक्टम और एनस। मौसी तो हर कोई जानता है ना, मौसी क्या होता है, माँ की बहन को मौसी कहा जाता है। तो मैंने एलिमेंट्री कैनाल में मौसी, रेक्टम और एनस, ये आप याद रखेंगे।
मोसी, एम होता है माउथ, ओ होता है ईसोफेगस, एस होता है आपका स्टमक पेट, आई होती है आपकी इंटेस्टाइन आंतड़ियां, फिर होता है रेक्टम और एनस। ठीक है, मोसी, मोसी में एम होता है माउथ, माउथ से आप करते हैं बक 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 बक, इसीलिए माउथ को एक और नाम दिया जाता है जिसका नाम है बक्कल कैविटी। इतनी बकबक करोगे तो बक्कल कैविटी ही कहा जाएगा। इस माउथ के अंदर आपको क्या मिलता है? इस माउथ के अंदर आपको दांत मिलेंगे, टीथ मिलेंगे, टंग मिलेगी और आपको लिप्स मिलेंगे। लिप्स का काम क्या है? आप खाना खा रहे हैं और आपके खाना देखते ही आपकी ऐसी लार टपकने लग गई कि आपसे कंट्रोल ही नहीं हो रहा है, तो लिप्स क्या करते हैं, उस सलाइवा को और उस खाने को आपके मुंह के अंदर कैद करके रखते हैं, वरना क्या होगा, खाना देखते ही आपके मुंह से नदियां बहने लग जाएंगी लार की। ठीक है, खाना खाने के लिए आप मुंह के अंदर रख ही नहीं पाएंगे क्योंकि वो बाहर गिरता रहेगा। तो लिप्स का काम क्या होता है, खाने को मुंह के अंदर रखना। दूसरी चीज लिप्स के बारे में आप याद रखेंगे, पूरे ह्यूमन बॉडी में सिर्फ लिप्स ऐसी जगह होती है जहां पे आपको कभी भी ऑयल नहीं दिखेगा, यहां से ऑयल की सिक्रीशन नहीं होती है, लिप्स पे ऑयल की सिक्रीशन नहीं होती है। टंग का काम क्या होता है? टंग का काम होता है खाने को अच्छे से मिक्स कर दो, खाने को मिक्स कर दो किसके साथ? जो खाना देख के आपकी लार बनी थी, सलाइवा बना था, उस सलाइवा को खाने के साथ मिक्स कर दो, ये आपके टंग का काम होता है। दूसरा काम होता है आपके टंग का, खाने का स्वाद पहुंचाना, खाने का स्वाद पहुंचाना। टीथ का काम क्या होता है? टीथ का काम क्या है, आपने इतना बड़ा कौर तोड़ा, इतनी बड़ी आपने बाइट ली रोटी की, उसको छोटे छोटे हिस्से में ये तोड़ देता है, उसको ग्राइंड कर देता है, उसको अच्छे से पीस देता है। पीसने के बाद टंग, पीसने के बाद टंग क्या करती है, इसको सलाइवा के साथ मिक्स कर देती है और स्वाद ले लेती है टंग। ठीक है, ये काम आपके माउथ में हो रहा है। फेरिंग्स को आप अभी के लिए भूल जाइए, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ईसोफेगस के अंदर कोई भी डाइजेशन नहीं होती, ये सिर्फ क्या काम करता है, आपके मुंह से खाना आपके पेट तक पहुंचाने के लिए एक हमें ट्यूब चाहिए होती है, ये वो ट्यूब का काम करता है। अभी आगे देखेंगे इसके बारे में। फिर खाने के अंदर डाइजेशन होती है, फिर इंटेस्टाइन के अंदर, फिर रेक्टम और एनस आ गया। ग्लैंड्स क्या करते हैं, glands enzyme use, enzyme release करते हैं, और ये एंजाइम क्या करता है, ये खाने को ब्रेक डाउन करने में, यानी कि कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर को सिंपल फॉर्म में तोड़ने में एंजाइम्स जो हैं वो हेल्प करते हैं। ये याद करेंगे आप, ठीक है। मेनली ये जो मैं notes नेट से निकाल के यूज़ कर रहा हूँ वो इस डायग्राम की वजह से कर रहा हूँ। ये देखिए, ये माउथ जो है इसको आप बक्कल कैविटी कहेंगे, ठीक है। ये आपकी बक्कल कैविटी होती है। यहाँ पे, यहाँ पे आपका तीन जगहों से सलाइवा निकलता है, ठीक है, जिसको हम आगे देखेंगे। ये अभी के लिए आप बक्कल कैविटी याद रखेंगे। बक्कल बकवास कर रहे हो मुंह से तो वो बक्कल कैविटी हो गई। यहाँ पे आपको टीथ, टंग और लिप्स मिलते हैं। ईसोफेगस में कोई भी डाइजेशन नहीं होती, ये अपने आप में एक क्वेश्चन है, ईसोफेगस में क्या डाइजेस्ट होता है, आप कहेंगे कुछ नहीं होता। ईसोफेगस का काम क्या होता है, ईसोफेगस ऐसे रहती है, तो मान लीजिए यहाँ पे खाना आया, यहाँ पे खाना आया, तो ईसोफेगस में यहाँ पे दबाव डालने लग जाते हैं, यहाँ पे दबाव डालते हैं तो ईसोफेगस जो है वो थोड़ी सी जहाँ पे दबाव पड़ा वहाँ पे पिचक जाती है, ठीक है, पिचक गई। तो जो खाना यहाँ पे था, ये जब पिचका है तो खाना थोड़ा सा नीचे सरक जाएगा। अब खाना यहाँ पे आ गया, खाना यहाँ पे आ गया, तो अब ऊपर से प्रेशर रिलीज हो जाएगा, अब नया प्रेशर यहाँ पे पड़ेगा, तो अब क्या हो जाएगा, अब ये पिचक जाएगी इस जगह से, तो अब ये पाइप कैसी हो जाएगी, ये पाइप अब ऐसी हो जाएगी, ठीक है। जब ये पिचकी है तो ये जो खाना है ये नीचे सरक जाएगा, यहाँ पे तो अब रह नहीं सकता, तो ये सरक के नीचे आ गया, फिर यहाँ पे प्रेशर पड़ेगा। तो ये जो है, ये जो हमारी पाइप है, ये जो हमारी ईसोफेगस है, ईसोफेगस के अंदर एक मूवमेंट हो रही है। मूवमेंट क्या करती है, उस खाने को नीचे की तरफ सरका रही है। ये जो मूवमेंट मैं आपको बता रहा हूँ, पहले यहाँ पे पिचकेगी, ऐसे हो जाएगी, फिर थोड़ा सा नीचे पिचकेगी, ऐसे हो जाएगी, फिर थोड़ा सा और नीचे पिचकेगी और ऐसे हो जाएगी, ठीक है। और ऐसे कर करके वो कब तक होती रहती है, जब तक कि खाना स्टमक में नहीं पहुंच गया, ठीक है। इस मूवमेंट को कहा जाता है पेरिस्टालसिस। ये जो मूवमेंट है इसको पेरिस्टालसिस कहते हैं। ये मूवमेंट आपकी पेरिस्टालसिस कहलाई जाएगी, ठीक है। तो पेरिस्टालसिस अगर क्वेश्चन में आ जाए तो पेरिस्टालसिस क्या होती है, ये जो पिचक रही है विंड पाइप, पहले ऊपर पिचकेगी, फिर थोड़ा नीचे पिचकेगी, फिर उसके और नीचे पिचकेगी, कब तक, जब तक कि स्टमक में नहीं पहुंच जाता खाना। इस पिचकने को कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं, ठीक है। तो पेरिस्टालसिस एक तरह की मूवमेंट है जिसके अंदर ईसोफेगस कॉन्ट्रैक्ट करता है और फूड को नीचे स्टमक में ट्रांसफर कर देता है। क्या ईसोफेगस में कोई भी डाइजेशन होती है? ईसोफेगस में कोई भी डाइजेशन नहीं हो रही, ठीक है। फिर उसके बाद आपका यहाँ पे ये गॉल ब्लैडर और लिवर आ गया, ठीक है। जो हमारा लिवर होता है, यहाँ पे ये आप साइड में ही लिख लीजिए, लिवर को हैवीएस्ट ऑर्गन भी कहते हैं। हमारे शरीर में इससे ज़्यादा हैवी ऑर्गन कोई नहीं होता, ये हमारे ब्रेन से भी ज़्यादा भारी होता है लिवर, ठीक है। ये जो आप हिस्सा देख रहे हैं पीछे निकला हुआ, ये अपेंडिक्स होती है, ठीक है। किसी किसी इंसान के अंदर ये बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है तो उस केस में ऑपरेशन करके निकाला जाता है। इसका आज की डेट में ह्यूमन बॉडी के अंदर कोई खास रोल नहीं रहा है, ठीक है। इतना आप यहाँ पे इस फिगर को याद करने की कोशिश करेंगे। याद करने के लिए आपको क्या याद करना है, याद करेंगे मोसी, मोसी रेक्टम एनस। मोसी मतलब माउथ, माउथ का मतलब जहां पे बक्कल, बक्कल कैविटी, बकवास कर रहे हैं, ईसोफेगस, स्टमक, इंटेस्टाइन। इंटेस्टाइन दो तरह की होती है, small and large, rectum and anus. अब हम अपना माउथ चालू करते हैं, यानी बक्कल कैविटी चालू करते हैं। बक्कल कैविटी के अंदर या माउथ के अंदर कुछ ऑर्गन्स होते हैं जैसे कि टंग, टीथ और लिप्स। इनके रोल को हमें देखना है, ठीक है। टंग का काम क्या होता है, ये दांतों के पीछे होती है और इसके अंदर टेस्ट एरियाज होते हैं। टेस्ट एरिया कैसे, ये जो पीछे का हिस्सा है यहाँ पे हमें कड़वा टेस्ट, बिटर टेस्ट मिलता है, साइडों में आपको ये सार टेस्ट मिलता है, इधर आपको सॉल्टी मिलता है और यहाँ पे आपको स्वीट टेस्ट मिलता है। तो इसका मतलब कई बार आपने देखा होगा कि आप कड़वी चीज़ को सिर्फ यहाँ पे टच करते हैं और आपको कड़वी फील हो जाती है। तो आप तो कहेंगे कि सर आपने कहा था बिटर टेस्ट पीछे की तरफ मिलता है, तो जीभ के शुरुआत में टेस्ट करने पे क्यों मिला? तो ऐसा क्यों होता है, क्योंकि जो ये हमारी टंग है, इस टंग में से कुछ हमारे नर्व्स नर्व्स शुरू से लेके एंड तक ऐसे हमारी टंग के अंदर चल रहे होते हैं। ये टंग के अंदर बने होते हैं। ये क्या होते हैं? ये होते हैं एक तरह के नर्व्स होते हैं। क्या कहते हैं इनको? नर्व्स। जब भी नर्व्स की बात करेंगे तो मैंने क्या कहा कि नर्व्स सिग्नल पहुंचाएगी ब्रेन तक। तो ये जो नर्व्स होते हैं, इन नर्व्स को जो टंग के अंदर नर्व्स होती हैं, इनको कहा जाता है टेस्ट बड्स। टेस्ट बड्स हमारी पूरी टंग में होते हैं और आप कहीं पे भी खाने को टच कर दो, वो सिग्नल ब्रेन तक पहुंचा देती है कि ये कड़वा है, सार है या क्या है। तो आप इतना याद रखेंगे कि कहाँ कहाँ पे ये ये जो है, ये कहाँ कहाँ पे हमें महसूस हो रहा है। लेकिन जो अभी हमारी डिस्कवरी है वो यही कहती है कि आप कहीं पे भी खाने को छुएंगे तो आपके जो टेस्ट बड्स हैं वो पूरे ब्रेन तक सिग्नल पहुंचा देंगे और चाहे यहाँ पे आपको कड़वा मिले, सॉल्टी मिले, शुगर मिले, आपको स्वाद पता चल जाएगा कहीं पे भी, यहाँ पे कहीं पे भी आप टच करेंगे तो। ठीक है, ये सिर्फ हमारी बुक्स के अंदर पहले बहुत ज़्यादा यूज़ होता था, इसलिए आपको ये याद तो करना ही पड़ेगा। ठीक है, टेस्ट बड्स में एक क्वेश्चन ये आ सकता है कि क्या फीमेल्स में टेस्ट बड्स ज़्यादा होते हैं या मेल्स में ज़्यादा होते हैं, तो इसका आंसर है फीमेल्स के टेस्ट बड्स ज़्यादा होते हैं, तो उन्हें स्वाद ज़्यादा अच्छे से पता चलता है। तो एक तो हमारी टंग पे ये टेस्ट बड होते हैं, दूसरा हमारी टंग पे होते हैं माइक्रोविलाई। माइक्रोविलाई क्या होते हैं? मैं इस टंग को ऐसे देख रहा हूँ, ऐसे लिटा दिया, ये मेरी टंग है, ठीक है। तो ये मैं टंग की जब मैं सतह देखूं, ये टंग की सरफेस मान लीजिए, जब मैं टंग की सरफेस को देखता हूं तो इस सरफेस पे ऐसे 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 छोटे छोटे कुछ सब्सटेंस होते हैं जिनको कहा जाता है माइक्रोविलाई। क्या कहते हैं? माइक्रोविलाई। माइक्रोविलाई का क्या काम होता है? जब भी आप खाना खा रहे हैं तो वो खाने के पार्टिकल्स को यहाँ पे पूरे में अच्छे से धसा लेता है, अच्छे से फील करता है उस खाने के उसको पार्टिकल्स को, ठीक है। ऐसे मान लीजिए कि आपने यहाँ से आइसक्रीम चाटनी चालू की थी और आप आइसक्रीम चाट के बाहर चले गए, तो इन माइक्रोविलाई के अंदर आइसक्रीम के पार्टिकल फंस जाते हैं और ये जो माइक्रोविलाई हैं ये अच्छे से टेस्ट आपको पता लगाने में हेल्प करते हैं माइक्रोविलाई, ठीक है, क्योंकि उन्होंने पार्टिकल को फंसा के रखा हुआ है, अब अच्छे से उसका टेस्ट निचोड़ लेंगे, ठीक है। तो जब आप कोई ठंडी चीज खाते हैं, जब आप कोई कोल्ड चीज खाते हैं तो ये माइक्रोविलाई क्या कर जाते हैं, सिकुड़ जाते हैं, छोटे हो जाते हैं। जब माइक्रोविलाई सिकुड़ गए तो वो कम पार्टिकल्स को अपने अंदर फंसा के रख पाएंगे, कम पार्टिकल्स का टेस्ट उन्हें पता चल पाएगा, इसीलिए कोल्ड चीज़ों का टेस्ट जो है वो सही से पता नहीं चल पाता है। यहीं पे अगर आपने कभी कोई वार्म सूप पी लिया, गरम गरम सूप पी लिया, तो माइक्रोविलाई जो है वो एक्सपेंड हो जाते हैं, फैल जाते हैं और ये और ज़्यादा पार्टिकल्स को अपने अंदर फंसा के रख लेते हैं और टेस्ट को और भी अच्छे से पहचान पाते हैं। इसीलिए गर्म चीज़ जो है वो ज़्यादा स्वाद लगती है एज कंपेयर टू ठंडी चीज़, ठीक है। माइक्रोविलाई का फंक्शन मैं आपको यहाँ पे बता चुका हूँ। बाकी फंक्शन देख सकते हो आप टंग के बाकी फंक्शन क्या है। सबसे बड़ा फंक्शन है जो आपको यहाँ पे लिख लेना है, वो फंक्शन है tongue mixes food and starch, food and saliva. Saliva लार होती है, इसको हम आगे पढ़ेंगे, अभी के लिए आप बस याद कर लें, ऐसे याद करें खाना देखते ही लार टपक गई, सलाइवा निकल गया, तो उस सलाइवा को फूड में मिक्स कर देती है टंग बहुत ही अच्छे से, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे ये नहीं लिखा हुआ है, टंग का एक और मेजर रोल होता है, स्पीकिंग में हेल्प करती है, तो ये भी आप यहाँ पे लिख लेंगे, ठीक है। टंग के ये सारे के सारे रोल हम यहाँ पे देख चुके हैं। ये नर्व्स मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ये टेस्ट टेस्ट बड्स कहलाई जाती हैं, नर्व्स होती हैं, और ये किससे कनेक्ट होती हैं, ये ब्रेन से कनेक्ट होती हैं, और ब्रेन में भी किससे कनेक्ट होती हैं, ब्रेन के अंदर एक हिस्सा होता है सेरेब्रम, सेरेब्रम यहाँ पे लिख रहा हूं मैं, आप ऊपर लिख लीजिएगा सेरेब्रम, ये सेरेब्रम से कनेक्टेड होती हैं, ठीक है। टेस्ट बड्स कहलाए जाते हैं, फीमेल्स में ज्यादा होती है। अब हम टीथ के बारे में पढ़ेंगे, दांतों के बारे में। दांतों की स्टडी को, दांतों की स्टडी को कहा जाता है ओडोंटोलॉजी, ओडोंटोलॉजी कहा जाता है। तो जो डेंटिस्ट होते हैं वो ओडोंटोलॉजी पढ़ के बने होते हैं। टीथ बने किसके होते हैं, टीथ बने होते हैं, ये आपको याद रखना है, टीथ बने होते हैं फॉस्फेट के, फॉस्फेट के और कैल्शियम के बने होते हैं। आपकी हड्डियां भी किसकी बनी होती हैं, आपकी हड्डियां कैल्शियम की बनी होती हैं, ठीक है। आपकी हड्डियों में कितना कैल्शियम होता है, आपकी हड्डियों में मात्र 68% कैल्शियम होता है, लेकिन आपके दांतों के अंदर कितना कैल्शियम होता है, आपके दांतों में 90% कैल्शियम होता है। तो अगर कोई कहता है मैं तेरी हड्डियां तोड़ दूंगा, तो आप ये कह सकते हैं हड्डियां तो कोई भी तोड़ ले, उसमें कैल्शियम कम होता है, तेरे बस की है तो मेरे दांत तोड़ के दिखा। मतलब असली में मत बोलिएगा ऐसा, बस याद करने के लिए एक वो है कि दांत जो हैं वो आपकी हड्डियों से ज़्यादा मजबूत होते हैं, दांत तोड़ना ज़्यादा डिफिकल्ट है क्योंकि उनमें ज़्यादा कैल्शियम होता है एज कंपेयर टू बोन्स। ये बोन का कैल्शियम है, ठीक है। फिगर याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस कौन सा मजबूत है वो आप देख लीजिए, ठीक है। हार्ड सब्सटेंस होते हैं, ये एक बार रीड कर लीजिएगा, जो इंपॉर्टेंट पार्ट है मैं सीधा उस पर आता हूँ। जो ह्यूमंस के दांत होते हैं उनकी दो कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं जो आपको याद करनी है। पहली कैरेक्टरिस्टिक्स होती है डायफियोडोंट, डायफियोडोंट बहुत ही डिफिकल्ट नाम है, बस सुन लीजिए, डायफियोडोंट। और दूसरी होती है थिकोडोंट। थिकोडोंट का मतलब क्या होता है, ये धसे हुए होते हैं। आपने देखा होगा आपके दांत कहाँ पे लगे हुए हैं, ये आपके गम्स होते हैं, ठीक है, मसूड़े, मसूड़ों के अंदर दांत ऐसे घुसे होते हैं और नीचे से ये हड्डियों से जुड़े होते हैं, बोन से जुड़े होते हैं, ठीक है। तो ये जो कंडीशन होती है कि दांत इसके अंदर घुसे हुए हैं, उसको थिकोडोंट कहा जाता है। तो आपके दांत जो हैं वो थिकोडोंट दांत हैं। दूसरे डायफियोडोंट, डाय का मतलब होता है दो बार, डायफियोडोंट। तो डायफियोडोंट का मतलब यह है कि दांत दो बार निकलते हैं। पहले आपके निकलते हैं बचपन में, बचपन में जब आप छह महीने से लेके दो साल तक के होते हैं तब तक आपके ये दूध के दांत निकलते हैं जो कि गिर जाते हैं। तो गिरने वाली चीजों को डेसिडुअस कहा जाता है। ज्योग्राफी में भी आपने कई बार पढ़ा होगा, नहीं भी पढ़ा तो याद कीजिए, डेसिडुअस का मतलब है जो गिर जाए, ठीक है। तो ये दांत आपके गिर जाते हैं और ये टेम्परेरी होते हैं, गिर जाते हैं तो टेम्परेरी होंगे, ठीक है। तो ये मिल्क टीथ होते हैं। कितने होते हैं? ये सिर्फ बीस होते हैं। अभी देखेंगे बीस कैसे होते हैं।
लेकिन जब आपके पहले ये दूध के दांत आते हैं दो साल तक, फिर उसके बाद ये धीरे धीरे गिरना चालू हो जाते हैं और दो साल के बाद जो आपके दांत आने चालू होते हैं वो आपके परमानेंट टीथ होते हैं और ये बत्तीस आते हैं, मैक्सिमम बत्तीस। जरूरी नहीं है हर इंसान के बत्तीस हो, मैक्सिमम बत्तीस आते हैं। ये दांत का स्ट्रक्चर है जो आपको याद करना है। दांत के स्ट्रक्चर में देखिए सबसे टॉप पे एक लेयर होती है जो चमकीली लेयर आपको दिखाई दे रही है, ठीक है। ये इतना हिस्सा आपको दांत का दिखाई देता है। तो जो आप ब्रश कर रहे होते हैं, आप इतने हिस्से पे ब्रश कर रहे हैं, ठीक है, सिर्फ इतने हिस्से पे ब्रश किया जाता है। ये टॉप का पार्ट है, इस पार्ट को क्राउन कहा जाता है, क्राउन। इसके नीचे ये वाला पार्ट, ये आपके मसूड़ों में, आपके गम्स के अंदर दबा हुआ है, ठीक है, गम्स के अंदर दबा हुआ है, इसीलिए इसको थिकोडोंट भी कहा जाता है, ठीक है। इस पार्ट को मिडल पार्ट या फिर नेक पार्ट कहा जाता है। नेक पार्ट किसका? दांत की नेक है ये, दांत की नेक, ठीक है, आपकी असली वाली नेक नहीं, दांत की नेक है। और तीसरा पार्ट होता है आपका वो जो कि डायरेक्ट आपकी हड्डियों से, आपकी बोन से जुड़ा होता है, जिसको रूट्स कहा जाता है। तो ये दांत के आपके अगर हम ऊपर से नीचे जाएं तो सबसे टॉप जो विजिबल पार्ट है क्राउन, फिर दांत की नेक या मिडल पार्ट आती है जो कि गम्स के अंदर धसी हुई है, फिर रूट्स होती हैं जो कि रूट्स आपके बोन्स के साथ कनेक्ट होती हैं। इस रूट से, इस रूट से कुछ नर्व्स जुड़ी होती हैं, कुछ नर्व्स जुड़ी होती हैं जिनका नाम होता है पल्प। ये नर्व्स जुड़ी होती हैं जिनका नाम होता है पल्प। और जो ब्लड सप्लाई होती है, ब्लड सप्लाई इस पल्प में ही होती है। जो आपके दांतों में खून आ रहा होता है वो किस वजह से आता है? इस पल्प की वजह से आता है। तो आपके शरीर में जो खून दौड़ रहा है वो दांत तक कौन लेके जा रहा है? ये पल्प ले जा रही है। ये एक तरह की नर्व है, यानी कि अगर आपका 90 परसेंट कैल्शियम वाला दांत किसी ने मुक्का मार के तोड़ दिया तो जो खून निकलेगा वो क्यों निकलेगा? क्योंकि पल्प टूट गई है, ठीक है, पल्प टूट गई तो खून निकलेगा। पल्प क्या है? नर्व है। नर्व है तो ये ब्रेन से कनेक्ट होगी, ब्रेन से कनेक्ट होगी तो यानी कि आपको दर्द की अनुभूति होगी, आप दर्द को फील कर पाएंगे, इसलिए दांत टूटने पे दर्द होता है, ठीक है। ये तो हम ऊपर से नीचे जा रहे हैं तो हमें क्राउन, मिडल और रूट दिखाई दिया। पल्प को हम देख चुके हैं जो नर्व्स होती हैं जो खून ले जाती हैं। अगर हम दांत को ऐसे अंदर की तरफ घुसते जाएं तो पहले आएगा ये सीमेंटम, ठीक है, सीमेंटम आएगा, ठीक। अगर हम गम्स के नीचे की बात कर रहे हैं, गम्स के नीचे वाले हिस्से की बात कर रहे हैं तो सीमेंटम आएगा। गम्स के ऊपर की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे ये डेंटाइन आएगा। ये जो हिस्सा है ये डेंटाइन कहलाता है, आपको ये याद रखना है। जो एक और चीज आपको याद रखनी जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो ये कि जो आपको दांत ऊपर से दिखाई दे रहा है, दिखाई देने वाला विजिबल हिस्सा वो क्राउन होता है, लेकिन जो एकदम क्राउन की टॉप लेयर होती है वो टॉप लेयर किसकी होती है? वो टॉप लेयर होती है इनेमल की, इनेमल की टॉप लेयर होती है। अगर पेपर में क्वेश्चन आ जाए कि ह्यूमन बॉडी में सबसे कठोर सबसे कठोर हिस्सा कौन सा होता है? तो आंसर में ये मत ढूंढना मेरे एक्स का दिल सबसे कठोर है, ठीक है, एक्स का हार्ट सबसे ज्यादा कठोर नहीं होता है, सबसे ज्यादा कठोर होता है इनेमल। इनेमल ह्यूमन बॉडी में सबसे ज्यादा कठोर चीज होती है, सबसे ज्यादा हार्ड जो होता है वो इनेमल होता है। एक बारी अगर आपका इनेमल खराब हो गया तो ये इनेमल आप दोबारा से रिपेयर नहीं कर सकते। तो कुछ सालों पहले जो टूथपेस्ट होते थे वो ये जो भी टूथपेस्ट होते थे वो अपनी एड के अंदर ये दिखाते थे कि हमारा टूथपेस्ट यूज करोगे तो आपका इनेमल दोबारा से बनने लग जाएगा, जो कि एक फॉल्स एडवर्टीजमेंट होती थी। फॉल्स एडवर्टीजमेंट होती थी, उनके ऊपर केस हुआ तो उन्होंने अब एडवर्टीजमेंट करनी बंद कर दी है। पहले वो एडवर्टाइज करके कहते थे कि हम इनेमल बना देंगे, जबकि ये सच नहीं है। जो टूथपेस्ट है वो सिर्फ और सिर्फ इनेमल को चमका सकती है, उसको थोड़ा सा वाइट कर सकती है, पर इनेमल बना नहीं सकती। तो आपको इनेमल बचा के रखना है। ये बहुत ही हार्ड होता है, लेकिन अगर ये एक बार खराब हो गया तो आपके दांतों में कैविटी पड़ जाएगी। अब हम ये देख लेते हैं कि दांत खराब कैसे होता है। आपने खाया फूड सब्सटेंस और फूड सब्सटेंस यहाँ पे जमा होके रह गया, यहाँ पे फूड सब्सटेंस जमा होके रह गया। इस फूड सब्सटेंस के पार्टिकल पे आपने दांत पे ब्रश नहीं किया सही से, या फिर यहाँ पे फूड पार्टिकल जमा हो गया साइडों में और आपने सही से ब्रश नहीं किया, तो फूड पार्टिकल यहीं पे रहेगा और इसके ऊपर लग जाएगा बैक्टीरिया। इसके ऊपर लग गया बैक्टीरिया। बैक्टीरिया और ये जो फूड पार्टिकल के ऊपर बैक्टीरिया काम कर रहा है, ये क्या करता है, ये इनेमल को, इनेमल को डिके कर देता है, इनेमल को खराब कर देता है। इनेमल एक बार खराब हो गया तो आपके दांतों पे पड़ जाती है कैरोटिड कैविटी, कैरोटिड कैविटी, ठीक है। आपने दांतों को टाइडी नहीं रखा था, ब्रश कर नहीं रहे थे, तो करा नहीं, इसलिए टाइडी नहीं हुआ, इसलिए कैरोटिड कैविटी इसके अंदर पड़ गई, जिससे आपका क्या होगा, देखिए पहले इनेमल डिके होगा जिससे कैरोटिड कैविटी बनेगी, और अल्टीमेटली क्या खराब हो जाता है, अल्टीमेटली पल्प खराब हो जाता है, ठीक है। इनेमल एक बार डिके होना चालू हुआ तो आपके पल्प के ऊपर, ये पल्प जो है, पल्प के ऊपर डैमेज होना चालू हो जाएगा। पल्प का काम क्या होता है, ब्लड की सप्लाई करना। अगर पल्प डैमेज हो गया, अगर पल्प नहीं रहा तो क्या ब्लड की सप्लाई हो पाएगी आपके दांतों में? आपके दांतों में अगर खून लाने वाली पाइप ही खराब हो गई तो आपके दांतों में खून नहीं आ पाएगा। अगर आपके दांतों में खून नहीं आ पाएगा तो आपके दांत क्या हो जाएंगे, आपके दांत कमजोर होके गिर जाएंगे। खून बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। तो आपने कई बार देखा होगा कई लोगों के ऐसा होता है, चोट लगने की वजह से दांत जो हैं वो अलग कलर के हो जाते हैं, एकदम ही येलो पड़ जाएंगे, धीरे धीरे ब्लैक पड़ते जाएंगे, ठीक है। और फिर एक स्टेज आएगी जब वो दांत गिर जाते हैं। तो ये येलो और ब्लैक क्यों पड़े? क्योंकि इनके पास खून की सप्लाई नहीं आ पा रही। खून की सप्लाई क्यों नहीं आ रही? क्योंकि पल्प टूट चुका है। पल्प क्यों टूट चुका है? क्योंकि कैरोटिड कैविटी जम चुकी है। कैरोटिड कैविटी क्यों होती है? क्योंकि इनेमल डिके हो गया। इनेमल जो कि हार्डेस्ट सब्सटेंस था, आपने वो तक डिके कर डाला, ठीक है। इसीलिए ब्रश करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है।
एक और इसके अंदर आप याद रखेंगे वो ये कि जो डेंटाइन हिस्सा है, डेंटाइन हमारे दांतों का लार्जेस्ट पोर्शन होता है, ठीक है। फिगर में भले ही ना दिख रहा हो पर आप इसको याद रखेंगे, लार्जेस्ट पोर्शन क्या होता है, डेंटाइन होता है। दांत से जुड़ी हुई यही चीजें आपको देखनी थी। अच्छा, अभी ये हमें अब देखना है कि दांत अरेंज कैसे होते हैं। दांत का स्ट्रक्चर हम देख चुके हैं। तो चार तरह के दांत होते हैं इंसानों के पास, ठीक है। याद कैसे करेंगे, ICPM, ठीक है, ICPM दांत होते हैं। कैसे होते हैं अभी ICPM, आप ये देखिए, ये मेरे ऊपर के दांत हैं, ये मेरे नीचे के दांत हैं। मैं इनके बिल्कुल सेंटर से एक लाइन काट देता हूँ, एक लाइन खींच देता हूँ। तो मैंने अब अपने मुंह को चार हिस्सों में डिवाइड कर दिया, एक, दो, तीन और चार। चार हिस्सों में मैंने इसको डिवाइड कर दिया। तो अगर मैं देखूंगा यहाँ पे, I hope आपको ये समझ में आ रहा होगा कैसे किया। ये ऊपर के दांत हैं और ये नीचे के दांत हैं, मैंने बीच में से इनको एक लाइन डाल के सिर्फ आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। तो अब क्या होगा, अगर मैं दांत काउंट करना चालू करूं तो जब मैं यहां से सेंटर से राइट की तरफ जाऊंगा तो मेरे को एक दांत दिखाई देगा और एक और दांत दिखाई देगा। ये दोनों एक जैसे दांत हैं, ये इनको नाम दिया मैंने आई, ठीक है। फिर उसके बाद एक लंबा सा दांत होगा, ऐसा लंबा सा दांत होगा, इसको नाम दिया मैंने सी। फिर उसके बाद मेरे को तीन चौड़े दांत दिखाई देंगे, सॉरी दो चौड़े दांत दिखाई देंगे, ठीक है। ये दो चौड़े दांत दिखाई देंगे जिनका नाम होता है पी। और फिर उसके बाद मुझे तीन चौड़े दांत दिखाई देंगे, तीन चौड़े दांत दिखाई देंगे और इसका नाम होता है एम। तो दो आई, दो आई दिखाई दिए, एक सी दिखाई दिया, दो पी दिखाई दिए और तीन एम दिखाई दिए। इसी तरह से यहां पे मेरे को दो आई, एक सी, फिर दो पी और तीन एम दिखाई देंगे, ठीक है। सेम यहां पे भी सेम होगा, यहां पे दो आई, एक सी, फिर दो पी और तीन एम ऐसे दिखाई देंगे। तो एक तरह से ये मेरे सारे के सारे दांत होते हैं। तो ये दांत टोटल कितने हो गए, दो, एक, तीन, छह, आठ। तो मेरे इस वाले हिस्से में एक चौथाई हिस्से में कितने दांत हैं, एक चौथाई हिस्से में मेरे आठ दांत हैं। एक चौथाई हिस्से में मेरे आठ दांत हैं। आठ दांत मेरे इस हिस्से में होंगे, आठ दांत इस हिस्से में होंगे और आठ दांत इस हिस्से में होंगे। टोटल कितने दांत हो गए, आठ चौका एट फोर जा थर्टी टू, ठीक है। तो बत्तीस दांत होते हैं। कैसे होते हैं, आई, दो आई होंगे, एक सी होगा, दो पी होंगे और तीन एम होंगे। अब इनके नाम देख लेते हैं हम। देखिए, आई से होता है इंसीजर, तो आई से होता है इंसीजर, तो ये जो दो दांत हैं ये इंसीजर होते हैं, इनका काम होता है चीजों को कट करना। तो पहली बार जब आप बाइट लेते हैं तो इंसीजर से बाइट करते हैं। मान लीजिए कोई चीज ऐसी होती है जिसमें आपको दांत गड़ा के उसको चीर फाड़ करनी होती है। चीर फाड़ करने के लिए हमें एक दांत मिला हुआ है, ऐसे वाला दांत होता है जिसको हम कैनाइन कहते हैं, ये टीयरिंग करने के काम आता है।
फिर उसके बाद चीज़ों को जो भी हमने खाना काट लिया या उसकी चीर फाड़ कर दी, उसके बाद उसको ग्राइंड करना होता है, उसको अच्छे से पीसना होता है, उसकी क्रशिंग करनी होती है, जितना छोटा हो सके उतना छोटा करना होता है। वो छोटा करने का काम होता है प्री मोलर्स का और मोलर्स का। हमारे इस तरफ दो प्री मोलर्स होते हैं और तीन मोलर होते हैं। ये जो थे ये दो प्री मोलर थे और तीन मोलर्स थे, ठीक है। इनका काम क्या है? इनका काम है अच्छे से चबाना और उसको क्रश कर देना, ग्राइंड कर देना। तो हमारे मुंह के अंदर सारे के सारे दांत एक समान नहीं है। हमारे मुंह के अंदर चार तरह के अलग अलग दांत मिलते हैं, इंसीजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर, ठीक है। तो अलग अलग दांत मिलते हैं, इसीलिए हेटेरोडोंट हम कहलाए जाते हैं। क्या कहलाए जाते हैं? हेटेरोडोंट। जिनके सेम दांत होते हैं, सारे के सारे दांत एक ही जैसे हैं, मतलब कोई डिफरेंस ही नहीं है। जैसे ही मुंह शुरू होता है यहां से लेके एंड तक एक ही जैसे दांत हैं, सेम ऊपर दांत एक ही जैसे हैं, यहाँ पे कोई भी कैनाइन, इंसाइजर और ऐसा कुछ नहीं है। तो ऐसे दांतों को क्या कहा जाता है? ऐसे दांतों को होमोडोंट कहा जाता है। और होमोडोंट कौन होते हैं? जितनी भी मछलियां होती हैं, मछलियों के होमोडोंट होते हैं, ठीक है। ये फॉर्मूला है, मैंने आपको फॉर्मूला बता दिया कैसे। ये एक हिस्से का है, ठीक है। सीधे साइड में आपके ये आठ दांत मिलते हैं, ऐसे ही लेफ्ट साइड में ऐसे आई सी पी एम, ऐसे ही आठ दांत यहाँ पे मिलेंगे, नीचे वाले हिस्से में भी मिलेंगे ऐसे ही सेम। तो ये टोटल बत्तीस हो जाते हैं। अगर हम बच्चों की बात करें तो बच्चों के अंदर प्री मोलर दांत बिल्कुल भी नहीं होते, तो प्री मोलर जीरो हो जाते हैं। जो मोलर हैं वो तीन की जगह दो रह जाते हैं, सिर्फ दो रह जाते हैं। तो बच्चों में कितने दांत होते हैं? बीस दांत होते हैं, ठीक है। अडल्ट्स के अंदर बत्तीस, बच्चों के अंदर बीस। हेट्रोडोंट मैंने बता दिया, होमोडोंट बता दिया, जैसे कि फिश, फिश के अंदर सारे के सारे एक समान दांत होते हैं। एक्रोडोंट कौन से होते हैं? एक्रोडोंट वो होते हैं जो कि हड्डी से डायरेक्टली कनेक्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो ये जो दांत हैं ये सीधा उसकी हड्डी से जुड़े होते हैं। और ऐसे कौन होते हैं? ऐसे होते हैं स्नेक्स। प्लूरियोडोंट कौन से होते हैं? प्लूरियोडोंट के लिए आप सिर्फ लिजर्ड का एग्जाम्पल रखेंगे। इसमें आप बस ये देख सकते हैं कि हड्डी जो छिपकली है, छिपकली की जो हड्डी है, इस हड्डी का जहां पे भी मीडियन लाई कर रहा होगा वहां पे इसके दांत अटैच्ड होते हैं, ठीक है। पर इतना आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। एक्रोडोंट आ जाए तो आप लिजर्ड याद रखेंगे। पोलीफाइडोंट, पोलीफाइडोंट का मतलब होता है कि इसके दांत गिरते रहेंगे आते रहेंगे, गिरते रहेंगे आते रहेंगे। हम कैसे हैं? हम डाइफियोडोंट हैं। इंसान कैसा है? इंसान है डाइफियोडोंट। इसके एक बार दूध के दांत आते हैं और फिर उसके बाद परमानेंट टीथ आते हैं। मछलियों के दांत आते हैं जाते हैं, फिर आते हैं फिर जाते हैं, तो बहुत बार उसके दांत आते हैं मछलियों के। मछलियां होमोडोंट भी हैं और पोलीफायोडोंट भी होती हैं। इंसान फियोडोंट होते हैं और हेट्रोडोंट होते हैं।
ठीक है, दांत के बारे में आपको ये सब अच्छे से याद होना चाहिए। अब एक क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं किस तरह के क्वेश्चंस पहले बाकी एग्जाम्स के अंदर आए हुए हैं। ह्यूमंस के दांत किस जानवर के दांत के साथ मिलते हैं? तो ह्यूमंस और मंकीज, इनके दांत सेम होते हैं। कितने? बत्तीस बत्तीस दांत होंगे, हेटेरोडोंट ऑलमोस्ट सिमिलर दांत होते हैं ह्यूमंस के और मंकीज के। ठीक है, काउ जो गाय होती हैं, गाय और बकरी, गाय और गोट, इनके दांत भी सेम होते हैं। और इनके दांत कितने होते हैं? इनके ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ बारह दांत होते हैं और नीचे की तरफ बीस दांत होते हैं। ठीक है, ये वैसे कम चांसेस, ज्यादा नहीं पूछा जाता। अच्छा, एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि जो हाथी के खाने के दांत और और दिखाने के दांत और, तो हाथी का जो दिखाने का दांत है वो कौन सा होगा? ज्यादातर बच्चे इस केस में कैनाइन मार्क करके आ जाएंगे, क्योंकि कैनाइन जो है वो थोड़ा सा तीखा सा, ऐसे शार्प सा दिखाई देता है, तो उन्हें लगता है कि एलिफेंट का कैनाइन बाहर निकल रहा होगा, पर ऐसा नहीं होता है। एलिफेंट का जो टस्क, जो दिखाने का दांत है, जो बाहर निकलता हुआ दांत है टस्क, ये कौन सा दांत होता है? ये इंसीजर होता है, इंसीजर होता है ये दांत, ये आपको याद रखना है। ठीक है, ये दांतों के बारे में आपको इतनी चीजें मिनिमम पता होनी चाहिए। अब अगला हिस्सा जो हमें देखना है वो है ईसोफेगस का। ठीक है, ईसोफेगस के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। ईसोफेगस को हम दूसरे नाम से भी जानते हैं जिसको कहा जाता है फूड पाइप। ठीक है, ईसोफेगस कहाँ पे होती है? ईसोफेगस एक, एक ऐसे फेरिंग्स बना होता है, इस फेरिंग्स के अंदर ही ईसोफेगस होती है और एक एयर विंड, विंड पाइप होती है। ठीक है, तो ये फेरिंग्स के अंदर ईसोफेगस होती है, इसलिए फेरिंग्स को आपको ज़्यादा ध्यान नहीं देना, बस इतना याद कर लें कि कॉमन पैसेज है फूड और एयर के लिए। ठीक है, तो ईसोफेगस फूड पाइप है, पच्चीस सेंटीमीटर लॉन्ग होती है। ठीक है, इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है फूड को फेरिंग्स से स्टमक तक ट्रांसफर कर दे। ठीक है, ये फेरिंग्स वाला हिस्सा है, फेरिंग्स वाले हिस्से से ही आपकी विंड पाइप भी जा रही है और आपकी फूड पाइप भी जा रही है। तो यहाँ से खाने को, खाने को स्टमक में ट्रांसफर करने का काम है। और ये स्टमक में ट्रांसफर करने के लिए कौन सी मूवमेंट करती है? ये पेरिस्टालसिस मूवमेंट करती है। मूवमेंट मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूँ। ठीक है, ये आपको जरूर याद रखना है, ईसोफेगस में कोई भी डाइजेशन काम नहीं करती। अगला टॉपिक हमें स्टमक पढ़ना है। स्टमक की अगर हम सबसे पहले शेप की बात करें तो जो स्टमक होता है वो जे शेप में होता है। कैसे होगा? यहाँ पे आपकी क्या आ रही है? ईसोफेगस आ रही है। ठीक है, ईसोफेगस आ रही है। ईसोफेगस आपके खाने को स्टमक में ले आता है और स्टमक आपका जे शेप का होता है, ऐसा स्टमक आपको दिखाई देगा। और ये जो स्टमक है इसका नीचे वाला जो हिस्सा है, नीचे वाला हिस्सा कनेक्ट होता है एक दूसरी चीज के साथ जिसका नाम होता है डिडनम। ठीक है, डुडनम।
स्पेलिंग आप देख लीजिएगा इसकी क्या है, ठीक है। ड्यूडेनम के साथ कनेक्टेड होता है। ड्यूडेनम जो है स्टमक का हिस्सा नहीं होता है, ये ड्यूडेनम स्टमक के नीचे स्मॉल इंटेस्टाइन होती है, स्मॉल इंटेस्टाइन का हिस्सा होता है। तो कैसे हो रहा है, ईसोफेगस है, फिर स्टमक आया, फिर ड्यूडेनम आया। स्टमक जो है वो जे शेप का होता है। स्टमक का काम क्या है, खाना जब ईसोफेगस से, ईसोफेगस ने पेरिस्टालसिस करके स्टमक के अंदर खाना पहुंचा दिया, तो ये खाने को यहाँ पे स्टोर करके रखेगी चार घंटे तक, चार घंटे तक स्टोर करके रखेगी। किस फॉर्म में, सेमी लिक्विड फॉर्म में स्टोर करके रखेगी। तो एक तो इसका स्टोरेज का काम है, दूसरा काम क्या करता है, ये यहाँ पे प्रोटीन को, प्रोटीन को सेमी डाइजेस्ट कर देगी या फिर पार्शियल डाइजेशन हो जाएगी प्रोटीन की। पूरी तरह से प्रोटीन डाइजेस्ट नहीं कर पाती है हमारा स्टमक, पूरी तरह से प्रोटीन डाइजेस्ट नहीं कर पाता, पार्शियली डाइजेस्ट कर देता है, कुछ हिस्सा कर देता है, कुछ हिस्सा वो छोड़ देता है डाइजेस्ट करने के लिए। अब हमें ये डाइजेशन देखनी कि आखिर ये डाइजेशन कर कैसे रहा है। एक चीज़ और आप याद रखेंगे, स्टमक का साइज सिर्फ दो मुट्ठी के बराबर होता है। तो आप अगली बार जब खाना खाएं तो ध्यान रखना कि क्या आप दो मुट्ठी खाना खा रहे हैं या उससे ज़्यादा खा रहे हैं, ठीक है। फिर मत कहना कि मेरा वजन क्यों बढ़ रहा है या फिर मेरा पेट क्यों फूल जाता है। <clears throat> देखिए स्टमक के अंदर असली में क्या होता है, स्टमक के अंदर प्रोटीन को डाइजेस्ट करना है। अच्छा एक काम और आप याद कर लीजिएगा, स्टमक के अंदर एक तो स्टोरेज का काम है, यहीं पे आप लिख लीजिए, स्टमक के अंदर एक तो स्टोरेज का काम है, पार्शियल डाइजेशन ऑफ प्रोटीन करनी है, प्लस में ये बैक्टीरिया को मारता है। जो भी हमारा खाना पेट तक पहुंच गया उस खाने के अंदर जो भी बैक्टीरिया होगा ये उसको किल कर देता है। और बैक्टीरिया को किल करने के लिए वो किसका यूज करता है, किसका इस्तेमाल करता है बैक्टीरिया मारने के लिए, वो चीज होती है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ठीक है, एच सी एल, एसिड का यूज करता है। ये जो एसिड है ये इतना ज्यादा तेज होता है, इतना ज्यादा ये एसिड इसका इतना ज़्यादा स्ट्रांग होता है कि अगर आप अपने पेट से इस एसिड को निकाल के अपने हाथ पे गिराएंगे तो आपका हाथ तुरंत जल जाएगा। अगर आप उस एसिड को अपनी किसी और खाल पे डालेंगे तो वो जल जाएगा। तो अब ये सवाल उठता है कि स्टमक के अंदर खाना हमने स्टोर कर रखा है, इस खाने पे इस खाने पे एच सी एल जो है वो काम कर रहा है और इस खाने के सारे बैक्टीरिया को मार रहा है। तो एच सी एल हमारे पेट के अंदर है। आप कह रहे हो कि अगर एच सी एल को बाहर निकाल के हाथ पे जलाया तो हाथ जल जाएगा, हाथ पे गिरा दिया अगर एच सी एल ये वाला तो हमारा हाथ जल जाएगा, पर ये हमारे पेट के अंदर है, हमारा पेट क्यों नहीं जलता है? हमारा पेट क्यों नहीं जलता है? क्योंकि जो हमारा पेट है वो बहुत ही समझदार है, वो हमारे पेट के ऊपर एक कोटिंग लगवा लेता है, एक कोटिंग लगा लेता है, एक परत चढ़ा लेता है। ये जो परत होती है ये परत परत होती है म्यूकस की, ये म्यूकस की परत होती है। इस परत का क्या काम होता है? इस परत का काम होता है कि ये जो एच सी एल की एसिडिटी है, ये एसिडिटी को हमारे पेट से छूने ना दे। अगर ये जो एसिड है एच सी एल, ये हमारे पेट से छुएगा तो हमारे पेट को अंदर ही अंदर जला देगा और उससे क्या होता है, उससे स्टमक अल्सर बन जाता है। ये आपको याद रखना है। स्टमक अल्सर कब बनता है? जब ये जो म्यूकस है इसके बीच में कोई गैप आ जाता है, उस गैप में HCl हमारे पेट को छू जाता है और पेट पे छाले पड़ जाते हैं, जिसको स्टमक अल्सर कहा जाता है। तो HCl हमारे पेट को अंदर से क्यों नहीं हार्म कर पा रहा? क्योंकि म्यूकस जो है वो उसे हमारे पेट से छूने ही नहीं देता। ठीक है, तो आप ऐसे मान के चलिए कि ये हमारा पेट है, इस पेट के अंदर उसने चारों तरफ एक पन्नी सी चढ़ा ली, एक पॉलिथीन की एक लेयर लगा ली, ठीक है, ये म्यूकस की लेयर है, ये लेयर लगा ली, ये लेयर कभी भी HCl को बाहर नहीं निकलने देता और हमारे पेट को हार्म नहीं करने देता। ठीक है, और पहले क्या हो रहा है, वो बैक्टीरिया को मारने के लिए HCl बना रहा है, लेकिन HCl पहले बन गया और म्यूकस बाद में आया। मतलब आपने खाना खाया, खाना खाते ही अगर वो HCl बना लेगा तो आपका तो पेट जल जाएगा। पहले म्यूकस की परत चढ़ जानी चाहिए। तो जैसे ही आप खाना खाते हैं आपके पेट के ऊपर ये म्यूकस की परत चढ़ जाती है। फिर खाना ईसोफेगस से जब आपके स्टमक में आता है, जहां पे वो चार घंटे रहेगा, ठीक है, म्यूकस की लेयर ऑलरेडी बन चुकी है इस स्टमक के अंदर। खाना आया, खाना आने के बाद क्या बनना चालू हो जाता है, HCl बनना चालू हो जाता है, ये एसिड बनना चालू हो जाता है जो कि बैक्टीरिया को मारने का काम करता है। ठीक है, पहले म्यूकस बना फिर HCl बना। अब हम क्या करेंगे, अब हम प्रोटीन को पार्शियली डाइजेस्ट करेंगे। स्टोर करने का काम तो ऑटोमेटिकली हो रहा है, बैक्टीरिया को मारने के लिए HCl बनेगा, HCl हमारे पेट को हार्म ना करे उसके लिए पहले म्यूकस की परत चढ़ती है, फिर HCl बनता है। और अब हम प्रोटीन को डाइजेस्ट करने का काम करेंगे। प्रोटीन डाइजेशन कैसे होती है अब हम वो देखेंगे। ठीक है, प्रोटीन डाइजेशन हमारे स्टमक के अंदर कैसे होती है, और ये पार्शियल डाइजेशन है, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन में कहेंगे कि protein is completely digested in stomach, आप उसको गलत कर देंगे। Protein is only partially digested in stomach. ठीक है, अब देखिए प्रोटीन की डाइजेशन कैसे होती है। हमारा शरीर जो है वो अमीनो एसिड चाहता है, हमारा शरीर चाहता है कि हमें अमीनो एसिड मिले ताकि मैं इसको एब्जॉर्ब कर सकूं। जो प्रोटीन है, प्रोटीन पहले टूटता है। जब हम प्रोटीन एक कॉम्प्लेक्स मान के चलिए, ये कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है, प्रोटीन का कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर जब टूटता है तो प्रोटीन बनता है पेप्टॉन, प्रोटीन बन जाता है पेप्टॉन। और जब पेप्टॉन को हम थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं तो वो बन जाता है अमीनो एसिड, और अमीनो एसिड को हमारा जो बॉडी है वो अच्छे से एब्जॉर्ब कर सकता है। ठीक है, तो प्रोटीन जो है, प्रोटीन को पेप्टॉन में बदलने का काम कौन करता है? प्रोटीन को पेप्टॉन में पेप्सिन बदलती है। अब आप ये मत सोच लेना कि मैं ज़्यादा पेप्सी पीने लग गया तो मेरा प्रोटीन ज़्यादा पेप्टॉन में कन्वर्ट होगा, ये नहीं होता है। ये पेप्सिन एक अलग पदार्थ होता है जो आपका स्टमक बनाता है। ठीक है, तो प्रोटीन से पेप्टॉन कौन बनाता है? पेप्सिन बनाता है। और पेप्टॉन से अमीनो एसिड कौन बनाता है? अमीनो एसिड ट्रिप्सिन बनाता है। पेप्सिन और ट्रिप्सिन। तो प्रोटीन अमीनो एसिड में किसकी मदद से बनता है? पेप्सिन और ट्रिप्सिन की मदद से बनता है। हमारे पेट में क्या होता है? हमारे पेट में सिर्फ ये होता है, हमारे पेट में सिर्फ ये होता है, हमारे पेट में पेप्सिन होती है सिर्फ, ठीक है, ट्रिप्सिन नहीं होता हमारे पेट में। ट्रिप्सिन कहाँ पे होती है? ट्रिप्सिन हमें मिलती है पेनक्रियास से, जो हम आगे के लेक्चर्स में देखते चलेंगे। अभी के लिए आपको क्या याद करना है कि हमारे पेट के अंदर पार्शियल डाइजेशन ऑफ प्रोटीन हो रही है। पार्शियल क्यों? क्योंकि प्रोटीन को तब कंप्लीटली डाइजेस्टेड माना जाएगा जब प्रोटीन अमीनो एसिड में बदल चुका है। लेकिन जो हमारा शरीर है वो प्रोटीन को, हमारा जो स्टमक है, स्टमक, स्टमक पेट, हमारा पेट प्रोटीन को सिर्फ और सिर्फ पेप्टॉन में बदल पाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि हमारे पेट में सिर्फ पेप्सिन पाई जाती है, ट्रिप्सिन नहीं पाई जाती। ट्रिप्सिन पेनक्रियास में पाई जाती है। तो इस तरह से हमारा प्रोटीन बनता है, ठीक है। तो अब एक बारी मैं आपको फिर से बताऊंगा। ईसोफेगस से चीजें आपके जे शेप्ड स्टमक के अंदर आई। इस स्टमक के अंदर जैसे ही खाना आने वाला होता है एक म्यूकस की परत चढ़ जाती है। म्यूकस की परत चढ़ने के बाद खाना इसके अंदर आता है और खाना आने के साथ ही इसमें बैक्टीरिया मारने की ज़रूरत पड़ती है और बैक्टीरिया मारने के लिए हमारा पेट क्या प्रोड्यूस करता है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड प्रोड्यूस करता है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड एक तेजाब होता है, तेजाब चीज़ों को जला देता है, लेकिन हमारे पेट को इस म्यूकस की मेम्ब्रेन की वजह से नहीं जला पाता। फिर बैक्टीरिया को किल करने के बाद हमारा पेट प्रोड्यूस करता है पेप्सिन को, और पेप्सिन क्या कर देती है? पेप्सिन प्रोटीन को, आपके खाने में जितनी भी प्रोटीन थी उस प्रोटीन को पेप्टॉन के अंदर बदल देती है और फिर उसके बाद वो इस खाने को पेट के अंदर स्टोर करके रखती है चार घंटे के लिए। चार घंटे तक ये किस किस स्टेट में, ये सेमी लिक्विड स्टेज या फिर हाफ लिक्विड स्टेट के अंदर हमारे पेट के अंदर पड़ा रहता है। और इस हाफ लिक्विड स्टेट को क्या कहा जाता है? इस हाफ लिक्विड स्टेट को हम काइम कहते हैं। काइम या फिर चाइम, आप जो भी इसको कह सकते हैं, इसको ये कहा जाता है। तो आप इतना याद रखेंगे, आपसे सवाल आ जाए कि स्टमक में क्या डाइजेस्ट होता है तो आप कहेंगे प्रोटीन डाइजेस्ट होता है। सवाल आ जाए कंप्लीटली डाइजेस्ट होता है तो नहीं, कंप्लीटली नहीं, पार्शियल डाइजेशन होती है, सिर्फ पेप्टॉन बनता है। हमारे पेट के अंदर कौन कौन से कौन कौन से एंजाइम मिलते हैं? एंजाइम क्या होता है? जो डाइजेशन में हेल्प करते हैं। कौन कौन से एंजाइम मिलते हैं तो उसके अंदर आप क्या बोलेंगे? हमारे पेट के अंदर, हमारे पेट के अंदर क्या मिलता है? हमारे पेट के अंदर, हमारे स्टमक के अंदर होता है गैस्ट्रिक जूस। गैस्ट्रिक जूस एक एंजाइम होता है और इस गैस्ट्रिक जूस के अंदर क्या क्या होता है? इस गैस्ट्रिक जूस में आपको म्यूकस मिलेगा, आपको HCl मिलेगा, आपको पेप्सिन मिलेगा। एक चीज जो कि केवल और केवल बच्चों में होती है, बच्चों को क्या कहा जाता है कि माओ का दूध पिलाना है। तो आपने कभी देखा होगा जब कभी छोटा बच्चा होता है वो माँ का दूध पीता है या फिर कैसे भी दूध पीता है, दूध पीने के बाद अगर उसको उल्टी हो जाती है तो जो दूध बाहर निकला होता है वो दही की तरह बना होता है। दही होती है वो दूध नहीं होती।
ठीक है। जबकि आप जो कि अडल्ट हैं, आप कभी दूध ज़्यादा पी जाएं और आपको वॉमिटिंग हो जाए तो आप पूरा का पूरा दूध बाहर निकालते हैं, आप दूध निकालते हैं, जबकि बच्चा जो है वो दही निकालता है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो छोटे बच्चे होते हैं, जो छोटे बच्चे होते हैं उनके पेट के अंदर जो गैस्ट्रिक जूस होता है उसके अंदर एक और चीज होती है जिसका नाम होता है रेनिन। रेनिन, रेनिन का क्या काम होता है? रेनिन का काम होता है दूध को कर्ड में कन्वर्ट करना, दूध को कर्ड में कन्वर्ट करना। तो क्वेश्चन आ जाए कि दूध को कर्ड में कौन कन्वर्ट करता है, तो उसको कर्ड में रेनिन कन्वर्ट करता है। रेनिन किसके पेट में पाया जाता है? बच्चों के पेट में पाया जाता है, अडल्ट या फिर वयस्कों के पेट में रेनिन नहीं होता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। हमारा पेट एच Cl बनाता है, गैस्ट्रिक जूस के अंदर आपको रेनिन मिलेगा, म्यूकस मिलेगा, पेप्सिन मिलेगा। पेप्सिन जो है वो प्रोटीन की पार्शियल डाइजेशन करवाता है, म्यूकस जो है वो एच Cl से हमारे पेट को जलने से बचाता है। रेनिन बच्चों के अंदर पाया जाता है और ये क्या करता है, ये दूध को कर्ड में कन्वर्ट कर देता है। इसके अलावा स्टमक के बारे में कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन है जो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, बहुत ही सिंपल इंफॉर्मेशन है जो समझने का था, जहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं वो मैं आपको यहाँ पे बता चुका हूँ। ये आप थोड़ा सा याद करेंगे कि विटामिन बी ट्वेल्व भी हमारे पेट के अंदर, और जो विटामिन बी ट्वेल्व है इसकी एब्जॉर्प्शन हमारे इंटेस्टाइन के अंदर होती है, तो आप एक बार इसको बस पढ़ लीजिएगा, ठीक है। जो याद करने वाला है वो मैं बताता चल रहा हूँ। ये जो notes हैं ये बेसिकली डायग्राम की वजह से मैं यूज कर रहा हूँ, ठीक है। ये आपको याद रख, ये याद करना है आपको कि अल्कोहल, एस्पिरिन और कुछ लिपिड सॉल्यूबल ड्रग्स होती हैं, ये सब की सब हमारा पेट एब्जॉर्ब कर लेता है, पेट एब्जॉर्ब कर लेता है। एस्पिरिन को भी हमारा पेट एब्जॉर्ब करता है, अल्कोहल को भी हमारा पेट एब्जॉर्ब करता है। इसीलिए जब भी आप दारू पीने जाते हैं तो ये कहा जाता है कि खाना खाने के बाद आपको दारू पीनी चाहिए, ताकि आपका ये पेट है, इस पेट के अंदर आपने ढेर सारी अल्कोहल भर दी, आपका पेट ही इसको एब्जॉर्ब करेगा। अगर ये पेट पूरा खाली है तो ज़्यादा अल्कोहल इसके अंदर आ जाएगी, ज़्यादा अल्कोहल इसके अंदर आ गई, ज़्यादा अल्कोहल आ गई तो ज़्यादा एब्जॉर्प्शन होगी और आपको अल्कोहल पॉइजनिंग हो सकती है, ज़्यादा दारू पीने से भी पॉइजनिंग हो जाती है, ठीक है। इसीलिए अगर आपने खाना खा रखा होगा तो थोड़ी सी अल्कोहल को खाना एब्जॉर्ब कर लेता है, खाना एब्जॉर्ब कर लेता है, और थोड़ा सा आपका पेट भरा होता है तो आप ज़्यादा अल्कोहल उसके अंदर नहीं आती, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला हमें देखना है इंटेस्टाइन वाला पोर्शन देखना है। तो देखिए सबसे पहले आपको मोसी एम माउथ यानी कि बक्कल कैविटी थी। बक्कल कैविटी के बाद आपने क्या देखा, <clears throat> ईसोफेगस, ठीक है, ईसोफेगस देखा। ईसोफेगस आपके जे शेप्ड स्टमक में जाता है। जे शेप्ड स्टमक के नीचे क्या बताया था मैंने, डुडनम, ठीक है, ड्यूडनम।
ड्यूडेनम जो है ये स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट होता है। मैंने आपको क्या याद करने के लिए कहा है? मैंने आपको बोसी याद करने के लिए कहा है। बक्कल कैविटी, ईसोफेगस, स्टमक और इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन स्मॉल और लार्ज, ठीक है। फिर उसके बाद रेक्टम और एनस। तो हम वही देख रहे हैं। तो बक्कल कैविटी, ईसोफेगस, स्टमक, फिर जो ये स्मॉल इंटेस्टाइन है, स्टमक के बाद स्मॉल इंटेस्टाइन स्टार्ट होती है। स्मॉल इंटेस्टाइन में कौन सा हिस्सा स्टमक के साथ जुड़ा होता है? वो हिस्सा होता है डुडनम। तो ये जो डुडनम है ये ऐसे होता है, फिर उसके बाद कॉइलिंग स्टार्ट हो जाती है, फिर ढेर सारी ये कॉइलिंग स्टार्ट होती है, ढेर सारी कॉइलिंग स्टार्ट हो रही है, ठीक है। ये ऐसे कर करके कॉइल बनी होती है और ये कॉइल यहाँ पे ऐसे निकल रही होती है, ठीक है। तो जो स्टमक के साथ हिस्सा कनेक्टेड है उसको डुडनम कहते हैं। फिर उसके बाद ये जो बहुत ज़्यादा कॉइल्ड है, कुछ ज़्यादा ही कॉइल्ड सिस्टम है, इसको कहा जाता है जुजनम। डुडनम जुजनम एक गाने की तरह साउंड कर रहा है, डुडनम जुजनम और इलियम, इलियम, ठीक है। इलियम क्या करती है? इलियम आपकी लार्ज इंटेस्टाइन के साथ कनेक्ट हो जाती है। लार्ज इंटेस्टाइन के साथ आपकी जो इलियम है वो कनेक्ट हो जाती है। तो ये कैसे, मैं एक दूसरे पेन से आपको बना के दिखाता हूँ। लार्ज इंटेस्टाइन यहाँ से ऐसे स्टार्ट होगी, ऐसे चलेगी, ठीक है। ये लार्ज इंटेस्टाइन चल रही है, ये यहाँ पे ये आपकी लार्ज इंटेस्टाइन है, ठीक है। जो ग्रीन वाली है ये आपकी लार्ज इंटेस्टाइन की तरह आप याद रखेंगे, ठीक है। लाल वाली आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन है, ठीक है। तो यहाँ से ईसोफेगस से स्टमक में है, स्टमक से ये स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर ऐसे ऐसे हाईली कॉइल स्ट्रक्चर के अंदर वो पड़ा रहता है। फिर उसके बाद वो डुडनम से, स्टमक से डुडनम में आया, डुडनम से जुजनम में आया, जुजनम से इलियम में आया, इलियम से वो आपके लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर चला जाता है, लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर चला जाता है। लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर ये वाला जो हिस्सा है, ये हिस्से को आप कोलोन कहते हैं, कोलोन या कोलन या कोलोन आप कैसे भी कह सकते हैं। तो ये दो जाएंगे, एक कोलन यहाँ पे, एक कोलन यहाँ पे, तो एक कोलन ऊपर चढ़ रहा होगा, एक कोलन नीचे आ रहा होगा, ठीक है। तो इसी को असेंडिंग कोलन और डिसेंडिंग कोलन भी कहा जाता है। ये वाला जो हिस्सा है लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर, ये वाला हिस्सा, इसको रेक्टम कहते हैं। तो आपने पूरा का पूरा खाना खा लिया, पूरे खाने की आपने देख लिया कि बक्कल कैविटी से ईसोफेगस से स्टमक में आया, फिर डुडनम जुजनम इलियम में आया, इलियम में आने के बाद वो आपके लार्ज इंटेस्टाइन के कोलोन में आया, कोलोन में आने के बाद वो अब रेक्टम में है, रेक्टम में आने के बाद वो क्या करता है, वो एनस के थ्रू, एनस के थ्रू जो है वो आपकी बॉडी से निकल जाता है। तो रेक्टम क्या कर रहा है, रेक्टम उस वेस्ट प्रोडक्ट को थोड़ी देर के लिए स्टोर करके रख लेता है, जब तक कि आपको बाथरूम नहीं मिलता तब तक आप उसको रेक्टम में स्टोर करके बैठे रहेंगे वेस्ट वाले प्रोडक्ट को। तो ये आपका वो है बक्कल कैविटी, बक्कल कैविटी से ईसोफेगस, ईसोफेगस से जाएगा स्टमक में, स्टमक कनेक्ट होता है डुडनम से, डुडनम से गए जुजनम में, डुडनम से जुजनम में, जुजनम से इलियम में, इलियम से जाता है वो आपकी लार्ज इंटेस्टाइन में, तो आपके कोलोन में जाएगा, कोलोन के बाद वो रेक्टम में आपका वेस्ट प्रोडक्ट स्टोर रहेगा और फिर वो वेस्ट प्रोडक्ट आपके एनस से निकल जाता है, ठीक है। ये पूरी की पूरी आपकी साइकिल चल रही है, बार बार बोल रहा हूँ ताकि याद रहे।
तो देखिए हमारी जितनी भी डाइजेशन है, अभी तक मैंने आपसे क्या कहा है, अभी तक मैंने आपको बताया है कि सिर्फ पार्शियल डाइजेशन हुई है किसकी, प्रोटीन की पार्शियल डाइजेशन हुई है कहाँ पे, आपके स्टमक में, क्योंकि स्टमक में पेप्सिन मिला था, ठीक है, पार्शियल डाइजेशन हुई है। तो डाइजेशन आखिर खत्म कहाँ होगी? डाइजेशन आपकी खत्म होगी स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। तो स्मॉल इंटेस्टाइन का काम क्या है? स्मॉल इंटेस्टाइन का काम है कंप्लीट डाइजेशन करना। तो फैट, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन, इन सब की कंप्लीट डाइजेशन कहाँ पे होती है? वो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर होती है। स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर जो डुडनम होता है, डुडनम के अंदर क्या किया जाता है, फैट को छोटे में तोड़ दिया जाता है, फैट को ब्रेक डाउन कर दिया जाता है। इस प्रोसेस को, फैट को छोटे सब्सटेंस में, सिंपल सब्सटेंस में तोड़ने को क्या कहा जाता है, इमल्सिफिकेशन कहा जाता है। तो डुडनम के अंदर इमल्सिफिकेशन होती है। हमारी इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन का मतलब क्या है, स्मॉल और लार्ज। हमारी आंतड़ियों के अंदर, हमारी इंटेस्टाइन के अंदर पहली बार खून कहाँ आता है, खून आता है जुजनम के पास, ठीक है। डुडनम में फैट का ब्रेकडाउन, जुजनम में खून आ गया। इलियम क्या कर रहा है फिर, इलियम का काम होता है, इलियम का काम होता है कि वो डाइजेशन कर दे। यहाँ पे आप डाइजेशन ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो आप ये याद करेंगे फंक्शन क्या है, ये डाइजेशन करता है, protein, carbohydrate, fats, nucleic acid, सबका डाइजेशन कर डालता है ये, ठीक है। ये फैजल खान की तरह ये सबका बदला ये यहाँ पे पूरा कर लेगा, ठीक है। लार्ज इंटेस्टाइन डेढ़ मीटर की होती है। अगर आ जाए कि लेंथ में, लेंथ में लार्ज इंटेस्टाइन बड़ी है या स्मॉल इंटेस्टाइन बड़ी है, तो आप कहेंगे लेंथ में स्मॉल इंटेस्टाइन बड़ी होती है। तो इसको स्मॉल क्यों कहा जाता है? इसको स्मॉल इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसकी जो डायमीटर होता है, इसका जो डायमीटर होता है वो डायमीटर छोटा होता है, यानी कि लार्ज इंटेस्टाइन मोटी होती है, स्मॉल इंटेस्टाइन पतली होती है, लेकिन लंबाई में स्मॉल इंटेस्टाइन बड़ी होती है लार्ज इंटेस्टाइन के मुकाबले। इतना आपको यहाँ पे याद हो रखना चाहिए। एक चीज और आप यहाँ पे ऐड कर लेंगे वो ये कि लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर एक बैक्टीरिया पाया जाता है। ये बैक्टीरिया हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होता है। इस बैक्टीरिया का नाम होता है E coli bacteria. E coli bacteria हमें चाहिए होता है। ई कोलाई बैक्टीरिया का काम क्या होता है ये भी आप यहीं पे लिख लेंगे। ई कोलाई बैक्टीरिया हेल्प करता है, किस चीज में हेल्प करता है? Help in synthesis of vitamin K, ठीक है, help in synthesis of vitamin K. Vitamin K को बनाने में ई कोलाई बैक्टीरिया जो है वो हमारी मदद करता है। एक फैक्ट और बायोलॉजी का आप याद कर लें, हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए, हमारा शरीर कौन से दो विटामिन्स को प्रोड्यूस कर सकता है? हमारा शरीर दो विटामिन्स को प्रोड्यूस कर सकता है, एक है आपका विटामिन डी और दूसरा है आपका विटामिन के। विटामिन के को प्रोड्यूस करने के लिए हमें ई कोलाई बैक्टीरिया की मदद चाहिए होती है, जो कि हमारे लार्ज इंटेस्टाइन में पाया जाता है। और जो विटामिन डी होता है इसको प्रोड्यूस करने के लिए, इसको सिंथेसाइज करने के लिए हमें क्या चाहिए होता है? इसके लिए हमें चाहिए होता है क्या? सनलाइट। तो इसीलिए कहा जाता है सूरज की रोशनी में बैठना चाहिए, ठीक है।
विटामिन डी हमारी बॉडी और विटामिन के हमारी बॉडी प्रोड्यूस कर सकता है, ठीक है। ये एक बार आप रीड कर लीजिएगा, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। एनस क्या है ये आप पढ़ के समझ सकते हैं। ये एक एक्सटर्नल ओपनिंग होती है जहाँ से आप अपने आ, सारे वेस्ट मटेरियल को अपने बॉडी से बाहर निकाल देते हैं। आपकी बॉडी में जो वेस्ट है वो बाहर निकल जाता है, जो सॉलिड वेस्ट, सॉलिड वेस्ट की बात हो रही है, ठीक है। लिक्विड वेस्ट आपका यूरिन के फॉर्म में निकलता है, ठीक है, यूरिन वॉमिट भी कह सकते हैं आप, लेकिन यूरिन के फॉर्म में, ठीक है। बॉडी से सॉलिड वेस्ट निकलता है एनस से, ठीक है। कई बार क्या होता है, आपकी जो एनस, ये एनस कैसे होती है, ये एनस ओपनिंग का नाम होता है, और ये वाला जो हिस्सा होता है इसको कहा जाता है एनल कैनाल, ठीक है। तो एनल कैनाल के अंदर बहुत ज़्यादा वेन्स आ रही होती हैं, वेन्स के अंदर खून होता है, ठीक है। कई बारी वो वेन्स बहुत लंबी हो जाती हैं, लंबी होने की वजह से वो वेन्स जो है नीचे आपकी एनस से बाहर आपको दिखाई देने लग जाती हैं। इस कंडीशन को कहा जाता है हेमरॉइड्स होना या फिर पाइल्स होना, ठीक है। तो ये एक कंडीशन होती है। डाइजेशन जब स्टार्ट हो रही थी मैंने आपसे कहा था डाइजेस्टिव सिस्टम हमारा दो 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 चीज़ें होती हैं डाइजेस्टिव सिस्टम में। एक तो आपको करनी है एलिमेंट्री सिस्टम और दूसरा आपको करना है glands, digestive glands. Alimentary system में मैंने आपसे कहा था कि बक्कल कैविटी क्या याद कराया था, बोसी, रेक्टम और एनस। बक्कल कैविटी से स्टार्ट होगा जो कि आपका माउथ वाला एरिया होता है, फिर ईसोफेगस, फिर वो जाता है स्टमक के अंदर, स्टमक के अंदर स्टमक कनेक्टेड है आपका डुडनम से, डुडनम जाता है आपके जुजनम में, जुजनम से जाता है इलियम में, इलियम के बाद जाता है वो लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर, लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर ही आपने क्या देखा था, कोलोन देखा था, कोलन देखा था। फिर कोलन के बाद वो जाके जो हमारा वेस्ट लास्ट में बचता है वो रेक्टम में स्टोर रहता है और एनस के रास्ते से वो निकल जाता है। ये हमारा पूरा का पूरा एलिमेंट्री कैनाल या एलिमेंट्री सिस्टम ये हो गया। अब हमें देखना है ग्लैंड्स। ग्लैंड्स क्या होते हैं? जब भी मैं आपको ग्लैंड्स बोलूं अपने बायोलॉजी के लेक्चर के अंदर तो ग्लैंड्स के दो ही काम होंगे, या तो ये हार्मोन निकाल रहा होगा, या तो ये हार्मोन निकाल रहा होगा, या फिर ये एंजाइम निकाल रहा होगा। यानी कि ग्लैंड कुछ ना कुछ निकाल रहा होगा, कुछ ना कुछ सिक्रीट कर रहा होगा, ठीक है। डाइजेशन के अंदर हमारा फोकस रहेगा एंजाइम्स के ऊपर। एंजाइम्स होती हैं चीज़ों को डाइजेस्ट करने के लिए, खाने को डाइजेस्ट करने के लिए जो लिक्विड होता है या सॉल्यूशन होता है या कोई भी कंपाउंड होता है उसको हम एंजाइम कह देते हैं। हार्मोन का क्या काम होता है? हार्मोन का काम होता है ह्यूमन बॉडी को डेवलप करने में, ह्यूमन बॉडी की ग्रोथ करने में मदद करना। तो जिनसे कोई चीज़ें ग्रो करेंगी वो हार्मोन कहलाई जाएंगी, जिन चीज़ों से डाइजेस्ट किया जाएगा उसको एंजाइम करेंगे। तो ग्लैंड्स या तो हार्मोन निकाल रहा होगा या फिर या फिर एंजाइम निकाल रहा होगा। कुछ ग्लैंड्स ऐसे होते हैं जो कि हार्मोन भी निकालते हैं और एंजाइम भी निकालते हैं, उनको हम मिक्स्ड ग्लैंड कह देंगे, ठीक है। ये हम आगे देखेंगे मिक्स्ड ग्लैंड कैसे होते हैं। अभी हम डाइजेशन से ही रखेंगे। तो देखिए डाइजेशन भी, ग्लैंड्स भी देखने के लिए हम फिर से वही सेम स्ट्रक्चर फॉलो करेंगे कि आपने खाना खाया और खाना आया आपके मुंह के अंदर। ये आपकी नाक, ये आपका होठ, और ये आपकी थोड़ी, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे कि मैंने डायग्राम के लिए ये दूसरे नोट्स क्यों यूज़ किए, क्योंकि ये मेरे फेस का डायग्राम है। तो इस हिस्से को कहा जाता है बक्कल कैविटी। ये है आपकी बक्कल कैविटी। बक्कल कैविटी में हमारा सलाइवा निकलता है। हमारा क्या निकलता है? सलाइवा निकलता है। ये आपको याद रखना है। सलाइवा किससे निकलेगा? सलाइवा निकलेगा सलाइवरी ग्लैंड से, ठीक है। याद रखने के लिए मैंने इस तरह लिखा है। हमारी बक्कल कैविटी में कौन सा ग्लैंड पाया जाता है? सलाइवरी ग्लैंड पाया जाता है। ये सलाइवरी ग्लैंड तीन जगहों पे पाया जाएगा। एक तो आपके बिल्कुल कान के पीछे, यहाँ पे आपका कान है तो कान के पास एक एरिया होगा जहां से आपका वो निकल रहा होगा सलाइवा। दूसरा आप ढूंढेंगे अपने जॉ, अपने जबड़े के पास, आपको जबड़े के पास दिखेगा। और तीसरा आपकी टंग के नीचे दिखेगा। तो इन तीन जगहों से यहाँ पे सलाइवा निकल के आता है। तो इस सलाइवा का आखिर काम क्या होता है? ये जो हमने सलाइवरी ग्लैंड देखा, सलाइवरी ग्लैंड तीन जगह पे प्रेजेंट है, कान के पास, आपके जॉ के पास और आपकी टंग के नीचे। तो ये जो सलाइवरी ग्लैंड है ये क्या करता है? ये सलाइवा रिलीज करता है। सलाइवा का काम क्या होता है? सलाइवा के दो काम होते हैं। ये कुछ हद तक बैक्टीरिया को मारने की कोशिश करता है, ठीक है। हमारे मुंह से ही बैक्टीरिया मारने का काम चालू हो जाता है, ये याद रखेंगे आप, ठीक है। बैक्टीरिया मारने की कोशिश करता है। और दूसरा ये क्या कोशिश करता है? ये स्टार्च को, स्टार्च को डाइजेस्ट करने की कोशिश करता है। स्टार्च क्या होता है? स्टार्च एक तरह का कार्बोहाइड्रेट होता है। तो अगर क्वेश्चन आ जाए कि हमारी बॉडी के अंदर खाना खाने के साथ डाइजेशन स्टार्ट होती है, तो आप कहेंगे हाँ होती है। किस एरिया में होती है? आपकी बक्कल कैविटी में ही डाइजेशन स्टार्ट हो जाती है, आपके मुंह मुंह के अंदर ही डाइजेशन स्टार्ट हो जाती है। किस चीज़ की डाइजेशन होती है? प्रोटीन की, कार्बोहाइड्रेट्स की या फैट्स की? तो कार्बोहाइड्रेट्स की होती है। कार्बोहाइड्रेट में भी किसकी होती है? स्टार्च की होती है। इसीलिए कहते हैं खाने को चबा चबा के खाना चाहिए, क्योंकि फिर सलाइवा ज़्यादा देर तक स्टार्च के ऊपर काम करेगा और स्टार्च को ज़्यादा से ज़्यादा डाइजेस्ट करने की कोशिश करेगा। क्या ये डाइजेशन कंप्लीट होती है? क्या वो पूरी तरह से स्टार्च को डाइजेस्ट कर देता है? नहीं, ये डाइजेशन भी पार्शियल होती है। पूरी तरह से डाइजेशन कहाँ हो रही है? हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर हो रही है, ठीक है। स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर पूरी डाइजेशन होती है। तो सलाइवा बैक्टीरिया को मारता है। बैक्टीरिया को मारने के लिए सलाइवा के अंदर क्या चीज़ होती है? सलाइवा के अंदर बैक्टीरिया को मारने के लिए होती है लाइजोजाइम, लाइजोजाइम, ठीक है। याद करने की कोशिश करेंगे इसको। स्टार्च को डाइजेस्ट करने के लिए हमारी सलाइवा के अंदर क्या चीज़ होती है? उसका नाम होता है टाइलिन, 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 ठीक है। पी साइलेंट होता है, इसको टाइलिन बोला जाता है। तो सलाइवा के अंदर टाइलिन होता है, ठीक है। <clears throat> एक और एंजाइम जो हमारे सलाइवा में पाया जाता है उसको आप कहते हैं अमाइलेस, ठीक है, अमाइलेस।
ये आपको याद रखना है, कहाँ कहाँ पे मिलता है ये भी आपको याद रखना है। नाम दिए हुए हैं पैरोटिड कान के पीछे, सब मैक्सिलरी या सब मैंडिबुलर यानी कि जॉ के पास, और टंग के नीचे सब लिंगुअल। टंग से बोला जाता है तो लिंगुअल, मैक्सिलरी और मैंडिबुलर ये हमारे दांतों से जुड़े हैं तो जॉ के साथ, पैरोटिड आप अपने कान के साथ याद करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो ये सलाइवरी ग्लैंड होता है। तो हमारे बक्कल कैविटी के अंदर सलाइवा निकला जिसने स्टार्च को डाइजेस्ट करने की कोशिश की टाइलिन की वजह से। फिर बक्कल कैविटी से ईसोफेगस में, क्या ईसोफेगस में कोई डाइजेशन होती है? ईसोफेगस में कोई डाइजेशन नहीं है, ये सिर्फ पेरिस्टालसिस करके खाने को कहाँ पहुंचा देता है? हमारे स्टमक में पहुंचा देता है। स्टमक के अंदर क्या होता है? स्टमक के अंदर खाना आने के साथ ही क्या होती है, एक म्यूकस की लेयर बन जाती है। फिर एचसीएल बैक्टीरिया को मारने की कोशिश करता है। फिर उसके बाद इसके ऊपर पेप्सिन, पेप्सिन काम करता है और वो प्रोटीन की पार्शियल डाइजेशन कर देता है। किसके अंदर? पेप्टोन के अंदर पार्शियल डाइजेशन कर देता है। और फिर जो खाना है वो काइम की फॉर्म में चार घंटे तक हमारे पेट में पड़ा रहता है। फिर वो खाना जो है डुडनम में चला जाता है। खाना कहाँ पहुंच गया? डुडनम में खाना पहुंच गया। तो ये आप याद करेंगे। दूसरी चीज जो आपको याद करनी है, खाना डुडनम में तो पहुंचा दिया हमने, हम आएंगे अपने इस डायग्राम के पास दोबारा से। खाना कहाँ पहुंच गया है? खाना अभी पहुंचा हुआ है डुडनम में, ठीक है। स्टमक से खाना पहुंच गया, ये स्टमक है, स्टमक से खाना पहुंच गया है डुडनम में। अब आप देख रहे हैं डुडनम से पहले एक यहाँ पे पेनक्रियाज दिखाई दे रहा है और एक आपको यहाँ पे ये लिवर दिखाई दे रहा है। लिवर पे ही एक ऐसी बॉल जैसी चीज लगी होती है जिसको गॉल ब्लैडर कहा जाता है। यहाँ दिख नहीं रही इसलिए मैंने यहाँ बना दिया। ये क्या है? ये गॉल ब्लैडर है। तो लिवर क्या करता है? लिवर का काम हमारे डाइजेशन में बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लिवर क्या करता है? लिवर एक चीज प्रोड्यूस करता है जिसका नाम होती है बाइल जूस। लिवर क्या प्रोड्यूस करता है? बाइल जूस, ठीक है। लिवर बाइल जूस को प्रोड्यूस करता है और बाइल जूस का काम क्या होता है? देखिए स्टमक में क्या हुआ, स्टमक में म्यूकस की मेम्ब्रेन बनी और फिर स्टमक भर गया एचसीएल से, फिर इसके साथ पेप्सिन आया। एचसीएल क्या है? एक तरह का एसिड है जो किसी को भी जला सकता है पर हमारे पेट को नहीं जला पा रहा। क्यों नहीं जला पा रहा हमारे पेट को? क्योंकि हमारे पेट पे म्यूकस की मेम्ब्रेन बनी है। लेकिन जब ये काइम, ये काइम के अंदर एचसीएल भी तो मिला हुआ है, काइम के अंदर एसिड भी है। अब जब ये काइम नीचे डुडनम में जाएगा तो काइम के साथ साथ एसिड भी हमारे डुडनम में चला जाएगा। क्या हमारे डुडनम में भी म्यूकस की मेम्ब्रेन होती है? नहीं, हमारे डुडनम में म्यूकस की मेम्ब्रेन नहीं है। तो अगर ये एसिड हमारे डुडनम में चला गया तो हमारे तो डुडनम ही जल जाएगा।
पेट को तो म्यूकस मेम्ब्रेन ने बचा रखा है, डुडनम को कौन बचाएगा? तो उस केस में क्या होता है, डुडनम में जाने से पहले ये जो खाना है, मतलब डुडनम में जाने से पहले क्या होता है, इस खाने को एसिडिक से, मतलब ये एसिडिक खाने को हम बेस में कन्वर्ट कर देते हैं, यानी कि उसका जो एसिड नेचर है उसको ख़त्म कर देते हैं। और बेस में ख़त्म करने के लिए हम क्या करते हैं, हम इस खाने को किससे मिक्स करने की कोशिश करते हैं, हम इस खाने को बाइल जूस से मिक्स करने की कोशिश करते हैं। यानी कि ये जो काइम था, काइम डुडनम में जब जाता है, डुडनम में जब जाता है तो हम क्या कर देते हैं, हम डुडनम के अंदर बाइल जूस को भी भेज देते हैं। किसको भेज देते हैं? बाइल जूस को भेज देते हैं। और बाइल जूस क्या करता है? बाइल जूस इस खाने को एसिड से बेस में कन्वर्ट कर देता है। बाइल जूस का क्या काम है? एसिड को बेस में कन्वर्ट करने का काम होता है। क्वेश्चन आ जाए कि क्या बाइल जूस के अंदर कोई एंजाइम मिलता है, तो आप उसका आंसर करेंगे बाइल जूस के अंदर कोई भी एंजाइम नहीं होता, इसके अंदर सिर्फ सॉल्ट होते हैं। और उस सॉल्ट का क्या काम होता है? उस सॉल्ट का एकमात्र काम यह है कि ये जो एसिड है, एसिड वाला फूड है, इसको वो बेस में कन्वर्ट करेगा। ठीक है, तो लिवर क्या करता है, लिवर बाइल जूस को प्रोड्यूस करता है। लिवर क्या करता है, लिवर बाइल जूस को प्रोड्यूस करता है। ठीक है, लिवर बाइल जूस को प्रोड्यूस कर देता है और फिर उसको एक थैली के अंदर, एक ब्लैडर के अंदर, एक ब्लैडर के अंदर स्टोर करके रख देता है और इस ब्लैडर का नाम होता है गॉल ब्लैडर। तो बाइल जूस प्रोड्यूस कौन करता है? लिवर। स्टोर कहाँ पे होता है? गॉल ब्लैडर के अंदर वो स्टोर हो जाता है। फिर क्या होता है, फिर क्या होता है, यहां से ये जो गॉल ब्लैडर, गॉल ब्लैडर से एक common, common bile duct, bile duct, duct मतलब नली या फिर पाइप या फिर स्ट्रॉ, ठीक है। तो गॉल ब्लैडर से एक कॉमन बाइल डक्ट होती है जो कि पेनक्रियास में जा रही होती है। किस में जा रही होती है? पेनक्रियास में। पेनक्रियास एक पत्ती जैसा स्ट्रक्चर होता है हमारी बॉडी के अंदर। पेनक्रियास क्या करता है? पेनक्रियास पेनक्रियाटिक जूस प्रोड्यूस करता है। कैसा juice? Pancreatic juice. Stomach gastric juice produce करता है। लिवर जो है वो हमारा बाइल जूस प्रोड्यूस करता है। पेनक्रियास हमारा पेनक्रियाटिक जूस प्रोड्यूस करता है, जिसके अंदर क्या होता है? जिसके अंदर ट्रिप्सिन होता है। ट्रिप्सिन क्या करता है? प्रोटीन की डाइजेशन में हेल्प करता है। ठीक है, तो क्या हो रहा है, गॉल ब्लैडर के अंदर क्या स्टोर है? गॉल ब्लैडर के अंदर बाइल जूस स्टोर है। ये जो बाइल जूस है ये पेनक्रियास में जाता है और पेनक्रियास में क्या है? पेनक्रियाटिक जूस है। तो अब पेनक्रियास में अब क्या हो रहा है? Bile juice, bile juice, bile juice में क्या मिल गया? बाइल जूस में पेनक्रियाटिक जूस मिल गया। और ये दोनों दोनों के जूस, ये दोनों जूस कहाँ चले जाते हैं? ये दोनों के दोनों जूस चले जाते हैं डुडनम में। डुडनम में, डुडनम में एक तरफ से स्टमक से आ रहा है काइम जो कि एसिडिक है, और डुडनम में दूसरी तरफ से आ रहा है बाइल जूस और पेनक्रियाटिक जूस जो कि इस एसिड को बेस में कन्वर्ट कर देता है।
ठीक है, तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। ये इस पूरे डाइजेशन में सबसे डिफिकल्ट पार्ट है। ठीक है, डुडनम के अंदर क्या हो रहा है अब? डुडनम के अंदर बाइल जूस और पेनक्रियाटिक जूस आ रहा है एक तरफ से, दूसरी तरफ से काइम आ रहा है, और दोनों के दोनों ये जो एसिडिक फूड है प्लस में ये जो बाइल जूस और पेनक्रियाटिक जूस है, मैं इसको जूस लिख देता हूँ, ये डुडनम के अंदर मिक्स हो जाते हैं। क्या डुडनम में ब्लड आ रहा है? नहीं। इंटेस्टाइन में पहली बार ब्लड कहाँ आता है? आपके जुजनम में ब्लड आता है, डुडनम जुजनम इलियम। तो डुडनम के अंदर आपका फूड आएगा और आपके जूस आएंगे, ये आपका डुडनम का काम यहाँ पे हो जाएगा। तो डुडनम ने क्या कर दिया? आपके फूड को बाइल जूस और पेनक्रियाटिक जूस के साथ मिक्स कर दिया है। यहीं पे ही डुडनम के अंदर, डुडनम के अंदर क्या चालू होता है? फैट की इमल्सिफिकेशन चालू हो जाती है, यानी फैट का ब्रेकडाउन चालू हो जाता है। ये सब आपको थोड़ा सा लिखना पड़ेगा जिस तरीके से मैंने बताया, ताकि आपको ये याद रहे। अब उस फंक्शनिंग के बाद एक बार लिवर के बारे में देखते चलते हैं। ठीक है, लिवर क्या है? लार्जेस्ट ग्लैंड होता है आपकी बॉडी का। ठीक है, आपके एब्डोमेन में राइट साइड पे, ठीक है, आपके एब्डोमिनल एब्डोमिनल कैविटी के राइट साइड पे थोड़ा सा ऊपर की तरफ आपको लिवर देखने को मिलता है, और ये डायफ्राम के नीचे होता है। ठीक है, मेल्स का जो ये लिवर है वो ज़्यादा बड़ा होता है एज कंपेयर टू फीमेल्स। इसका मतलब ये नहीं है कि आप दारू पी पी के अपने लिवर को सड़ा लें, अल्कोहल बिल्कुल नहीं पीनी चाहिए। लिवर की जो यूनिट है वो होती है हेपेटोसाइट, हेपेटोसाइट इसकी यूनिट होती है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, लिवर को एक चीज है जो लिवर को कवर करके रखती है, उस चीज को उस चीज को कहा जाता है ग्लीसन्स कैप्सूल, यानी कि लिवर आपका ग्लीसन्स कैप्सूल के अंदर बंद रहता है। ठीक है, तो लिवर जब भी हैप आप देखेंगे, हैप अगर आपने देख लिया ये वर्ड एच ई पी, तो आप समझ जाएंगे ये किसी ना किसी तरह लिवर से जुड़ा हुआ है। तो यूनिट ऑफ लिवर होती है हेपेटोसाइट। अगर लिवर के अंदर सूजन आ जाए, सूजन आ जाए तो उसको हेपेटाइटिस कहा जाता है। ठीक है, लिवर का फंक्शन क्या होता है? लिवर का फंक्शन होता है बाइल जूस को प्रोड्यूस करना। ये बाइल जूस कहाँ पे स्टोर हो जाएगा? ये आपके गॉल ब्लैडर के अंदर स्टोर हो जाता है। दूसरा फंक्शन लिवर का क्या होता है? ठीक है, यहां पे आपको एक और चीज समझनी पड़ेगी, एक बहुत ही स्पेशल, मतलब आप ऐसे देखिए, जब भी याद रखने के लिए बताता हूं, जब भी कोई आदमी जहर खा के मरता है या फिर किसी केमिकल की वजह से मरता है, तो सबसे पहले जब उसका पोस्टमार्टम होता है, जो सबसे पहले जिस ऑर्गन को चेक किया जाता है वो ऑर्गन होता है लिवर। ऐसा क्यों चेक किया जाता है? क्योंकि लिवर एक ऐसा ऑर्गन है जो एक बहुत ही स्पेशल काम करता है, और वो स्पेशल काम क्या है? ये टॉक्सिन को ये टॉक्सिन को कन्वर्ट करने का काम कर देता है ऐसी चीजों में जो कि ज्यादा हार्मफुल ना हो। टॉक्सिन का मतलब होता है जहर। तो ये कोशिश करता है कि जो भी जहरीले पदार्थ होंगे हमारे शरीर के लिए उसको वो कन्वर्ट कर दे ऐसे पदार्थों में जो कि जहरीले ना हो।
ठीक है, तो लिवर टॉक्सिन कन्वर्टर का काम करता है। और लिवर ऐसा क्यों कर पाता है? लिवर ऐसा इसलिए कर पाता है क्योंकि लिवर के पास एक स्पेशल सेल होते हैं और उस सेल का नाम होता है कूफर्स, कूफर्स सेल। कूफर सेल का काम होता है टॉक्सिन को कन्वर्ट करना। तो हमारी बॉडी के लिए एक बहुत ही जाना पहचाना टॉक्सिन होता है जिसका नाम आपने भी सुना होगा, और वो होता है अमोनिया। तो हमारा लिवर इस अमोनिया को कन्वर्ट कर देता है यूरिया के अंदर, कन्वर्ट कर देता है यूरिया के अंदर। ठीक है, तो अगर क्वेश्चन आ जाए कि अमोनिया को यूरिया में कौन कन्वर्ट करता है, तो लिवर। और यूरिया को, यूरिया को कौन हमारे शरीर से निकालने में हमारी मदद करता है? यूरिया को निकालने में मदद करता है किडनी। इसलिए जिन लोगों की किडनी खराब हो जाती है उन लोगों के यहाँ पे यूरिया की जो वैल्यू है, यूरिया की जो स्टोरेज है वो ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है, उनके ब्लड में, उनके शरीर में ज़्यादा यूरिया पाया जाने लग जाता है। तो ठीक है, किडनी एक्सक्रीट करने में हेल्प करती है। तो अमोनिया को कौन कन्वर्ट करेगा? लिवर करेगा। किसकी मदद से करेगा? कूफर सेल की मदद से करेगा। कूफर सेल जो है वो टॉक्सिन कन्वर्टर का काम करते हैं। कहाँ पाए जाते हैं? लिवर के अंदर पाए जाते हैं। जब भी पोस्टमार्टम होगा तो पहला ऑर्गन कौन सा चेक होगा? लिवर का ऑर्गन पहली बारी में चेक होगा। एक और बहुत ही स्पेशल जो काम लिवर करता है वो काम है हेपेरिन की, हेपेरिन की सेक्रीशन। हेपेरिन की सेक्रीशन, हेप आ गया तो आप लिवर याद कर लेंगे। क्वेश्चन ऐसा ही आएगा कि हेपेरिन कौन प्रोड्यूस करता है? लिवर प्रोड्यूस करता है। तो देखिए क्या होता है, जब कोई भी इंसान किसी, आपका खून है, आपका खून पूरे दिन आपके शरीर के अंदर फ्लो करता रहता है, लेकिन जैसी आपके चोट लगती है और आपका खून बाहर आ जाता है, आपके बॉडी से बाहर आपका खून आ गया, तो वो जम जाता है, जम जाता है, ठीक है, कोएगुलेट हो जाता है। कोएगुलेट का मतलब उसके अंदर ऐसे ऐसे पड़ने लग जाता है, वो फ्लो नहीं कर पाता सही से, ठीक है। तो ऐसा क्यों हो रहा है कि जब वो आपके शरीर के अंदर जब तक आप जिंदा हैं तब तक वो फ्लो करता रहता है, लेकिन जैसे ही वो शरीर के बाहर आ गया तो कुछ समय के बाद वो जमने लग जाता है। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपके शरीर के अंदर, आपके ब्लड में एक चीज बार-बार हम ऐड करते रहते हैं, और वो चीज क्या होती है? वो चीज होती है हेपेरिन। हेपेरिन आपके खून को आपके शरीर के अंदर जमने नहीं देता, वो कोएगुलेट नहीं होने देता, इसलिए उसको एंटी कोएगुलेंट कहा जाता है। और ये हेपेरिन कौन निकालता है? लिवर प्रोड्यूस करता है, ठीक है। विटामिन ए का प्रोडक्शन और बीटा कैरोटीन का प्रोडक्शन भी यही करता है, ठीक है। हेपेरिन बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका फैक्ट है जो एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है, इसको आप अच्छे से मार्क करके रखेंगे। एक चीज और जो पूछी जा सकती है वो ये कि कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल कहाँ से आता है? तो कोलेस्ट्रॉल हमारे, देखिए 75% कोलेस्ट्रॉल जो है वो हमारी इससे ही आ जाता है, लिवर से। ये 75% कोलेस्ट्रॉल तो हमारे लिवर से ही आ जाता है। 25% कोलेस्ट्रॉल जो है वो हमारे, अगर आप ज़्यादा फैटी फूड खाते हैं तो उससे कोलेस्ट्रॉल आता है। क्या कोलेस्ट्रॉल पूरी तरह से हार्मफुल होता है? कोलेस्ट्रॉल पूरी तरह से हार्मफुल नहीं है। कोलेस्ट्रॉल के कुछ बेनिफिशियल इफेक्ट होते हैं, और वो क्या, ये सेक्स हार्मोन्स को रिलीज होने में हेल्प करता है। सेक्स हार्मोन्स की रिलीज के लिए कोलेस्ट्रॉल की जरूरत होती है, इसलिए लिवर 75% प्रोड्यूस करता रहता है।
ठीक है। दिक्कत तब आती है जब आप ये 25% की कमी भी पूरा कर देते हैं फैटी फूड खा खा के। तो फैटी फूड खाने की वजह से क्या होता है, देखिए कोलेस्ट्रॉल का पॉजिटिव काम है सेक्स हार्मोन को प्रोड्यूस करना, इसका नेगेटिव काम है ये ब्लड को विस्कस बनाता है, थिक बनाता है, ठीक है। तो क्या होता है, ये हमारी मान लीजिए ये कोई पाइप है, इस पाइप से हमारा ब्लड फ्लो कर रहा है, किसी वजह से इस पाइप में मैंने यहाँ पे कुछ जमा दिया, ऐसे कुछ ऐसे ऐसे जमा दिया, तो मेरा जो ब्लड है वो सही से फ्लो नहीं कर पाएगा, तो ब्लड के फ्लो में रिस्ट्रिक्शन आने लग जाएगी। अगर मैंने इसको और ज़्यादा जमा दिया, और ज़्यादा जमा दिया, तो क्या होगा, ब्लड का फ्लो और भी रिस्ट्रिक्टेड फ्लो करेगा, और भी ज़्यादा जमा दिया तो आपका ब्लड फ्लो ही होना बंद हो जाएगा। कई बार ये भी हो सकता है कि आपकी जो वेसल है वही फट जाए। तो कोलेस्ट्रॉल की वजह से आपकी ये जो पाइप है, इस पाइप का नाम होता है आर्टरी, ठीक है। तो कोलेस्ट्रॉल की वजह से जो आपकी आर्टरी है, आर्टरी के अंदर कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट हो जाता है, कोलेस्ट्रॉल आपकी आर्टरी में डिपॉजिट हो जाता है और जो कारण बनता है हार्ट अटैक का। तो ये क्वेश्चन बहुत एग्जाम्स के अंदर पूछा गया है कि कोलेस्ट्रॉल से क्या हार्ट अटैक आ सकता है, तो आप उसको सही मार्क करके आ जाएंगे, ठीक है। बाकी ये फैक्ट्स हैं जो आप एक बार आप पढ़ लीजिएगा। एक फैक्ट जो मुझे बताना है वो है ये वाला, बिलीरुबिन। बाइल जो है, बाइल कौन प्रोड्यूस कर रहा है आपका, ठीक है, बाइल आपका प्रोड्यूस कर रहा है लिवर, ठीक है। ये ग्रीनिश कलर का होता है, इसके अंदर ग्रीन कलर किसकी वजह से होता है, बिलीवर्डिन की वजह से होता है। जो ये हमारा बाइल है, बाइल के अंदर दो पिगमेंट होते हैं, एक होता है बिलीरुबिन और एक होता है बिलीवर्डिन। बिलीरुबिन येलो कलर का होता है, बिलीवर्डिन ग्रीन कलर का होता है। जब आपको जॉन्डिस होता है, जॉन्डिस होता है तो आप इसको पीलिया भी कहा जाता है, क्योंकि आपकी जो स्किन है वो येलो होने लग जाती है। तो जॉन्डिस की कंडीशन में क्या हो रहा है, जॉन्डिस की कंडीशन में आपके बिलीरुबिन जो है, बिलीरुबिन जो है वो इंक्रीज करने लग जाते हैं, इंक्रीज करने लग जाते हैं। तो अगर कोई पूछ ले कि जॉन्डिस की कंडीशन में कौन सा ऑर्गन अफेक्ट होता है, तो आपको उसका आंसर यहाँ से पता चल जाएगा, ठीक है। बाइल का मैं आपको काम बता चुका हूँ, इमल्सिफिकेशन यानी फैट की ब्रेकडाउन, HCl को न्यूट्रलाइज कर रहा है जो मैंने आपको बताया था, ठीक है। फैट सॉल्युबल विटामिन को एब्जॉर्ब करने में मदद करता है। गॉल ब्लैडर पियर शेप्ड का होता है, नाशपाती के शेप का होता है, लिवर के साथ अटैच्ड है। लिवर जो बाइल को सिक्रीट करता है उसको गॉल ब्लैडर बड़े मजे से स्टोर कर लेता है। सिर्फ घोड़े और चूहे ऐसे होते हैं जिनके पास कोई भी गॉल ब्लैडर नहीं होता है, ठीक है। तो ये आपका, फिर उसके बाद गॉल ब्लैडर, गॉल ब्लैडर के अंदर आपका बाइल जूस है। बाइल जूस गॉल ब्लैडर से आपके पेनक्रियास में पहुंचेगा, ठीक है। कौन सी कॉमन बाइल डक्ट से, इस नली से होके वो पेनक्रियास में पहुंचेगा। पेनक्रियास एक पत्ते के जैसा होता है, ये सब आप देख लीजिएगा, ठीक है। स्टमक के नीचे बना होता है ये।
ठीक है, इस हिस्से को हम अपने ग्लैंड्स वाले, या चलिए यहाँ पे कर लेते हैं। देखिए मैंने आपको क्या बताया था, जो ग्लैंड्स होते हैं, ग्लैंड्स वो होते हैं जो कुछ ना कुछ सिक्रीट कर रहा होगा, कुछ ना कुछ निकाल रहा होगा, या तो ये हार्मोन निकालेगा या फिर ये एंजाइम निकालेगा। कुछ ग्लैंड्स ऐसे होते हैं जो कि हार्मोन भी निकालते हैं और एंजाइम भी निकालते हैं, और पेनक्रियास उनमें से ही है। ठीक है, तो पेनक्रियास दो पार्ट में डिवाइडेड है, एक है होता है एक्सोक्राइन पार्ट और दूसरा होता है एंडोक्राइन पार्ट। ठीक है, तो जो पार्ट आपका एंजाइम रिलीज कर रहा है, ठीक है, एंजाइम वाला पार्ट जो है वो <clears throat> आपका एक्सोक्राइन पार्ट होता है। जो पार्ट आपका पेनक्रियास का हार्मोन्स को रिलीज कर रहा है उसको हम एंडोक्राइन पार्ट कह देते हैं। ठीक है, तो एंजाइम कौन सा मैंने आपको बताया, पेनक्रियास में कौन सा एंजाइम रिलीज होता है, पैनक्रियाटिक जूस रिलीज होता है। तो पैनक्रियाटिक जूस में मैं एक चीज आपको खुद बता चुका हूं, इसके अंदर ट्रिप्सिन होता है। क्या होता है इसके अंदर? ट्रिप्सिन। ट्रिप्सिन क्या करता है, ये प्रोटीन की डाइजेशन में हेल्प करता है। ये मैं आपको ऑलरेडी बताया था कि प्रोटीन जो है हमारे पेट के अंदर पेप्सिन होता है और पेप्सिन की वजह से प्रोटीन पेप्टोन में कन्वर्ट हो जाता है, और पेनक्रियाज में पेनक्रियाटिक जूस में होता है आपका ट्रिप्सिन, और ट्रिप्सिन क्या करता है, इस पेप्टोन को अमीनो एसिड के अंदर कन्वर्ट कर देता है। तो पेनक्रियाटिक जूस के अंदर आपका एक तो ट्रिप्सिन पाया जाता है। ठीक है, तो प्रोटीन की डाइजेशन किन की वजह से ज़्यादा हो रही है, किन किन चीज़ों की हेल्प से हो रही है, एक तो स्टमक में जो गैस्ट्रिक जूस है उसके पेप्सिन की वजह से, पेनक्रियाटिक जूस में जो ट्रिप्सिन है उसकी वजह से, और फिर कंप्लीट डाइजेशन हो जाती है स्मॉल इंटेस्टाइन में। कंप्लीट डाइजेशन जैसी ही आ जाए आप सीधा बोलेंगे कि भाई स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर होती है कंप्लीट डाइजेशन। ठीक है, अच्छा फिर ये आ जाएगा, फिर लार्ज इंटेस्टाइन क्या कर रही थी, लार्ज इंटेस्टाइन क्या करती है, मैंने आपसे कहा खाना हमने खाया, खाने को डाइजेस्ट किया जाता है, यानी कि कॉम्प्लेक्स खाने को सिंपल फॉर्म में तोड़ा जाता है, सिंपल फॉर्म में तोड़ने को डाइजेशन कहते हैं। फिर जब वो सिंपल फॉर्म में टूट गया तो उसकी एब्जॉर्प्शन होती है। तो एब्जॉर्प्शन, कंप्लीट एब्जॉर्प्शन कहाँ पे होती है, वो होती है लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर। तो जो भी पानी होगा, पानी पूरी तरह से हमारा लार्ज इंटेस्टाइन एब्जॉर्ब कर लेता है। ये फैक्ट आपको याद रखना है। ठीक है, तो पेनक्रियाटिक जूस के अंदर एक तो ट्रिप्सिन होता है, पेनक्रियाटिक जूस के अंदर एक और चीज पाई जाती है, ठीक है, और कौन से एंजाइम पाए जाते हैं, एक एंजाइम पाया जाता है लाइपेस। ठीक है, लाइपेस क्या करता है, फैट्स को फैटी एसिड में कन्वर्ट कर देता है। देखिए जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ट्रिप्सिन, उसको मैंने अच्छे से समझाया, ये आप याद करने की कोशिश करेंगे। लाइपेस फैट्स को फैटी एसिड में कन्वर्ट करने की कोशिश करता है। और एक होता है अमाइलेस। आई थिंक मैं इसको पेनक्रियास में पहले कहीं पे अमाइलेस बताया तो आप उसको करेक्ट कर लीजिएगा, मैं कंफ्यूज हो गया था। अमाइलेस भी आपके पेनक्रियास में पाया जाता है, जो भी मैंने अमाइलेस के बारे में पहले बताया आप उसको करेक्ट कीजिए। यहाँ पे अमाइलेस पेनक्रियास में पाया जाता है और ये क्या करता है, यहाँ पे, यहाँ पे इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। ये क्या करता है, ये कार्बोहाइड्रेट्स को डाइजेस्ट करता है। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट्स को डाइजेस्ट करने में ये मदद करता है।
ठीक है, तो पेनक्रियाटिक जूस के अंदर ये तीन हैं, ट्रिप्सिन, लाइपेस और अमाइलेस। अब हम बात करते हैं एंडोक्राइन पार्ट, यानी कि जो हार्मोन सिक्रीशन वाला हिस्सा है पेनक्रियास का। तो देखिए पेनक्रियास के अंदर, पेनक्रियास के अंदर कुछ स्पेशल सेल होते हैं, कुछ स्पेशल सेल होते हैं, ठीक है। इन स्पेशल सेल का नाम क्या होता है? बीटा सेल, अल्फा सेल और delta cell. Delta cell, B, beta cell, alpha cell और डेल्टा सेल। बीटा सेल जो है एक हार्मोन रिलीज करवाता है जिसका नाम है insulin. Alpha cell hormone release कराता है जिसका नाम है ग्लूकागॉन, और डेल्टा सेल का काम होता है सोमेटोस्टेटिन को रिलीज करवाना। इंसुलिन का काम क्या होता है? इंसुलिन का काम ये होता है कि हमारे शरीर के अंदर, हमारे ब्लड के अंदर जो भी ग्लूकोज होती है, जो भी आप खाना खा रहे हो, खाना जो है अल्टीमेटली ग्लूकोज के अंदर कन्वर्ट हो रहा है, इतना आप याद करके रखें सिर्फ। तो खाना अल्टीमेटली ग्लूकोज के अंदर कन्वर्ट हो रहा है। ग्लूकोज एक तरह की शुगर है, ठीक है। शुगर जो है, इंसुलिन क्या करता है, इस शुगर को, इस शुगर को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर देता है, ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर देता है और इसको जमा करके रख देता है कहां पे? लिवर के अंदर। जी हाँ, लिवर के अंदर ये स्टोर हो जाता है ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन क्या है? ये एक तरह से हमारे एनर्जी का सोर्स बनता है। तो कभी मान लीजिए आपके पास सारा कार्बोहाइड्रेट, सारी एनर्जी खत्म हो गई और आपके शरीर को अभी भी दौड़ना है, आपके पीछे कुत्ते पड़े हुए हैं और आपको एनर्जी की जरूरत है, तो आप क्या करते हैं, आप लिवर से कहते हैं कि भाई याद है मैंने तेरे पास ग्लाइकोजन स्टोर कराया था, ये ग्लाइकोजन मुझे दे दे। तो लिवर कहता है भाई मैं ऐसे ग्लाइकोजन कभी भी नहीं देता, तू पहले ग्लूकागोन को बोल कि ग्लूकागोन बोलेगा कि ग्लाइकोजन चाहिए। तो ग्लूकागोन क्या करता है, ग्लूकागोन ग्लाइकोजन को, ग्लाइकोजन को लिवर से लेके क्या करता है, ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देता है। ग्लूकोज क्या है? शुगर है। शुगर क्या है? एनर्जी है, ठीक है। वो इसको ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देता है और इन दोनों को, इन दोनों को कंट्रोल करने का काम सोमेटोस्टेटिन करता है। तो ये स्पेशल सेल्स होते हैं, ठीक है। तो ये जो ग्रुप ऑफ सेल्स होते हैं इनको कलेक्टिवली कहा जाता है islets of Langerhans, islets of Langerhans, ठीक है। आप इसको कंफ्यूज नहीं करेंगे कि ये ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, ये आपके बायोलॉजी का क्वेश्चन है। आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस कहाँ पे पाए जाते हैं, तो आप उसका आंसर लिख के आ जाएंगे कि ये पेनक्रियास में पाए जाते हैं। ये इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है हार्मोन्स की सिक्रीशन करना। हार्मोन्स की सिक्रीशन कौन सी हो रही है? इंसुलिन, ग्लूकागोन और सोमेटोस्टेटिन। और कौन से सेल्स इन्वॉल्व हैं? बीटा, अल्फा और डेल्टा सेल्स इसके अंदर इन्वॉल्व हैं, ठीक है। ये इंटेस्टिनल ग्लैंड्स हैं, ये आप एक बारी बस एक बार देख लीजिएगा और कुछ आपको इसमें देखने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं और आपको लग रहा है कि हम आपकी प्रिपरेशन में आपकी मदद कर रहे हैं, आपकी प्रिपरेशन में वैल्यू ऐड कर रहे हैं, तो आप इस यूपीआई आईडी पर हमें कुछ सहयोग कर सकते हैं पैसे डोनेट करके। ये अमाउंट कितनी भी हो सकती है, ग्यारह रुपये, इक्कीस रुपये, इक्यावन रुपये, आपके द्वारा डोनेट की हुई हर एक अमाउंट हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा हमें सपोर्ट प्रोवाइड करेगी।
ये रिक्वेस्ट सिर्फ उन लोगों के लिए है जो कि सक्षम है, जो कि केपेबल हैं हमें डोनेट करने के लिए। अगर आप डोनेट नहीं भी कर सकते तो भी किसी तरह का गिल्ट नहीं है, आप बस वीडियो से अच्छे से सीखते रहिए। वीडियो पे आप अपना लाइक कीजिए, कमेंट छोड़िए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। पीडीएफ आप हमारे Telegram Channel से डाउनलोड कर सकते हैं। अगला सिस्टम जो हम कर रहे हैं उसका नाम है सर्कुलेटरी सिस्टम। <clears throat> सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर हम ब्लड के बारे में पढ़ेंगे कि ब्लड कैसे फ्लो करता है, और इसी के अंदर ही हम हार्ट की फंक्शनिंग को भी देखेंगे। तो बॉडी फ्लूइड्स की इसके अंदर हम बात करेंगे। तो पहला बॉडी फ्लूइड जो हम देख रहे हैं, जो कि हर कोई जानता है ब्लड के बारे में, ठीक है। तो ब्लड किससे बना होता है? सबसे पहले हम इसका कलर देखते हैं। इसका कलर होता है रेड। रेड कलर क्यों होता है? क्योंकि इसके अंदर एक पिगमेंट प्रेजेंट होता है जिसका नाम होता है हेमोग्लोबिन। हेमोग्लोबिन पिगमेंट हमारे ब्लड के अंदर प्रेजेंट होता है। ग्लोबिन का मतलब होता है, ग्लोबिन एक तरह का प्रोटीन होता है, और ग्लोबिन प्रोटीन किस कलर का होता है? रेड कलर का होता है। और हेमो का मतलब होता है आयरन। आयरन भी किस कलर का होता है? आयरन भी रेड कलर का होता है। इसीलिए जो हमारा ब्लड है वो हमें रेड कलर का दिखेगा। क्या सभी का खून लाल कलर का होता है? तो किसी किसी का खून ब्लू कलर का भी होता है, और ब्लू कलर का खून आपको दिखेगा ऑक्टोपस के अंदर। ऑक्टोपस के अंदर ब्लू खून होता है। ब्लू खून है यानी कि उसके पास हीमोग्लोबिन नहीं होगा। हीमोग्लोबिन नहीं है तो ब्लू, ब्लू कलर का खून इसका क्यों होता है? इसका ब्लू खून होता है क्योंकि इसके पास होता है ह्यूमोसाइनिन। साइनिन याद रखने के लिए ऐसे याद रखेंगे, सियान कलर ब्लू के जैसा होता है तो सियान से ही साइनिन आया है। तो जहां पे भी आपको साइनिन जैसा वर्ड दिखेगा आप उसको याद रखेंगे कि ये ब्लू कलर का रहेगा। तो ऑक्टोपस का खून ब्लू कलर का होता है बिकॉज ऑफ ह्यूमोसाइनिन। और इसी तरह से जो कॉकरोच है, आपने कभी अगर किसी कॉकरोच के ऊपर गलती से पैर रख दिया हो तो आपने देखा होगा उसके अंदर से खून निकलता है वाइट कलर का। वाइट कलर का क्यों निकलता है? क्योंकि उसके पास हीमोग्लोबिन या ह्यूमोसाइनिन नहीं होता है, उसके पास होता है हेमोलिम्फ। ठीक है, लिम्फ मैंने आपको पहले भी कहा है, सॉरी, वाइट कलर का इसके अंदर कॉकरोच के अंदर मिलेगा हीमोलिम्फ के नाम से। ठीक है, ह्यूमंस के अंदर जो ब्लड है वो ब्लड वेसल्स के अंदर ट्रेवल करता है, ब्लड वेसल्स के अंदर ट्रेवल करता है, यानी कि ये किसी ना किसी बर्तन के अंदर भरा होता है और उसी वेसल के अंदर ये ट्रेवल करेगा। पाइप मान लें तो पाइप के अंदर ट्रेवल करेगा, तो ये वेसल के अंदर होता है। तो इस सिस्टम को कहा जाता है क्लोज्ड सिस्टम, क्योंकि ये बंद है। लेकिन जैसे बटरफ्लाई हो गई, या फिर अगर आप कॉकरोच की बात कर लें या फिर मॉस्किटो की बात कर लें, तो इनके पास कोई वेसल नहीं होता जिसके अंदर ब्लड फ्लो करता है। इनकी जो भी बॉडी होती है, ये इनकी अगर बॉडी है तो इस पूरी बॉडी के अंदर ही खून भरा होता है। तो ये किसी भी वेसल के अंदर फ्लो नहीं कर रहा है मॉस्किटो और बटरफ्लाई के अंदर। तो इस सिस्टम को कहा जाता है ओपन सिस्टम, क्योंकि खून जो है वो बंद नहीं होता है इसके अंदर। इसके अंदर जो ब्लड है वो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में होता है। किसके डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में होता है? टिश्यूज के डायरेक्ट कांटेक्ट में रहता है। हमारे शरीर में टिश्यूज के कांटेक्ट में नहीं रहेगा। ऐसे जो वेसल है ये टिश्यूज तक, मान लीजिए ये कोई मसल ग्रुप है, इस मसल ग्रुप तक खून पहुंचाने का काम ये वेसल करेगा, वेसल के अंदर ही ट्रेवल करता है। जबकि ओपन सिस्टम के अंदर डायरेक्टली जो है टिश्यू ब्लड के संपर्क में रहता है।
ब्लड होता क्या है? ये एक कनेक्टिव टिश्यू है। इसका मेन काम क्या होता है ब्लड का? ये कनेक्शन के साथ, मतलब हम क्यों इसको यूज़ कर रहे हैं, ब्लड की हमारे शरीर में ज़रूरत ही क्या है? तो ये जो है टिश्यूज़ के बीच में फ्लो करता रहता है और इसका मेन काम होता है कि ये ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट की सप्लाई करता रहे। ब्लड के अंदर हमारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं और ऑक्सीजन होते हैं और ये एक टिश्यू से दूसरे टिश्यू में इनको सप्लाई करता रहता है। एक ह्यूमन के अंदर पाँच से लेकर साढ़े पाँच लीटर तक खून होता है। लाल कलर का मैं आपको बता चुका हूँ, हीमोग्लोबिन मैं आपको बता चुका हूँ इसमें। <clears throat> ब्लड जो है दो चीज़ों से मिलकर बना होता है, एक होता है प्लाज्मा और दूसरे होते हैं कॉर्प्यूसल्स। ये जो कॉर्प्यूसल्स हैं, जैसे आरबीसी है तो ये होता है रेड ब्लड कॉर्प्यूसल्स, लेकिन इसको अगर आप रेड ब्लड सेल्स भी बोलेंगे तो भी नाम सही है और कॉर्प्यूसल्स बोलेंगे तो भी नाम सही है। ये बस वो मेडिकल फील्ड और लेमन फील्ड वाला डिफरेंस है, पर आप इसमें कोई भी डिफरेंस ना मान के चलें। ब्लड आखिर हमारे शरीर में बनता कहाँ है, ब्लड की फॉर्मेशन कहाँ पर होती है? तो देखिए, जब कोई एम्ब्रियो बनता है, नया नया अभी स्पर्म और एग्स मिले हैं, ठीक है, पेरेंट्स के स्पर्म और एग मिले हैं, स्पर्म और एग मिलने के बाद क्या है, एम्ब्रियो बनता है। एम्ब्रियो को भी खून की जरूरत होती है, लेकिन उसका जो खून है वो खून कहाँ पे बनता है, एम्ब्रियो का खून बनता है लिवर के अंदर, ये आपको याद रखना है। लेकिन जब ये एम्ब्रियो एक ह्यूमन बन जाता है, एडल्ट बन जाता है, तो फिर खून की प्रोडक्शन होती है बोन मैरो के अंदर। बोन मैरो क्या होता है, हमारे शरीर में जो हड्डियां हैं, कुछ हड्डियां बहुत बड़ी-बड़ी होती हैं, कुछ हड्डियां बहुत बड़ी होती हैं, उन बड़ी-बड़ी हड्डियों के अंदर एक ब्लैंक स्पेस होता है जिसको बोन मैरो कहा जाता है, और इस बोन मैरो के अंदर हमारा ब्लड की फॉर्मेशन होती है। तो अगर आपसे पूछ लें आरबीसी कहाँ बन रहे हैं, डब्ल्यूबीसी कहाँ बन रहे हैं, पूरा का पूरा ब्लड ही कहाँ बन रहा है, वो आपके बोन मैरो के अंदर बन रहा है, ठीक है। प्लाज्मा भी कहाँ पे पाया जाता है, बोन मैरो के अंदर पाया जाता है। हमारा ब्लड 55% प्लाज्मा से मिलकर बना है और 45% ये जो है ये ब्लड कॉर्प्यूसल्स से मिलकर बना है। ब्लड कॉर्प्यूसल्स कैसे होते हैं, जो नाम आप ज्यादातर सुनते आते हैं, जैसे कि red blood cells, white blood cells और प्लेटलेट्स, इन तीनों से मिलकर कॉर्प्यूसल्स बनते हैं, ठीक है। अब जब खून बन गया तो खून जमा कहाँ पे होता है? खून का हमने हमारे शरीर के अंदर एक ब्लड बैंक बना रखा होता है और जो हमारा खून है वो फॉर्मेशन के बाद इस ब्लड बैंक में जमा होता है। इस ब्लड बैंक का नाम होता है स्प्लीन। यहीं पे ही खून की रिसाइकलिंग भी होती है, खून मराया मारा भी जाता है, इसीलिए इसको ब्लड बैंक भी कहते हैं स्प्लीन को, और स्प्लीन को ही ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसीज भी कहा जाता है, ग्रेवयार्ड, ठीक है। ये तो हमारे शरीर के अंदर का ब्लड बैंक हो गया जो कि स्प्लीन के अंदर है। अगर हमें शरीर के बाहर कहीं पे ब्लड बैंक में स्टोर करना है, बहुत सारी ऐसी बिल्डिंग होती है जहाँ पे थैलियों के अंदर और अलग तरीकों से पैकेट्स के अंदर ब्लड को स्टोर किया जाता है। तो आपको मैंने पहले ही कहा था, जब हमारा खून हमारे शरीर में होता है तो वो हमेशा फ्लो करता रहता है, वो क्लॉट नहीं करता, वो जमता नहीं है।
ठीक है, हमारे शरीर के अंदर ब्लड क्लॉटिंग इतनी आसानी से नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि एक सब्सटेंस होता है हेपेरिन नाम का, हेपेरिन नाम का सब्सटेंस जो है वो क्लॉटिंग नहीं होने देता। लेकिन जब हमारे शरीर से हम खून को बाहर निकाल लेते हैं तो उसको हेपेरिन नहीं मिल पाता और वो क्या हो जाता है, वो जम जाता है। ठीक है, तो अगर हम किसी बाहर किसी जगह पे खून को जमा कर रहे हैं थैलियों के अंदर, तो वहां पे भी तो खून जम जाएगा। जी बिल्कुल वहां पे खून जम जाता है। क्यों जम जाता है? क्योंकि उसके पास हेपेरिन नहीं होता। तो फिर वहां पे स्टोर कैसे किया जाता है? स्टोर करने के लिए हम क्या करते हैं कि ये जो बाहर हम खून को जमा कर रहे हैं, हम इसके अंदर ब्लड के साथ एक चीज को मिला देते हैं जिसका नाम होता है ऑक्सलेट। ऑक्सलेट को मिला दिया जाता है। इसकी वजह से ब्लड जो है लंबे समय तक हम बाहर अपने शरीर के बाहर भी जमा कर सकते हैं। पर वो लंबा समय कितना है? वो लंबा समय होता है बयालीस दिन। सिर्फ बयालीस दिनों तक खून को स्टोर करके रखा जा सकता है। उसके बाद जो खून है उसके अंदर फिर से क्लॉटिंग चालू हो जाएगी और खून यूज करने लायक नहीं रहेगा। जो स्टोर किया जाता है वो चार डिग्री सेल्सियस पर स्टोर करते हैं, ये आपको याद रखना है। हेपेरिन जो है वो आपको याद रखना ही है। <clears throat> अच्छा, अगर कोई पूछ ले ब्लड एसिडिक होता है या फिर ब्लड बेसिक होता है, ब्लड एक एसिड होता है या फिर बेस होता है, तो आप कहेंगे ब्लड एक बेसिक होता है। इसकी पीएच वैल्यू क्या होती है? इसकी पीएच वैल्यू होती है 7.4। ये आपको याद रखना है कि इसकी पीएच वैल्यू 7.4 है। अब हम प्लाज्मा के बारे में देखते हैं, एक एक करके इन सारी चीजों के बारे में देखेंगे। प्लाज्मा क्या होता है? स्ट्रॉ कलर्ड, या फिर आप यहीं पे ही लिख सकते हैं प्लाज्मा किस कलर का होता है? प्लाज्मा होता है येलो कलर का। और इसको येलो कलर कौन प्रदान करता है? तो आपको मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही बताया है कि लिवर के अंदर, लिवर के अंदर एक तो बिलीरुबिन बनता है, बिलीरुबिन बनता है, और दूसरा बनता है बिलीवर्डिन, बिलीवर्डिन बनता है। ये अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा। बिलीवर्डिन ग्रीन कलर का होता है और बिलीवर्डिन की वज-, के ग्रीन कलर की वजह से ही जो हमारा बाइल जूस है, बाइल जूस भी किस कलर का होता है? बाइल जूस भी ग्रीन कलर का होता है। बिलीरुबिन येलो कलर का होता है और यही येलो कलर प्लाज्मा को येलो कलर प्रदान करता है। तो प्लाज्मा येलो कलर का होता है because of presence of bilirubin. ये विस्कस फ्लूइड है, ये सब आपको बताने की जरूरत नहीं है। एल्कलाइन या फिर बेस होता है क्योंकि इसका पीएच जो है वो 7.4 है, ठीक है। सॉरी, ये ब्लड का होता है 7.4। ये सिर्फ आप एल्कलाइन याद कर लें या फिर आप गूगल कर लीजिएगा कि इसका पीएच कितना होता है, जरूरत नहीं है वैसे वो याद रखने की, पर फिर भी। अब प्लाज्मा का काम क्या होता है? प्लाज्मा का काम होता है, प्लाज्मा आपकी ऑक्सीजन की भी सप्लाई करता है और प्लाज्मा आपके कार्बन डाइऑक्साइड की भी सप्लाई करता है। हमारे शरीर में 10% ऑक्सीजन की सप्लाई प्लाज्मा कर रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड की कितनी सप्लाई करता है? 3.7% ये कार्बन डाइऑक्साइड की सप्लाई करता है। ये आपको याद जरूर रखना है कि कार्बन डाइऑक्साइड की भी इसके अंदर सप्लाई हो रही है।
प्लाज्मा के अंदर देखिए, प्लाज्मा जो है, प्लाज्मा इसके अंदर 92% सिर्फ और सिर्फ पानी होता है, 92% सिर्फ पानी से बना होता है प्लाज्मा। 7% इसके अंदर प्रोटीन होते हैं। इसके अंदर 5-6 तरह के अलग-अलग प्रोटीन होते हैं, जिसमें से एक प्रोटीन होता है, इस प्रोटीन का काम होता है, क्या काम होता है इस प्रोटीन का? इस प्रोटीन का काम होता है ब्लड को क्लॉट करना। ब्लड की क्लॉटिंग क्यों जरूरी है? अभी तक हमने देखा कि हेपरिन जो है वो ब्लड की क्लॉटिंग रोकता है, तो ब्लड क्लॉट करता ही क्यों है? देखिए, आपके कहीं पे भी चोट लगती है, खून निकल के आता है, तो थोड़ी देर के बाद आप देखते होंगे ऊपर एक ऐसे थक्का सा जम जाता है, एक पापड़ी सी जम जाती है जो कि थिक होती है, जिसके बाद आपका खून बाहर निकलना बंद हो जाता है। अगर ये थक्का सा नहीं जमेगा, ये क्लॉटिंग नहीं होगी, तो आपका जो खून है वो कभी रुकेगा ही नहीं और आपके पूरे शरीर से वो खून पूरा का पूरा बाहर निकल आएगा। तो ये चीज़ ना हो, इसीलिए हमें क्लॉटिंग की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन क्लॉटिंग देखिए, ये तो तब हो रहा है जब चोट लगी है और तब वो थक्का सा बन रहा है। ये क्लॉटिंग की प्रॉपर्टी इस वजह से हो रही है क्योंकि प्लाज्मा होता है उसके अंदर, ठीक है। प्लाज्मा के अंदर प्रोटीन होते हैं और एक प्रोटीन क्लॉटिंग कर रहा है, ठीक है। तो हमें हमारी बॉडी से पूरे का पूरा खून ना बह जाए, इसीलिए क्लॉटिंग की जरूरत होती है। लेकिन हमें यह भी चाहिए कि जब तक हमारे शरीर के अंदर खून फ्लो कर रहा है तब तक क्लॉट नहीं बनना चाहिए, क्योंकि अगर हमारे शरीर के अंदर फ्लो करते हुए क्लॉटिंग बन गई और ये क्लॉट आपके अगर दिल तक पहुंच गई तो आपको हार्ट अटैक भी आ सकता है, ठीक है। तो हमें शरीर के अंदर जब तक खून फ्लो कर रहा है तब तक क्लॉटिंग नहीं चाहिए, उसके लिए हम हेपेरिन, हेपेरिन रिलीज करते हैं, ठीक है। तो ये प्रोटीन, एक प्रोटीन होता है जो इस क्लॉटिंग को रोकता है। तो प्लाज्मा के अंदर मैंने आपको बताया 92% पानी है, 7% आपका प्रोटीन होता है, 7% आपका प्रोटीन होता है, 1% अदर सब्सटेंसेस होते हैं जिसके बारे में हमें ज्यादा नहीं सोचना। तो प्लाज्मा के अंदर पानी है, प्रोटीन है और अदर सब्सटेंस है। अगर हम प्लाज्मा से ये वाला प्रोटीन माइनस कर दें जो कि क्लॉटिंग कर रहा है, अगर हम ये वाला प्रोटीन माइनस कर दें जो क्लॉटिंग के काम आता है, तो जो बाकी चीजें बची यानी कि पानी, इस प्रोटीन को छोड़ के बाकी सारे protein and 1% other substance, इन सब को मिला के कह दिया जाता है सीरम, ठीक है। तो अगर कोई क्वेश्चन आ जाए कि सीरम किसका पार्ट होता है तो आप उसको प्लाज्मा बोलेंगे। और सीरम क्या होता है? सीरम के अंदर क्लॉटिंग वाली चीज माइनस कर दी जाती है, यानी कि सीरम के अंदर से हम क्लॉटिंग वाला फैक्टर हटा दिए, हटा देते हैं। सीरम में कोई भी क्लॉटिंग वाला फैक्टर नहीं होता, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो blood without clotting factor is known as serum. 13 अलग अलग फैक्टर्स होते हैं क्लॉटिंग के, मैंने अभी फोकस किया एक प्रोटीन के ऊपर ही, ठीक है, वो सिर्फ कुछ याद कराना था इसलिए उस पर फोकस किया। पर आपको सीरम की डेफिनेशन क्या याद रखनी है, अगर ब्लड में से आप क्लॉटिंग फैक्टर हटा देंगे तो जो बचता है वो सीरम बचता है। मेजरली प्लाज्मा से अगर आप क्लॉटिंग फैक्टर हटा देंगे तो सीरम बचता है, ठीक है। प्लाज्मा किसका कंपोनेंट है? प्लाज्मा भी ब्लड का कंपोनेंट है। तो देखिए ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा आपके पास जिसमें ऑप्शन में ब्लड भी हो प्लाज्मा भी हो, ठीक है। अगर ऐसा ऑप्शन आएगा तो वो कहीं ना कहीं आपको स्टेटमेंट में दे देगा both A and B, both blood and plasma भी देगा, ठीक है। तो अगर प्लाज्मा दे रखा है तो आप प्लाज्मा मार्क कर देंगे, ब्लड दे रखा है तो आप ब्लड मार्क कर देंगे।
प्लाज्मा के अंदर जो प्रोटीन्स की मैं बात कर रहा हूं तो ये तीन प्रोटीन है, फिब्रिनोजन, एल्ब्यूमिन, ग्लोब्यूलिन। एक प्रोटीन होता है इसके अंदर प्रोथ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन होता है इसके अंदर, और एक प्रोटीन होता है थ्रोम्बिन। ठीक है, ये प्रोटीन इंपॉर्टेंट होते हैं जो आप याद करने की कोशिश करेंगे। इसके अंदर से जो मेन प्रोटीन होता है, मेन प्रोटीन होता है फिब्रिनोजिन। मेन प्रोटीन कौन सा है? फिब्रिनोजिन होता है। अगर कभी आपके शरीर में प्लाज्मा की कमी हो जाती है तो आपका शरीर स्वेल होने लग जाता है, फूलने लग जाता है, सूजन होने लगती है आपके शरीर पे, जिससे जो है डॉक्टर डिटेक्ट कर लेता है कि हो सकता है प्लाज्मा कम हो रहा हो। ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, हेपेरिन लिवर में बनता है, ये भी आप देख चुके हैं। ठीक है, प्लाज्मा के अंदर कुछ मिनरल्स भी पाए जाते हैं जैसे कि पोटेशियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अब फंक्शन क्या है प्लाज्मा का? प्लाज्मा का फंक्शन ये है कि आपके शरीर की जो गर्मी है, ऐसा ना हो कि आपके शरीर में, देखिए ब्लड क्या है, ब्लड एक कनेक्टिंग टिश्यू है, कनेक्टिंग चीज है, ये आपके सारे टिश्यूज को कनेक्ट कर रहा है, यानी कि ये इस एरिया को इस एरिया से कनेक्ट कर रहा है। तो अगर हीट यहाँ पे है तो ये बहुत गर्म हो जाएगा, ये एरिया ठंडा रह जाएगा। तो ब्लड क्या करता है, हीट की यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन कर देता है, और ब्लड में भी प्लाज्मा का मेन रोल होता है, हीट को पूरी बॉडी के अंदर ये डिस्ट्रीब्यूट करता है। प्लाज्मा की कमी अगर हो गई तो आपकी इम्यूनिटी बहुत वीक हो जाएगी। आपकी इम्यूनिटी के लिए प्लाज्मा और आपके व्हाइट ब्लड कॉर्प्यूसल्स या व्हाइट ब्लड सेल्स दोनों के दोनों काम कर रहे होते हैं, तो ये इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है। ब्लड का जो पीएच है वो मेनली प्लाज्मा की तरह से बना होता है। ब्लड का पीएच आपको बता चुका हूँ 7.4 होता है। ब्लड क्लॉटिंग में कौन सा हेल्प कर रहा है प्रोटीन? फिब्रिनोजन प्रोटीन हेल्प कर रहा है, जिसको मैंने आपको पीछे ही अभी दिखाया कि वो मेन प्रोटीन होता है प्लाज्मा के अंदर। ठीक है, एल्ब्यूमिन का काम क्या होता है? वो ऑस्मोटिक बैलेंस बनाता है। ये दोनों पॉइंट आप याद करेंगे। अब हम रेड ब्लड सेल की बात कर लेते हैं। रेड ब्लड सेल में आपको क्या याद करना है? रेड ब्लड सेल बहुत ही अनोखा सेल होता है। जब हमने सेल का लेक्चर किया था तो मैंने बताया था सेल के बीचों बीच में न्यूक्लियस होता है और जो सेल है वो डिवीजन करते हैं, सेल जो है वो डिवीजन करते हैं। साथ ही साथ मैंने आपको बताया था सेल का एक पावर हाउस होता है जिसका नाम होता है माइटोकॉन्ड्रिया। लेकिन रेड ब्लड सेल इतना अनोखा सेल होता है कि इसमें ना तो न्यूक्लियस होता है, इसमें न्यूक्लियस रेड ब्लड सेल के अंदर न्यूक्लियस नहीं होता, रेड ब्लड सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता। जिस भी सेल के अंदर न्यूक्लियस नहीं होगा हमारे शरीर में, वो सेल डिवीजन में हिस्सा नहीं लेगा, उसकी डिवीजन नहीं होगी। तो रेड ब्लड सेल की डिवीजन नहीं होती है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, और डिवीजन का मतलब क्या है? देखिए बायोलॉजिकली क्या होता है, जब भी सेल रेस्पिरेशन कर रहा है तो इसका मतलब ये है कि वो डिवीजन करेगा। तो डिवीजन जो है वो रेस्पिरेशन का हिस्सा होती है। तो अगर रेड ब्लड सेल की डिवीजन नहीं हो रही तो क्या वो सेलुलर रेस्पिरेशन कर रहा है? नहीं, वो सेलुलर रेस्पिरेशन भी नहीं करता है। बाकी ये कुछ फैक्ट्स हैं जो आप याद रखेंगे।
ठीक है, स्प्लीन के बारे में मैं आपको बता चुका हूं, जिसको ह्यूमन बॉडी का ब्लड बैंक भी कहते हैं। साथ ही साथ स्प्लीन को ग्रेवयार्ड भी कहा जाता है। ग्रेवयार्ड किसका कहा जाता है? रेड ब्लड सेल्स का इसको ग्रेवयार्ड कहा जाता है। कहां पे बनता है? ये बनता है हमारे बोन मैरो के अंदर बनता है आफ्टर बर्थ। बर्थ से पहले लिवर में बनता है और स्प्लीन में बनता है। ठीक है, तो बर्थ से पहले आरबीसीज आपके लिवर में और स्प्लीन में बन जाएंगे, बर्थ के बाद आपके बोन मैरो में बनेंगे। लाइफ स्पैन 120 दिन की होती है। कुछ फैक्ट्स हैं जिनको आपको याद करना है, इसके बारे में मैं ज़्यादा नहीं बता पाऊंगा आपको। अब हम बात करेंगे व्हाइट ब्लड सेल की। व्हाइट ब्लड सेल को ल्यूकोसाइट भी कहा जाता है। मैंने आपको बताया था ल्यूको आ जाए तो आप इसको व्हाइट से एसोसिएट करेंगे। ठीक है, तो ल्यूकोसाइट, इसी का मैंने आपको एक एग्जांपल भी दिया था, ल्यूकोडर्मा। ल्यूकोडर्मा या फिर विटिलाइगो, यानी कि सफेद धब्बे जो इंसान की स्किन पे पड़ जाते हैं। ठीक है, तो ल्यूकोसाइट व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स को, व्हाइट ब्लड सेल को कहा जाता है। और इसका मेजर फंक्शन क्या है? इसका मेजर फंक्शन होता है आपके इम्यून सिस्टम को ये स्ट्रांग रखने का काम करता है। व्हाइट ब्लड सेल्स अगर कम हो जाएंगे तो आपकी इम्यूनिटी जो है वो बहुत ही कम हो जाएगी। एक चीज जो देखने वाली है वो ये कि आरबीसी और डब्ल्यूबीसी की रेशियो क्या होती है। अगर 600 आरबीसी बनेंगे तो एक डब्ल्यूबीसी बनेगा, अगर 600 आरबीसी बनेंगे तो एक डब्ल्यूबीसी बनेगा। अब समझने के लिए मैं आपको एक चीज बताऊंगा। आप ये मान के चलिए कि आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का सम जो है वो 601 रखना होता है हमें, सिर्फ समझने के लिए बता रहा हूं, ठीक है, 601 रखना होता है। तो अगर मैं डब्ल्यूबीसी को 100 कर दूंगा और हमें सम रखना है 601, तो आरबीसी कितने बनेंगे? 501 बनेंगे। अगर मैं डब्ल्यूबीसी को 200 कर दूंगा तो आरबीसी कितने बनेंगे? 401 बनेंगे। इसका कहने का मतलब क्या है कि अगर कभी डब्ल्यूबीसी की संख्या एबनॉर्मली इंक्रीज हो जाती है, एबनॉर्मली इंक्रीज हो जाती है, बहुत ज्यादा इंक्रीज हो गई, तो उसका एक इफेक्ट ये होता है कि डब्ल्यूबीसी जब बहुत ज्यादा बनने लग जाते हैं तो हमारा जो आरबीसी है उसकी प्रोडक्शन कम होनी चालू हो जाती है, आरबीसी की प्रोडक्शन कम होनी चालू हो जाती है। और इस कंडीशन को कहा जाता है कि तुम्हें हो गया है ब्लड कैंसर। और ब्लड कैंसर का आपका जो मेडिकल नाम होता है वो होता है ल्यूकेमिया। ल्यूकेमिया, ल्यू का मतलब व्हाइट, तो व्हाइट ब्लड सेल इतने बढ़ने लग गए हैं कि आपके आरबीसी डिस्ट्रॉय हो रहे हैं, तो ये आपका क्या हो गया, आपका खून आपको ही मार रहा है, तो ये ल्यूकेमिया कहलाया जाता है, इसको ब्लड कैंसर कहा जाता है। ठीक है, ये जो डिजीज है, डिजीज के ऊपर क्वेश्चन आता है, इसलिए मैं यहीं पे कराने की कोशिश कर रहा हूं। अगला, मैंने आपसे कहा था कि आरबीसी के अंदर न्यूक्लियस नहीं होता है, तो क्या डब्ल्यूबीसी में होता है? डब्ल्यूबीसी में न्यूक्लियस होता है। न्यूक्लियस होगा तो फिर वो डिवीजन भी करेगा, वो डिवीजन कर रहा है तो हम कह सकते हैं कि वो सेलुलर रेस्पिरेशन में भी पार्टिसिपेट करता है।
ठीक है, बाकी सारी चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ। डब्ल्यूबीसी जो है वो बहुत सारी जगहों पे बनता है, बहुत सारी जगहों पे। आप स्प्लीन और बोन मैरो को याद रखेंगे, लिम्फ नोड्स को याद रखेंगे, बाकी एक यही स, ये दोनों आप याद रखेंगे, इससे आपका काम हो जाएगा। मैंने आपसे कहा था कि आरबीसी की लाइफ स्पैन 120 दिन की होती है, 120 दिन की होती है। आपके शरीर के अंदर आरबीसी सेल बन गया तो वो 120 दिन तक जिंदा रहेगा। लेकिन जो आपके डब्ल्यूबीसी होते हैं उनकी लाइफ स्पैन या तो बहुत कम होगी या फिर कुछ महीनों तक होगी। अगर कम होती है तो उसको कहा जाता है ग्रेन्युलोसाइट, और बहुत ज्यादा होती है तो उसको कहा जाता है ए ग्रेन्युलोसाइट। ठीक है, <clears throat> तो ग्रेन्युलोसाइट, ए ग्रेन्युलोसाइट के बारे में पहले बात करते हैं। ए ग्रेन्युलोसाइट के अंदर दो चीजें होती हैं, एक होता है इसके अंदर मोनोसाइट और दूसरा होता है इसके अंदर लिम्फो लिम्फोसाइट। लिम्फ, लिम्फ यहां पे आपको वर्ड दिखाई दे रहा है, लिम्फ नोड्स आपको यहां पे वर्ड दिखाई दे रहा है। लिम्फ आ जाए तो आप अगर कुछ और नहीं सूझ रहा है तो आप ये कह देंगे कि ये जो लिम्फ है ये एंटीबॉडी प्रोड्यूस करता है। अब एंटीबॉडी क्या होता है, देखिए ये आपका शरीर है, ठीक है, ये आपका शरीर है। इस शरीर के अंदर जब भी बाहर से कोई चीज आएगी, कोई फॉरेन एलिमेंट आएगा जो आपका शरीर नहीं जानता है, तो आपका शरीर उस एलिमेंट को खत्म करने के लिए कुछ काम करता है। तो ये जो फॉरेन एलिमेंट आपके शरीर में आ रहा होता है इसको कहा जाता है एंटीजन। तो जब भी कोई एंटीजन आपके शरीर में एंटर करता है तो आपका शरीर उसको मारने के लिए कुछ सिपाहियों को बनाता है और उन सिपाहियों का नाम होता है एंटीबॉडीज। और एंटीबॉडीज बनाने का जो मेजर काम होता है वो लिम्फ, लिम्फ वाली चीजें करती हैं। तो लिम्फोसाइट के अंदर एंटीबॉडी बनेगी। जो लिम्फ नोड होते हैं, लिम्फ नोड जैसे कि टॉन्सिल्स आपने सुने होंगे, मुंह के अंदर या अगर आपकी जीभ है तो यहाँ पे टॉन्सिल्स होते हैं। ये टॉन्सिल भी एक तरह का लिम्फ नोड होता है। ये क्या करता है, जैसे ही आपके मुंह के अंदर कोई इन्फेक्शन आने की कोशिश करता है तो ये लिम्फ नोड ढेर सारी एंटीबॉडीज को प्रोड्यूस करके उसको मारने की कोशिश करता है। कई बारी इन्फेक्शन इतना ज्यादा फैल जाता है कि आपके ये जो टॉन्सिल्स हैं, आपके ये जो टॉन्सिल्स हैं ये खुद ही इन्फेक्ट हो जाते हैं और ये लाल हो जाते हैं और इसमें सूजन हो जाती है, दर्द होती है। तो आपने बहुत बारी लोगों से सुना होगा कि मुझे टॉन्सिल्स हो गए, तो उन्हें एक्चुअली में टॉन्सिल्स नहीं हुए होते, उन्हें टॉन्सिलाइटिस हुआ होता है। टॉन्सिलाइटिस का मतलब है कि उनके टॉन्सिल्स पे इन्फेक्शन हो गया है। टॉन्सिल्स आपके बॉडी में हमेशा रहते हैं और वो फॉरेन एलिमेंट से लड़ने के लिए एंटीबॉडीज भी प्रोड्यूस करते हैं, पर जब इन्फेक्शन ज्यादा हो जाता है तो आपके टॉन्सिल्स सूज जाते हैं, जिसको टॉन्सिलाइटिस कहा जाता है। तो लिम्फ आप ऐसे याद रखेंगे कि लिम्फ का मतलब एंटीबॉडीज प्रोड्यूस कर रहा है। मोनोसाइट क्या करता है, मोनोसाइट का एक छोटा सा काम होता है, ये बैक्टीरिया को, बैक्टीरिया को खा जाता है, ये बैक्टीरिया को खाने का काम करता है, ठीक है। और एक चीज, एक फैक्ट जो इसके बारे में आप ध्यान रखेंगे वो ये कि मोनोसाइट, मोनोसाइट इस पूरे डब्ल्यूबीसी के अंदर सबसे लार्ज साइज का जो होता है वो मोनोसाइट होता है।
ग्रेन्युलोसाइट का क्या काम होता है? ग्रेन्युलोसाइट का क्या काम होता है? देखिए डब्ल्यूबीसी से मैंने आपको बताया कि आपको बीमारियों से बचाने की कोशिश करता है। डब्ल्यूबीसी में ही ग्रेन्युलोसाइट हैं, ऐसे वाले डब्ल्यूबीसी जो कुछ ही साल रहते, कुछ ही दिन रहते हैं, कुछ ही घंटे या कुछ ही दिन रहते हैं। तो एक ग्रेन्युलोसाइट किस चीज़ों से आपको बचाता है? ग्रेन्युलोसाइट आपकी एलर्जी को कम करने की कोशिश करता है। ग्रेन्युलोसाइट आपके अंदर बैक्टीरिया अगर आ रहा है तो उस बैक्टीरिया को मारने की कोशिश करेगा। ग्रेन्युलोसाइट किसी पैरासाइट अगर आपके शरीर के अंदर घुस गया तो उसको मारने की कोशिश करता है। ये काम है आपका डब्ल्यूबीसी का। अब हम आ जाते हैं प्लेटलेट्स के ऊपर। प्लेटलेट्स ये भी आपकी बोन मैरो में ही पाई जाती हैं और ये कलरलेस होती है, यानी कि इसके अंदर हीमोग्लोबिन नहीं प्रेजेंट होता। ठीक है, बोन मैरो के अंदर इसकी फॉर्मेशन हो रही है और इसके बारे में इसको डिस्कवर किया था विलियम ऑस्लर ने, इसको डिस्कवर किया है विलियम ऑस्लर ने। बाकी इसके फैक्ट्स हैं कि ये राउंड या ओवल साइज का होता है या फिर डिस्क शेप साइज का होता है, शेप का होता है, तो वो आप देख लेंगे इसके अंदर। <clears throat> अगला टॉपिक हमारा ब्लड क्लॉटिंग का। तो देखिए ब्लड क्लॉटिंग कैसे होती है, इसको आप एक बारी जल्दी से समझ लीजिए। देखिए मैंने आपसे कहा कि आपके प्लाज्मा के अंदर प्रोथ्रोम्बिन होता है। प्रोथ्रोम्बिन जो है, प्रोथ्रोम्बिन क्या है? प्रोथ्रोम्बिन थ्रोम्बोप्लास्टिन करता है, थ्रोम्बोप्लास्टिन करता है, प्रोथ्रोम्बिन थ्रोम्बोप्लास्टिन करता है, और वो क्या बना देता है? वो बना देता है थ्रोम्बिन को, थ्रोम्बिन को बना देता है। प्रोथ्रोम्बिन थ्रोम्बोप्लास्टिन के साथ थ्रोम्बिन को बना देता है। ये जो थ्रोम्बिन बन गया है, ये थ्रोम्बिन फिब्रिनोजिन से मिलता है। फिब्रिनोजिन याद है, प्लाज्मा का प्रोटीन अभी हमने पीछे देखा, फिब्रिनोजिन से मिलता है। और इन दोनों को जब ये दोनों के दोनों मिल जाते हैं तो इन दोनों को हम क्या कह देते हैं कि इन दोनों को हम कह देते हैं कि एक नए तरीके का प्रोटीन बन गया है जिसका नाम है फिब्रिन। ठीक है, ये जो लिखा हुआ है इसके अंदर यही चीजें ऐसे लिखी हुई हैं, आप अगर इतना याद कर लेंगे तो आपका काम चल जाएगा, बाकी आपको देखने की जरूरत नहीं है। प्रोथ्रोम्बिन थ्रोम्बिन के साथ मिलके, सॉरी थ्रोम्बोप्लास्टिन के साथ बना देता है थ्रोम्बिन को, थ्रोम्बिन फिब्रिनोजिन के साथ मिलके एक न्यू प्रोटीन बना देता है जिसका नाम होता है फिब्रिन, जिसका नाम होता है फिब्रिन। ठीक है, ये जो फिब्रिन है ये आपके घाव भरने में काम करता है, क्लॉटिंग में काम करता है। यहाँ पे एक फैक्ट आप याद करेंगे, दो विटामिन के बारे में बात करेंगे। विटामिन सी, हम विटामिन सी क्या करते हैं, जब हमें कोई घाव हो जाता है और हम चाहते हैं कि वो घाव जल्दी से हील हो जाए तो हम विटामिन सी लेते हैं। ठीक है, लेकिन जब हमें चोट लगती है, जब हमें चोट लगती है और हम चाहते हैं कि उसकी क्लॉटिंग हो, तो हमारा शरीर ये वाला प्रोसेस करके क्लॉट बनाता है, ये करके क्लॉट कर बनाता है। लेकिन क्लॉट बनाने में एक विटामिन है जो बहुत हेल्प करता है और उस विटामिन का नाम होता है विटामिन के। विटामिन के नहीं होगा तो ये क्लॉटिंग होने में थोड़ी सी दिक्कत आती है। ठीक है, विटामिन के हेल्प करता है क्लॉटिंग में, और एक और चीज क्लॉटिंग में हेल्प करती है जिसका नाम है कैल्शियम।
ठीक है। तो ये भी आप याद रखेंगे कि कैल्शियम और विटामिन के क्लॉटिंग में हेल्प करते हैं। मेजरली आप विटामिन के के साथ क्लॉटिंग को एसोसिएट करेंगे। क्लॉटिंग का प्रोसेस क्या है? प्रोथ्रोम्बिन थ्रोम्बोप्लास्टिन के साथ थ्रोम्बिन बनाता है, थ्रोम्बिन फिब्रिनोजिन के साथ मिलकर एक नया प्रोटीन फिब्रिन बना लेता है और फिब्रिन जो है वो आपका क्या कर रहा है? क्लॉटिंग कर रहा है। फिब्रिनोजिन को मैंने क्या बताया था? ये आपका मेन प्रोटीन होता है, ये क्लॉटिंग में मदद करता है। कैसे मदद करता है? ये थ्रोम्बिन के साथ मिलकर फिब्रिन बनाता है जो कि क्लॉटिंग कर रहा है। ठीक है, ये आप याद रखेंगे। विटामिन के किस काम आता है, विटामिन सी किस काम आता है, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, बाकी जो लिवर है वो भी फिब्रिनोजिन को बनाता है in the presence of vitamin K, already मैं आपको बता चुका हूं। थ्रोम्बिन फिब्रिनोजिन के साथ मिलकर फिब्रिन बनाता है और फिब्रिन क्या है? फिब्रिन आपकी क्लॉट होती है, ये एक तरह का प्रोटीन है, क्लॉट होती है ये। ठीक है, ब्लड के फंक्शन की अगर बात करें तो ब्लड क्या करता है? एक टिश्यू से दूसरी टिश्यू तक ऑक्सीजन की सप्लाई करता है, न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई करता है, वुंड की हीलिंग में हेल्प कर रहा है। कैसे हीलिंग में हेल्प कर रहा है? क्योंकि क्लॉटिंग फैक्टर है, क्लॉटिंग फैक्टर है। ठीक है, कौन सा? फिब्रिन। अभी ऊपर देखा हमारी बॉडी का पीएच मेंटेन करता है क्योंकि ब्लड का पीएच क्या है? 7.4। ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ हार्मोन्स, ये सारी चीजें आप देखते रहेंगे। ठीक है, एक और फ्लूइड है जिसके बारे में आपको लिखना पड़ेगा, तो आप इसको लिख लीजिए। इस फ्लूइड का नाम है लिम्फ। ठीक है, ये एक कलरलेस फ्लूइड होता है और ये जिस चीज का प्लाज्मा बना होता है ये उन्हीं चीजों का बना होता है। ठीक है, कंसिस्ट किस चीज का? सेम एज प्लाज्मा, ये आप यहाँ पे लिख लीजिएगा। ठीक है, वही प्रोटीन, वाटर, उन सारी चीज़ों से ही लिम्फ बना होता है, कलरलेस होता है, प्लाज्मा वाली चीज़ों से बना होता है। इसके अंदर जो आपको याद रखना है वो ये कि इसके अंदर अबंडेंस होती है किसकी? कार्बन डाइऑक्साइड की इसके अंदर अबंडेंस होती है। ठीक है, और थोड़ी बहुत इसके अंदर ऑक्सीजन भी कंटेन होती है। लिम्फ के बारे में यही सब है, इसके बारे में ज़्यादा कुछ है नहीं, बाकी आप एक बारी ल्यूसेंट से नज़र मार लीजिएगा इस पर। ठीक है, ज़्यादा इसकी डिटेल में जाने का फ़ायदा नहीं है। ह्यूमन हार्ट <clears throat> सर्कुलेशन के अंदर ह्यूमन हार्ट का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। ह्यूमन हार्ट को करेंगे अब हम। ये इसके बारे में कुछ फैक्ट्स हैं कि ये साढ़े तीन सौ ग्राम से लेके साढ़े चार सौ ग्राम के बीच वज़न होता है इसका। पियर शेप्ड का होता है ये। एक हार्ट की जो हार्ट बीट होती है वो दो बीट से बनी होती है, जैसे कि लब डब, लब डब, धक धक नहीं, लब डब। ठीक है, ये उसकी हार्ट बीट होती है लब डब। हार्ट की स्टडी को कार्डियोलॉजी कहा जाता है। जहाँ पे भी कार्डियो आ जाए तो आप उसको मान के चलेंगे कि ये किसी ना किसी तरह इसका संबंध जो है वो हार्ट से है।
ये कहाँ पे मौजूद होता है? देखिए, अगर हम सामने से एक इंसान खड़ा है तो ये आपको उसकी स्टर्नम दिखाई दे रही होगी। स्टर्नम क्या होती है? आपको अपनी ये रिब्स पता होंगी, रिब्स कहाँ पर हैं, ठीक है। ये रिब्स होती हैं, रिब्स के बीच में एक हड्डी जा रही होती है जिसको स्टर्नम कहते हैं। जो दिल होता है, इसको मैं मान लेता हूँ लेफ्ट साइड, इसको मान लेता हूँ राइट साइड। दिल जो है वो लगभग बीच में होता है, लेकिन इसका जो मास है वो ज्यादा लेफ्ट की तरफ होता है, ठीक है। पूरी तरह से ये लेफ्ट पे नहीं होता है, कुछ हिस्सा इसका राइट में भी होता है, पर ज्यादा हिस्सा इसका लेफ्ट साइड पे होता है। कुछ कुछ लोग ऐसे होते हैं जहां पे ज्यादा हिस्सा, ज्यादा हिस्सा कैसा हो जाएगा उनका, वो ऐसे हो जाएंगे कि ज्यादा हिस्सा राइट साइड पे है, लेफ्ट साइड पे कम हिस्सा है। तो ऐसे लोगों को डेक्स्ट्रो कार्डियो कार्डियक कंडीशन बोला जाता है। ऐसी कंडीशन जहां पे दिल का ज्यादा मास, ज्यादा मास जो है वो राइट साइड पे होता है, उसको डेक्स्ट्रो कार्डियक बोलते हैं, वरना ज्यादातर जो दिल का ज्यादा मास होता है वो लेफ्ट साइड पर होता है। दिल का काम क्या होता है? दिल क्या है, ये आप ऐसे पियर शेप का दिल मान लीजिए। ये दिल एक बारी को सिकुड़ता है और एक बारी को ये एक्सपेंड करता है। सिकुड़ेगा तो ये छोटा हो जाएगा, एक्सपेंड करेगा तो ये बड़ा हो जाएगा। जब ये सिकुड़ता है तो इसमें से खून बाहर जाता है। जब ये सिकुड़ता है तो ये खून को एकदम से बाहर निकालता है, और जब ये एक्सपेंड होता है तो इसके अंदर, दिल के अंदर खून आता है। ब्लड जो है, जब ये सिकुड़ेगा तब ब्लड इस दिल में से बाहर जाएगा, जब ये फैलेगा, एक्सपेंड होगा तो दिल के अंदर खून आ जाएगा। तो इसी को ही पंपिंग ऑफ ब्लड कहते हैं। ब्लड पंपिंग क्या होती है? कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन को पंपिंग कहते हैं। जो दिल बना होता है, दिल के बाहर एक प्रोटेक्शन के लिए कवरिंग बनी होती है, इस कवरिंग को कार्डियक मेम्ब्रेन कहा जाता है। दिल जो है पियर शेप का होता है और इसको हम चार पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, चार पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। मान लीजिए ये आपका दिल है, ठीक है, ये आपका दिल है, तो इसके चार चेंबर बने होते हैं, चार घर बने होते हैं, ठीक है। ऊपर वाले घरों का नाम होता है ऑरिकल, ऑरिकल। लेफ्ट साइड पे अगर हम बात करेंगे तो ये हो जाएगा लेफ्ट ऑरिकल, राइट साइड की बात करेंगे तो हो जाएगा राइट ऑरिकल। नीचे वाले घरों का, नीचे वाले चेंबर का नाम होता है वेंट्रिकल, वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल और राइट वेंट्रिकल। तो ऐसे करके ये चार चेंबर बने होते हैं ऑरिकल और वेंट्रिकल के। पंपिंग कैसे होती है? जब भी वो सिकुड़ेगा, सिकुड़ने को कहते हैं कॉन्ट्रैक्शन और टेक्निकली इसको बोला जाता है सिस्टोल। जब भी वो सिकड़ेगा तो ब्लड दिल से बाहर निकलता है, जब वो एक्सपेंड करता है जिसको कहा जाता है डायस्टोल, तो ब्लड दिल के अंदर एंटर होता है। जब आप बीपी मेजर करते हैं तो बीपी कैसे मेजर होता है? बीपी मेजर होता है 120/80, तो ये भी आपका सिस्टोल और डायस्टोल ही बताता है, ठीक है।
एक हार्ट बीट का क्या मतलब होता है? एक हार्ट बीट, एक हार्ट बीट का मतलब होता है कि उसके अंदर एक सिस्टोल और एक डायस्टोल हो रही है, यानी कि दिल एक बारी को सिकुड़ रहा है, कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, और दूसरी बार दिल जो है वो एक्सपेंड कर रहा है, ठीक है। जब वो एक्सपेंड करता है तो उसके अंदर खून आता है, जब वो सिकुड़ता है तो उसमें से खून निकलता है। तो ये एक हार्ट बीट में कितना खून उसके अंदर आके बाहर जाता है, यानी कि एक हार्ट बीट क्या है, दिल एक्सपेंड किया उसके अंदर खून आ गया, दिल सुकड़ा उसमें से खून निकल गया, ये उसकी एक हार्ट बीट होती है। दिल आया, ओ सॉरी खून आया और खून निकला। तो एक हार्ट बीट में वो कितना खून उसके अंदर आता है और कितना खून बाहर निकलता है, उसकी संख्या होती है, उसका वैल्यू होती है 70 मिलीलीटर। 70 मिलीलीटर ब्लड को वो एक हार्ट बीट में पंप कर देता है, ठीक है। हार्ट जब बीट करता है, हार्ट जब बीट करता है तो इस हार्ट बीट को प्रोड्यूस करने के लिए एक नोड चाहिए होता है। हमारे शरीर के अंदर ही एक नोड होता है जिसका नाम होता है S A node. S A node, S A node की फुल फॉर्म होती है sino auricular node. Sino auricular node का जो काम होता है, इसका काम होता है कि ये हार्ट बीट को प्रोड्यूस करता है। तो एक क्वेश्चन आता है कि किसी किसी लोगों के अंदर पेस मेकर लगाने की जरूरत पड़ती है। पेस मेकर कब लगाया जाता है? जब ये एस ए नोड कमजोर पड़ जाता है और ये सही से हार्ट बीट प्रोड्यूस नहीं कर पाता, यानी कि हार्ट बीट प्रोड्यूस नहीं हो रही है, इसका मतलब क्या है, दिल सही से सिकुड़ और एक्सपेंड नहीं रहा है, वो दिल सही से कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो रहा है और सिकुड़ एक्सपेंड नहीं हो रहा है। तो ऐसे नोड का काम होता है हार्ट बीट को प्रोड्यूस करना। जब ऐसे नोड वीक हो जाता है तो हमें पेस मेकर लगाना होता है। ये pace maker artificial heart beat produce करता है और दिल को सिकुड़ने में और फैलने में मदद करता है। तो पेस मेकर किस बीमारी में यूज किया जाता है? दिल की बीमारी में किया जाता है। कब किया जाता है? जब ऐसे नोड वीक हो जाता है। ऐसे नोड का काम क्या है? ये हार्ट बीट को प्रोड्यूस करने का काम करती है। एक और नोड होती है जो इस हार्ट इस हार्ट बीट जो ये प्रोड्यूस हुई है इसको आगे ले जाने का काम करती है। उस नोड को हम एवी नोड कहते हैं, ठीक है। एवी नोड का काम होता है, एस ए नोड जो है वो हार्ट बीट प्रोड्यूस कर रही है, एवी नोड जो है वो हार्ट बीट को आगे रिले करती है, आगे ले जाती है। ये कमजोर हुआ तो हमें पेस मेकर लगाना पड़ेगा, ठीक है। नॉर्मल हार्ट बीट कितनी होती है? आदमियों में हार्ट बीट होती है बहत्तर हार्ट बीट पर मिनट। एक मिनट में हमारा दिल बहत्तर बार धड़कता है। विमेन में एक बारी में एक मिनट में ये दिल 78 बार धड़कता है। बेबीज के अंदर हार्ट रेट बहुत तेजी से होती है, 120 से लेके 130 पर मिनट की हार्ट बीट होती है बच्चों के अंदर, जब कोई बच्चा नया नया पैदा होता है तो, ठीक है। अब हम हार्ट की फंक्शनिंग देखेंगे तो इसके अंदर आपको क्या याद करना है। देखिए क्या हो रहा होगा, मैंने आपसे क्या कहा, दिल के अंदर खून आ रहा है और खून जा रहा है, दिल के अंदर खून आ रहा है और जा रहा है। तो जब भी जब भी कहीं पे खून फ्लो कर रहा होता है, खून किस में फ्लो करेगा? खून किसी ना किसी वेसल के अंदर फ्लो करता है। ये वेसल या तो वेन होगी या फिर आर्टरी होगी।
ठीक है, वेन कब होती है? ज्यादातर जब भी वेन लिखी हुई आपको दिखे तो आपको यह मान के चलना है कि वेन एक ऐसा वेसल है जहां पे इम्प्योर ब्लड आ रहा है, ऐसा ब्लड आ रहा है जिसके अंदर ऑक्सीजन की कमी है, ठीक है, इम्प्योर ब्लड आ रहा है। जब भी आप आर्टरी की बात करेंगे तो आप ये कहेंगे कि ये एक ऐसा वेसल है जिसके अंदर प्योर ब्लड आ रहा है, ऐसा ब्लड आ रहा है जिसके अंदर ऑक्सीजन की कमी नहीं है, इसके अंदर हमने ऑक्सीजन को डाल दिया है। तो यूजुअली आप यही बात करेंगे, वेन आ रहा है यानी कि इम्प्योर ब्लड, आर्टरी आ रही है तो प्योर ब्लड, ठीक है, आप ज्यादातर यही मान के चलेंगे। लेकिन लेकिन सिर्फ और सिर्फ लंग्स के केस में क्या होता है, लंग्स के केस में क्या होता है, लंग्स के केस में वेन से प्योर ब्लड आ रहा होगा और आर्टरी से इम्प्योर ब्लड आ रहा होगा, ठीक है, आर्टरी में इम्प्योर ब्लड बह रहा होगा और वेन के अंदर प्योर ब्लड बह, बह, बह रहा होगा, सिर्फ लंग्स के केस में। यानी कि जो वेन जो वेन लंग्स को हार्ट से कनेक्ट कर रही है, हार्ट से कनेक्ट कर रही है, अगर उसके अंदर प्योर ब्लड जा रहा है तो वो वेन होगी, ठीक है। और जो वेसल, दूसरी वेसल हार्ट से लंग को कनेक्ट कर रही है जिसके अंदर इम्प्योर ब्लड जा रहा है, इम्प्योर ब्लड जा रहा है, तो वो किसी ना किसी तरह की आर्टरी होगी, ठीक है। इतना आपको याद रखना है। अब देखिए क्या हो रहा है, दिल से जब खून निकलता है, दिल से जब खून निकलता है तो वो हमारे बाकी हाथ पैरों में, पेट में, लिवर में, इन जगहों पे जाता है। तो पहले हम इस हिस्से की बात करते हैं, ये वाला हिस्सा, ठीक है, लंग्स और हार्ट की बात करते हैं। लंग्स का काम क्या होता है? लंग्स का काम होता है कि लंग्स के अंदर इंप्योर ब्लड आएगा, लंग्स के अंदर इंप्योर ब्लड आएगा, लंग्स उसके अंदर ऑक्सीजन मिक्स कर देगा और फिर वो प्योर ब्लड को हार्ट के पास पहुंचा देगा। हार्ट का काम क्या होता है? हार्ट का काम क्या होता है? हार्ट इंप्योर ब्लड को लंग्स के पास पहुंचाता है और कहता है कि भाई तेरे लिए मैं काम लेके आया हूं, ये ले इंप्योर ब्लड, इस इंप्योर ब्लड में ऑक्सीजन मिला के मुझे वापस कर दे। तो हार्ट जो है यहां से खून जो है वो लंग्स तक पहुंचाएगा इंप्योर ब्लड, लंग्स उसके अंदर ऑक्सीजन मिलाएगा, फिर लंग्स प्योर ब्लड को दोबारा से हार्ट को दे देगा। अब हार्ट क्या करेगा? हार्ट कहेगा कि मेरे पास प्योर ब्लड आ गया है, इस प्योर ब्लड को मैं अपने पेट में, अपने लिवर में, अपने पूरे बॉडी में फैला दूंगा। तो हार्ट का काम क्या है? वो लंग्स के पास इंप्योर ब्लड भेजता है ताकि लंग्स उसके अंदर ऑक्सीजन मिला के उसे प्योर ब्लड दे दे, और फिर लंग और फिर हार्ट जो है वो प्योर ब्लड को शरीर के विभिन्न अंगों में पहुंचा दे, अलग अलग अंग में पहुंचा दे। तो देखिए यहां पे क्या हो रहा है, लंग्स से जब प्योर ब्लड आएगा, मैंने आपसे क्या कहा, सिर्फ लंग्स और हार्ट के जो केस हैं उसके अंदर प्योर ब्लड वेन में जाता है और इंप्योर ब्लड आर्टरी में जाता है, वरना हमेशा वेन के अंदर इंप्योर ब्लड रहेगा, हमेशा वेन के अंदर इंप्योर ब्लड रहेगा और आर्टरी के अंदर प्योर ब्लड रहेगा। अभी ये मैं आपको दोबारा से याद करा दूंगा कैसे। देखिए लंग्स के पास हार्ट ने, लंग्स के पास हार्ट ने इम्प्योर ब्लड पहुंचाया, इम्प्योर ब्लड पहुंचाया, तो कोई ना कोई वेसल होगा जो हार्ट को और लंग्स को कनेक्ट कर रहा होगा, जिसमें सिर्फ इम्प्योर ब्लड जा रहा है हार्ट से लंग के पास। ऐसे ही एक वेसल होगा जहां पे प्योर ब्लड लंग्स से हार्ट के पास आ रहा होगा, ठीक है। तो ये वाला वेसल जो हार्ट से इम्प्योर ब्लड को लंग्स के पास पहुंचा रहा है उसको कहेंगे pulmonary artery. Pulmonary artery, pulmonary लगा दिया आर्टरी के आगे, ठीक है। हार्ट से इम्प्योर ब्लड लंग्स के पास गया, किस वेसल के थ्रू? पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू गया। लंग्स ने उसमें ऑक्सीजन मिलाई और पल्मोनरी वेन के थ्रू वो प्योर ब्लड को हार्ट के पास पहुंचा देगा, हार्ट के पास पहुंचा देगा, ठीक है। तो अभी तक तो ये वाला जो हिस्सा था वो हमारा खत्म हो गया। अब हम क्या कहेंगे, अब हमेशा, अब हमेशा pure blood, pure blood artery में जाएगा और इम्प्योर ब्लड वेन्स में जाएगा। तो कैसे होता है देखिए, हार्ट के पास प्योर ब्लड आता है तो हार्ट क्या करता है, जब भी वो सिकुड़ेगा तो ब्लड को पंप करेगा, पंप करेगा, ठीक है। तो हार्ट के पास यहां पे लंग से खून आ गया और हार्ट जो है अब सिकुड़ेगा, सिकुड़ने के बाद वो खून को अपने दिल में से बाहर निकालेगा और दूसरे एरियाज में पहुंचाएगा। तो जब हार्ट से खून बाहर निकलता है तो वो अयोटा में जाता है। किस वेसल में जाता है? अयोटा में जाता है। ये जो अयोटा है ये हार्ट से निकलती है और ये दो हिस्सों में डिवाइड हो जाती है, ठीक है। एक हिस्सा ऊपर जाता है और एक हिस्सा नीचे जाता है। दिल से जब खून निकलता है तो वो अयोटा में जाता है और अयोटा दो हिस्सों में डिवाइड हो जाती है, एक हिस्सा ऊपर जाता है और एक हिस्सा नीचे जाता है। जो हिस्सा ऊपर जा रहा है वो खून कहाँ लेके जाएगा? वो खून लेके जाएगा आपके दिमाग में और आपके हाथ में। जैसे ही आपके दिल से खून निकलता है वो अयोटा में जाता है और अयोटा से वो सीधा आपके दिमाग और आपके हाथों में पहुंचता है। सबसे पहला काम हार्ट का खून ये करता है, ठीक है। तो हार्ट से खून निकला, अयोटा में गया, ठीक है। अयोटा से वो जाएगा, वो जाएगा कहां पे? आपके हाथ में और आपके ब्रेन में। और आपके अयोटा से खून जो आपके हाथ और ब्रेन में जा रहा है तो उसको कौन लेके जा रहा है? ये कैसा ब्लड है? प्योर ब्लड है। प्योर ब्लड कौन लेके जाएगा? प्योर ब्लड आर्टरी लेके जाएगी। तो कौन सी आर्टरी लेके जाती है? कैरोटिड आर्टरी लेके जाती है, ठीक है। अयोटा दो पार्ट में डिवाइड हो गई, ऊपर जा रही है कैरोटिड आर्टरी जो आपके हाथ, हाथ और ब्रेन में खून ले जा रही है प्योर ब्लड को, और दूसरा अयोटा का हिस्सा नीचे जाता है। नीचे कहां जाएगा? नीचे जाके वो आपके पेट में, आपके लिवर में, आपके इंटेस्टाइन में और आपकी किडनी में खून को पहुंचाएगा, ठीक है।
तो जब अयोटा से खून आ रहा है और आपके स्टमक में जाएगा, प्योर खून है तो कोई ना कोई आर्टरी ला रही होगी, तो स्टमक में एक आर्टरी प्योर खून को लेके आती है और स्टमक की आर्टरी को कहा जाता है सीलियक आर्टरी। ये वाली जो आर्टरी है ये तो अयोटा है, ये जो है ये अयोटा है। अयोटा से एक सीलियक आर्टरी जा रही है जो पेट में आपके प्योर ब्लड को ले जाएगी, ठीक है। फिर ये अयोटा से ही एक दूसरी आर्टरी जुड़ी हुई है जो लिवर में लेके जाएगी। लिवर में कौन सी लेके जाएगी? हेपेटिक आर्टरी लेके जाएगी। हेप आ गया, हेप का मतलब लिवर से जुड़ी हुई कोई ना कोई चीज होगी। फिर उसके बाद अयोटा नीचे जा रहा है, अयोटा नीचे जा रहा है, अयोटा से एक और आर्टरी निकल रही है जो आपके इंटेस्टाइन तक प्योर ब्लड को लेके जा रही है। ये आर्टरी कौन सी है? Super mesenteric artery. फिर उसके बाद किडनी, किडनी के पास ये अयोटा आ रही है, अयोटा से एक आर्टरी निकल के किडनी में जाती है और ये आर्टरी कौन सी होती है? ये रीनल आर्टरी होती है। कि किडनी से जुड़ी हुई चीजों में हम रीनल लगाते हैं, इसीलिए जब किडनी फेलियर होता है तो मेडिकल टर्म क्या होती है किडनी फेलियर की? रीनल फेलियर, रीनल फेलियर, ठीक है। रीनल फेलियर भी दो तरह का हो सकता है, या तो एक्यूट होगा या फिर क्रॉनिक होगा। तो कभी-कभी क्या होता है, किसी एलर्जी की वजह से आपकी किडनी कुछ समय के लिए टेम्परेरीली काम करना बंद कर देती है, जिसको एक्यूट रीनल फेलियर कहा जाता है, एआरएफ। जब किडनी हमेशा के लिए ही खराब हो जाती है कि अब ये हमेशा ही काम नहीं करेगी, तो उसको क्रॉनिक रीनल फेलियर कहा जाता है, ठीक है। तो देखिए अयोटा, हार्ट से अयोटा में खून जाएगा, अयोटा दो हिस्सों में डिवाइड हो जाएगी। नीचे आपकी ये पूरी अयोटा आ रही है, ऊपर जाएगी आपकी कैरोटिड आर्टरी, कैरोटिड आर्टरी। इस अयोटा से ढेर सारी आर्टरीज निकल रही है। एक आर्टरी आपके पेट में पहुंचाएगी, एक आर्टरी आपके पेट के ठीक नीचे लिवर होता है, लिवर को पहुंचाएगी, एक आर्टरी आपके लिवर के नीचे पैंक्रियास होता है उसमें पहुंचाएगी, फिर एक आर्टरी उसको किडनी में पहुंचा देगी, ठीक है। इनके अलग अलग नाम है, सब आर्टरी हैं, coeliac artery, hepatic artery, super mesenteric artery और रीनल आर्टरी, ठीक है। ये सारी आर्टरी हो गई। मैंने क्या कहा था, प्योर ब्लड आएगा तो आर्टरी होगी, इंप्योर ब्लड आएगा तो क्या होगा, वेन होगा। तो बिल्कुल सेम इसी तरीके से काम क्या होगा, देखिए अब इसी तरीके से काम क्या होता है ये देखेंगे हम। आपका किडनी, खून आया, किडनी को जो काम करना था वो कर लिया, उसने अपनी ऑक्सीजन यूटिलाइज कर ली, उसने बना दिया ब्लड को इंप्योर। किडनी क्या करेगी अब, इंप्योर ब्लड निकालेगी, इंप्योर ब्लड। तो इंप्योर ब्लड किसी ना किसी वेन के अंदर जा रहा होगा। किडनी से जो वेन इंप्योर ब्लड को लेके जा रही है उसको कह देंगे रीनल वेन। किडनी के अंदर प्योर ब्लड जो लेके जा रही थी वो थी रीनल आर्टरी, इंप्योर ब्लड ले जाएगी रीनल वेन, ठीक है। लिवर के अंदर, अभी इंस्टेंट इंटेस्टाइन को भूल जाइए, लिवर के अंदर प्योर ब्लड ला रही थी हेपेटिक आर्टरी, तो लिवर ने जब ऑक्सीजन यूज कर ली, अब वो इंप्योर ब्लड बाहर निकाल रहा है, तो इंप्योर ब्लड को कौन लेके जाएगा, हेपेटिक वेन। यहाँ पे हेपेटिक आर्टरी थी, यहाँ पे हेपेटिक वेन। ऐसी स्टमक की सीलियक वेन हो जाएगी। ये जो है ये जो स्टमक से सीलियक वेन से इम्प्योर ब्लड आ गया, अब यहाँ पे ये जो ब्लड है ये जाएगा हार्ट के अंदर और हार्ट इसको भेज देगी लंग्स के पास। तो ये जो साइकिल है इस तरह से चलती रहती है। तो यहाँ से प्योर ब्लड जा रहा है, प्योर ब्लड आपके डिफरेंट ऑर्गन्स के पास पहुंच जाता है, अलग अलग अंगों के पास पहुंच जाता है, वो ऑक्सीजन को यूज करके इम्प्योर ऑक्सीजन को ऐसे भेज देती है। तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा था, हार्ट था, हार्ट मान लीजिए, यहाँ पे एक आपकी अयोटा है, अओर्टा है, अयोटा है, जैसे भी आप इसको बोल लीजिए। इस अयोटा में ढेर सारी आर्टरीज निकल रही हैं जो अलग अलग ऑर्गन के साथ कनेक्ट हो रही हैं। ऐसे ही हार्ट के लेफ्ट साइड पे यहाँ पे इस तरफ क्या हो रहा है, इस तरफ एक लंबी सी वेन है, इस वेन का नाम क्या होता है, इस वेन का नाम होता है इंफीरियर, इंफीरियर वेना कावा। इसका नाम क्या होता है, इंफीरियर वेना कावा। इस इंफीरियर वेना कावा के पास इम्प्योर ब्लड, यहाँ पे ढेर सारी वेन्स कनेक्टेड हैं, ढेर सारी वेन्स कनेक्टेड हैं अलग अलग ऑर्गन से, ठीक है। तो जैसे किडनी के साथ जो वेन कनेक्टेड है वो हो गई रीनल वेन, रीनल वेन, ठीक है। तो ये रीनल वेन इस इंफीरियर वेना कावा के अंदर इंप्योर ब्लड को ले आएगी। ऐसे ही स्टमक से सीलियक वेन इंप्योर ब्लड को इंफीरियर वेना कावा के पास ले आएगी। फिर ये जो इंफीरियर वेना कावा है वो हार्ट में पहुंचाएगा, हार्ट जो है वो लंग्स तक पहुंचा देगा, ठीक है। फिर मैंने यहाँ पे आपको बताया था कि यहाँ पे अयोटा दो पार्ट में डिवाइड हो जाती है। ऊपर की तरफ जा रही है कैरोटिड आर्टरी जो आपके दिल और आप सॉरी आपके हाथ और आपके दिमाग तक खून को पहुंचा रही है, और सबसे पहला काम यही होता है, सबसे पहला खून आपके दिमाग और हाथ तक पहुंचता है। कौन पहुंचा रही है? Carotid artery. तो अब आपके दिमाग और हाथ से खून कौन लेके आएगा? आपके दिमाग और हाथ से खून लेके आती है सुपीरियर वेना कावा, ठीक है। आपके दिमाग और हाथ से खून लेके आती है सुपीरियर वेना कावा, और वो भी क्या करती है, वो भी आपके दिल में पहुंचा देगी और दिल आपके लंग्स तक पहुंचा देगा। अब एक बार इस फिगर को बिना समझाए मैं सिर्फ दिखाता चलता हूं ताकि आपको चीजें याद हो जाएं, ठीक है। ये याद करने के लिए मैंने एक सिंपलिस्टिक डायग्राम बनाया है। इसका अगर आपको एकदम टेक्निकल डायग्राम देखना हो तो आप गूगल कर सकते हैं हार्ट का डायग्राम, या फिर किसी भी बुक के अंदर देख सकते हैं, पर उसकी आपको जरूरत नहीं पड़ेगी यह डायग्राम देखने के बाद। देखिए लंग से प्योर ब्लड आएगा हार्ट के अंदर और ब्लड को, प्योर ब्लड को, प्योर ब्लड, ठीक है, राइट साइड पे आपके यहाँ पे प्योर ब्लड है सारा। प्योर ब्लड कौन लेके आ रहा है लंग से हार्ट तक? पल्मोनरी वेन लेके आ रही है। हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करेगा और हमारे अलग अलग ऑर्गन तक खून पहुंचाएगा। सबसे पहले ऑर्गन जहां पे खून हार्ट पहुंचाता है वो क्या है? हार्ट अयोटा में खून को भेजता है, और सबसे पहला खून जो किसी ऑर्गन के पास जाता है वो खून होता है दिमाग और हाथ का खून। और वो खून कौन लेके जाती है? एक आर्टरी लेके जाती है जिसका नाम है कैरोटिड आर्टरी, ठीक है।
सिर्फ लंग से दिल तक जो खून जा रहा है, सिर्फ उस केस में ऐसा होगा कि प्योर ब्लड किसी वेन में जा रही है, वरना हमेशा आर्टरी आपको दिखाई देगा, ठीक है। तो अयोटा में आया, अयोटा ने कैरोटिड आर्टरी से दिमाग और हाथ तक खून पहुंचा दिया। फिर आपका दिल जो है वो कहाँ पे खून पहुंचाएगा? अयोटा है, अयोटा से एक आर्टरी कनेक्ट होगी, सीलियक आर्टरी, वो आपके पेट तक पहुंचा देगी। अयोटा से हेपेटिक आर्टरी कनेक्ट होगी जो लिवर तक पहुंचा देगी। अयोटा से एक सुपर मेसेंट्रिक आर्टरी कनेक्टेड होगी जो इंटेस्टाइन तक पहुंचाएगी। अयोटा से एक रीनल आर्टरी कनेक्टेड होगी जो कि आपकी किडनी तक पहुंचा देगी। ये सारे ऑर्गन ऑक्सीजन यूज कर लेंगे ब्लड की और इम्प्योर ब्लड को दोबारा से दिल में पहुंचाएंगे, ताकि दिल जो है, दिल जो है उस इम्प्योर ब्लड को लंग्स में दे सके और लंग्स क्या करेंगे, उसके अंदर ऑक्सीजन ऐड कर देंगे। तो अब इम्प्योर ब्लड जब भी जाएगा तो वेन लगा होगा, ठीक है। तो एक बड़ी सी ये आप मान लीजिए वेन, इंफीरियर वेना कावा, बड़ी सी वेन है इंफीरियर वेना कावा। इस बड़ी सी वेन के अंदर ये छोटी छोटी वेन्स कनेक्टेड होंगी। किडनी से जो वेन इंफीरियर वेना कावा में खून पहुंचा रही है, इंप्योर ब्लड पहुंचा रही है, उसका नाम है रीनल वेन। लिवर से जो पहुंचा रही है उसका नाम है हेपेटिक वेन, और स्टमक से जो पहुंचा रही है वो है सीलियक वेन। अब यहां पे आप देखेंगे कि मैंने यहां पे इंटेस्टाइन से इंफीरियर वेना कावा को कनेक्ट नहीं किया। ऐसा क्यों है? क्योंकि इंटेस्टाइन से जो खून है वो इंफीरियर वेना कावा में नहीं जाता, इंटेस्टाइन से खून जो है वो लिवर में जाता है। ये आप याद रखेंगे, खून इंटेस्टाइन से लिवर में जाता है और लिवर इंटेस्टाइन के इंप्योर ब्लड को भी और लिवर के इंप्योर ब्लड को भी हेपेटिक वेन से इंफीरियर वेना कावा में पहुंचा देती है। जो वेन, जो वेन, जो वेन इंटेस्टाइन से लिवर में खून पहुंचा रही होगी उस वेन का नाम होगा पोर्टल वेन, ठीक है, ये पोर्टल वेन है। सुपीरियर वेना कावा कहां से खून लेके आ रही है? सुपीरियर वेना कावा आपके हाथ और ब्रेन से इंप्योर ब्लड लेके आपके दिल तक पहुंचाती है और दिल उसको लंग्स में पहुंचा देता है। तो ये आपका पूरे दिल का फंक्शन था। आई होप आपको ये याद हो गया होगा। काम कैसे होता है ये देखिए, या फिर आप इसको छोड़ दीजिए, ये एक इक्वेशन है। इंप्योर ब्लड कब होता है? ऑक्सीजन की यूटिलाइजेशन हो गई, अब ब्लड के अंदर CO2 बची है तो इसको इंप्योर ब्लड कह देते हैं, ठीक है। ऑक्सीजन मेरे को लगता नहीं वो पूछेंगे, पर आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। ये ग्लूकोज होती है, उसके अंदर ऑक्सीजन मिली तो उसके बाद पानी बनता है, CO2 बनती है और एनर्जी बनती है, ठीक है। वॉल्व्स की बात करते हैं अब। मैंने आपसे कहा कि लंग्स जो आपका दिल है, दिल चार चेंबर में डिवाइडेड है। चार चेंबर में डिवाइड करने के लिए मैंने आपको बताया था, ठीक है। यहाँ पे आपको मैंने बताया था कि ऊपर आपके ऑरिकल होते हैं और नीचे वेंट्रिकल होते हैं, ठीक है। Right auricle, left auricle, right ventricle, left ventricle, ठीक है। तो ये जो है ये चार चेंबर होते हैं। दिल किससे कनेक्टेड है? लंग से कनेक्टेड है। लंग से खून आ रहा होगा, ठीक है, यहाँ से लंग से खून आ रहा है। एक सिचुएशन इमेजिन करिए कि लंग ने pure blood pure blood pure blood यहाँ से दिल में भेज दिया। दिल ने कहा, दिल था लंग से नाराज, उसने कहा कि मेरे तो बहुत सारे नखरे हैं, मुझे नहीं चाहिए तेरा ब्लड, अपना खून अपने पास रख ले। और हार्ट ने जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करेगा, सिकुड़ेगा, तो उसने इस खून को, प्योर ब्लड को दोबारा से लंग्स में भेज दिया। क्या ऐसा हो सकता है? ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता। क्यों ऐसा क्यों नहीं होता? क्योंकि यहाँ पे हमने एक चौकीदार बिठा रखा है, एक चौकीदार बिठा रखा है जिसका नाम है मिट्रल वाल्व। ये वाल्व क्या करता है? ये सिर्फ खून को इस डायरेक्शन में आने देता है, इस डायरेक्शन में जाने नहीं देता। तो ये जो मिट्रल वाल्व है ये सिर्फ लंग से हार्ट में खून को आने देगा, इसकी बैकवर्ड डायरेक्शन में नहीं जाने देगा। इसी तरह से हार्ट जो है, हार्ट लंग के पास खून पहुंचा रहा है इस डायरेक्शन में, तो यहाँ पे वेल्व लगी होती है ताकि ये जो खून है ये सिर्फ इसी डायरेक्शन में जाए, वापस ना आए, ठीक है। इसी तरह से अयोटा में, यहाँ से दिल से जो प्योर ब्लड है वो अयोटा में जाता है, अयोटा में जो जाता है तो यहाँ पे भी वॉल्व लगी होती है ताकि अयोटा से वापस ना जाए। तो खून की बैकवर्ड मूवमेंट को रोकने के लिए हमने चौकीदार बिठा रखे होते हैं। ये चार चौकीदार होते हैं हमारे दिल के पास, जिनको हम वॉल्व के नाम से जानते हैं। ये वॉल्व के नाम क्या है? Mitral valve, aortic valve, tricuspid valve और पल्मोनरी वॉल्व। इसका काम क्या है? सिर्फ बैकवर्ड मूवमेंट ऑफ ब्लड को ये रोकता है, ठीक है। तो वॉल्व चार तरह की होती है ह्यूमन हार्ट के अंदर, ये बैकवर्ड फ्लो को रोकती है। अगर कभी अगर कभी बहुत ज्यादा शरीर के अंदर कैल्शियम हो जाता है तो वो क्या कर देता है, इन वॉल्व्स को बहुत ही ज्यादा हार्ड बना देता है, इतनी हार्ड बना देता है कि ये सही से फंक्शनिंग नहीं कर पाती। तो उस केस में क्या होता है, हमें इन वॉल्व्स को रिप्लेस करना पड़ता है, रिप्लेस करना पड़ता है। और रिप्लेस करने के लिए हम क्या करते हैं, हम पिग को पकड़ते हैं और पिग की वॉल्व निकाल लेते हैं और उस वॉल्व को ह्यूमन हार्ट में लगा दिया जाता है। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, इस प्रोसेस को जीनोग्राफ्टिंग कहा जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं हार्ट बीट की। तो आप जब भी एक टाइम पे मिट्रल वॉल्व और ट्राइकस्पिड वॉल्व दोनों के दोनों एक साथ बंद होते हैं, दोनों एक साथ बंद होते हैं। जब ये दोनों एक साथ बंद होते हैं तो एक आवाज होती है जिसको कहते हैं लब। और फिर उसके बाद जब ये ओपन होते हैं तो ये और ये क्लोज होते हैं। जब मिट्रल वॉल्व बंद होंगे तो ये दोनों क्लोज होंगे, और सॉरी जब ये दोनों क्लोज होंगे तो ये दोनों ओपन होते हैं, जब ये दोनों क्लोज होते हैं तो ये दोनों ओपन होते हैं।
तो जब मिट्रल वॉल्व और ट्राइकस्पिड वॉल्व बंद होते हैं तो उसको कहा जाता, आवाज होती है लब, और जब अयोटिक वॉल्व और पल्मोनरी वॉल्व बंद होते हैं तो आवाज होती है डब। तो दिल धक धक नहीं, लब डब लब डब करता है, ठीक है। अगर कभी कुछ एबनॉर्मेलिटी होती है वॉल्व के अंदर या दिल के अंदर, तो जो साउंड है वो लब डब होने की जगह मरमर साउंड होती है। इससे डॉक्टर डिटेक्ट कर लेता है कि आपके वॉल्व के अंदर कुछ दिक्कत हो रही है, ठीक है। ये दो तरह के वॉल्व होते हैं, बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड। जो बाइकस्पिड वॉल्व होता है वो इस तरह से होता है, यहाँ पे एक स्लिट लगी होती है। तो बाइकस्पिड वॉल्व जब ओपन होता है तो ये ये कैसे ओपन होगा, ये वॉल्व ऐसे ऊपर की तरफ उठ जाएगी और नीचे की तरफ उठ जाएगी और बीच में से फ्लो चालू हो जाएगा। जो ट्राइकस्पिड वॉल्व होता है ये तीन साइड से खुलती है, यानी कि ये ऐसे भी खुलेगी, ऐसे भी खुलेगी और ऐसे भी खुलेगी, तो ये कुछ इस तरह से बन जाएगी, ठीक है। ये एक यहाँ पे सर्कल सा बन जाएगा। ये ट्राइकस्पिड वॉल्व होती है आपकी, ठीक। ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड। अब कार्डियक साइकिल की बात कर लेते हैं। कार्डियक साइकिल का मतलब क्या है, एक बारी जो है, देखिए आपका दिल जो है, मैंने दो चैम्बर बताए हैं, ऑरिकल वेंट्रिकल, दो चैम्बर बताए हैं मैंने। और मैंने क्या बताया है कि दिल सिकुड़ता है और दिल फैलता है, दिल कॉन्ट्रैक्ट करता है और दिल एक्सपेंड करता है, ठीक है। अब जो कार्डियक साइकिल होती है वो तीन चीजों से मिलकर बनी होती है। पहली चीज क्या है, जब भी ब्लड ऑरिकल से वेंट्रिकल में आएगा, जब भी ब्लड ऑरिकल से वेंट्रिकल में आएगा तो उसको कहा जाता है ऑरिकुलर सिस्टोल। क्या कहते हैं उसको, कहते हैं हम ऑरिकुलर सिस्टोल, ठीक है। ये होने में 0.1 सेकंड लगता है। ऑरिकल से वेंट्रिकल में खून आया, 0.1 सेकंड लगा। फिर उसके बाद जब भी ब्लड दिल से बाहर जाएगा, दिल से बाहर जाएगा, ठीक है, दिल से बाहर जाएगा, यानी कि जो दिल है वो कॉन्ट्रैक्ट किया है, अब खून दिल से बाहर जा रहा है, तो उसको कहा जाता है वेंट्रिकुलर, वेंट्रिकल सिस्टोल। देख रहे हैं आप, ऑरिकल से वेंट्रिकल में जा रहा है तो ऑरिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकल से दिल से बाहर जा रहा है तो उसको वेंट्रिकुलर सिस्टोल कह देते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया सिस्टोल, यानी कि कॉन्ट्रैक्शन के टाइम की बात हो गई। अब दूसरी, ठीक है, इसमें लगता है ऑरिकुलर सिस्टोल में लगता है 0.1 सेकंड, वेंट्रिकुलर सिस्टोल में लगता है 0.3 सेकंड। फिर अब कॉन्ट्रैक्शन की बात हो गई, बचा एक्सपेंशन। तो दिल पूरा का पूरा एक साथ एक्सपेंड करता है। जब वो एक साथ एक्सपेंड करता है तो उसको लगते हैं 0.4 सेकंड। इसके अंदर दिल के चारों चेंबर एक साथ एक्सपेंड करते हैं और इसको डायस्टोल कह देते हैं। तो जो हमारी कार्डियक साइकिल होती है उसमें क्या होता है, ऑरिकुलर सिस्टोल होता है, यानी कि ब्लड जो है ऑरिकल से वेंट्रिकल में आया, 0.1 सेकंड लग गया। फिर उसके बाद ब्लड वेंट्रिकल से दिल दिल से बाहर चला गया, इसमें 0.3 सेकंड लग गया। फिर उसके बाद दिल जब एक्सपेंड करता है तो सारा खून दिल के अंदर आता है, सारा खून दिल के अंदर आता है, उसमें कितने सेकंड लगते हैं? उसमें 0.4 सेकंड लगते हैं। तो टोटल एक कार्डियक साइकिल जो इन तीन चीजों से मिलकर बनती है, एक कार्डियक साइकिल में कितने सेकंड लगते हैं? एक कार्डियक साइकिल में 0.1 सेकंड लगता है, ठीक है। तो पहले ऑरिकल से वेंट्रिकल में आएगा, वेंट्रिकल वेंट्रिकल सिस्टोल होगा, तब वो दिल से बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये हो गई आपकी आधी साइकिल। पूरी साइकिल करने के लिए दिल को एक्सपेंड करना पड़ेगा, जिसको हम कहेंगे डायस्टोल। डायस्टोल में लगते हैं 0.4 सेकंड। ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। हार्ट बीट प्रोड्यूस कौन करता है? साइनो ऑरिकुलर नोड प्रोड्यूस करता है। अगर ये सही से काम नहीं कर रहा तो हमें पेस मेकर लगाना पड़ता है। पेस मेकर कहाँ पे लगता है? आपकी कॉलर बोन में लगता है, ठीक है। तो अगर ये इंसान है, ये उसकी गर्दन है, ये उसके शोल्डर है, ठीक है, ये शोल्डर है, शोल्डर से बाजू जा रही है, ठीक है, ये थोड़ा सा अजीब इंसान है, ठीक है, ये शोल्डर है। तो यहाँ पे एक बोन जा रही होती है जिस बोन को कॉलर बोन कहा जाता है। तो यहाँ पे पेस मेकर लगाया जाता है कॉलर बोन के पास। ये जो पेस मेकर है, पेस मेकर के अंदर लिथियम बैटरी को यूज किया जाता है। तो बैटरी है तो ये कुछ ना कुछ खराब होगी, तो पाँच से छह साल के आसपास जो ये पेस मेकर है इसको बार बार रिप्लेस करना पड़ता है, उसके अंदर नई बैटरी लगानी पड़ती है, ठीक है। फिर सिस्टोल और डायस्टोल को मेजर करने के लिए हम ईसीजी कराते हैं। तो इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी किसके लिए होती है? दिल के दिल के लिए होती है। ये हार्ट बीट को सुनती है, ये हमारे हार्ट बीट को सुन के एक पोटेंशियल डिफरेंस कैलकुलेट करती है और बताती है कि क्या चीज़ें सही चल रही हैं या नहीं चल रही। तो सिस्टोल और डायस्टोल को कौन नापता है? ईसीजी नापती है। नॉर्मल ब्लड प्रेशर 120 बाई अस्सी होता है, ये सबको ही पता है। पहली बार हेल्स ने मेजर किया था। और जो बीपी नापने की मशीन होती है इसको स्फिग्नो फिग फिग्मो मैनोमीटर कहा जाता है, स्फिग्मो मैमो मैनोमीटर, ठीक है। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग नेम है, दो तीन बार पढ़िएगा याद हो जाएगा। अब हाइपरटेंशन क्या होती है? हाइपरटेंशन का मतलब है कि आपका बीपी बढ़ रहा है, हाइपोटेंशन का मतलब है कि आपका बीपी लो हो रहा है। बीपी लो कितना लो हो सकता है? 80 बाय साठ तक जा सकता है, ठीक है। नॉर्मल क्या होता है? 120 बाय अस्सी नॉर्मल रहता है। जो अच्छे एथलीट होते हैं उनका 110 बाय सत्तर रहता है, ठीक है। अच्छे मतलब एवरेज एथलीट का, एक एवरेज एथलीट का ये रहता है। जो बहुत ही अच्छे एथलीट होते हैं, जो बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं, उनका ब्लड प्रेशर और भी लो होता है, 100 के आसपास, 100 बाय साठ के आसपास उनका ब्लड प्रेशर रहता है। तो एक केस हुआ था, उसके अंदर जो साइकिलिस्ट था वो इतनी ज़्यादा एक्सरसाइज करता था कि उसका हार्ट इतना ज़्यादा काम करने लग गया। देखिए हार्ट बीट बेसिकली ये क्या है, इसका मतलब ये है कि ये कितना ब्लड फेंक रहा है उसका दिल। तो अगर किसी का दिल बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है तो उसको कम पंप करना पड़ेगा, कम पंपिंग से भी वो ज़्यादा ब्लड को बाहर फेंक पाएगा, ठीक है। अगर मेरा दिल कमज़ोर है तो मैं अस्सी, अस्सी बार बीट करूंगा तब 70 एम एल या फिर मान लीजिए 2 लीटर ब्लड मैं पंप कर पा रहा हूं, सिर्फ एक एग्जांपल। कोई आदमी है जिसका दिल बहुत ही ज़्यादा मजबूत है, वो 60 बार ही पंप करके 2 लीटर फेंक देता है, ठीक है। तो एक एथलीट था, उसने बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज की, तो एक्सरसाइज करने के बाद उसका दिल इतना ज़्यादा मजबूत हो गया कि उसका दिल सिर्फ 40 पंप से ही 2 लीटर करने लग गया। तो क्या होता था, जब वो सोने जाता था तो उसका बीपी बहुत ज़्यादा नीचे चला जाता था। कितना नीचे चला जाता था, उसका बीपी जो है वो 60 बाय 40 तक, 60 बाय 50 तक पहुंच जाता था और ये एक डेडली सिचुएशन में पहुंच जाता था वो आदमी। तो उसको क्या करना पड़ता था, रात को उठ के उसको एक्सरसाइज करनी पड़ती थी। एक्सरसाइज करने के बाद उसका ब्लड, उसका जो ब्लड प्रेशर है वो दोबारा से इंक्रीज होता था, ठीक है। तो ये भी होता है, ज़्यादा, बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करने पे एथलीट्स के साथ ये होता है, ठीक है। सिर्फ इंटरेस्टिंग कहानी थी इसलिए बताई। तो ज़्यादा खतरनाक सिचुएशन क्या है, क्या बीपी बढ़े रहना ज़्यादा खतरनाक होता है या बीपी लो होना ज़्यादा खतरनाक होता है? देखिए, जब बीपी बढ़ा रहता है तो उससे आपको पसीने आएंगे, आपकी छाती में पेन होगा। अगर बीपी कुछ ज़्यादा ही बढ़ जाए तो आपको हार्ट अटैक हो सकता है, वरना इसका बहुत जल्दी से दिक्कत नहीं आती है। इंसानों के कई कई सालों तक बीपी बढ़ा रहता है, 150 बाय 100 के आसपास रहता है और उन्हें कोई दिक्कत नहीं होती। लेकिन जो हाइपोटेंशन है, हाइपोटेंशन अगर ज़्यादा लो हो गया तो तुरंत ही, तुरंत ही क्या हो जाएगा, आपके शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, आपकी स्किन पीली पड़नी चालू हो जाएगी, बहुत पसीने आएंगे और ये बहुत ही डेडली सिचुएशन बन जाती है। तो हाइपोटेंशन का बहुत ही खतरनाक सिचुएशन बन सकती है, ठीक है। पर हाइपोटेंशन क्यों होता है? अगर कोई आदमी बहुत लंबे समय तक बीमार है तो उसकी वजह से वो इस सिचुएशन में आता है, वरना नहीं होता। हाइपरटेंशन क्यों होता है? आपने बहुत ज़्यादा सॉल्ट की इंटेक करते हैं आप, जिसकी वजह से ये हाइपरटेंशन आपको हो जाता है। बहुत टेंशन रहती है या एंग्जाइटी रहती है उससे हो जाता है, या स्मोकिंग करते हैं तो भी आपको हाइपरटेंशन हो जाता है, ठीक है। ये दिल की फंक्शनिंग थी। अब हम ब्लड ग्रुप के बारे में पढ़ेंगे। ब्लड ग्रुप, एक आदमी था लैंडस्टाइनर। लैंडस्टाइनर क्या कर रहा था, वो रेड ब्लड सेल्स की और प्लाज्मा की स्टडी कर रहा था। तो उसने जब स्टडी करते करते उसने एक चीज़ नोटिस करी कि रेड ब्लड सेल्स जो हैं, रेड ब्लड सेल के सरफेस पे उसको कुछ चीज़ दिखाई दी, सेम उसको प्लाज्मा के सरफेस पे भी एक चीज़ दिखाई दी। जब उसने उसकी स्टडी की तो उसको पता चला कि ये जो सरफेस के ऊपर चीज़ है, ये चीज़ होती है ग्लाइकोप्रोटीन।
ये चीज क्या होती है? ये होती है ग्लाइकोप्रोटीन। इसके ऊपर उसने और रिसर्च करनी चालू करी तो उसको ये पता चला कि हर एक इंसान का जो ब्लड है, खून जो है वो एक जैसा नहीं होता, लोगों के खून में भी अंतर होता है। और वो अंतर किस वजह से आता है? वो अंतर आता है इस ग्लाइकोप्रोटीन की वजह से। तो उसने जब इसकी स्टडी की तो उसको ये पता चला कि आरबीसी के सरफेस पे जो ग्लाइकोप्रोटीन है वो एक तरह का एंटीजन है, वो एक तरह का एंटीजन है, और प्लाज्मा सरफेस पे जो ग्लाइकोप्रोटीन है वो एक तरह की एंटीबॉडी है। ठीक है, एंटीजन और एंटीबॉडी क्या होते हैं मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। ठीक है, तो उसने जब इन सबकी स्टडी की तो उसने कहा कि जो एंटीजन है, जो ये एंटीजन है ये ए प्रकार के हो सकते हैं, बी प्रकार के हो सकते हैं और ए बी प्रकार के हो सकते हैं। जो एंटीबॉडीज हैं वो उसने कही वो या तो ए होगी या फिर बी होगी। उसने अपनी स्टडी के अंदर ये चीजें पता लगा ली। तो उसने कहा कि इन चीजों से मुझे ये पता चल गया कि हर किसी का खून जो है वो एक जैसा नहीं है, इनके खून के अंदर कुछ एंटीजन प्रेजेंट होंगे, कुछ एंटीजन प्रेजेंट होंगे और कुछ एंटीबॉडीज प्रेजेंट होंगी, और ये एंटीजन और एंटीबॉडी बताएंगी कि उसका खून किस तरह का है, किस प्रकार का है, उसका ब्लड ग्रुप क्या है। तो उसका ब्लड ग्रुप बताने में कौन सहायता करता है? एंटीजन और एंटीबॉडी सहायता करती हैं। तो उसने कहा जो खून है उसको मैं क्या कह सकता हूं, मैं उसको कह सकता हूं कि वो चार तरह के खून होते हैं। एक खून होता है जिसका नाम मैंने दिया ए, मतलब लैंडस्टाइनर कह रहा है ये कि उसने कहा कि जो ब्लड ग्रुप है, एक ए नाम का ब्लड ग्रुप होता है, एक बी नाम का ब्लड ग्रुप होता है, एक ए बी नाम का ब्लड ग्रुप होता है और एक मैंने ओ नाम का ब्लड ग्रुप बना दिया। ये जो ए नाम का ब्लड ग्रुप है इसके अंदर एंटीजन ए प्रेजेंट होता है। कहां से आ रहा है? आरबीसी प्रोड्यूस कर रही है इस एंटीजन को। ठीक है, तो ब्लड ग्रुप ए के पास एक एंटीजन होता है ए, और ए ब्लड ग्रुप के पास एंटीजन अगर ए है तो वो एक एंटीबॉडी प्रोड्यूस कर रहा होगा। हर एंटीजन, एंटीजन जब आएगा, एंटीजन जब आपके शरीर में आता है तो वो किसी ना किसी तरह की एंटीबॉडी को प्रोड्यूस करता है। तो जब आरबीसी ने एक एंटीजन बनाया ए, तो आपके प्लाज्मा ने एक एंटीबॉडी बना दी जिसका नाम था बी। ठीक है, तो ए ब्लड ग्रुप के पास कौन सा एंटीजन है? ए, और एंटीबॉडी कौन सी है? बी। ठीक है, एंटीबॉडी बी बन गई। ऐसे ही जो बी ब्लड ग्रुप है, बी ब्लड ग्रुप के पास एंटीजन होगा बी और एंटीबॉडी क्या होगी? एंटीबॉडी होगी स्मॉल ए। ऐसा ब्लड ग्रुप जिसके पास एंटीजन ए बी है, ए बी एंटीजन है, ठीक है, एंटीजन कौन सा है? ए बी, दोनों एक साथ, तो उसका ब्लड ग्रुप हो जाएगा ए बी। ठीक है, तीन तरह के एंटीजन होते हैं, ए, ए एंटीजन है तो ब्लड ग्रुप बन गया ए, बी एंटीजन है तो ब्लड ग्रुप बन गया बी, और ए बी एंटीजन है तो ब्लड ग्रुप बन गया ए बी।
ठीक है, जब एंटीजन ए है तो वो ब्लड ग्रुप के पास एंटीबॉडी होगी बी की, ये स्मॉल बी है, ये ध्यान रखना। जब एंटीजन बी है तो एंटीबॉडी होगी ए की। जब उसके पास दोनों के दोनों एंटीजन है, दोनों के दोनों एंटीजन है उसके पास, तो वो एंटीबॉडी कौन सी बनाएगा? वो कोई भी एंटीबॉडी नहीं बनाएगा, उसके पास कोई एंटीबॉडी नहीं होती। फिर उसके बाद उसने कहा एक चौथा ब्लड ग्रुप होता है, ये ब्लड ग्रुप वो है जिसमें इस खून में कोई भी एंटीजन प्रेजेंट नहीं है, इस खून में कोई भी एंटीजन प्रेजेंट नहीं है, एंटीजन जो है वो एब्सेंट है। एंटीजन जब एब्सेंट है तो वो कौन सी एंटीबॉडी बनाएगा? वो दोनों तरह की एंटीबॉडीज को बना देता है। अब एक सवाल जो कि बहुत एग्जाम्स में पूछा जाता है, वो सवाल क्या है कि ए ब्लड ग्रुप वाला आदमी किस किस को डोनेट कर सकता है। तो आपको ये याद रखना है, ए ब्लड ग्रुप वाला आदमी सिर्फ ए को डोनेट कर सकता है, यानी अपने जैसे को ही डोनेट कर देगा या फिर ए बी को कर देगा। बी वाला किसको कर सकता है? बी वाला या तो अपने जैसे को कर देगा या फिर ए बी को कर देगा। ठीक है, जो ए बी ब्लड ग्रुप वाला है, ए बी ब्लड ग्रुप वाला बहुत ही लालची आदमी है, ये सिर्फ और सिर्फ खुद को ही डोनेट करता है, ये और किसी को डोनेट कर ही नहीं सकता। O blood group, O blood group सबसे ज्यादा दिलदार होते हैं, ये सबको डोनेट कर देता है। ठीक है, ये सबको ही डोनेट कर देता है, सबको। अब बात आती है कि ए ब्लड ग्रुप वाला किससे खून लेता है, किससे खून ले सकता है। तो देखिए, ए ब्लड ग्रुप वाला खुद से ही खून ले सकता है या फिर ओ से खून ले सकता है, या फिर आप इसको याद करने के लिए ऐसे करिए कि ओ ब्लड ग्रुप सबको खून दे सकता है, तो सब में ओ तो आप लगा ही दीजिए, सब में ओ लगा दीजिए। ठीक है, ए वाला ए से लेगा ही, बी वाला बी से लेगा ही, ए बी वाला मैंने आपसे कहा बहुत ही लालची आदमी है, ये सबसे ले लेता है पर देता सिर्फ अपने आप को ही है। ठीक है, ले सबसे लेता है, एक्सेप्ट वो सबसे कर लेगा पर देगा सिर्फ अपने आप को। ठीक है, तो इस तरह से आप इन सबको याद कर सकते हैं। अब लैंडस्टाइनर ने ये सारी की सारी डिस्कवरी कर ली। फिर लैंडस्टाइनर के पास एक आदमी आया, उस आदमी का नाम था वीनर। वीनर ने कहा कि यार मैं रीसस मंकी के ऊपर कुछ स्टडी कर रहा था और मेरे को वहां पे एक नया एंटीजन मिला। लैंडस्टाइनर ने क्या कहा था, एंटीजन कौन से हैं, ए एंटीजन है, बी एंटीजन है और ए बी एंटीजन है। ठीक है, वाइनर ने कहा कि एक एंटीजन और है जिस एंटीजन का नाम होता है एंटीजन डी, इसको हम आर एच फैक्टर भी कह देते हैं, आर एच फैक्टर भी कह देते हैं। वो कहता है कि भाई लैंडस्टाइनर तूने ये तो पता लगा लिया कि ए नाम का ब्लड ग्रुप है, बी नाम का ब्लड ग्रुप है, ए बी नाम का ब्लड ग्रुप है, ओ नाम का ब्लड ग्रुप है, पर इसके अंदर भी हमें एक चीज और देखनी है कि क्या ये ब्लड ग्रुप में आर एच फैक्टर यानी कि एंटीजन डी है या नहीं है, क्या इसके पास एंटीजन डी है या नहीं है, क्या बी के पास एंटीजन है या नहीं है, क्या ए बी के पास एंटीजन है या नहीं है, क्या ओ के पास एंटीजन है या नहीं है। ठीक है, तो उसने कहा कि अगर अगर किसी के पास एंटीजन डी होता है, एंटीजन डी प्रेजेंट होता है, तो वो पॉजिटिव ब्लड ग्रुप बन जाता है। यानी कि अगर ए ब्लड ग्रुप वाले के पास आर एच फैक्टर पॉजिटिव है तो उसको हम ए पॉजिटिव कहेंगे, और अगर उसके पास आर एच फैक्टर नेगेटिव है तो हम उसको ए नेगेटिव कह देंगे। ठीक है। फिर वाइडनर और लैंडस्टाइनर ने और डिस्कवरी की और उसने क्या कहा, उसने कहा देखो अगर कोई किसी के पास एंटीजन डी है तो वो सिर्फ ऐसे ही आदमी को दे सकता है जिसके पास एंटीजन डी है पहले से। यानी कि अगर कोई पॉजिटिव ब्लड ग्रुप है तो वो केवल और केवल पॉजिटिव ब्लड ग्रुप को ही देगा। यानी कि इसी टेबल के अंदर अब हम एक बारी देख लेते हैं। अगर हम बात करें ए ब्लड ग्रुप की, तो अगर ए पॉजिटिव ब्लड ग्रुप है तो वो डोनेट किसको कर सकता है, ए को कर सकता है और ए बी को कर सकता है डोनेट। तो ए पॉजिटिव जो है वो किसको डोनेट कर पाएगा, सिर्फ और सिर्फ ए पॉजिटिव को और ए बी पॉजिटिव को डोनेट कर पाएगा। अगर पॉजिटिव है तो वो सिर्फ पॉजिटिव वाले को ही डोनेट करेगा। तो ए डोनेट ए को और ए बी को कर तो सकता है, लेकिन उसमें भी केवल और केवल पॉजिटिव वाले को डोनेट करेगा। फिर वाइडनर और लैंडस्टाइनर ने जो, जो दूसरी बात बोली वो ये बोली कि अगर आर एच नेगेटिव है, अगर वो आर एच नेगेटिव है तो वो पॉजिटिव को भी दे सकता है और नेगेटिव को भी दे सकता है। यानी कि इसी टेबल के अंदर अगर उसका ब्लड ग्रुप पॉजिटिव की बजाय ए नेगेटिव होता तो वो डोनेट किसको कर सकता है, ए को और ए बी को डोनेट कर सकता है। अगर वो नेगेटिव वाला है तो उसे फर्क नहीं पड़ता कि वो जिसको डोनेट कर रहा है वो ए पॉजिटिव है या ए नेगेटिव, वो कर सकता है। ए बी पॉजिटिव हो या नेगेटिव वो कर सकता है। यानी कि प्लस वाला सिर्फ प्लस वाले को करेगा, लेकिन माइनस वाला माइनस और प्लस दोनों को ही डोनेट कर सकता है। तो ये तो डोनेशन की बात हो गई। एक्सेप्ट करने की अगर बात की जाए तो एक्सेप्ट करने में क्या कह दिया कि जो पॉजिटिव है, पॉजिटिव ले किसी से भी सकता है, चाहे नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो, वो किसी से भी ले लेगा। लेकिन जो नेगेटिव है वो केवल और केवल नेगेटिव से लेगा। ठीक है, यानी कि जो पॉजिटिव साइन है वो होता है लालची, लालची आदमी है ये, पॉजिटिव साइन वाला लालची आदमी है। ये देगा तो सिर्फ पॉजिटिव वाले को देगा, पर लेने के लिए ये बिल्कुल नहीं देखेगा कि पॉजिटिव है या नेगेटिव है, वो सबसे ले लेगा। जबकि जो नेगेटिव आदमी है, आर एच नेगेटिव आदमी है, वो बहुत ही ज्यादा उदार दिल का होता है। वो क्या कहता है कि मैं किसी को भी दे दूंगा, मुझे फर्क नहीं पड़ता तू पॉजिटिव है या नेगेटिव है, पर मुझे अगर लेना है तो मैं सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव आदमी से ही लूंगा। ठीक है, तो ये आर एच देख लिया हमने। अब इस आर एच फैक्टर की डिस्कवरी जरूरी क्यों है? क्योंकि एक बीमारी होती है जिसका नाम होता है एरिथ्रोब्लास्टोसिस, ब्लास्टोसिस, एरिथ्रोब्लास्टोसिस। इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर जो ब्लड सेल्स हैं उनके अंदर ब्लास्ट होने लग जाता है। ये एक ऐसी कंडीशन है। ये कब होता है वो देखेंगे अब हम। ये सिर्फ और सिर्फ एक ही कंडीशन में होगा, इसके अलावा ये किसी और कंडीशन में नहीं होता। मान लीजिए किसी की शादी हो रही है, उसके अंदर जो फीमेल है उसका ब्लड ग्रुप, कोई भी ब्लड ग्रुप हो, ए बी ए बी, या फिर ओ, कोई भी ब्लड ग्रुप हो, लेकिन अगर उसका आर एच फैक्टर नेगेटिव है, माइनस साइन का, यानी कि A minus, B minus, A B minus या फिर ओ माइनस, अगर फीमेल का आर एच नेगेटिव है और उसके पति का आर एच पॉजिटिव है, इन दोनों की शादी हुई, शादी होने के बाद इनका बच्चा हुआ, शादी के बाद इनका बच्चा हुआ, तो उस केस में क्या होता है? इसमें <clears throat> देखिए, जब भी कोई मेल और फीमेल रिप्रोड्यूस करते हैं तो जो मेल का, मेल के जो एंटीजन होते हैं, हमेशा वही एंटीजन, हमेशा वही एंटीजन चाइल्ड के पास चले जाते हैं, ठीक है। तो मेल के एंटीजन चाइल्ड के पास जाते हैं, तो अगर मेल आर एच पॉजिटिव होगा तो चाइल्ड भी आर एच पॉजिटिव हो जाएगा। अगर जो फादर है, अगर जो फादर है मेल यानी कि आर एच नेगेटिव होगा तो उसका बच्चा भी आर एच नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये जो आर एच फैक्टर वाला एंटीजन है ये स्पर्म के थ्रू ट्रेवल करता है, और स्पर्म किस में होते हैं? स्पर्म फादर में होते हैं, ठीक है। तो एक कंडीशन, सिर्फ ये कंडीशन आप याद रखेंगे कि कंडीशन ये है कि मेल के पास आर एच पॉजिटिव है, यानी कि एंटीजन डी मेल के पास है, यानी कि फादर के पास एंटीजन डी प्रेजेंट है। फीमेल के पास ये जो एंटीजन डी है ये प्रेजेंट नहीं है, फीमेल के पास आर एच नेगेटिव है। तो जब ये दोनों, ये दोनों मेल और फीमेल रिप्रोड्यूस करेंगे तो जो बच्चा या फिर एम्ब्रियो बनेगा, यहां से स्पर्म आया, मेल का स्पर्म आया, मेल का स्पर्म फीमेल के एग के साथ मिला और इन्होंने मिलके क्या बना दिया, इन्होंने बना दिया एम्ब्रियो। इस एम्ब्रियो के पास जो खून होगा, इस एम्ब्रियो के पास जो खून होगा, उस खून का आर एच फैक्टर कैसा होगा? उस खून का आर एच फैक्टर वही होगा जो उसके मेल का है, उसके फादर का है। और फादर का आर एच फैक्टर हम क्या लेके चल रहे हैं, आर एच पॉजिटिव। तो ये जो एम्ब्रियो है, एम्ब्रियो के अंदर आर एच पॉजिटिव होगा, यानी कि ऐसे कपल जहां पे फीमेल के पास आर एच नेगेटिव है, यानी कि ब्लड ग्रुप उसका नेगेटिव में आता है, और मेल ऐसा है जिसका ब्लड ग्रुप पॉजिटिव में आता है, ऐसे केस में क्या होगा, जो एम्ब्रियो बनेगा, एम्ब्रियो पॉजिटिव ब्लड ग्रुप का बनेगा। तो अब सिचुएशन क्या है, मैं एक डायग्राम से आपको बताता हूं। ये मदर की वूम्ब मान लीजिए, वूम्ब जिसके अंदर बच्चा जो है वो पैदा हो रहा था, या आप एम्ब्रियो मान लीजिए, एम्ब्रियो के पास खून क्या है, आर एच पॉजिटिव। ये मदर के पेट में है, मदर के पेट में वूम्ब में जो ब्लड जा रहा है उसका आर एच कैसा है, उसका आर एच है नेगेटिव। मदर जो है न्यूट्रिशन अपने बच्चे को कैसे प्रोवाइड करती है, मदर का ब्लड जो है वो प्लेसेंटा के थ्रू, प्लेसेंटा के थ्रू बच्चे को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। तो माँ का जो खून है, माँ का खून ऐसे एम्ब्रियो में जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे वो एम्ब्रियो के खून के साथ मिक्स हो जाएगा, एम्ब्रियो के खून के साथ मिक्स हो जाएगा और फिर दोबारा से वो मदर के ब्लड में आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप ये मैकेनिज्म मान के चलिए। तो माँ का खून आर एच नेगेटिव है, यानी इसके अंदर एंटीजन डी नहीं है, एंटीजन डी नहीं है, एंटीजन डी इसके पास नहीं है। तो ये जो खून है ये यहाँ पे चला गया एम्ब्रियो के पास, और एम्ब्रियो में कुछ भी नहीं हुआ, बच्चा आराम से न्यूट्रिशन लेगा, खुश रहेगा। अब माँ का खून जो है, मदर्स ब्लड और एम्ब्रियोज ब्लड दोनों के दोनों मिक्स हो जाएंगे और मिक्स होके वो दोबारा से माँ की बॉडी में पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो अब जब एम्ब्रियो का ब्लड, एम्ब्रियो का ब्लड और माँ का ब्लड, मदर्स ब्लड मिक्स होके, मिक्स होके कहाँ पे आ गया, दोबारा से मदर की बॉडी में आ गया, ठीक है, मदर की बॉडी के अंदर आ गया। तो जब एम्ब्रियो का ब्लड मिक्स हुआ माँ के ब्लड के साथ, माँ का ब्लड था ऐसा जिसके पास एंटीजन डी नहीं है, माँ का ब्लड ऐसा था जिसके पास एंटीजन डी नहीं है, एम्ब्रियो का ब्लड ऐसा है जिसके पास एंटीजन डी है, एंटीजन डी है। जब ये दोनों के दोनों मिक्स हो गए तो ये जो खून आ रहा है, ये जो खून आ रहा है, क्या इसके पास एंटीजन डी होगा या नहीं होगा? इसके पास एंटीजन डी होगा। क्यों? क्योंकि वो एम्ब्रियो से वो एंटीजन डी को लेके माँ की बॉडी में आ जाएगा। तो अब क्या होगा, माँ की बॉडी के पास जो ये खून आ रहा है, ये जो खून आ रहा है, इस खून में एंटीजन डी होता है, एंटीजन डी होता है। मैंने आपको क्या बताया कि जब भी किसी बॉडी के अंदर कोई भी एंटीजन आएगा, एंटीजन आएगा तो वो बॉडी उस एंटीजन से लड़ने के लिए एक एंटीबॉडी बना लेती है, उस एंटीजन से लड़ने के लिए एक एंटीबॉडी बना लेती है। तो माँ का शरीर क्या करेगा, माँ का शरीर क्या कहेगा, वो चौंक जाएगा, वो कहेगा कि मेरे पास अभी तक जितना भी खून था वो आर एच नेगेटिव था, मेरे पास ये एंटीजन डी नहीं था, अब अचानक से मेरे पास ये एंटीजन डी आ गया है, मुझे इस एंटीजन डी को मारने के लिए एंटीबॉडी बनानी पड़ेगी। तो इसकी माँ, माँ जो है, माँ की बॉडी क्या करेगी, माँ की बॉडी एक एंटीबॉडी बना देगी, और ये एंटीबॉडी क्या करती है, ये एंटीजन, एंटीजन डी को खत्म करने का काम करती है, एंटीजन डी को खत्म करने का काम करती है। लेकिन ये एंटीबॉडी बनने में बहुत समय लग जाता है। कितना समय लग जाता है, मान लीजिए नौ महीने लग जाते हैं। नौ महीने के अंदर बच्चा पैदा हो जाता है। तो इस केस में क्या हो रहा है, इस केस के अंदर, इस केस के अंदर क्या होगा, एक आर एच पॉजिटिव मेल ने आर एच नेगेटिव फीमेल के साथ प्रजनन किया, रिप्रोडक्शन किया, तो क्या होता है, तो क्या होता है, इनका पहला बच्चा तो एकदम सही सलामत पैदा हो जाता है, उसमें ना तो बच्चे की हेल्थ को लेके कोई इशू आता है, ना माँ की हेल्थ को लेके इशू आता है। पहला बच्चा सही से पैदा हो गया। लेकिन दूसरे बच्चे के केस में क्या होगा, जो दूसरा बच्चा होगा, दूसरे बच्चे का खून जो होगा, एम्ब्रियो में जो खून होगा वो कैसा होगा, उसके फादर वाला होगा, और फादर का कैसा खून था, आर एच पॉजिटिव, फादर का खून था आर एच पॉजिटिव। तो दूसरे बच्चे का एम्ब्रियो जो है, उस एम्ब्रियो के अंदर एंटीजन डी होता है, ठीक है, दूसरे बच्चे की बात कर रहा हूं, दूसरे बच्चे के खून के अंदर एंटीजन डी होता है। अब जो मदर का ब्लड है, मदर का जो ब्लड है, इस मदर के ब्लड में क्या है? इस मदर के ब्लड में एक तो आर एच नेगेटिव ब्लड है ये मदर का, लेकिन जब पहला बच्चा हुआ था, पहले बच्चे में क्या हो गया? पहले बच्चे में मदर के ब्लड के अंदर मिक्स हो गया था R H positive factor, rhesus factor add हो गया था, जिसकी वजह से मदर के ब्लड ने क्या किया था? मदर के ब्लड ने एंटीजन डी को या फिर इस आर एच फैक्टर को खत्म करने के लिए एंटीबॉडी बना दी थी। ये एंटीबॉडी क्या करती थी? एंटीजन डी को खत्म करती थी। तो जब सेकंड बच्चा पैदा होगा तो माँ का खून न्यूट्रिशन देने के लिए उस सेकंड बच्चे के पास जाएगा, माँ का खून सेकंड बच्चे के पास जाएगा। माँ के खून के अंदर क्या है? माँ का खून है, प्लस में जो पिछले बच्चे की, पिछले बच्चे के टाइम पे उसने एंटीबॉडी बनाई थी जो कि एंटीजन डी को नष्ट कर देती है, वो वाली एंटीबॉडी भी होती है माँ के खून में। तो सेकंड बच्चे के पास क्या पहुंच रहा है? माँ का खून पहुंच रहा है न्यूट्रिशन के साथ, साथ के साथ एक एंटीबॉडी डी पहुंच रही है, और एंटीबॉडी डी का काम क्या होता है? एंटीजन, एंटीजन डी को नष्ट करना एंटीबॉडी डी का काम होता है। सेकंड बच्चे का R H positive, R H positive है, यानी कि सेकंड बच्चे के, सेकंड बच्चे के एम्ब्रियो में जो खून अभी तक है उस खून के अंदर एंटीजन डी है, उस खून के अंदर क्या है? एंटीजन डी है। मां के ब्लड में क्या है? मां के ब्लड में एंटीबॉडी डी है, एंटीबॉडी डी है। मां का खून में जो ये एंटीबॉडी डी है ये इस एंटीजन डी को नष्ट करने लगेगा और ये जो आर एच, ये जो सेकंड बच्चा है, ये सेकंड बच्चा मरा हुआ पैदा होगा। ठीक है, तो सिर्फ ये इस केस में होता है, इस केस में होता है जहां पे जो फीमेल है या माँ है, माँ के पास एंटीजन डी नहीं होता लेकिन फादर के पास एंटीजन डी होता है। तो इन दोनों के रिप्रोडक्शन से जो पहला बच्चा होगा, पहला बच्चा एकदम सही हो जाएगा, लेकिन जब सेकंड बच्चा होने वाला होगा तो सेकंड बच्चे के टाइम पे बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस होने लगेंगी। ये कॉम्प्लिकेशन क्यों होती हैं? क्योंकि जब पहला बच्चा होता है तो पहले बच्चे के पास अपने फादर की एंटीजन डी पहुंच जाती है। ये जो पहला बच्चा है इसके एम्ब्रियो के पास एंटीजन डी होगा। जब माँ का खून इस एम्ब्रियो को न्यूट्रिशन पहुंचाएगा तो माँ के खून में ये एंटीजन डी मिक्स हो जाता है, और जब वो खून वापस दोबारा से माँ के शरीर में आएगा तो माँ का शरीर चौंक जाता है कि ये एंटीजन डी अचानक से कहाँ आ गया, हम तो आर एच नेगेटिव थे, हमारे पास तो एंटीजन डी था ही नहीं, ये अचानक से एंटीजन डी कैसे आया? इसको खत्म करने के लिए मैं सिपाही बना देता हूं, और उन सिपाहियों का नाम होता है एंटीबॉडी डी। तो अब ये सिपाही माँ के खून के अंदर रहने लगते हैं। जब सेकंड बच्चा होता है तो सेकंड बच्चे का भी आर एच कैसा होगा? अपने बाप जैसा होगा, यानी कि आर एच पॉजिटिव। सेकंड बच्चे के पास एंटीजन डी है। जब माँ का खून इसको न्यूट्रिशन देने के लिए पहुंचेगा तो माँ के खून के अंदर ये एंटीबॉडी डी जो कि पहले बच्चे के टाइम पे बन चुकी थी वो भी पहुंच जाएंगी और वो सेकंड बच्चे को मारने का, सेकंड बच्चे के खून को खराब करने का काम करेंगे। तो इस कंडीशन को एरिथ्रोब्लास्टोसिस कहा जाता है। ठीक है, इस कंडीशन को एरिथ्रोब्लास्टोसिस कहा जाता है। ये सिर्फ इसी एक केस में होता है, इसके अलावा कोई भी केस नहीं है। तो जब शादी हो तो ये आर एच फैक्टर आप जरूर चेक कर लीजिएगा। अब एक क्वेश्चन कुछ कुछ एग्जाम में आ जाता है कि ब्लड ग्रुप कैसे होगा बच्चे का। अगर क्वेश्चन आ जाए कि फादर का ब्लड ग्रुप है ए, फादर का ब्लड ग्रुप है ए और मदर का ब्लड ग्रुप है ओ, तो बताओ बच्चे का ब्लड ग्रुप होने का क्या चांस है। तो हम इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो देखिए आप ऐसे लिख लीजिएगा, फादर का ब्लड ग्रुप ए, मदर का ब्लड ग्रुप ओ। इसको हम हमेशा पेयर में लिखते हैं, पेयर में लिखते हैं। तो यहाँ पे तो ये ए ही है, तो हम पेयर लगाने के लिए जीरो जीरो लगा देंगे दोनों के आगे, जीरो जीरो लगा दिया। अब हम ब्लड ग्रुप, बच्चे का ब्लड ग्रुप कैसे निकालेंगे, चाइल्ड्स ब्लड ग्रुप। यहां से ए लिया, पहला लिया, और यहां से पहला लिया, चाइल्ड का ब्लड ग्रुप ए बी हो सकता है, ठीक है। फिर उसके बाद फादर का दूसरा लिया, मदर का पहला लिया, तो बच्चे का ब्लड ग्रुप बी ओ हो सकता है। फिर हमने फादर का पहला लिया, मदर का दूसरा लिया, बच्चे का ब्लड ग्रुप ए ओ हो सकता है। फिर हमने फादर का दूसरा लिया, मदर का दूसरा लिया, बच्चे का ब्लड ग्रुप ओ ओ हो सकता है। अब हम क्या करेंगे, जो ये ओ, ओ तो हमने मन गढ़ंत बनाए थे ना अपने, ये ओ असली में तो था नहीं, अपने अपने मन से लगाया था क्योंकि हमें पेयर में ही बनाना होता है, तो हम इस ओ को कैंसिल कर देंगे, ठीक है। तो अब बच्चे का ब्लड ग्रुप क्या हो सकता है, बच्चे का blood group A by B भी हो, ए बी भी हो सकता है, बी भी हो सकता है, ए भी हो सकता है और ओ भी हो सकता है, ठीक है। तो क्वेश्चन कैसा आएगा कि कितने परसेंट चांस है कि बच्चे का ब्लड ग्रुप ए बी हो जाए, तो आप परसेंटेज कैसे निकालेंगे, टोटल केस है चार, एक केस में ए बी हो रहा है तो वन बाय फोर इंटू में हंड्रेड, यानी कि पच्चीस परसेंट चांस है कि बच्चे का ब्लड ग्रुप ए बी हो जाए, पच्चीस परसेंट चांस है कि बच्चे का ब्लड ग्रुप बी हो जाए, पच्चीस परसेंट चांस है कि ए हो जाए, पच्चीस परसेंट चांस है कि बच्चे का ब्लड ग्रुप ओ होगा। अब मान लेते हैं ये वाली कंडीशन है जहां पे फादर का ब्लड ग्रुप ए बी है, फादर का ब्लड ग्रुप ए बी है और मदर का बी है, मदर का ब्लड ग्रुप बी है। तो मैंने क्या कहा, इसको हम हमेशा पेयर में लेते हैं, तो यहाँ पे एक मन घड़ंत अपने मन से बी के आगे ओ लगा लेते हैं, बाद में इस ओ को हटा भी देंगे। तो अब हम बच्चे का कैसे निकालेंगे, बच्चे का कैसे निकालेंगे, फादर का पहला लिया, मदर का पहला लिया, ए बी, फादर का पहला लिया, मदर का दूसरा लिया, ए ओ, फादर का दूसरा लिया, मदर का दूसरा लिया, बी ओ, फादर का दूसरा लिया, मदर का पहला लिया, बी बी, ठीक है। तो बी बी में से एक बी हटा देंगे, इस ओ को हटा देंगे, इस ओ को हटा देंगे। अब बच्चे का ब्लड ग्रुप ए बी होगा, इसके कितने चांस हैं, पच्चीस परसेंट चांस है। बच्चे का ब्लड ग्रुप ए होगा, इसके कितने परसेंट चांस है, पच्चीस परसेंट चांस है। बच्चे का ब्लड ग्रुप बी होगा, तो देखिए यहाँ पे भी बी ब्लड ग्रुप आ रहा है, यहाँ पे भी बी ब्लड ग्रुप आ रहा है, तो पचास परसेंट चांस है कि बच्चे का ब्लड ग्रुप बी हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही आप निकालना अब कि फादर का ब्लड ग्रुप है ओ, मदर का ब्लड ग्रुप है ओ, तो उस केस में क्या करेंगे, पेयर लेते हैं, तो एक मनगढ़ंत ओ हम यहाँ पे लगा लेते हैं, ठीक है। तो फादर का पहला, मदर का पहला ओ ओ, फादर का दूसरा, मदर का पहला ओ ओ, फादर का पहला, मदर का दूसरा ओ ओ, फादर का दूसरा, मदर का पहला ओ ओ। तो इस केस में क्या है, बच्चे का ब्लड ग्रुप, बच्चे का ब्लड ग्रुप ए होगा, इसके कितने परसेंट चांस है, जीरो परसेंट चांस है। बच्चे का ब्लड ग्रुप बी होगा, इसके कितने परसेंट चांस है, जीरो परसेंट। बच्चे का ब्लड ग्रुप ए बी होगा, कितने परसेंट चांस है, जीरो परसेंट। बच्चे का ब्लड ग्रुप ओ होगा, इसके कितने परसेंट चांस है, हंड्रेड परसेंट। यानी कि माँ और बाप अगर इन दोनों का ब्लड ग्रुप ओ है तो बच्चा hundred percent O blood group का होगा। इस तरह से हम ब्लड ग्रुप निकाल लेते हैं। तो कुछ कुछ पेपर के अंदर ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। इसके साथ हमारा सर्कुलेशन भी खत्म हो गया टॉपिक। अब अगला टॉपिक बहुत ही ईजी है। अगले टॉपिक में हमें करना है रेस्पिरेटरी सिस्टम, कि सांस कैसे लेते हैं। तो सांस जो है हमारी दो तरह से देखनी है, एक तो वो जो हम एनवायरनमेंट से ले रहे हैं, और एक सांस हम देखेंगे सेलुलर रेस्पिरेशन, यानी कि हमारे सेल के अंदर जो रेस्पिरेशन हो रही है वो क्या है। इसके बारे में एक बारी हमने पहले भी बात की है, जैसे आरबीसी का जब हम पढ़ रहे थे तो मैंने कहा था कि आरबीसी में न्यूक्लियस नहीं होता, न्यूक्लियस नहीं होता है तो वो सेल डिवीजन में पार्टिसिपेट नहीं करता, और वो सेल डिवीजन में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है तो उसकी रेस्पिरेशन नहीं हो रही, सेलुलर रेस्पिरेशन नहीं हो रही, ये कहा जाता है। साथ ही साथ ये भी बताया था कि आरबीसी के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता। रेस्पिरेशन हम क्यों कर रहे हैं? रेस्पिरेशन हम इसलिए करते हैं ताकि हमें एनर्जी मिले। तो जब सेल, जब सेल सेलुलर रेस्पिरेशन कर रहा होता है तो उसका भी मकसद होता है कि वो एनर्जी मिले, और इस एनर्जी को, इस एनर्जी को स्टोर किया जाता है एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट की फॉर्म में, और इस एनर्जी को प्रोड्यूस कौन करता है? माइटोकॉन्ड्रिया करता है, जिसको पावर हाउस ऑफ सेल कहते हैं। आरबीसी के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया होता नहीं है, रेस्पिरेशन वो करता नहीं है, तो वो एटीपी प्रोड्यूस नहीं करता, ठीक है। तो जब हम सेलुलर रेस्पिरेशन पढ़ेंगे तो उसके अंदर ये एटीपी और ये सब देखेंगे। तो रेस्पिरेशन में होता क्या है, आप एयर को इनटेक करते हैं, ये जो आपने एयर लिया, ये हम फूड को, जो हमने खाना खाया हुआ है, मुंह से आपके खाना आ रहा है, नाक से आपकी सांस आ रही है, जो खाना है, खाने की ऑक्सीडेशन करनी होती है, और वो ऑक्सीडेशन किससे होती है? एयर से होती है। वो एयर कौन सी है? एयर जो आप नाक से सांस लेते हैं उस एयर से वो ऑक्सीडेशन होती है और फिर एनर्जी रिलीज होती है। तो एक्सटर्नल रेस्पिरेशन क्या होती है? देखिए तीन पार्ट में आप पूरी रेस्पिरेशन को डिवाइड कर सकते हैं। पहला तो यह है कि आपने एनवायरनमेंट में से एयर ली और एयर आपके लंग्स तक पहुंच गई, यह आपकी एक्सटर्नल रेस्पिरेशन है, जहां पे जो हवा है वो लंग्स तक पहुंचा दी जाती है। लंग्स में पहुंचने के बाद जब हमने दिल किया था तो मैं आपको क्या कह रहा था कि दिल के पास, दिल के पास जो खून आता है, हार्ट दिल के पास, सॉरी दिल जो है, हार्ट जो है, वो लंग्स के पास खून भेजता है और कहता है कि ले तेरे पास काम आ गया, इसमें ऑक्सीजन डाल दे, और फिर जो ऑक्सीजन डालने के बाद प्योर ब्लड हो जाएगा वो दोबारा से हार्ट के पास भेज दे ताकि हार्ट उसको दूसरे ऑर्गन्स के पास पहुंचा सके। यही काम था। तो लंग्स का काम क्या है? लंग्स का काम है ऑक्सीजन मिलाना, किसके अंदर? खून के अंदर ऑक्सीजन मिलाना। ऑक्सीजन वो कहाँ से मिलाता है? वो बाहर से हवा लेता है, लंग्स में हवा पहुंचती है, लंग्स में हवा पहुंचने के बाद वो उसको मिला देता है, ठीक है। ब्लड में होता है हीमोग्लोबिन, जहां पे ऑक्सीजन मिल जाती है, और फिर ये जो हीमोग्लोबिन या फिर ब्लड वाला पार्ट है वो ऑक्सीजन को पूरे बॉडी के अंदर पहुंचा देता है। कैसे पहुंचा देता है? हार्ट से जाती है अयोटा, अयोटा ऊपर की तरफ जा रही है कैरोटिड आर्टरी, अयोटा, अयोटा से ढेर सारी आर्टरीज निकल रही हैं जो ढेर सारे ऑर्गन्स तक पहुंचा रही हैं, ठीक है। और ऐसे यहाँ पे आपकी ढेर सारी ये इंफीरियर वेना कावा है, सुपीरियर वेना कावा है। इंफीरियर वेना कावा को ढेर सारे ऑर्गन से जोड़ती है कौन? अलग अलग वेन्स जोड़ती हैं, जो हमने हार्ट उसमें किया था हार्ट के चैप्टर में, आई होप आपको याद होगा। तो ये जो लंग्स हैं ये हीमोग्लोबिन की मदद से ऑक्सीजन को पूरी बॉडी में, मतलब हार्ट में, हार्ट जो पंप करता है उससे खून जो निकलता है वो पूरी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन पहुंच जाती है। अब ये पहला प्रोसेस है जब हमने एनवायरनमेंट से हवा लंग्स तक पहुंचाई, लंग्स ने खून मिक्स कर, खून में ऑक्सीजन मिक्स करके हार्ट को पहुंचा दिया, और हार्ट जो है उसको ट्रांसफर कर रहा है पूरी बॉडी में। ऑक्सीजन ले जाने का ही तो काम होता है, मेन पर्पस क्या है ब्लड का? ऑक्सीजन और न्यूट्रिशन को कैरी करना ब्लड का मेन पर्पस होता है। तो ये जो है ये दूसरा स्टेप हो गया जहां पे हम गैसेस को ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं पूरे बॉडी पार्ट के अंदर। बॉडी पार्ट के अंदर जहां जहां पहुंचती जाएगी, जैसे स्टमक में पहुंची थी, ठीक है, जैसे आपके लिवर में पहुंची थी, किडनी में पहुंची थी, इन जगहों पे आपका ये प्योर ब्लड पहुंचा था। तो प्योर ब्लड क्या लेके गया? इन गैसेस को, ऑक्सीजन को लेके गया। तो जब इन ऑर्गन्स के पास, बॉडी पार्ट के पास ये ऑक्सीजन पहुंच जाती है, तो जो उस ऑर्गन के सेल हैं, जो कि बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ होता है, जो ये सेल हैं, ये क्या करते हैं? ये ऑक्सीडेशन करते हैं, ऑक्सीडेशन करते हैं। सेल जो है वो ऑक्सीडेशन करते हैं और इस ऑक्सीडेशन से हमें एनर्जी मिलती है, और एनर्जी होती है एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। ये जो थर्ड प्रोसेस है जहां पे ऑर्गन्स के सेल ऑक्सीडेशन कर रहे हैं, इसको सेलुलर रेस्पिरेशन कहा जाता है, और ये हमारा थर्ड स्टेप होता है, ठीक है। अब रेस्पिरेशन का बेसिक से देखते हैं। रेस्पिरेशन या तो एरोबिक होगी या फिर अनएरोबिक होगी। एरोबिक का मतलब यह है कि रेस्पिरेशन ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हो रही है। जब ऑक्सीजन प्रेजेंस नहीं होती और तब भी हम सांस ले रहे, हम नहीं मतलब सेल के अंदर कुछ काम हो रहा होता है ऑक्सीजन की एब्सेंस में, तो उसको एनारोबिक कहा जाता है। और अनएरोबिक रेस्पिरेशन कहाँ पे होती है? हमारी मसल्स के अंदर ये होती है।
ये ऑर्गन्स इन्वॉल्व, ये देख लीजिए आप ऑर्गन्स क्या है। तो पहला ऑर्गन हम देखेंगे नोज का। नोज क्या करती है, कार्टिलेजिनस ऑर्गन है। इसका मेन मकसद क्या है, एटमॉस्फेयर में जो हवा है उस हवा को ले जाके वो ट्रैकिया तक पहुंचा दे। और ट्रैकिया क्या करता है, ट्रैकिया ये जो हवा इसके पास पहुंची है इस हवा को लंग्स तक पहुंचा देता है, लंग्स तक पहुंचा देता है। लंग्स के अंदर होते हैं एल्वियोलाई, लंग्स के अंदर होते हैं एल्वियोलाई। ये हेयर जैसे स्ट्रक्चर होते हैं। जैसे आपने सुना होगा कि हमारी नाक में बाल होते हैं और ये बाल क्या करते हैं कि कोई भी इंप्योरिटी डस्ट वगैरह आ रही है वो बाल उस डस्ट को, उस इंप्योरिटी को इन बालों पे चिपका लेता है। ये जो बाल हैं वो उस इंप्योरिटी को अंदर नहीं जाने देते, हवा चली जाती है, बालों को सहराती हुई हवा चली जाती है, इंप्योरिटी बाल से चिपक जाती है। कुछ कुछ सिमिलर काम एल्वियोलाई का होता है। एल्वियोलाई हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं हमारे लंग्स पे, और उसका काम भी क्या होता है, ये हेयर लाइक स्ट्रक्चर है। ये क्या करेगा, जब हवा आएगी, गैसेज आएंगी, तो जो इसकी इम्प्योरिटी होगी उसको ये यहीं पे रोक लेगा। और जब आप खांसते हैं, जब आप खांसते हैं तो ये हवा कैसी हो जाती है, खांसते टाइम ऐसी होगी और फिर झटके से ये आगे बढ़ेगी, एकदम से ये हवा, ये जो ऐसे हो जाती है खांसने से पहले, खांसते ही ये एकदम से झटके से आगे जाएगी और जो इम्प्योरिटी है उसको बाहर धकेलने का काम करती है। तो ऐसे से ये एकदम खांसते ही कैसी ऐसी हो जाएगी, तो ये ऐसे से ऐसे जाएगी, ठीक है। तो जो इम्प्योरिटी है वो हमारे बॉडी से निकलने का काम करती है, ये एल्वियोलाई का काम होता है। तो अगर आप ज़्यादा स्मोकिंग कर रहे हैं तो ये जो एल्वियोलाई है ये धीरे धीरे नष्ट होना चालू कर देता है और आपके लंग्स की कैपेसिटी खराब हो जाती है और जो आपके लंग्स के अंदर टार है वो बाहर नहीं निकल पाता, ठीक है, वो उसको प्योर नहीं कर पाता। तो नोज़ का काम क्या है, नोज़ हवा को एटमॉस्फेयर से लेकर ट्रैकिया तक पहुंचा देती है। हमारी नोज़ के अंदर तीन रीजन होते हैं। एक रीजन तो सांस लेने का होगा, सांस लेने वाले रीजन को ऑलफैक्टरी रीजन कहते हैं। दूसरा रीजन होगा जहां पे बाल लगे होते हैं और ये बाल क्या करती है, फिल्टर की तरह काम करती है, इस रीजन को वेस्टिब्यूल कहा जाता है। और तीसरा रीजन होता है रेस्पिरेटरी रीजन। रेस्पिरेटरी रीजन क्या करती है, जो हम हवा एटमॉस्फेयर से ले रहे हैं उसमें हवा भी है और मॉइस्चर भी है। तो ये जो रेस्पिरेटरी रीजन है वो क्या करता है, इस हवा को गर्म करना चालू कर देता है। गर्म करता है तो जो भाप है वो उड़ जाती है और सिर्फ और सिर्फ हवा बचती है। ये हमारे नाक के तीन काम है, इसीलिए आप देखते होंगे कई बार आपको गर्म सांस लगती है, क्यों? क्योंकि नाक उसको गर्म भी कर रहा है। ये तीन काम होते हैं। ऑलफैक्टरी रीजन कुत्तों में, डॉग्स के अंदर ज्यादा बड़ा होता है एज कंपेयर टू ह्यूमंस, इसीलिए वो स्मेल की पावर उसकी ज्यादा होती है। अब अगर हम अपना आगे का स्ट्रक्चर देखें तो ये वोकल कॉर्ड होता है। वोकल कॉर्ड का मतलब क्या है, यहाँ से हमारी साउंड प्रोड्यूस होती है, इसको साउंड बॉक्स भी कहा जाता है। जितना बड़ा होगा ये, जितना बड़ा होगा उतनी ज़्यादा डीप आवाज़ होगी, उतनी ज़्यादा लो आवाज़ होगी। अमिताभ का वोकल कॉर्ड बहुत बड़ा है, शाहरुख का कम है, फरहान अख्तर का और भी कम हो जाएगा, ठीक है। तो जब वोकल कॉर्ड साउंड बॉक्स बड़ा होगा तो डीप साउंड आएगी, ड्रम के जैसी साउंड आएगी, ठीक है, लो साउंड आएगी काफ़ी। अगर ये बॉक्स छोटा होगा, छोटा होगा, स्मॉल होगा, तो साउंड कैसी आएगी, साउंड आएगी हाई पिच्ड, हाई पिच साउंड आएगी, ठीक है। डी ये बहुत ही हाई होगी, जैसे कि किसी भी फीमेल की जो आवाज़ होती है वो हाई होती है, वायलिन की आवाज़ जो है वो हाई होती है, ठीक है। तो साउंड बॉक्स से ये प्रोड्यूस होती है। साउंड बॉक्स बॉक्स के नीचे होता है ट्रैकिया। ट्रैकिया का काम क्या है, ये सिर्फ हवा को लंग्स तक पहुंचा देता है और ट्रैकिया नीचे जाके दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है। इन दो पार्ट्स का नाम होता है ब्रोंकाई। ब्रोंकाई। तो अगर कभी भी इन्फेक्शन होता है तो उसको ब्रोंकाइटिस कहा जाता है। लंग का इन्फेक्शन यानी ब्रोंकाइटिस, इसका मतलब क्या है कि ये जो ट्रैकिया जा रही है इसके लोअर एंड पे इन्फेक्शन हो गया है, ठीक है। तो ब्रोंकाइटिस उसको कहते हैं जब इन्फेक्शन होता है, और इन एरिया को ब्रोंकाई कहते हैं। फिर ये आपके लंग्स हैं। लंग्स जो हैं वो बड़े ही सॉफ्ट ऑर्गन होते हैं, बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, तो इनको हार्ड करने की जरूरत पड़ती है। तो हार्ड करने के लिए क्या होता है, लंग्स के ऊपर एक मेम्ब्रेन लगी होती है, एक परत लगी होती है। इस परत का नाम होता है प्लूरी मेम्ब्रेन। प्लूरी मेम्ब्रेन क्या करता है, हमारे लंग्स को हार्डनेस प्रोवाइड करता है, हार्डनेस प्रोवाइड करता है। लंग्स के अंदर ये जो आप देख रहे हैं ये होते हैं एल्वियोलाई। ये जो आपको गोले गोले दिख रहे हैं ये होते हैं एल्वियोलाई। इसका ये हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, इसका मैं काम दिखा चुका हूं। लंग्स के ठीक नीचे डायफ्राम होता है, लंग्स के ठीक नीचे डायफ्राम होता है। तो जब भी आप सांस, गहरी सांस लेते हैं, ये डायफ्राम थोड़ा सा नीचे चला जाता है और आपके लंग्स जो हैं वो और ज़्यादा एक्सपेंड हो जाते हैं। लंग्स ज़्यादा एक्सपेंड हो जाते हैं, मतलब अभी लंग्स इतने हैं, जब आपने गहरी सांस ली तो लंग्स एक्सपेंड हो जाएंगे, तो इसके अंदर ज़्यादा हवा भरी जा सकती है, ठीक है। ये डायफ्राम जो है वो नीचे हो जाता है। वोकल कॉर्ड वॉइस बॉक्स है, ये मैं आपको बता चुका हूँ। ट्रैकिया का काम भी मैं आपको बता चुका हूँ, ये सिर्फ हवा को ट्रांसफर करता है और नीचे जाके ब्रोंकाई में डिवाइड हो जाता है। लंग्स को कवर कर रहा है प्लूरी मेम्ब्रेन, जो कि उसको हार्डनेस प्रोवाइड करता है। लंग्स का काम क्या है, ये लंग्स जो है ब्लड को प्योरीफाई करता है। लंग्स ब्लड को प्योरीफाई करता है, इसका मतलब क्या हुआ ब्लड को प्योरीफाई करने का, ब्लड के अंदर ऑक्सीजन को मिक्स करता है, बेसिकली इसका ये मतलब है, ठीक है। लंग्स की बेसिक यूनिट क्या होती है, उसको एल्वियोलाई कहते हैं, और लंग्स के अंदर एक से लेके दो करोड़ एल्वियोलाई प्रेजेंट होते हैं। डायफ्राम नीचे जाता है, लंग्स एक्सपेंड करते हैं, लंग्स एक्सपेंड करेंगे तो ज़्यादा हवा लंग्स के अंदर भरी जा सकती है। ये पूरा प्रोसेस है। तो एक्सटर्नल रेस्पिरेशन कैसे हो रही है, एटमॉस्फेयर से हवा ली हमने लंग्स तक पहुंचा दी। एटमॉस्फेयर के अंदर ऑक्सीजन होगी, CO2 होगी और नाइट्रोजन होगी। तो जब हम सांस लेते हैं तो हम ज़्यादा ज़्यादा ऑक्सीजन लेते हैं। कितनी ऑक्सीजन लेते हैं, 20% हम ऑक्सीजन ले लेते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड मात्र 0.3% आती है जब हम सांस खींच रहे हैं, अंदर की तरफ भर रहे हैं। नाइट्रोजन कितनी आती है, 78% आती है। पर जब हम सांस को छोड़ते हैं तो 16% ऑक्सीजन निकलती है। जो हम सांस छोड़ रहे हैं, जो हवा निकल रही है, उसमें 16% ऑक्सीजन होती है और 3% कार्बन डाइऑक्साइड होती है। हमने कार्बन डाइऑक्साइड सिर्फ इतनी ली थी और निकाल कितनी दी, 3 से 4% निकाल दी।
नाइट्रोजन 78 परसेंट हमने ली थी और 78 परसेंट निकाल दी, तो हम कह सकते हैं कि नाइट्रोजन हमने जैसी ली वैसी वापस कर दी। ऑक्सीजन हमने ज़्यादा ली थी, कम वापस कर दी। कार्बन डाइऑक्साइड हमने कम ली थी और ज़्यादा वापस कर दी। इसलिए जब आप सांस छोड़ते हैं तो कहते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ी जा रही है, जब ऑक्सीजन लेते हैं तो कहते हैं कि, जब सांस लेते हैं तो कहते हैं कि ऑक्सीजन ली जा रही है। तो रेस्पिरेशन में कौन सी गैसेस पार्टिसिपेट करती हैं, तो आप उसमें लिख देंगे ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड करती है, नाइट्रोजन का पार्टिसिपेशन इसमें नहीं होता है। ये जो ऑक्सीजन है, ये जो गैसेस हैं, ये हम ब्लड में मिक्स कर देते हैं। ब्लड में भी किसके साथ मिक्स होती है? ब्लड के अंदर एक कंपोनेंट हम, हमने पहले ही बात की है, हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन जो है वो ऑक्सीजन के साथ, ऑक्सीजन के साथ अटैच हो जाता है और एक नया सब्सटेंस बनाता है जिसका नाम होता है ऑक्सी हीमोग्लोबिन, ऑक्सी हीमोग्लोबिन, ठीक है। यानी एच बी प्लस में ऑक्सीजन मिलके ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाते हैं जिसका फॉर्मूला होता है एच बी ओ टू, ठीक है। तो ऑक्सीजन को कौन ट्रांसफर कर रहा है? हीमोग्लोबिन हमारे बॉडी पार्ट्स में, बॉडी पार्ट्स में ले जाता है। हीमोग्लोबिन किसका हिस्सा है? ब्लड का हिस्सा है। तो जैसा भी ऑप्शन आएगा आप उस हिसाब से मार्क कर देंगे, ठीक है। थोड़ी बहुत ऑक्सीजन, बहुत ही नाम मात्र, ठीक है, लगभग एक से लेके पांच परसेंट तक ऑक्सीजन कौन ट्रांसफर करता है? प्लाज्मा। प्लाज्मा मेजरली क्या ट्रांसफर करता है? प्लाज्मा सी ओ टू को ट्रांसफर करता है, ऑक्सीजन की बहुत ही कम मात्रा ट्रांसफर करता है प्लाज्मा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब मैंने कहा कि हमारे ब्लड के अंदर ऑक्सीजन किसके साथ जाके मिल जाता है? हमारे ब्लड के हीमोग्लोबिन के साथ मिलके वो ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना लेता है। यानी कि अगर कभी हीमोग्लोबिन की कमी हो गई, आपके शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी हो गई, तो ऑक्सीजन किसके साथ अटैच करेगा? ऑक्सीजन ज्यादा अटैच नहीं कर पाएगा, तो आपके बॉडी पार्ट्स के पास सही से ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाएगी। तो कितना हीमोग्लोबिन आपके बॉडी को चाहिए होता है? आपके खून में हर 100 मिलीलीटर खून में पंद्रह, पंद्रह ग्राम हीमोग्लोबिन होना जरूरी है, ठीक है। हीमोग्लोबिन ये नॉर्मल इंसान का होता है। अगर कोई बीमार होता है तो 12 ग्राम पर 100 मिलीलीटर हीमोग्लोबिन हो जाता है। अगर वो आदमी ज्यादा ही बीमार है और उसका हीमोग्लोबिन 12 ग्राम से भी नीचे पहुंच गया है, तो हम ये कह देते हैं कि इस आदमी के पास अन-, इस आदमी को अनीमिया हो गया है, इस आदमी के पास हीमोग्लोबिन की कमी है, ठीक है। तो अनीमिया किस बीमारी का होता है? अनीमिया हीमोग्लोबिन से जुड़ा होता है। बारह में, बारह ग्राम से कम हो गया तो उसको अनीमिया कहा जाता है, ठीक है। हमारी बॉडी के अंदर हमने टॉक्सिन्स की बात की थी। टॉक्सिन क्या होता है? कोई भी ऐसी चीज जो हमारी बॉडी के लिए पॉइजन का काम करती है उसको हम टॉक्सिन कह देते हैं। तो हमारी बॉडी में जो लंग्स हैं, लंग्स के लिए कार्बन डाइऑक्साइड एक टॉक्सिन का काम करती है। तो कार्बन डाइऑक्साइड कौन लेके आ रहा है? इसमें आपको मेजरली याद रखना है कि प्लाज्मा सात परसेंट तक कार्बन डाइऑक्साइड प्लाज्मा लेके आता है, ठीक है। ये आपको मेजरली याद करना है, बाकी ये दोनों आप पढ़ लीजिएगा कि और बाइकार्बोनेट और कार्बो, कार्बी अमाइनो एसिड की फॉर्म में आते हैं वो, ठीक है। अब हम सेलुलर रेस्पिरेशन करेंगे। इजी चैप्टर है, इसके अंदर ज़्यादा वो नहीं है, जो मैंने डायग्राम में समझाया वही मेजर था।
सेलुलर रेस्पिरेशन में बेसिकली हम क्या करेंगे, हम एटीपी प्रोड्यूस करेंगे, एनर्जी प्रोड्यूस करेंगे, और उसके अंदर मेजर रोल किसका रहेगा, माइटोकॉन्ड्रिया का रहेगा, इसीलिए उसको पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है। तो सेलुलर रेस्पिरेशन के अंदर क्या होता है, ग्लूकोज को पायरुविक एसिड में कन्वर्ट किया जाता है और पायरुविक एसिड जो है वो लैक्टिक एसिड के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। ये एक पूरा प्रोसेस है। तो कई बार आपने देखा होगा एकदम से आप बहुत ज़्यादा दौड़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा दौड़ रहे हैं और एकदम से आपके पैर में अकड़न पड़ जाती है, आपके पैर की जो पीछे की मसल्स है वहाँ पे अकड़न पड़ गई, ठीक है, आपके पैर में अजीब तरीके का एक पेन स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। वो पेन क्यों होता है? क्योंकि आपकी मसल के अंदर लैक्टिक एसिड का बिल्डअप हो गया है। लैक्टिक एसिड का बिल्डअप होने की वजह से वो पेन होता है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। एटीपी की फुल फॉर्म एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, जो एनर्जी है वो हम एटीपी की फॉर्म में करते हैं। तो जो सेल है, सेल की रेस्पिरेशन जब होती है तो वो एटीपी रिलीज करता है, एटीपी बनाता है, एनर्जी बनाता है। कितनी एनर्जी बनाता है? अड़तीस एटीपी वो बना देता है, अड़तीस एटीपी सेल बना देता है। <clears throat> कितनी कितनी रेस्पिरेशन, कितनी हम कितनी सांस लेते हैं एक मिनट में? हम 12 से 15 साँसें एक मिनट में लेते हैं। जब आप बहुत तेज दौड़ रहे हैं, कुछ ज़्यादा ही मेहनत का काम कर रहे हैं, तो 30 से 35 सांस ले लेते हैं आप। आप ज़्यादा सांस क्यों लेते हैं? क्योंकि आपकी बॉडी ज़्यादा काम कर रही है, उसको ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत है, आपकी बॉडी को ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत है, और उसकी पूर्ति कैसे होगी? ज़्यादा सांस लेके उसकी पूर्ति होगी। हमारे लंग्स में ज़्यादातर कितनी हवा मौजूद होती है वो आप देख सकते हैं, 1200 मिलीलीटर रहती है। एक सांस में हम पंद्रह सॉरी पाँच सौ मिलीलीटर यूज़ करते हैं। और मैक्सिमम आप कितनी हवा भर सकते हैं अपने लंग्स के अंदर, तो 3000 मिलीलीटर तक आप मैक्सिमम हवा लंग्स के अंदर भर सकते हैं। मैंने क्या कहा कि जो सेल है, जब सेल रेस्पिरेशन करता है तो वो 38 एटीपी बनाता है, ठीक है। तो सेल भी तो रेस्पिरेशन कर रहा है, तो वो भी तो एक तरह का काम है, तो काम करने में भी एनर्जी लगती है। तो सांस लेने में एक सेल को कितनी एनर्जी लगती है? टू एटीपी एनर्जी लगती है। और काम करने के बाद वो कितनी एनर्जी बना देता है? वो अड़तीस एटीपी बना देता है। ये एक तरह से ये है कि उसने दो रुपए खर्च करके अड़तीस रुपए बना दिए, तो अब उसके पास कितने रुपए बचे? उसके पास छत्तीस रुपए बचे, ठीक है। एल्वियोलाई पॉल्यूशन और स्मोकिंग किसको अफेक्ट करती है? हमारी एल्वियोलाई को अफेक्ट करती है। रेस्पिरेशन में आपको इतना याद करना है। नर्वस सिस्टम, तो देखिए पहले भी आपको एग्जांपल दिया मैंने कि अगर किसी गर्म चीज़ के ऊपर आपका हाथ लगता है, आपने इसके ऊपर अपने हाथ को रख दिया, तो यहाँ पे कुछ नर्व्स होती हैं, ये नर्व्स एक सिग्नल ट्रांसमिट करती हैं हमारे ब्रेन तक। <clears throat> ब्रेन तक सिग्नल जाता है और ब्रेन जो है ये फील करता है कि तूने कुछ गड़बड़ कर दी, गर्म चीज़ पे हाथ रखा है, इसको तुरंत ही हटा ले, इसको तुरंत हटा ले, उसके वो एक्शन की कमांड देता है। तो हर एक चीज़ हमें अगर पेन फील हो रहा है तो वो भी इसलिए फील हो रहा है क्योंकि जो नर्व्स हैं उस पेन के सिग्नल को हमारे ब्रेन तक पहुंचा रही है कि हमें पेन हो रहा है, ठीक है। तो हर एक चीज़ जो हम फील करते हैं वो इस नर्व्स की वजह से फील की जाती है।
तो नर्वस सिस्टम के अंदर हम इन्हीं चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। तो नर्वस सिस्टम की या फिर अगर हम नर्वस सिस्टम के फंक्शनल यूनिट की बात करें तो वो होती है न्यूरॉन। हमारे ब्रेन के अंदर 100 बिलियन न्यूरॉन्स होते हैं और इन न्यूरॉन्स का काम क्या होता है, सिर्फ सिग्नल को रिसीव करना, ब्रेन तक पहुंचाना। ठीक है, 100 बिलियन होते हैं। इसका काम क्या है, स्टिमुलाई, स्टिमुलाई को रिसीव करता है, डिटेक्ट करता है और हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक उसको पहुंचा देता है। तो न्यूरॉन कुछ कुछ ऐसा दिखाई देता है। तो ये जो हिस्सा है, इस हिस्से को, ये वाला जो हिस्सा है, इस हिस्से को डेंड्रॉन कहते हैं, इस हिस्से को एक्सॉन कहते हैं। ये जो आपको यहाँ से ऐसे ऐसे निकलते हुए दिखाई दे रहे होंगे, ये होते हैं डेंड्राइट्स। डेंड्राइट का काम क्या होता है, डेंड्राइट सिग्नल रिसीव करता है, डेंड्राइट सिग्नल को रिसीव करता है। ये जो सिग्नल है यहाँ पे रिसीव होगा, रिसीव होने के बाद इस सिलेंड्रिकल ट्यूब में, ये सिलेंड्रिकल ट्यूब का क्या नाम है, एक्सॉन में, एक्सॉन के अंदर वो सिग्नल जो है आगे जाएगा, आगे जाने के बाद वो साइनेप्स में जाएगा। साइनेप्स, साइनेप्स ये सोलन पार्ट है और इस सोलन पार्ट के अंदर न्यूरोट्रांसमीटर लगे होते हैं। देखिए असली में एक्शन कहाँ हो रहा है, एक्शन यहाँ पे हो रहा है। आपको अगर कोई सुई चुभी है तो यहाँ पे चुभी है, कोई चीज गर्म लगी है तो यहाँ लगी है, उसका सिग्नल यहाँ तक पहुंचा। तो ये जो न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं ये क्या करते हैं, यहाँ पे ही दूसरा न्यूरॉन लगा होगा। दूसरा न्यूरॉन कैसे लगा होगा, ठीक है, दूसरा न्यूरॉन ऐसे लगा होगा। ये दूसरे न्यूरॉन का, ये दूसरे न्यूरॉन का एक्सॉन है और ये दूसरे न्यूरॉन का डेंड्रॉन है। यहाँ पे भी साइनेप्स बने होंगे, ठीक है, और यहाँ पे भी डेंड्राइट्स निकल रहे होंगे, ठीक है। तो क्या हुआ, सिग्नल यहाँ से आया, यहाँ से वो एक्सॉन से होता हुआ यहाँ आया, साइनेप्स में पहुंचा, साइनेप्स में न्यूरोट्रांसमीटर लगे हुए हैं और वो क्या करते हैं, यहाँ पे पहुंचा, न्यूरोट्रांसमीटर लगे हुए हैं, उससे वो इन डेंड्राइट्स को यूज करके दूसरे न्यूरॉन को, जो दूसरा न्यूरॉन यहां से चालू हो रहा है उस न्यूरॉन में सिग्नल पहुंचा देगा। ये जो न्यूरॉन का सिग्नल है वो दोबारा से ऐसे ट्रेवल करेगा और यहाँ पे पहुंच जाएगा। यहाँ पे भी डेंड्राइट है, ये डेंड्राइट अगले, अगले न्यूरॉन के साथ कनेक्टेड होंगे। अगला न्यूरॉन मान लीजिए ऐसे लगा हुआ है, ठीक है, ये अगला न्यूरॉन, ये अगले न्यूरॉन के डेंड्राइट्स हैं जो ये ऐसे लगे हुए हैं, ये उसका एक्सॉन है और ये उसके साइनेप्स हैं, ठीक है। तो एक के पीछे एक ऐसे न्यूरॉन लगा होता है, जो सिग्नल यहाँ पे हुआ वो सिग्नल यहाँ से ऐसे इसमें पहुंचा, इससे इसमें पहुंचा, इससे इसमें पहुंचा और ये ऐसे पहुंचा। ऐसे कर करके वो सिग्नल कहाँ पहुंच जाता है, हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक पहुंच जाता है। तो क्या हो रहा है, इसके अंदर जो सिग्नल है, सिग्नल कहाँ पे रिसीव होता है, सिग्नल रिसीव होता है डेंड्राइट्स के पास। डेंड्राइट सिग्नल रिसीव करता है। ये जो नेसल्स ग्रेन्यूल है इसका काम होता है कुछ प्रोटीन की सिंथेसिस, बस इतना ही आपको जानना है। ये नेसल्स ग्रेन्यूल क्या काम कर रहा है, ये प्रोटीन सिंथेसिस करता है हमारी न्यूरॉन के अंदर।
ठीक है, तो सिग्नल रिसीव होता है डेंड्राइट के पास, वो सिग्नल इस एक्सॉन नाम की ट्यूब के अंदर ट्रेवल करता है और कहां तक जाता है, साइनेप्स तक जाता है। साइनेप्स के अंदर एक न्यूरोट्रांसमीटर फ्लूइड लगा हुआ है। ये जो न्यूरोट्रांसमीटर फ्लूइड है इसके आगे लगे होते हैं डेंड्राइट्स। ये डेंड्राइट एक अगले न्यूरॉन के साथ कनेक्ट होता है, अगले न्यूरॉन से कनेक्ट है और वो आगे सिग्नल को ट्रांसमिट कर देता है। अब बात ये आती है कि ये जो एक्सॉन है ये एक सिलेंड्रिकल ट्यूब है जहां से इलेक्ट्रिकल सिग्नल पास हो रहा है। तो कभी ऐसा हो सकता है कि वो सिग्नल जो है, सिग्नल डेड होने लगे, सिग्नल जो है कमजोर होने लगे। तो हमने क्या लगा रखा है, हमने लगा रखी है एक माइलिन शीथ। तो जो एक्सॉन है इसको हमने ये जो काली काली बना रखी है, ये ये वाला हिस्सा, ये माइलिन शीथ होता है। माइलिन शीथ क्या करता है, सिग्नल को स्टिमुलेट करता रहता है, सिग्नल को स्टिमुलेट करता रहता है ताकि सिग्नल वीक ना पड़े। और जो रेनवीर नोड है, ये यहाँ पे जो ये आपको रेनवीर नोड दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, ये जो लाल से आपको दिखाई दे रहा है ये वाला हिस्सा, ये रेनवीर नोड होते हैं, ये सिग्नल को और भी ज्यादा आगे पहुंचा देता है, उसको और भी ज्यादा एम्पलीफाई कर देता है। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा हमारा न्यूरॉन का स्ट्रक्चर होता है। डेंड्रॉन क्या कर रहा है, वो इंफॉर्मेशन रिसीव करता है, नेसल्स ग्रैन्यूल प्रोटीन सिंथेसिस कर रहे हैं। एक्सॉन क्या होता है, एक सिलेंड्रिकल ट्यूब होता है जो इंफॉर्मेशन को, इंफॉर्मेशन इलेक्ट्रिकल इंपल्स की फॉर्म में होती है, इसको आगे फॉरवर्ड कर देता है। माइलिन शीथ उसी सिग्नल को, ये जो इंपल्स वाला सिग्नल है उसको स्टिमुलेट करता है और रेनवीर नोड उस सिग्नल की इंटेंसिटी को और बढ़ा देता है ताकि जो सिग्नल है वो कमजोर ना पड़े। एक्सॉन के एंड पॉइंट पे साइनेप्टिक साइनॉप्टिक नॉब लगी होती है जो कि सोलन पार्ट होता है। इस सोलन पार्ट के अंदर एक न्यूरोट्रांसमीटर फ्लूइड लगा होता है। ढेर सारे एक्सॉन का जब बंडल बन जाता है तो उसको नर्व कहा जाता है। ठीक है, तो जो न्यूरो सिग्नल है वो इस नर्व से पास होते हैं। दो न्यूरॉन कहाँ पे कनेक्ट होते हैं, साइनेप्स पे कनेक्ट होते हैं, वो ऑलरेडी मैं आपको दिखा चुका हूं। अब हमें टाइप्स ऑफ नर्वस सिस्टम पढ़ने हैं। तीन टाइप के नर्वस सिस्टम पढ़ने हैं। एक होता है आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम, जिसके अंदर आपकी ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड आएगी। ये आपका ब्रेन है और ये आपकी रीढ़ की हड्डी है। ये दोनों मिलके क्या बनाते हैं, ये दोनों मिलके बनाते हैं central nervous system. Spinal cord के बारे में थोड़ा सा हम अपने स्केलेटल सिस्टम में भी पढ़ेंगे, तो यहाँ पे थोड़ा सा लिमिटेड रहेगी इसकी। फिर हम देखेंगे पेरिफेरल नर्वस सिस्टम और फिर देखेंगे ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम। तो सबसे पहले हम सेंट्रल नर्वस सिस्टम देख रहे हैं। सेंट्रल नर्वस सिस्टम में हम ब्रेन देख रहे हैं, ठीक है, ब्रेन से लेके स्पाइन तक की चीज को देखेंगे। ये आपका ब्रेन है। ब्रेन जो है एक लेयर की तरह बना होता है। ब्रेन की स्टडी को क्या कहते हैं, न्यूरोलॉजी ब्रेन की स्टडी को कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। ब्रेन लेयर की तरह बना हुआ है। तो ये मान लीजिए एक गद्दा हमने ये ऊपर वाला लगा रखा है और इसका नाम होता है सेरेब्रम, ऊपर वाले का, ठीक है। इसके नीचे एक और गद्दा है। फिर ये जो है, ये इस हिस्से को हम कहते हैं कॉर्पस, कॉर्पस कोलोसम, इस हिस्से का नाम होता है कॉर्पस कोलोसम। इसके नीचे यहां पे ठीक है, इसके अंदर थैलेमस होता है, ये वाला जो हिस्सा ये थैलेमस है, और यहीं पे एक हमारा ग्लैंड लगा होता है, उस ग्लैंड का नाम है पिट्यूटरी ग्लैंड। ठीक है, पिट्यूटरी ग्लैंड। तो अगर क्वेश्चन आ जाए पिट्यूटरी ग्लैंड कहाँ पे आता है, पिट्यूटरी ग्लैंड ब्रेन में होता है। कैसे याद करेंगे? पिटाई हुई, पिटाई का सिग्नल कौन पता लगाएगा? ब्रेन पता लगाएगा। तो पिट्यूटरी ग्लैंड कहाँ पे है? आपके ब्रेन में है। इस तरह से आप याद कर सकते हैं। ठीक है, यहीं पे ही नीचे की तरफ इस जगह पे आपको हाइपोथैलेमस भी मिलेगा, हाइपोथैलेमस मिलेगा। ठीक है, इसके नीचे यहाँ पे जो मिलता है उसको पॉन्स कहते हैं, और नीचे आएंगे तो मेड्यूला होता है, सबसे नीचे स्पाइनल कॉर्ड होता है, और जो आपके सर के पीछे वाला हिस्सा होता है, सर के पीछे वाला हिस्सा, ये कलरफुल सा हिस्सा जो है ये होता है सेरेबेलम। ठीक है, तो अगर कोई आदमी को अगर मैं बनाऊं, ये उसका सर है, साइड प्रोफाइल अगर मैं किसी आदमी की बनाऊं, ये उसकी गर्दन है, ऐसे खड़ा है। ठीक है, ये उसकी नाक, होठ, चिन, गर्दन, और ये आदमी ऐसे खड़ा है। ठीक है, पेट वाला आदमी, उसका पेट निकला हुआ है ये। तो ये वाला जो हिस्सा होता है यहाँ पे आपको सेरेब्रम मिलेगा, ये आपके सेरेब्रम की लेयर है। यहाँ पे आपका ये थैलेमस, पिट्यूटरी ग्लैंड भी यहीं पे कहीं पे आपको दिखेगा, फिर हाइपोथैलेमस आता है, और ये कहाँ तक जाता है, ये जो है आपकी स्पाइनल कॉर्ड तक, यानी कि इस हिस्से तक, ये आपके स्पाइनल कॉर्ड तक आपका ये डायग्राम बना हुआ है। ठीक है, सेरेबेलम कहाँ पे है, इस जगह पे है। ठीक है, तो जो भी इंसान का ब्रेन होता है, जब कोई बच्चा पैदा होता है तो देखो आज की डेट में भी आपसे कहते हैं कि बादाम खा ले दिमाग तेज हो जाएगा, ऐसा नहीं होने वाला। जितना भी आपका दिमाग तेज होना था वो छः से सात साल के बीच में तेज हो जाता है। तो जब भी आपका फ्यूचर में बच्चा हो तो इतना ध्यान रख लेना कि आपके ब्रेन की जो डेवलपमेंट है वो केवल और केवल आपके लाइफ के शुरुआत के छः से सात साल में होती है, उसके बाद डेवलपमेंट ब्रेन की नहीं होती। आपका ब्रेन पूरी तरह से छः से सात साल में डेवलप हो जाता है। तो जब आपका बच्चा हो तो दो साल से लेके छः सात साल तक उसके न्यूट्रिशन का, देखिए न्यूट्रिशन का ख्याल तो आपको पहले दिन से लेके भी रखना होता है, पर ये जो साल है यहाँ पे मदर्स मिल्क बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, तो वो आप देते ही रहेंगे। लेकिन दो से छः साल का, सात साल का बच्चा जब तक नहीं हो जाता तब तक उसको बाहर से न्यूट्रिशन बहुत अच्छा देना है। आप यहाँ पे बादाम खिलाएं, खिचड़ी खिलाएं, कार्बोहाइड्रेट वाली चीज़ें खिलाएं, प्रोटीन भी उसके अंदर सही मात्रा के अंदर देते रहें। ठीक है, क्योंकि छः से सात साल के बाद ब्रेन डेवलप नहीं होगा। ब्रेन जो है लेयर की फॉर्म में होता है। ठीक है, याद हो जाए तो याद कर लेना, वरना ज़्यादा आपको इसमें वो नहीं करना। तीन लेयर कौन सी है? ड्यूरामेटर, ड्यूरामेटर है ये, मेटर, M A T R, metre नहीं है, ड्यूरामेटर, फिर अर्केनॉइड और पियामेटर। ठीक है, सबसे बाहर होती है ड्यूरामेटर, फिर बीच में होती है अर्का, और फिर नीचे होती है पिया। ठीक है, इन तीनों को मिला के मेनिंजेस कहा जाता है। और इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है कि आपके ब्रेन को प्रोटेक्ट करना। आपका ब्रेन जो है वो सॉफ्ट हिस्सा होता है, उसके ऊपर ये तीन लेयर लगी होती हैं। तीन लेयर किसकी हैं? पिया, पिया देखिए ब्रेन के सबसे पास होगा, पिया तो सबके पास होता ही है। और सबसे टॉप पे क्या होगा? ड्यूरेबल चीज लगानी होती है तो ड्यूरामेटर आ जाएगी सबसे टॉप पे, और बीच में अर्का, अर्का नॉइड आ जाएगा मिडल में। ठीक है, इन तीनों को मिला के मेनिंजेस कहा जाता है।
ठीक है, हर एक लेयर के बीच में ये जो सबसे ऊपर ड्यूरा मेटर है, ड्यूरा मेटर और अर्कानॉइड के बीच में एक फ्लूइड की लेयर होती है। ठीक है, फिर अर्कानॉइड और आपके पिया के बीच में, अर्कानॉइड और पिया के बीच में भी एक फ्लूइड की लेयर होती है। ये जो फ्लूइड की लेयर होती है, इस फ्लूइड को कहा जाता है सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड। क्या कहते हैं इसको हम? इसको हम सेरेब्रोफाइनल, सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड कहा जाता है। हर लेयर के बीच में ये पाई जाती है। पार्ट्स ऑफ ब्रेन की अगर बात की जाए तो हमारे सामने वाला जो हिस्सा होता है उसको फोर ब्रेन कहते हैं, बीच वाले हिस्से को मिड ब्रेन कहते हैं और सबसे लास्ट वाले हिस्से को हाइंड ब्रेन कहते हैं। इसमें जो सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट पोर्शन है वो हमारा मिड ब्रेन का है, जिसको हमें अच्छे से देखना है। इसके अंदर ये जो हम कर रहे हैं, देखिए मैं मजाक करूं, जो मिड ब्रेन है, बेसिकली मिड ब्रेन क्या करता है, इसका एक ही काम है, ये फोर ब्रेन को हाइंड ब्रेन के साथ कनेक्ट कर देता है। ठीक है, तो हाइंड ब्रेन क्या है, अगर हम अपने पुराने एग्जाम्पल पे चलें, ये आपका हाइंड ब्रेन है, ये पीछे का ब्रेन है आपका। तो पीछे के ब्रेन में आपके पास क्या है, सेरेबेलम है। पीछे के ब्रेन में आपके पास सेरेबेलम है और सेरेबेलम का काम क्या होता है, आपकी बॉडी का बैलेंस मेंटेन करके रखता है। ये बॉडी का बैलेंस मेंटेन करता है। आपने पी ली ढेर सारी दारू और दारू पीते ही आप लड़खड़ा के गिरने लगे। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ कि जब भी आप अल्कोहल पी लेते हैं, दारू पी लेते हैं, तो आपका जो सेरेबेलम है वो अफेक्ट हो जाता है, वो सही से काम नहीं कर पाता और आपकी बॉडी जो है वो सही से बैलेंस नहीं बना पाती। अगर कभी कोई आपके यहाँ पे इस जगह पे कोई जोर से थप्पड़ मार दे तो आपके गिरने के चांस ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि आपका बैलेंस एकदम से बिगड़ जाता है। तो ये आपके हाइंड ब्रेन का इतना फंक्शन हो जाएगा। मिड ब्रेन का क्या फंक्शन है, वो आपके फोर ब्रेन को हाइंड ब्रेन के साथ कनेक्ट कर रहा है। जो मेजर फंक्शन हमें देखना है, ठीक है, मेजर फंक्शन जो हमें देखना है वो आपका इसका फोर ब्रेन का फंक्शन है। तो फोर ब्रेन के फंक्शन में ये बाकी का जितना भी बचा ये आपका फोर ब्रेन है। तो फोर ब्रेन में सबसे बड़ा हिस्सा आपका सेरेब्रम का होगा। फिर इसके अंदर हमें ये सारी चीजें पढ़नी है, थैलेमस, हिपोथैलेमस, इन सब चीजों को हम अभी देखेंगे। तो देखिए जो दुनिया है, फोर ब्रेन जो है वो दो पार्ट में आप डिवाइड कर सकते हैं, सेरेब्रम और डाइएन्सेफेलॉन। डाइएन्सेफेलॉन तो पहले डाइएन्सेफेलॉन देख लेते हैं। जो दुनिया है वो बहुत ही ज़्यादा हिपोक्रेट है। आपने एक डायलॉग भी सुना होगा कि हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है। हिपोक्रेट क्यों कह रहा हूँ, हर कोई आपसे कहेगा कि भाई मोक्ष के पीछे भागो, दुनियादारी में कुछ भी नहीं रखा है, क्या करोगे बड़ी बड़ी गाड़ियां लेके, क्यों लड़कियों को तंग कर रहे हो, खुश रहो। ये सारी चीज़ें मोक्ष का वो ज्ञान बांटते रहते हैं। लेकिन असली में वो क्या करते हैं, असली में उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा पैसा चाहिए। असली में वो उनकी खुद की शादी हो रखी है तब भी दूसरी लड़कियों के साथ दूसरी लड़कियों को गंदी नज़र से देखते रहेंगे, क्योंकि उनके अंदर सेक्स की डिज़ायर भरी हुई है।
इनको बहुत ही ज़्यादा भूख लगती है, तो इन्हें सिर्फ एक रोटी से पेट भर जाना चाहिए, पर लालची इतने ज़्यादा हैं कि ये तीन तीन रोटी खा जाते हैं जब इन्हें दाल मखनी मिल जाती है। तो ये जो सारी की सारी चीज़ें हैं जहाँ पे हमारी ये चाहते आती हैं, ठीक है, कह रहे हैं हम मोक्ष की बात, लेकिन हिपोक्रेसी दिखा रहे हैं। ये हिपोक्रेसी क्यों दिखा रहे हैं? क्योंकि हमारे ब्रेन में, फोर ब्रेन में डायएंसेफेलॉन के अंदर एक चीज होती है हिप्पोथैलेमस, हिप्पोथैलेमस, हिप्पोथैलेमस नाम की चीज होती है जो हमारी ये सारी डिजायर्स को जन्म देती है। हमें हंगर लग रही है, भूख प्यास लग रही है, सैड हो रहे हैं, हैप्पी हो रहे हैं, दिल टूट गया तो हर्ट हो गए, सेक्स की डिजायर है, ये सारी चीज़ें आपकी हाइपोथैलेमस में होती हैं। याद करने के लिए आप हिपोक्रेसी से याद करेंगे कि मोक्ष की बात करते हैं लेकिन बाकी सारी डिजायर अपनी पाल के बैठे हुए हैं, तो हिपोथैलेमस हिपोक्रेट है, ठीक है, सारी की सारी डिजायर हिपोथैलेमस से आती हैं। फिर उसके बाद क्या होता है कि भाई ये सारी डिजायर हैं, घर वाले कहते हैं कि इसकी शादी करा दो, उसके बाद ही वो ठीक रहेगा। लेकिन जब उसकी शादी हो जाती है तो वो थैला लेके सिर्फ सब्जी मंडी से सब्जी ही खरीदने लायक रह जाता है, ठीक है, थैला उठा के डेली सब्जी मंडी में सब्जी खरीदने जाएंगे, ठीक है। तो हिपोथैलेमस डिजायर को जन्म देता है और थैला थैलेमस, थैलेमस रिप्रोडक्शन के लिए काम आता है, शादी के बाद ही तो रिप्रोडक्शन होगा, ठीक है। तो हिपोथैलेमस किस काम है? डिजायर्स के काम आता है, ठीक है। फिर थैलेमस शादी के बाद ही रिप्रोडक्शन होता है, तो थैलेमस रिप्रोडक्शन के लिए, रिप्रोडक्शन की चीजों को कंट्रोल करने के काम आता है। इस तरह से आप ये याद कर लेंगे। दोनों के दोनों फोर ब्रेन में पाए जाते हैं, फोर ब्रेन के डायएंसेफेलॉन सेक्शन में। ये बहुत ही छोटा सा सेक्शन होता है, एक बटा चौथाई ये हिस्सा लेता है। तो तीन बटा चौथाई हिस्सा कौन लेता है? वो सेरेब्रम लेता है। सेरेब्रम के अंदर हमारी बाकी सारी चीजें होती हैं। कैसी कैसी? आप कोई भी चीज देख रहे हैं, आपने पेड़ देखा, पेड़ देखने के बाद आपका दिमाग इंटरप्रेट करता है कि ओह मैंने पेड़ देखा है। अगर आपका दिमाग उसको इंटरप्रेट नहीं करेगा तो ये क्या है? ये सिर्फ आपका ब्राउन और ग्रीन कलर का कोई ऑब्जेक्ट है, आपको पता ही नहीं कि ये क्या चीज़ है। आपका ब्रेन बताता है कि वो ट्री है। तो ब्रेन के इस फंक्शन को कहते हैं कि वो विजुअल को इंटरप्रेट करता है। आप किसी की बात सुन रहे हैं, उस बात को प्रोसेस कर रहे हैं कि वो कहना क्या चाह रहा है, उसको प्रोसेसिंग ऑफ लैंग्वेज को भी ब्रेन करता है। और ब्रेन का कौन सा हिस्सा? सेरेब्रम में पेराइटल हिस्सा करता है। सेरेब्रम का जो फ्रंटल हिस्सा होता है, यहाँ पे हमारे आइडियाज आते हैं, यहाँ पे हमारी थॉट्स आती है, हमारी इंटेलिजेंस जो है वो ब्रेन के फ्रंट में आती है, ठीक है। सबसे आगे तो आपकी इंटेलिजेंस ही रहेगी, आपके आइडिया हमेशा फ्रंट में रहने चाहिए। फिर उसके बाद पेराइटल में आपकी विजुअल इंटरप्रिटेशन होती है। टेम्पोरल, टेम्पोरल के अंदर आपकी मेमोरी होती है, ठीक है। भले ही टेम्पररी के जैसा साउंड करता है, टेम्पररी के जैसा साउंड करता है, पर ये टेम्पररी नहीं है, इसके अंदर मेमोरी आती है, इसके अंदर आपके इमोशंस भी आते हैं। ऑसिपिटल, ऑसिपिटल आपकी विजन को कंट्रोल करता है, आपकी आंखें कहाँ देख रही हैं, क्या देख रही हैं, वो कंट्रोल करता है। तो ऑसिपिटल देखता है और पेराइटल उसको इंटरप्रेट कर लेता है। फिर उसको दे ऑसिपिटल ने देखा, पेराइटल ने उसको इंटरप्रेट कर लिया, फिर उसके बाद आपके पास आइडिया आया कि मैं इससे कुछ काम कर सकता हूँ, वो आइडिया आपके फ्रंटल में आता है। फिर आप सो गए, आप सो गए, आपको ध्यान ही, आप सो गए, आपने कुछ काम नहीं किया उसके पास। जब आप सुबह उठते हैं तो आपका जो टेम्पोरल एरिया है, आपके फोर ब्रेन का टेम्पोरल एरिया जो है वो याद दिलाता है कि याद है तूने, तेरे ऑसिपिटल एरिया ने कुछ देखा था, पैराइटल ने इंटरप्रेट किया था और तेरे फ्रंटल ने कुछ आइडिया सोचा था, वो सब तुझे याद है क्या, वो सब तुझे याद है क्या? अगर याद है तो तू आज उसके बारे में क्या सोच रहा है, तेरे इमोशंस क्या हैं, वो टेम्पोरल के अंदर हो जाएगा। यह आपका फोर ब्रेन हो गया। हाइंड ब्रेन के अंदर सेरेबेलम मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, बैलेंसिंग का काम करता है। अल्कोहल ले ली तो सबसे पहले सेरेबेलम अफेक्ट होता है। हाइंड ब्रेन के अंदर मेड्यूला भी होता है। मेड्यूला क्या करता है? मेड्यूला इनवॉलेंट्री फंक्शन करता है, ऐसी चीजें करता है जिनके ऊपर आपका ज्यादा कंट्रोल नहीं है। जैसे कि आप सांस ले रहे हैं, क्या आपको बार बार सोचना पड़ता है कि वो मैं सांस लेना भूल गया, मुझे सांस लेनी है? नहीं, वो अपने आप हो रहा है। जो आपने खाना खाया, खाना खाने के बाद क्या आप ऐसे करते हैं कि ओ मैंने खाना खा लिया, चलो मैं एक बटन दबाता हूं ताकि मेरे डाइजेस्टिव प्रोसेस स्टार्ट हो जाए। आप कोई बटन नहीं दबाते हैं, वो ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाता है। तो ऐसी चीजें जो आप खुद नहीं करते लेकिन वो अपने आप होती रहती हैं, सांस लेना, आपका ब्लड जो है वो फ्लो कर रहा है, इन चीजों को इनवॉलेंट्री फंक्शन कहते हैं, इनवॉलेंट्री प्रोसेस कहते हैं। तो मेड्यूला जो है वो इनवॉलेंट्री प्रोसेसेस को चेक करता है। सेरेबेलम से बैलेंसिंग हो रही है, देखिए बैलेंसिंग को कैसे याद करेंगे, बेल, बेलन की तरह लुढ़कते जाएंगे अगर आपके सेरेबेलम को अफेक्ट हो गया तो। मेड्यूला इनवॉलेंट्री प्रोसेस करता है, हाइंड ब्रेन हो गया। मिड ब्रेन सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन, सबसे ज्यादा फंक्शन इसी के ही है, और वो क्या है, ये फोर ब्रेन को हाइंड ब्रेन से कनेक्ट करता है, दैट्स इट. ठीक है, तो मैंने आपसे क्या कहा था, तीन तरह के सेंट्रल, तीन तरह के नर्वस सिस्टम पढ़ेंगे हम। एक है central nervous system. Central nervous system के अंदर हमने ब्रेन के बारे में पढ़ा, ब्रेन का फोर ब्रेन पढ़ा, मिड ब्रेन पढ़ा और हाइंड ब्रेन पढ़ा। हाइंड ब्रेन के अंदर हमने सेरिबेलम और मेड्यूला पढ़ा। मिड ब्रेन का ऐसा कोई फंक्शन नहीं है। फोर ब्रेन के अंदर हमने सेरिब्रम, डाई एनसेफेलॉन, इन चीजों के बारे में पढ़ा। ठीक है, अब हम देखेंगे सेंट्रल नर्वस सिस्टम हो गया, अब हम देखेंगे peripheral nervous system. Central nervous system consist करता है ब्रेन का, और ब्रेन के नीचे जा रही है एक स्पाइनल कॉर्ड इसका। ठीक है, तो जो भी नर्व्स ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड से जुड़ी होती हैं वो सारी सेंट्रल नर्वस सिस्टम का हिस्सा बन जाती हैं। लेकिन कुछ नर्व्स ऐसी भी तो होंगी जो अलग से कहीं पे पड़ी होंगी, तो वो जो अलग से पड़ी हुई नर्व्स होती हैं उनको कह देते हैं पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। तो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम वो होती हैं which are outside the network of brain and spinal cord. ठीक है, ज्यादा कुछ इसके अंदर देखना नहीं है, जो क्वेश्चन आएगा वो आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम से ही आएगा, पर बताना है इसलिए बता रहा हूं मैं। तो ये यहाँ पे दो तरह की नर्व्स मिलती हैं, एक एफेरेंट और एक ईफेरेंट। ठीक है, सॉरी, ये ये नॉर्मल फंक्शन है, ये पेरिफेरल का नहीं आता, ये नर्व्स का नॉर्मल काम है। जो नर्व्स हैं वो दो तरह की हो सकती हैं, एफेरेंट और ईफेरेंट। अगर कोई इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशन कोई नर्व्स सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक लेके आ रहा है तो उस नर्व को हम एफेरेंट नर्वस सिस्टम कहेंगे। अगर कोई इंफॉर्मेशन सेंट्रल नर्वस सिस्टम से हमारे किसी ऑर्गन तक जा रही है, ऑर्गन तक जा रही है कोई इंफॉर्मेशन, तो उसको ईफेरेंट नर्व्स कहेंगे। ठीक है, यहाँ पे मैं कंफ्यूज हो गया था, आप इसको प्लीज करेक्ट कीजिएगा। पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में दो तरह की नर्व्स होती हैं, क्रेनियल नर्व्स और स्पाइनल नर्व्स। सिर्फ आप इनके पेयर याद कर लें। क्रेनियल नर्व्स के 12 पेयर होते हैं, स्पाइनल नर्व के 31 पेयर होते हैं। ठीक है, ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, तीन तरह के नर्वस सिस्टम की बात हो रही है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, फिर पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, फिर ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम। तो ऑटोनॉमिक से ही आपको याद रहना चाहिए, जो ऑटोमेटिकली चलता रहे उसी के जैसा साउंड कर रहा है ना, तो ये उन सारी चीजों को कंट्रोल करता है जो ऑटोमेटिकली चलती रहती है, यानी कि इनवॉलेंट्री प्रोसेसेस। इनवॉलेंट्री प्रोसेसेस के लिए हमने सेंट्रल नर्वस सिस्टम में भी हाइंड ब्रेन के अंदर पढ़ा है मेड्यूला के बारे में। मेड्यूला भी इनवॉलेंट्री प्रोसेसेस को करता है और ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम भी ऐसे ही प्रोसेसेस के ऊपर काम करता है जो कि इनवॉलेंट्री है। तो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम क्या करता है, आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम, आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम कोई कमांड, कोई कमांड भेज रहा होगा किसके पास, ऐसे ऑर्गन्स के पास जो कि इनवॉलेंट्री फंक्शन कर रहे हैं। ऐसे ऑर्गन कौन से होते हैं, जैसे कि आपका डाइजेस्टिव सिस्टम। तो डाइजेस्टिव सिस्टम में जो ऑर्गन इन्वॉल्व हैं उसके लिए आपको तो कोई बटन ऑन नहीं करना होता ना अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को ऑन करने के लिए, तो वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम इनके पास एक कमांड भेजता है डाइजेस्टिव सिस्टम के पास कि खाना आ गया, चल एंजाइम रिलीज कर, वो अपने आप ही होता रहता है। फिर ऐसी ब्रीदिंग वाला पार्ट है, तो ब्रीदिंग को भी कौन कंट्रोल कर रहा है, आपका ब्रेन कंट्रोल कर रहा है। अगर आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम खराब हो गया तो आप ब्रीदिंग भी नहीं कर पाएंगे। तो ब्रीदिंग एक ऐसा प्रोसेस है जिसपे इंसान खुद से नहीं कर रहा, मतलब आप अपने दिमाग को याद नहीं दिलाते हैं कि मुझे सांस लेनी है, लेकिन आपका दिमाग ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली सांस दिलाने का काम करता रहता है। तो जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम से इंफॉर्मेशन को इन इनवॉलेंट्री ऑर्गन्स तक ले जाएगा, इनवॉलेंट्री ऑर्गन्स तक ले जाएगा, ऐसे नर्वस सिस्टम को ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम कहते हैं। <clears throat> दो तरह का ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम होता है, सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक। ये कैसी चीजों को कंट्रोल करते हैं, जैसे हार्ट बीट, हार्ट बीट एक्सेलरेट करनी है तो सिंपैथेटिक ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम करेगा, हार्ट बीट को लो करना है तो पैरासिम्पैथेटिक ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम करेगा। तो ये इस तरह के एग्जांपल हैं, इसको आपको रटने की जरूरत नहीं है, सिर्फ समझ लीजिए कि इनवॉलेंट्री के ऊपर ये काम कर रहा है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम से इंफॉर्मेशन को इनवॉलेंट्री तक ले जा रहा है। ठीक है, नार्को टेस्ट जब होता है, नार्को टेस्ट के अंदर क्या करते हैं, एक आदमी को बेहोश करके उसको एक केमिकल दिया जाता है, फिर उससे क्या हो जाता है, उसका उसका अपने ऊपर होश नहीं रहता, काबू नहीं रहता और उससे हम सच उगलवा लेते हैं। तो जो क्वेश्चन आता है वो ये आता है कि किस तरह का केमिकल यूज होता है, तो उसका नाम है सोडियम अमाइटल। ब्रेन मैपिंग के अंदर क्या होता है, ब्रेन मैपिंग के अंदर हम ब्रेन की इंपल्सेस को, ब्रेन जो कमांड दे रहा है उन कमांड को हम मैप करते हैं कि वो कैसी कैसी कमांड दे रहा है इसके अंदर। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं और आपको लग रहा है कि हम आपकी प्रिपरेशन में आपकी मदद कर रहे हैं, आपकी प्रिपरेशन में वैल्यू ऐड कर रहे हैं, तो आप इस यूपीआई आईडी पर हमें कुछ सहयोग कर सकते हैं पैसे डोनेट करके। ये अमाउंट कितनी भी हो सकती है, ग्यारह रुपये, इक्कीस रुपये, इक्यावन रुपये, आपके द्वारा डोनेट की हुई हर एक अमाउंट हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा हमें सपोर्ट प्रोवाइड करेगी। ये रिक्वेस्ट सिर्फ उन लोगों के लिए है जो कि सक्षम है, जो कि केपेबल हैं हमें डोनेट करने के लिए। अगर आप डोनेट नहीं भी कर सकते तो भी किसी तरह का गिल्ट नहीं है, आप बस वीडियो से अच्छे से सीखते रहिए। वीडियो पे आप अपना लाइक कीजिए, कमेंट छोड़िए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। पीडीएफ आप हमारे Telegram Channel से डाउनलोड कर सकते हैं। अगला सिस्टम जो है वो हम स्केलेटल सिस्टम करेंगे, कंकाल तंत्र। <clears throat> इसके अंदर हम हड्डियों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस चैप्टर के अंदर देखिए ज़्यादा समझाने का नहीं है, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें रटने वाली हैं। मेरा सजेशन ये होगा कि आप सिर्फ हड्डियों का जो जो भी हम हड्डियां देखते जाएंगे स्केलेटल सिस्टम के अंदर कुछ एरियाज देखते जाएंगे, उन एरियाज का जो फंक्शन है, जो उसका काम होगा, आप उस काम के ऊपर ज़्यादा फोकस करें, ठीक है। इसके ऊपर फोकस ना करें कि किस हिस्से में कितनी हड्डियां होती है। मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया है, लेकिन जो फोकस मेजर होना चाहिए वो फंक्शन के ऊपर होना चाहिए। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन नहीं है ये, लेकिन फिर भी हम इसको कवर करके चलेंगे। देखिए स्केलेटल सिस्टम में सबसे टॉप पे आता है स्कल, हमारी खोपड़ी, ठीक है। ये अपर पार्ट होता है और इसका जो फंक्शन है वो होता है हमारे ब्रेन को प्रोटेक्ट करना। तो यही क्वेश्चन बन सकता है कि स्कल का फंक्शन क्या है, ब्रेन को प्रोटेक्ट करना। स्कल के अंदर अट्ठाईस हड्डियां होती हैं, बाईस हड्डियां तो डायरेक्टली स्कल के अंदर होती हैं, छह हड्डियां हमारे कान में होती हैं, ईयर बोन्स, ठीक है। तो अगर ईयर बोन्स को मिला दिया जाए स्कल के अंदर तो अट्ठाईस हड्डियां होती हैं, वरना बाईस कहलाई जाती हैं। ये देखिए ये साइड प्रोफाइल है, ये फ्रंटल एरिया होता है हमारे स्कल का, ये पेराइटल एरिया होता है, ये टेम्पोरल एरिया होता है। इसके बारे में अभी दो सेकंड पहले ही हमने बात की है सारी की सारी, ठीक है। यहाँ पे एक स्फेनॉइड नाम की भी हड्डी होती है और यहाँ पे एक इटमॉइड नाम की हड्डी होती है। यहाँ पे एक बोन होती है जिसका नाम होता है हायोइड। ये हमारे टंग के टंग के नीचे पाई जाती है, गर्दन में टंग के नीचे पाई जाती है ये हायोइड बोन, ठीक है। ये जो लिखा हुआ है ये नंबर इसके ये बताते हैं कि क्रेनियम में आठ हड्डियां हैं, फेशियल में चौदह हड्डियां हैं, ईयर बोन में छह हड्डियां हैं, उनके नाम दिए हुए हैं। तो एक बार आप रीड कर लीजिएगा, पर बहुत ज़्यादा इसके ऊपर आप ऑब्सेस नहीं करेंगे कि मैं इसको एकदम रट के चलूँ, एकदम रटना नहीं है, जितना याद हो जाए इसमें उतना याद करेंगे, ठीक है। फेस की जो हड्डियां होती हैं वो ये सारी होती हैं, नोज़ में पांच होती हैं, आईज में चार होती हैं, ये इस तरह की हड्डियां हैं।
ठीक है, अभी तक स्कल का फंक्शन हमें एक अच्छे से याद करना है। स्कल से हम थोड़ा सा नीचे आएंगे तो रिब केज मिलता है। रिब केज, पसलियां, पसलियां कितनी होती हैं? ये 24 पसलियां होती हैं जो पेयर की फॉर्म में होती हैं, यानी कि 12 पसलियां यहाँ पे हैं और 12 पसलियां यहाँ पे हैं। इन दोनों के बीच में एक हड्डी जा रही होती है, उस हड्डी का नाम होता है स्टर्नम। स्टर्नम हड्डी का नाम होता है। इस नाम को हमने जब हार्ट वाला चैप्टर किया था तो उसमें भी मैंने बताया था कि स्टर्नम से लेफ्ट साइड पे हार्ट का ज्यादातर मास जो है वो लेफ्ट साइड पे होता है स्टर्नम के, ठीक है, थोड़ा सा राइट साइड पे होता है। तो ये वही चीज है, स्टर्नम जो है दोनों रिब्स के बीच में होती है। हमारी रिब्स कितनी है? बारह, बारह पेयर हैं रिब्स के, यानी 24 रिब्स हैं, यानी कि 1 2 3 4 ऐसे करके रिब्स होंगी, ठीक है। या फिर अगर पेयर में देखें तो 1 2 3 4 5 6 7, फिर 8 9 7, 8 9 10 11 और 12, ठीक है। यहाँ पे 13 14 15 16 17 18 ऐसे कर करके 24 तक जाएंगी। तो 1 से लेके 7 तक ये वाली जो रिब्स हैं ये सारी की सारी स्टर्नम से कनेक्टेड होती हैं। किससे कनेक्टेड होती हैं? जो ये बीच में हड्डी जा रही है स्टर्नम की, इस हड्डी से ये 7 रिब्स कनेक्ट होती हैं। 7 रिब्स यहाँ की कनेक्ट होंगी, 7 रिब्स यहाँ की कनेक्ट होंगी। तो ये जो 1 से लेके 7 तक रिब्स होती हैं इनको ट्रू रिब्स कहा जाता है, ठीक है। फिर 8 9 10 को फॉल्स रिब्स कहा जाता है क्योंकि ये स्टर्नम से जुड़ी नहीं होती। फिर 11 और 12 को फ्लोटिंग रिब्स कहा जाता है, ये हमारे थोड़ा पीछे की तरफ होती है, हिप्स के थोड़ा सा ऊपर होती हैं, ये फ्लोटिंग रिब्स कहलाई जाती हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये रिब्स होती हैं। इनका काम क्या होता है रिब्स का, ठीक है। अगर हम स्टर्नम और रिब्स इन सबको एक साथ ले लें तो इसको कहा जाता है रिब केज। <clears throat> रिब केज का काम क्या होता है? ये सॉफ्ट ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट करती है। सॉफ्ट ऑर्गन को से हार्ट और आपके लंग्स, हार्ट और लंग्स को प्रोटेक्ट करने का काम किसका होता है? रिब केज का होता है। क्या ये मोबाइल होते हैं? क्या ये हड्डियां हिल सकती हैं? तो बहुत लिमिटेड मोबिलिटी है। आप इसको कैसे चेक कर सकते हैं? अपनी छाती में बहुत ज्यादा सांस जब आप भर लेंगे तो आपकी छाती थोड़ी सी फूलती है, उस केस में आपका रिब केज थोड़ा सा एक्सपेंड कर जाता है, ठीक है। तो बहुत ही लिमिटेड मोबिलिटी होती है। चेस्ट बोन को स्टर्नम भी कहा जाता है, ये जो स्टर्नम है इसको चेस्ट बोन भी कहते हैं। वर्टिब्रल कॉलम, तो देखिए या यहाँ पे आपकी खोपड़ी रखी हुई है, स्कल रखा हुआ है, ठीक है। स्कल के नीचे जो हड्डियां जा रही हैं उसको हम वर्टिब्रल कॉलम कहते हैं। इसमें आपको सिर्फ दो नाम अच्छे से याद रखने हैं, एक है एटलस और दूसरा है एक्सिस। आपकी खोपड़ी जिसके ऊपर रखी हुई है उसको एटलस कह देते हैं, तो एटलस आपकी स्कल का बेस बनता है। फिर आप अपनी खोपड़ी को इधर से उधर, अपनी गर्दन को आप दाएं से बाएं हिला सकते हैं। ये जो रोटेशन में हेल्प करती है तो कौन सी हड्डी करती है? एक्सिस हेल्प करती है। एटलस जो है वो स्कल का बेस है, रोटेशन एक्सिस करवाती है। वर्टिब्रल कॉलम क्या करता है? ये आपकी पूरी की पूरी रीढ़ की हड्डी कह लीजिए, ये आपको क्या करता है? ये आपकी बॉडी को सपोर्ट प्रोवाइड करता है, वरना आपकी जो शरीर है वो नीचे गिर जाएगा। कितनी होती हैं? बच्चों के अंदर 33 होती हैं, अडल्ट के अंदर 26 होती हैं। स्पाइनल कॉर्ड क्या होता है? स्पाइनल कॉर्ड क्या होता है? स्पाइनल कॉर्ड ढेर सारी नर्व्स का बंडल होता है, ढेर सारी नर्व्स का बंडल होता है। इस नर्व्स के बंडल को हम इनवर्टिब्रल कॉलम भी कह सकते हैं, ठीक है। ये बंडल ऑफ इनवर्टिब्रल कॉलम, इसके अंदर नर्व्स पाई जाती हैं ढेर सारी, और ये जो स्पाइनल कॉर्ड है ये ढेर सारे ऑर्गन्स को हमारे ब्रेन से जोड़ने का काम करती है। तो जो भी सिग्नल होता है वो सिग्नल स्पाइनल कॉर्ड से होता हुआ हमारे ब्रेन के अंदर जाता है। ये आपको जरूर याद रखना है कि वो ब्रेन तक हमारे सिग्नल को पहुंचाने में स्पाइनल कॉर्ड का एक मेजर रोल रहता है, ठीक है। ये सब आप याद कर लीजिए। मैं इन सबको प्रेफर नहीं करता हूँ कि आप इतना याद करें कि किसमें कितनी हड्डियां हैं, क्योंकि ये पूछना ज़्यादातर एग्जाम्स में पूछा नहीं जाता और याद रखना भी मुश्किल हो जाता है, ठीक है। आप ये फॉर्मूला याद कर लीजिएगा, C seven T twelve L five. तो सर्वाइकल की सात होती हैं, थोरेसिक की बारह होती हैं और लंबर की आपकी पाँच होती हैं, ठीक है। पेक्टोरल गर्डल, ये पीछे से अगर मैं किसी आदमी को देखूं, पीछे से आदमी खड़ा है, ये उसके बाजू हो गई, ये उसका धड़ हो गया, शरीर हो गया, ये उसकी बाजू है, ठीक है, और ये उसका सर, ये पैर हो गए। अगर मैं पीछे से देखूं तो पीछे से, पीठ के पीछे से यहाँ पे एक मसल, एक वो हड्डी मुझे दिखाई दे रही होगी। उस हड्डी को, उस हड्डी को मैं क्या कहूंगा, उस हड्डी को मैं कहूंगा कॉलर बोन, सॉरी, उस हड्डी को मैं कहूंगा स्कैपुला, उस हड्डी को मैं कहूंगा स्कैपुला, ठीक है। इस स्कैपुला के टॉप पे जो हड्डी लगी होगी उसको मैं कहूंगा कॉलर बोन, ठीक है। तो जब आप सामने से देखेंगे इस आदमी को तो उसकी गर्दन के नीचे आपको ऐसे दो हड्डियां दिख रही होंगी। ये गर्दन मतलब सामने से आपको दिखाई दे रही है, ये पीछे तक जाती हैं, ठीक है। तो अभी हम पीछे से बात कर रहे हैं, पीछे से पीठ पे यहाँ पे स्कैपुला है और स्कैपुला के ठीक ऊपर ये स्कैपुला वाला हिस्सा है और स्कैपुला के ठीक ऊपर एक और हड्डी रखी होती है जिसका नाम होता है कॉलर बोन या फिर ब्यूटी बोन। सामने से आप देखेंगे तो ये बहुत ही प्रोमिनेंटली दिखाई देगी और पीछे से देखेंगे तो ये स्कैपुला आपको दिखाई देगा, ठीक है। स्कैपुला को ब्लेड बोन भी कहते हैं और क्लेविकल भी कहते हैं। ये शोल्डर के अंदर आपको पाई जाती है, फ्लैट बोन भी इसका नाम होता है, ठीक है। यहाँ पे एक ऐसे गड्ढा सा सॉकेट सा बना होता है, ऐसा सॉकेट बना होता है। ये आपकी कॉलर बोन, ये आपकी ये आपकी स्कैपुला, ये जो गड्ढा सा बना हुआ है, ये सॉकेट सा बना हुआ है, इस सॉकेट से हमारी बाजू चालू होती है। इस सॉकेट का नाम दिया जाता है पेक्टोरल गर्डल, पेक्टोरल गर्डल इसको नाम दिया जाता है। तो जो हमारी बाजू चालू हो रही है तो बाजू का ऊपर वाले हिस्से में जो हड्डी होती है उसका नाम होता है ह्यूमरस, ठीक है। नाम अच्छे से याद रखना है, ये है ह्यूमरस। सेम इसी तरह से जब हम पैर पढ़ेंगे तो पैर में भी क्या होगा, पैर में भी एक गर्डल बना होगा, एक सॉकेट बना होगा, उस सॉकेट से आपका पैर स्टार्ट हो रहा होगा। तो पैर की ये वाली हड्डी हो जाएगी फेमुर, बाजू की ये वाली हड्डी हो गई ह्यूमरस, ठीक है। तो जब मैं ये पढ़ा दूं तो आप एक बार इसको ऐसे पढ़ना कि हाथ की हड्डी ह्यूमरस थी, पैर की फेमर थी, इस तरह से आप इसको पढ़ना। तो सबसे टॉप पे शोल्डर से जो आपकी बाजू निकल रही है तो जो हड्डी होती है उस हड्डी को कहते हैं ह्यूमरस। ह्यूमरस के नीचे दो हड्डियां जुड़ी होती हैं, दो हड्डियां हैं ये, ठीक है। मैं इसको रब करके दिखाता हूं।
ध्यान से देखिए, दो हड्डियां आपको दिख रही हैं, एक हड्डी तो ये दिख रही होगी आपको, ये वाली, और एक हड्डी दिख रही है ये वाली। इस हड्डी का नाम होता है रेडियस और इस हड्डी का नाम होता है उल्ना। तो रेडियस और उल्ना बीच में ये गैप होता है, यहाँ पे कोई भी हड्डी नहीं है, ठीक है। फिर आपकी कलाई आ जाती है, कलाई में जो हड्डी होती है उसका नाम होता है कार्पल। कार्पल से कुछ हड्डियां ऐसे जा रही होती हैं जिसका नाम होता है मेटाकार्पल। फिर उंगलियों के अंदर जो हड्डियां होती हैं उसका नाम होता है फिलांजेस, ठीक है। आपके पैरों की जो उंगलियां होंगी, पैरों की उंगलियों में जो हड्डी होंगी उनका भी नाम फिलांजेस होगा, ठीक है। तो आपका पैर ऐसे है, मान लीजिए ये आपका पैर है, ये आपका पैर है मान ले, तो यहाँ पे फेलांजेस होंगी, यहाँ पे मेटाकार्पल होगी, यहाँ पे कार्पल होगी, ठीक है। ये आपको याद रखना है, यहाँ पे कार्पल होगी। और हाथ में कार्पल कहाँ पे होती है? आपकी कलाई में होती है। कलाई से जो हड्डियां जा रही हैं वो मेटाकार्पल, पैर के यहाँ पे मेटाकार्पल जा रही हैं, ये वाली, ठीक है, ये मेटाकार्पल। और उंगलियों में जो जा रही हैं वो तो फेलांजेस ही रहेंगी, ठीक है। हाथ में ये रेडियस और उल्ना जा रही है और ऊपर ह्यूमरस जा रही है। हाथ में टोटल आपकी तीस हड्डियां होती हैं एक हाथ में, तो टोटल हड्डियां हो गई आपकी साठ, ठीक है। अब पैर का देख लेते हैं। पैर जो है हिप जॉइंट से जुड़ा होता है। ये हिप की हड्डी है, हिप की हड्डी में दो गर्डल बने हुए हैं, ठीक है, एक गर्डल ये, एक गर्डल ये, ठीक है। गर्डल मतलब सॉकेट बना हुआ है, इस सॉकेट से एक पैर निकलना चालू होगा। तो यहां से पैर निकलना चालू हो रहा है, तो जो सबसे पहली हड्डी होती है उसका नाम होता है फेमुर, फेमुर हड्डी होती है। फिर फेमुर के बाद दो हड्डियां ऐसे जुड़ी होती हैं, हाथ में भी ऐसी दो हड्डियां जुड़ी हुई थी, एक थी रेडियस और एक थी उल्ना। पैर के अंदर जो ये हड्डियां जुड़ी होती हैं इसका नाम होता है टिबिया और फेबुला। इन दोनों के बीच में एक छोटी सी हड्डी और होती है ये वाली, जिसका नाम होता है पटेला, पटेला, ठीक है। हाथ की कलाई में हड्डी का नाम होता है टार्सल, पैर की इस एड़ी वाले हिस्से में जो हड्डी होती है उसका नाम टार्सल होता है। फिर कलाई से जो हड्डियां जा रही होती हैं वो मेटाटार्सल होती हैं, ऐसी पैर के अंदर इस एड़ी से जो हड्डियां जा रही हैं वो मेटाटार्सल। उंगलियों में जो हड्डियां होती हैं वो फेलांजिस होती हैं। तो पैर की कितनी हड्डियां? तीस हड्डियां, ठीक है। अब हम जॉइंट्स की बात करेंगे। जॉइंट क्या करते हैं? देखिए हमारे शरीर में हड्डी से हड्डी को भी जोड़ना है और हड्डी से हमें मसल्स को भी जोड़ना है, ये मसल्स हैं, ठीक है। बोन से बोन को भी जोड़ने का काम करना होता है और बोन से मसल्स को जोड़ने का भी काम करना होता है, ठीक है। बोन से बोन को जोड़ा, बोन से मसल्स को जोड़ा। तो बोन से बोन्स को कौन जोड़ता है? बोन से बोन्स को लिगामेंट जोड़ते हैं। तो ऐसे ये लिगामेंट लग जाते हैं, ये लिगामेंट एक बोन को दूसरी बोन से जोड़ देता है। जबकि मसल, मसल और बोन को जोड़ने के लिए जो चीज लगी होती है उसका नाम होता है टेंडन, टेंडन, ठीक है, टेंडन उसका नाम होता है। तो अगर हम लिगामेंट की बात करें तो क्या होता है, एक बोन आ रही है ये रही बोन, और एक बोन आ रही है ये, ठीक है। इसको मैं एक बारी दोबारा से बना देता हूँ, यहाँ पे बनाता हूँ। एक बोन ऊपर से आ रही है ये बोन, और एक बोन नीचे से आ रही है ये वाली, ठीक है। ये दो बोन है, ठीक है, दो बोन और ये दो बोन। इस बोन के ठीक ऊपर एक परत चढ़ी होती है, एक परत चढ़ी होती है और इस बोन के ठीक ऊपर भी एक परत चढ़ी होती है। इस परत का नाम, परत को हम हमेशा मेम्ब्रेन कहते हैं, इस मेम्ब्रेन का नाम होता है साइनोवियल, साइनोवियल मेम्ब्रेन। इस मेम्ब्रेन का नाम है साइनोवियल मेम्ब्रेन। दोनों पे चढ़ी होती है, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, इन दोनों जगहों पे ये जो चीज होती है इसको हम लिगामेंट कहते हैं, लिगामेंट कहते हैं। तो इस लिगामेंट और ये दोनों साइनोवियल मेम्ब्रेन के बीच में एक फ्लूइड जैसी चीज होती है जिसका नाम होता है साइनोवियल फ्लूइड, साइनोवियल फ्लूइड इसका नाम होता है, ठीक है। तो दो हड्डियों को जोड़ने का काम कौन कर रही है? लिगामेंट कर रही है। लिगामेंट और साइनोवियल मेम्ब्रेन के बीच में जो फ्लूइड होता है उसका नाम होता है साइनोवियल फ्लूइड। स्केलेटन के अंदर ही <clears throat> कुछ बातें और हैं जो हमें जाननी है। स्केलेटल सिस्टम का टाइप क्या होता है, कितने टाइप के स्केलेटल सिस्टम होते हैं? तो जो स्केलेटल सिस्टम होता है वो दो तरह का होता है, या तो वो एक्सोस्केलेटन होगा, एक्सोस्केलेटल सिस्टम होगा, ठीक है, या फिर वो एंडोस्केलेटन सिस्टम होगा, ठीक है। जो एक्सोस्केलेटन सिस्टम होता है ये वो सिस्टम होता है जो आपके बॉडी के सरफेस पे पाया जाता है, बॉडी के सरफेस पे पाया जाता है, जैसे कि आपके नाखून, आपके नाखून आपकी बॉडी के सरफेस पे पाए जाते हैं। आपके बाल, हेयर, हेयर भी एक तरह का स्केलेटल सिस्टम का पार्ट होता है, ये आपको याद रखना है। जो पक्षी होते हैं, पक्षियों के जो विंग्स होते हैं, पंख होते हैं, वो सारे के सारे एक्सोस्केलेटन का पार्ट होते हैं। इसकी एक खासियत जो आपको याद रखनी है वो ये कि यहाँ पे ब्लड की सप्लाई नहीं होती। इन जगहों पे आप बाल काटते हैं, नाखून काटते हैं, क्या वहाँ पे ब्लड निकलता है? ऐसे ही पंख काटने पे भी ब्लड नहीं निकलता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कोई भी खून नहीं आ रहा होता है। जो दूसरे तरीके का एंडोस्केलेटल सिस्टम है, एंडोस्केलेटल सिस्टम, यहाँ पे ब्लड की सप्लाई होती है, ब्लड की सप्लाई होती है। ये जो एंडोस्केलेटल सिस्टम है ये बहुत ही अच्छे से वेल डेवलप्ड सिस्टम होता है, वेल डेवलप्ड सिस्टम होता है। और ये सिस्टम पाया जाता है इनसाइड दी बॉडी, बॉडी के अंदर पाया जाता है ये सिस्टम। ये सिस्टम दो पार्ट में आप डिवाइड कर सकते हैं, या तो ये एक्सियल सिस्टम होगा या फिर अपेंडिकुलर सिस्टम होगा, ठीक है। या तो एक्सियल सिस्टम होगा या फिर अपेंडिकुलर सिस्टम सिस्टम होगा। अपेंडिकुलर सिस्टम का मतलब जहां पे अपेंडेजेस लगे हुए हैं, अपेंडेजेस आपके होते हैं जैसे कि आपके हाथ और आपके पैर, ठीक है। तो ये जो अपेंडिकुलर सिस्टम यहाँ पे बन जाएगा। एक्सियल सिस्टम क्या होता है? एक्सियल सिस्टम वो सिस्टम होता है जो आपकी बॉडी को सीधा रखने का काम कर रहा है, जो आपकी बॉडी को सीधा रखने का काम करेगा वो एक्सियल सिस्टम बन जाएगा। इसके अंदर आपकी स्कल आ जाएगी, जो अभी हमने देखी स्कल हो जाएगी इसके अंदर। इसके अंदर आपका रिब केज आएगा, ये भी हम देख चुके हैं। वर्टिब्रल कॉलम आएगा, इसको भी हम देख चुके हैं। तो ये इस तरह के स्केलेटल सिस्टम होते हैं। कुछ फैक्ट और आपको पता होने चाहिए, वो फैक्ट क्या है? कुछ स्पेशल टाइप की हड्डियां होती हैं, जो सबसे छोटी हड्डी हमारे शरीर के अंदर, ह्यूमन बॉडी के अंदर सबसे छोटी स्मॉलेस्ट बोन होती है, उसका नाम होता है स्टेपिस। स्टेपिस स्मॉलेस्ट बोन होती है। अगर स्मॉलेस्ट ये है तो लॉन्गेस्ट बोन कौन सी होगी? लॉन्गेस्ट बोन होती है फेमुर। अगर बात होती है सबसे स्ट्रॉन्ग बोन की, ये बोन इतनी स्ट्रांग होती है कि सीमेंट से भी ज्यादा स्ट्रांग इस बोन को कहा जाता है, और ये भी कौन सी होती है? फेमुर। फेमुर हम ऑलरेडी देख चुके हैं, ये कौन सी बोन है? जो आपके हिप से निकलती है, आपके पैर की जो सबसे टॉप की बोन होती है फेमुर, यानी कि ये आपकी थाई बोन होती है। ठीक है, फेमुर लॉन्गेस्ट भी होती है और स्ट्रॉन्गेस्ट भी होती है। अगर हार्डेस्ट की बात की जाए तो वो बोन कौन सी होती है? वो होती है आपकी जॉ बोन। ठीक है, ये कुछ स्पेशल बोन्स हैं जो आपको पता होनी चाहिए। एक फैक्ट आपको ये पता होना चाहिए कि जब बच्चा पैदा होता है तो बच्चा जब पैदा होता है तो उस चाइल्ड के अंदर कितनी हड्डियां होती हैं? उस चाइल्ड के अंदर 300 हड्डियां होती हैं। फिर जब वो बच्चा 3 से 4 महीने का हो जाता है तो उसके अंदर ये छोटी-छोटी हड्डियां होती हैं जो आगे जाके ज्वाइन होके कम हड्डियों में बदलती जाती हैं। तो जब नया पैदा होता है तो 300 छोटी-छोटी हड्डियां होती हैं, फिर कुछ हड्डियां ज्वाइन हो जाती हैं। 3 से 4 महीने के बच्चे में 208 बोन्स होती हैं। और जब ये बच्चा, ये बच्चा आगे जाके बड़ा हो जाता है, अडल्ट बन जाता है, वयस्क हो जाता है, तो उस केस में 206 बोन्स हमारे शरीर के अंदर पाई जाती हैं। 206 बोन्स पाई जाती हैं। ये बोन्स बनी किससे होती हैं? तो देखिए ये बोन बनी होती हैं मेजरली दो चीज़ों से बनी होती हैं। एक है आपका कैल्शियम, ठीक है, कैल्शियम के साथ ही हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं फॉस्फोरस को भी और मैग्नीशियम को भी, ठीक है। तो ये इन तीनों से बनी होती है और साथ में ये कुछ प्रोटीन से बनी होती है, जिस प्रोटीन का नाम क्या होता है? ऑसिन प्रोटीन। तो बोन्स के अंदर कैल्शियम, फॉस्फोरस, मैग्नीज कितना होता है? 62% होता है, और ऑसिन प्रोटीन 38% ओसिन प्रोटीन होता है। ये इनकी बनी होती है। हड्डियों की स्टडी को क्या कहा जाता है? ऑस्टियोलॉजी। ऑस्टियोलॉजी, हड्डियों की स्टडी को ऑस्टियोलॉजी कहा जाता है। ठीक है, ये कुछ फैक्ट्स थे बोन के बारे में जो आपको पता होने चाहिए। अगला जो हमें टॉपिक करना है अपने स्केलेटल सिस्टम में वो है जॉइंट। जॉइंट का ही हमने लिगामेंट के बारे में देखा था, अब जॉइंट का ही थोड़ा सा और ज्यादा देखेंगे। जॉइंट्स की स्टडी को कहा जाता है orthology, A O R T H O, orthology. ये जॉइंट्स की स्टडी होती है। जॉइंट्स ह्यूमन बॉडी के अंदर तीन तरह के आपको देखने को मिलेंगे, तीन तरह के जॉइंट्स देखने को मिलते हैं। एक जॉइंट परमानेंट होता है। परमानेंट का मतलब कि ये जॉइंट बिल्कुल भी नहीं हिलता, जैसे कि आपके स्कल बोन। आप अपने स्कल की हड्डियां, यहाँ पे भी बहुत सारे जॉइंट्स लगे होंगे, लेकिन आप उन हड्डियों को हिला नहीं सकते, इसमें कोई मूवमेंट नहीं होती, इसीलिए परमानेंट होते हैं। फिर कुछ टेम्परेरी होते हैं जहाँ पे लिमिटेड मूवमेंट होती है, जो मैं ऑलरेडी आपको एग्जांपल देख चुका हूँ रिब केज का। रिब केज जो है लिमिटेड मूवमेंट वाले होते हैं, ये टेम्परेरी जॉइंट्स होते हैं। फिर होते हैं परफेक्ट जॉइंट। परफेक्ट जॉइंट का क्या मतलब है? ये इतने अच्छे जॉइंट हैं कि ये कहीं पे भी मूव कर सकते हैं, कंप्लीट फ्रीडम होती है मूवमेंट की। हमें परफेक्ट जॉइंट के बारे में डिटेल में पढ़ना है। परफेक्ट जॉइंट में अभी मैंने आपको पेक्टोरल गर्डल के बारे में पढ़ाया था। ये कॉलर बोन, ये आपकी स्कैपुला और यहाँ से आपकी बाजू चालू हो रही है। तो ये कैसा होता है, ये बॉल एंड सॉकेट की तरह होता है। ये ऐसे सॉकेट बना होता है और हमारी बाजू की हड्डी एक बॉल की तरह होती है जो इस सॉकेट के अंदर फिट हो जाती है। तो ये जो बॉल एंड सॉकेट है, आप अपनी बाजू को घुमा के देखेंगे ये 360 डिग्री मूवमेंट करती है। ये आप कैसे भी इसको घुमा सकते हैं। इसका एग्जाम्पल क्या है, पेक्टोरल गर्डल में ह्यूमरस यानी कि आपकी बाजू की बात हो रही है, या फिर पेल्विक गर्डल में फेमुर, ये आपकी थाई की बात हो रही है। तो जो मैंने हिप बोन बताई थी, हिप बोन का जो ये गर्डल होता है इसको पेल्विक गर्डल कहते हैं, और बाजू के अंदर जो होता है उसको हम पेक्टोरल गर्डल कहते हैं। तो एक तो ये हो गई 360 डिग्री मूवमेंट वाली बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। फिर होता है हिंज जॉइंट। हिंज जॉइंट क्या होता है, ये डोर की तरह होता है। जैसे आपने कभी दरवाजा देखा होगा, दरवाजा क्या करता है, ये दरवाजा एक जगह से फिक्स होता है, दूसरी जगह पे इसकी मूवमेंट होती रहती है। तो अगर मैं इसको लिटा के दिखाऊं तो अगर यहाँ पे जॉइंट है, कोई चीज ऐसे है तो, या फिर दरवाजे को ही अगर देखें, दरवाजे को अगर मैं ऊपर से देख रहा हूँ, ऊपर से देख रहा हूँ तो मेरे को ये दिखाई दे रहा है दरवाजे का हिस्सा, ये यहाँ पे दरवाजा जुड़ा हुआ है दीवार के साथ। तो ये वाला जो हिस्सा है दरवाजे का, ये ऐसे और ऐसे मूव कर सकता है। तो दरवाजे की मूवमेंट जो है वो सिर्फ ऐसे होगी और ऐसे वापस आएगी, दरवाजे की सिर्फ इतनी मूवमेंट होती है। अब ये मत कह देना कि ऐसे भी दो डोर आते हैं जो पूरी तरह होते हैं, उन डोर की बात नहीं कर रहा हूँ मैं। जो नॉर्मल घरों में डोर होते हैं जो दीवार में एक तरफ लगे होते हैं और ये वाला जो उनका पल्ला होता है, ये पल्ला आगे और पीछे मूव कर सकता है। ये वाला जो जॉइंट होता है, ऐसे जो जॉइंट होते हैं उसको हिंज जॉइंट कहते हैं। तो हिंज जॉइंट की एग्जाम्पल क्या है, एल्बो और नी। एल्बो से आप अपनी बाजू को एक ही डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं। ये आपकी बाजू है, ये आपका एल्बो जॉइंट है, तो आप इस हिस्से को ऊपर और नीचे ही ले जा सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं ले जा सकते। आपकी बाजू ऐसे हो सकती है या फिर आपकी बाजू ऐसे हो सकती है, और ये इसी फेज पे मूव करती रहेगी। सेम नी वाला जॉइंट है वो भी एक ही डायरेक्शन में मूव करेगा, इसको हिंज जॉइंट कहा जाता है। पिवट जॉइंट, पिवट जॉइंट क्या होता है, पिवट जॉइंट रोटेशन दिखाता है। रोटेशन क्या, आप एक तरह से ऐसे देखिए, आप अपनी गर्दन को लेफ्ट से राइट में मूव कर रहे हैं, लेफ्ट से पूरे राइट में मूव कर देते हैं, बीच में वो जुड़ी रहती है, ठीक है। बीच में आपकी गर्दन है, आप ऐसे सामने देख रहे हैं, एक बार आपने पूरा लेफ्ट में देखा, एक बार आपने पूरा राइट में देखा, तो ये पिवट जॉइंट है। ये आपको नेक में दिखाई देगी। नेक में कहाँ, स्कल और एक्सिस के बीच में। स्कल किसके ऊपर रखा होता है, एटलस के ऊपर रखा होता है। एटलस मूव नहीं करता है, ये सिर्फ बेस प्रोवाइड करता है स्कल का। एटलस के नीचे एक्सिस होता है और एक्सिस रोटेशन प्रोवाइड करता है। और ये कैसी रोटेशन प्रोवाइड करती है, पिवट जॉइंट प्रोवाइड करती है। यहाँ पे एक और मूवमेंट होती है, अगर आप अपने बाजू को, अपने बाजू को अगर आप ऐसे ये आपका हाथ है, ठीक है, अंगूठा, और ये आपका हाथ है। आप अपनी बाजू को ऐसे भी रोटेट कर सकते हैं और ऐसे भी रोटेट कर सकते हैं, तो ये पिवट जॉइंट का एग्जाम्पल होता है। एलिप्सॉइड जॉइंट, एलिप्सॉइड जॉइंट क्या होता है? ये आपके रेडियस, रेडियस और कार्पल, रेडियस कार्पल और उल्ना के बीच में जो भी मूवमेंट होगी उसको एलिप्सॉइड जॉइंट कहते हैं। ये स्पेशल जॉइंट होता है, ये आपको रटना पड़ेगा। ग्लाइडिंग जॉइंट क्या होता है? वो कार्पल और कार्पल के बीच में जो जॉइंट होगा उसको हम ग्लाइडिंग जॉइंट कह देंगे। ये दोनों आपको याद करना है, एलिप्सॉइड और ग्लाइडिंग जॉइंट। बाकी मैंने आपको समझा दिया। जो हमें स्केलेटल सिस्टम में लास्ट चीज पढ़नी है वो है मसल्स। इसके अंदर भी ज्यादा कुछ नहीं देखेंगे हम। मसल्स की स्टडी को मायोलॉजी कहा जाता है। मसल्स के अंदर लैक्टिक एसिड का बिल्डअप होता है, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, जिसकी वजह से हमारी मसल्स टायर्ड हो जाती हैं। तो लैक्टिक एसिड कहाँ पे बनता है? हमारी मसल्स में बनता है, जिससे टायर्डनेस होती है। हमारे ह्यूमन बॉडी के अंदर इतनी मसल्स होती हैं। स्ट्रॉन्गेस्ट मसल होती है हमारी जॉ की मसल को हम स्ट्रॉन्गेस्ट मसल कहते हैं, जिसका नाम होता है मास्टरस मसल। सबसे बड़ी मसल होती है आपकी ग्लूटियस मसल, जो कि आपके बटक्स के अंदर पाई जाती है। तो जो भी आदमी, इंसान, फीमेल, जो भी अपना फैट लॉस करना चाहता है और मसल बिल्ड करना चाहता है, उसको अपने ग्लूटस को अच्छे से ट्रेन करना चाहिए, क्योंकि ये सबसे बड़ी मसल है। इसको ट्रेन करने में सबसे ज़्यादा मेहनत लगती है और जिसको सबसे ज़्यादा मेहनत लगेगी उसी का ही सबसे ज़्यादा फैट लॉस होगा। ठीक है, सबसे लंबी मसल होती है आपकी थाई की मसल, जिसको नाम होता है सार्टोरियस। थाई की जो हड्डी होती है वो सबसे ज़्यादा स्ट्रांग होती है फेमुर, और फेमुर को सबसे स्ट्रांग मसल्स जो है, सबसे लंबी मसल जो है, सॉरी, जो सबसे लंबी मसल है वो सपोर्ट कर रही होती है। सबसे स्ट्रांग मसल आपकी जॉ की होती है, ये हर एक चीज़ को चबा जाती है। एक ऐसी मसल है जो दिन रात चौबीसों घंटे तीन सौ पैंसठ दिन काम कर रही है, उस मसल का नाम है आपकी हार्ट की मसल, और हार्ट बना होता है कार्डियक मसल्स का। ये इनवॉलेंट्री मसल होती है, बिजिएस्ट मसल होती है। आपको हार्ट की मसल क्या काम करेगी वो सोचने की जरूरत नहीं होती है। अब ये कुछ मसल्स के नाम है। बाइसेप्स के बारे में हर कोई जानता है, ठीक है। ये अगर आपकी बाजू है, ठीक है, ऋतिक रोशन को इमेजिन करें, वो अपनी बाइसेप्स दिखा रहा है, ठीक है, ये उसका सर है, ये इसके शोल्डर है। तो ये जो ये वाली जो मसल होती है ये बाइसेप्स होती है, नीचे वाली मसल्स को ट्राइसेप कहा जाता है। यहाँ पे जो मसल होती है इसको फोर आर्म कहते हैं। चेस्ट की मसल को पैक्ट कहा जाता है, पैक्स कहा जाता है, यानी कि ये पेक्टोरल मसल्स होती है। चेस्ट की मसल को पेक्टोरल मसल कहा जाता है। हिप की मसल को ग्लूटियस कहा जाता है। थाइज में आपकी दो मसल होती हैं, सार्टोरियस और क्वाड्रिसेप्स। सार्टोरियस जो है वो लॉन्गेस्ट मसल होती है, ठीक है। काफ मसल क्या होती है? आपका जो पैर का पीछे वाला पल्पी हिस्सा होता है वो आपकी काफ मसल है। ये अगर आपका पैर है तो यहाँ पे एक ये पल्पी हिस्सा होता है, ये आपकी काफ मसल्स होती हैं।
डेल्टॉइड्स ये आपके शोल्डर हैं, ये गर्दन, ये सर, ये आपके शोल्डर हैं, ठीक है, शोल्डर हैं, ये शोल्डर हैं आपके। तो शोल्डर के यहाँ पे और यहाँ पे आपके डेल्टॉइड्स या डेल्ट मसल्स होती हैं। इसके साथ हमारा स्केलेटल सिस्टम वाला चैप्टर भी खत्म होता है। ह्यूमन बॉडी का अगला टॉपिक जो हमें देखना है वो है रिप्रोडक्टिव सिस्टम। रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर हम मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के बारे में पढ़ेंगे और देखेंगे कि रिप्रोडक्शन कैसे होती है। रिप्रोडक्शन क्या है? रिप्रोड्यूस करना, प्रोड्यूस करना। किसको प्रोड्यूस कर रहे हैं आप? ऑफस्प्रिंग को प्रोड्यूस कर रहे हैं। मेल्स और फीमेल्स मिल के बच्चे पैदा करते हैं, उसको रिप्रोडक्शन कहा जाता है। मेल्स जो हैं, जो हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की अगर बात करें तो मेल्स के स्पर्म और फीमेल्स के एग्स मिल के रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। रिप्रोडक्शन दो तरह से हो सकती है, या तो सेक्सुअल होगी या फिर एसेक्सुअल होगी। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन वो होती है जिसके अंदर गमीट्स प्रोड्यूस नहीं होते। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर गमीट्स प्रोड्यूस होते हैं, गमीट्स प्रोड्यूस होते हैं। गमीट्स क्या है? मेल के अंदर जो स्पर्म होते हैं उनको मेल गमीट्स कहा जाता है, फीमेल के जो एग होते हैं उनको फीमेल के गमीट्स कहा जाता है। तो ये गमीट्स मिल के रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। ह्यूमन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स की अगर बात की जाए तो ये ऑर्गन दो तरह से होते हैं, या तो प्राइमरी ऑर्गन होंगे या फिर सेकेंडरी ऑर्गन। प्राइमरी ऑर्गन वो होते हैं जो कि डायरेक्टली गमीट्स को प्रोड्यूस करते हैं। गमीट्स को प्रोड्यूस करने वाले ऑर्गन्स को प्राइमरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन कहेंगे। जैसे स्पर्म कौन प्रोड्यूस कर रहा है? टेस्टिस जो है वो स्पर्म को प्रोड्यूस करता है। उसी तरह से ओवरी जो है वो एग को प्रोड्यूस करती है। ये दोनों के दोनों इन गमीट्स को प्रोड्यूस करने में इन्वॉल्व हैं, तो इसको कहा जाता है प्राइमरी ऑर्गन्स। सेकेंडरी ऑर्गन वो होते हैं जो कि रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं इनडायरेक्टली, ठीक है, दूसरे का दूसरे तरीकों से वो पार्टिसिपेट करते हैं। तो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन की अगर हम बात करें तो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के अंदर ये होते हैं आपके टेस्टिस, ठीक है, प्लूरल में टेस्टिस हो जाता है, वैसे ही टेस्टिस होता है एक सिंगुलर। तो टेस्टिस जो है ये एपिडिडाइमस से जुड़ा होता है, एपिडिडाइमस से जुड़ा होता है। टेस्टिस का काम क्या होता है? टेस्टिस जो है वो स्पर्म को प्रोड्यूस करता है। ये जो स्पर्म है ये टेम्परेरीली स्टोर हो जाता है एपिडिडाइमस में। एपिडिडाइमस में ये थोड़ी देर के लिए स्टोर रहता है। फिर एपिडिडाइमस क्या करता है, इस स्पर्म डक्ट को, ये एक नली बनी हुई है, ठीक है, ये एक तरह की पाइप बनी हुई है जिसको हम स्पर्म डक्ट कहते हैं। एपिडिडाइमस क्या करता है, इस, इस स्पर्म डक्ट को यूज करके जो यहाँ पे स्पर्म उसने स्टोर किए थे उस स्पर्म को वो स्पर्म डक्ट को यूज करके कहाँ पे पहुंचा देता है, वो पहुंचा देता है सेमिनल वेसिकल में। सेमिनल वेसिकल के अंदर स्पर्म जो है वो परमानेंटली स्टोर हो जाते हैं, परमानेंटली स्टोर होते हैं। और कब तक स्टोर रहते हैं? जब तक कि इजैक्यूलेशन नहीं होता। जब भी इजैकुलेट किया जाता है तो इजैक्यूलेशन में निकलता है सीमन।
इजैकुलेशन में निकलता है सीमन, और इसकी क्वांटिटी कितनी होती है? तीन मिलीलीटर के आसपास सीमन निकलता है। इस सीमन के अंदर ढेर सारे स्पर्म होते हैं, ढेर सारे स्पर्म होते हैं, और वो स्पर्म कहाँ से आ रहे हैं? वो सेमिनल वेसिकल के अंदर स्टोर हो गए थे। कैसे स्टोर हुए थे? एपिडेडाइमस ने एपिडेडाइमस ने स्पर्म डक्ट को यूज करके टेस्टिस में जो स्पर्म बने थे उन स्पर्म को एपिडेडाइमस ने इस डक्ट को यूज करके सेमिनल वेसिकल के अंदर स्टोर कर दिया था। ठीक है, स्पर्म को प्रोटेक्ट करने के लिए, स्पर्म को प्रोटेक्ट करने के लिए प्रोस्टेट ग्लैंड, प्रोस्टेट ग्लैंड जो है वो एक हार्मोन रिलीज करती है जो कि इस स्पर्म को प्रोटेक्ट करता है। आपको ये इतना याद करना है। प्रोस्टेट ग्लैंड कहाँ पे होती है? आपके रेक्टम के पास में ही ये, ये होती है। ठीक है, ये यूटेरस है और ये यूरेथ्रा है, यूरेथ्रा से आप यूरिन पास करते हैं। ठीक है, तो ये हमारा मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, वो क्या-क्या काम कर रहे हैं वो सब हमने देखे। एक बार इसको देख लेते हैं। टेस्टिस जो हैं दो होते हैं, ये एक बैग लाइक स्ट्रक्चर के अंदर स्टोर होते हैं और उस बैग लाइक स्ट्रक्चर को हम स्क्रोटम कहते हैं। स्क्रोटम के अंदर आपको एक चीज याद रखनी कि स्क्रोटम एक स्पेशल मसल से बना होता है, उस स्पेशल मसल का नाम होता है डेट्रूसा। डेट्रूसा मसल एक स्पेशल मसल होती है। ये क्या करती है, देखिए स्क्रोटम का काम क्या है, स्क्रोटम टेस्टिस के टेम्परेचर को कंट्रोल में रखता है, नियंत्रण में रखता है, उसको ज्यादा गर्म नहीं होने देता। तो ये क्या करता है, जब बहुत ज्यादा गर्मी होती है तो आपकी बॉडी बहुत ज्यादा गर्म है, बहुत गर्मी का टाइम है और आपकी बॉडी बहुत ज्यादा हीट प्रोड्यूस कर रही है, तो ये स्क्रोटम क्या करता है, स्क्रोटम की डेट्रूसा मसल क्या करती है, ये लूज हो जाती है और स्क्रोटम जो है वो ज्यादा एक्सपेंड कर जाता है। एक्सपेंड करने से क्या होता है, जो आपके टेस्टिस हैं वो आपकी बॉडी से दूर हो जाते हैं, आपकी बॉडी से दूर हो जाते हैं। आपकी बॉडी हीट प्रोड्यूस कर रही थी, वो हीट से अब दूर हो गए और उनका टेम्परेचर रेगुलेट हो गया। ऐसे ही जब बहुत ज़्यादा सर्दी होती है, बहुत ज़्यादा कोल्ड होता है, कोल्ड होता है तो उस केस में क्या होता है, इनको थोड़ी सी गर्मी की ज़रूरत होती है ताकि टेम्परेचर जो है वो नियंत्रित रहे। तो उस केस में क्या होता है, उस केस में जो ये स्क्रोटम है, ये स्क्रोटम जो डेट्रूसा मसल से बना है, ये डेट्रूसा मसल कॉन्ट्रैक्ट कर जाती है, सिकुड़ जाती है, जिससे जो आपके टेस्टिस हैं वो आपकी बॉडी के और पास आ जाते हैं। आपकी बॉडी के पास आने से क्या होता है, जब बॉडी की थोड़ी बहुत गर्मी होती है उस गर्मी से उनका टेम्परेचर रेगुलेटेड रहता है। तो डेट्रूसा मसल एक स्पेशल मसल है जो कि टेम्परेचर सेंसिटिव है। जब टेम्परेचर हाई होता है तो वो एक्सपेंड कर जाती है ताकि जो स्क्रोटम का डिस्टेंस आपकी बॉडी से इंक्रीज हो जाए और उनका टेम्परेचर ज़्यादा ना बढ़े। और जब टेम्परेचर कम होता है तो वो कॉन्ट्रैक्ट कर जाती है ताकि स्क्रोटम आपकी बॉडी के पास आ जाए। तो ये बहुत ही स्पेशल मसल होती है डेट्रूसा, जो आपके मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के अंदर पाई जाती है। टेस्टिस कहाँ पे पाए जाते हैं आपके? देखिए जब कोई बच्चा पैदा होता है तो ये टेस्टिस उस बच्चे के एब्डोमन में होती है, या ये कह सकते हैं एम्ब्रियो के एब्डोमन में होती है। बच्चा छः सात महीने का होता है तो जो ये टेस्टिस हैं वो एम्ब्रोड सॉरी एब्डोमन से नीचे गिर जाते हैं और ये स्क्रोटम के अंदर आ जाते हैं। एलिफेंट के अंदर स्क्रोटम नहीं पाया जाता।
टेस्टिस का काम क्या है? टेस्टिस का काम है स्पर्म को प्रोड्यूस करना, ठीक है, ये मैं आपको अभी बताता हूं। टेस्टिस को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ सेल होते हैं, ग्लाइडिंग सेल, ठीक है, ये आपको याद रखना है कि वो उसको कवर करता है, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है, ग्लाइडिंग सेल्स। अब जो टेस्टिस है, टेस्टिस एक तो आपके स्पर्म को प्रोड्यूस कर रहा है, स्पर्म के साथ साथ ये कुछ मेल हार्मोन्स को भी प्रोड्यूस करता है, मेल हार्मोन्स को भी प्रोड्यूस करेगा। मेन हार्मोन्स कौन से? मेल हार्मोन्स वो वाले जिससे जब आप देखते होंगे जब लड़का 14-15 साल का होता है तो उसकी आवाज़ एकदम से चेंज हो जाती है, उसकी वॉइस के अंदर एक चेंज आ जाता है, उसके जो बाल हैं उसके फेस पे बाल उगने लग जाते हैं, उसकी दाढ़ी मूछ आने लग जाती है। तो ये जो वॉइस में चेंज होता है और फेशियल में चेंज होता है, ये किससे होता है? ये इन मेल हार्मोन से होता है जो कि टेस्टिस प्रोड्यूस करता है स्पर्म के साथ साथ। स्पर्म वो अलग प्रोड्यूस करता है, मेल हार्मोन अलग से प्रोड्यूस करता है। तो मेल हार्मोन्स कौन से होते हैं? एंड्रोजन या फिर इनको हम टेस्टोस्टेरोन भी कहते हैं। दोनों नाम मेल सेक्स हार्मोन्स के होते हैं। ये वॉइस चेंज और फेशियल हार्मोन के लिए होता है। अब मैंने कहा था ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के बारे में बाद में बात करेंगे। तो ये कुछ ज़्यादा नहीं होता, आप जो टेस्टिस होता है वो बेसिकली ऐसा दिखता है, ये टेस्टिस है, ठीक है, ये कुछ ऐसे इसकी वेन्स जा रही होती हैं, यहाँ पे ये ये कुछ ट्यूब्यूल्स बने होते हैं, ठीक है, ये ट्यूब्यूल्स बने होते हैं, चैम्बर्स के आसपास ये ट्यूब्यूल्स बने होते हैं। ये जो ट्यूब्यूल्स है इसको सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल कहा जाता है और ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, ट्यूब्यूल्स जो हैं ये एपिडिडाइमस से कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। एपिडिडाइमस क्या करता है? टेस्टिस ने जो स्पर्म प्रोड्यूस कर लिया उनको थोड़ी देर के लिए स्टोर करता है और फिर स्पर्म डक्ट को यूज करके इन स्पर्म को इन स्पर्म को वो कहां पे पहुंचा देता है? सेमिनल वेसिकल के अंदर पहुंचा देता है। सेमिनल वेसिकल में वो परमानेंटली स्टोर होते हैं, कब तक? जब तक कि इजैकुलेशन ना हो जाए, ठीक है। जब भी इजैकुलेशन होगा, इजैकुलेशन होगा तो तीन मिलीलीटर सीमन प्रोड्यूस होता है, सीमन जो है वो बाहर निकलता है। इस तीन मिलीलीटर सीमन के अंदर 300 मिलियन स्पर्म होते हैं। स्पर्म की ये जो साइकिल है ये आप कर लेंगे। स्पर्म को न्यूट्रिशन कौन प्रोवाइड करता है? सरोटी सेल जो है वो स्पर्म को न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर देते हैं। जो सीमन है, सीमन ये जो तीन मिलीलीटर प्रोड्यूस हो रहा है, इस सीमन का पीएच क्या होता है? 7.4। ब्लड का पीएच कितना होता है? ब्लड का पीएच भी 7.4 होता है। ये एक बेसिक होता है। इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट्स पाए जाते हैं और कुछ प्रोटीन भी होते हैं। जो स्पेशल कार्बोहाइड्रेट इसके अंदर पाया जाता है उसका नाम होता है फ्रक्टोज। फ्रैक्टोज या फ्रक्टोज आप इसको कैसे भी प्रोनाउंस कर सकते हैं, ठीक है। और प्रोस्टेट ग्लैंड, प्रोस्टेट ग्लैंड कहाँ होती है? आपकी रेक्टम के सामने प्रोस्टेट ग्लैंड बनी होती है। प्रोस्टेट ग्लैंड जो है स्पर्म को प्रोटेक्ट करने के लिए एक फ्लूइड को सिक्रीट करता है, एक फ्लूइड को सिक्रीट करता है। यूरेथ्रा जो है वो इस प्रोस्टेट ग्लैंड के बीच में से पास होती है। ये हमारे मेल सेक्स हार्मोन था, ओ सॉरी मेल सेक्स ऑर्गन था। फीमेल सेक्स ऑर्गन की अगर हम बात करें या फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें तो उसके अंदर ओवरीज होती हैं। ओवरीज का काम क्या होता है? ओवरीज का काम होता है एग्स को प्रोड्यूस करना। ओवरीज का काम होता है एग्स को प्रोड्यूस करना। जैसे टेस्टिस का काम था, टेस्टिस का काम क्या था? स्पर्म को प्रोड्यूस करना। ये जो स्पर्म है ये पहुंच जाते हैं एपिडिडाइमस में।
एपिडेडाइमस के अंदर। और एपिडेडाइमस एक डक्ट को, एक पाइप को, एक नली को यूज करता है, जिस नली का नाम होता है स्पर्म डक्ट। और इस स्पर्म डक्ट को यूज करके वो क्या कर देता है, वेसिकल के अंदर उसको स्टोर कर देता है। ऐसे ही फीमेल के अंदर ओवरीज जो है वो एग्स को प्रोड्यूस करती हैं, और ये जो एग्स हैं ये फेलोपियन ट्यूब को यूज करके यूट्रस के अंदर, यूट्रस के अंदर एग को लेके आती है। फेलोपियन ट्यूब का क्या काम है, वो यूट्रस के अंदर एग को लेके आती है। कब, वो अभी हम आगे देखेंगे जब हम फर्टिलाइजेशन पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब हम फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के बारे में पूरा देखते हैं। ओवरीज क्या होती हैं? ओवरीज फीमेल सेक्स ऑर्गन होती हैं, इसको गोनैड्स भी कहा जाता है। ये किडनी के पास पाई जाती हैं फीमेल के अंदर, और यहाँ पे ऊजेनेसिस होता है। ऊजेनेसिस क्या होता है? एग्स को प्रोड्यूस करने के प्रोसेस को ऊजेनेसिस कहा जाता है। तो ओवरीज जो है वो एग्स को प्रोड्यूस करती हैं, उसको ऊजेनेसिस कहेंगे। एग्स का दूसरा नाम ओवा भी होता है, ठीक है। तो ये दो ओवरीज हैं, जो कि दो ओवरीज हमने ऊपर देखी, ये देखिए एक ओवरी यहाँ पे, एक ओवरी यहाँ पे। हर महीने इसमें से कोई ना कोई ओवरी जो है एक एग प्रोड्यूस करेगी। कितने एग प्रोड्यूस करती है? हर महीने एक ही एग प्रोड्यूस होता है, या तो ये ओवरी कर देगी या ये ओवरी कर देगी, ठीक है। और ये फेलोपियन ट्यूब से कनेक्टेड है, ठीक है। हर महीने एक एग, एक एग हर महीने प्रोड्यूस होता है। ओवरीज जो हैं, एक तो ऊजेनेसिस कर रही हैं यानी कि एग को प्रोड्यूस कर रही हैं, साथ ही साथ ये दो हार्मोन को रिलीज करती हैं। एक हार्मोन का नाम है एस्ट्रोजन और दूसरे का नाम है प्रोजेस्टेरोन। एस्ट्रोजन जो है वो फेमिनिन वॉइस प्रोवाइड करती है, सॉफ्ट स्किन प्रोवाइड करती है, मेमोरी ग्लैंड्स डेवलप करने में हेल्प करती है, और जब एग मैच्योर हो जाता है तो उसको रिलीज करने में हेल्प करती है एस्ट्रोजन। प्रोजेस्टेरोन क्या करती है? ये आपके यूटेरिन के अंदर कोई चेंजेस होते हैं उनको कंट्रोल करती है, आपकी मेंस्ट्रुअल साइकिल को कंट्रोल करती है और प्रेगनेंसी को मेंटेन करने में इसका रोल होता है, ठीक है। जो हमारे टेस्टिस हैं, टेस्टिस क्या काम कर रहे थे? टेस्टिस स्पर्म प्रोड्यूस कर रहे थे और ओवरी आपकी, ओवरी आपकी एग प्रोड्यूस कर रही है। टेस्टिस एक हार्मोन प्रोड्यूस कर रहा था जिसको टेस्टोस्टेरोन या फिर, अ, एंड्रो, ये दूसरा मेरे को इसका नाम याद नहीं आ रहा, क्या नाम था उसका दूसरा टेस्टोस्टेरोन के अलावा, ये एंड्रोजन, एंड्रोजन को प्रोड्यूस करती है। दोनों एक ही हार्मोन है, उसके दो नाम है। फीमेल के अंदर जो हार्मोन प्रोड्यूस हो रहे हैं वो होते हैं एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन, ठीक है। ओविडक्ट, ओविडक्ट क्या होती है? ये ट्यूब लाइक है, यहाँ पे ई लगा लीजिएगा आप, ये ट्यूब लाइक चीज होती है जो कि ओवरी से यूटेरस तक, यूटेरस तक एग को कैरी करती है। ओविडक्ट इसी का ही दूसरा नाम होता है फेलोपियन ट्यूब, ठीक है। अ, मेल के अंदर स्पर्म को एपिडिडाइमस से वेसिकल के अंदर कौन लेके जा रहा है? स्पर्म डक्ट। और ओवरी या फिर फीमेल के अंदर ओविडक्ट या फिर फेलोपियन ट्यूब एग को ओवरी से यूटेरस तक ले जाती है। यूटेरस क्या होता है? यूटेरस जो है एक खाली, एक मस्कुलर ऑर्गन है, यहाँ पे बड़ी खाली जगह होती है। खाली जगह क्यों होती है? क्योंकि जब एग, एग एक कंडीशन ले लेते हैं, मान लीजिए ये एग ओवरी ने प्रोड्यूस किया था, ये एग फेलोपियन ट्यूब के अंदर था। इसी दौरान मेल, किसी मेल के साथ ये फीमेल जो है ये रिप्रोडक्टिव साइकिल में एंगेज होते हैं, ठीक है। तो उस केस में ये जो मेल है ये स्पर्म रिलीज करता है फीमेल बॉडी के अंदर। अगर स्पर्म इस एग तक पहुँच जाता है तो हम कहते हैं कि जो एग है वो फर्टिलाइज हो चुका है। अगर स्पर्म इस एग तक पहुँच गया तो हम कहते हैं कि वो एग फर्टिलाइज हो गया। एग कहाँ पे है? फेलोपियन ट्यूब में है। जैसे ही एग फर्टिलाइज होता है वो क्या करता है, इस एग को यूटेरस में ट्रांसफर कर देता है, यूटेरस में ट्रांसफर कर देता है। यूटेरस क्या करता है, मान लीजिए ये खाली जगह है, एग जो है यूटेरस में आ गया, तो यूटेरस क्या करेगा, यूटेरस अपनी जो ये, ये जो उसकी वॉल है, दीवारें हैं, इस दीवारों को चौड़ा कर लेता है, इस दीवारों को बहुत ज्यादा चौड़ा कर लेता है और इसके अंदर उस फर्टिलाइज्ड एग को यहाँ पे स्टोर कर लेता है, फर्टिलाइज्ड एग को यहाँ पे स्टोर कर लेता है। तो अब आप पूछेंगे कि इसने, यूटेरस ने अपनी दीवारों को चौड़ा क्यों किया था? यूटेरस ने अपनी दीवारों को इसलिए चौड़ा किया था क्योंकि ये जो एग है, एग को न्यूट्रिशन की जरूरत है, एग को न्यूट्रिशन की जरूरत होती है और वो न्यूट्रिशन ब्लड के थ्रू पहुंचाया जाएगा। तो ये जो यूटेरस होता है ये अपनी दीवारों को, अपनी वॉल को चौड़ा करके क्या कर देता है, यहाँ पे ढेर सारी, ढेर सारी ब्लड वेसल्स को लेके आ जाता है ताकि इस एग को वो ब्लड पहुँचा सके। इन केस अगर ब्लड, अगर एग फर्टिलाइज होके यहाँ पे आया तो। अगर, अगर ऐसा हुआ कि एग प्रोड्यूस हुआ था लेकिन फर्टिलाइजेशन नहीं हुई, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में ये जो यूटेरस है ये उदास हो जाएगा। उदास क्यों हो जाएगा? वो कहेगा कि भाई मैंने अपनी दीवारें मोटी कर रखी थी। क्यों मोटी कर रखी थी? क्योंकि मुझे लग रहा था कि ओवरी ने एग प्रोड्यूस किया है, अगर इस टाइम पे किसी मेल का स्पर्म इससे मिल जाए और ये फर्टिलाइज हो जाए तो मुझे उस एग को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने के लिए जगह देनी थी, मुझे उस एग को अपनी वॉल के साथ चिपका के रखना था और उसको न्यूट्रिशन देनी थी। तो मैंने अपनी दीवारों को पहले से ही, अभी फर्टिलाइजेशन नहीं हुई है, मैंने पहले से ही मोटा कर लिया था। अब तुम कह रहे हो कि फर्टिलाइजेशन हो ही नहीं रही, फर्टिलाइजेशन हो ही नहीं रही, तो यूटेरस उदास हो जाता है और वो क्या कहता है कि अब मैं अपनी दीवारों को मोटा करके क्या करूँगा। अब ये जो उसने एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर बनाया था, इस स्ट्रक्चर को वो शेड कर देता है, झाड़ देता है, और ये जो झाड़ता है तो उस केस में क्या होता है, फीमेल बॉडी में से ढेर सारा ब्लड निकलता है और इसी को ही क्या कहा जाता है, इसी को कहा जाता है मेंस्ट्रुअल फ्लो हो रहा है। ठीक है, अभी इसको हम और भी देखेंगे डिटेल के अंदर। तो आप समझ गए यूटेरस क्या करता है। यूटेरस के अंदर बहुत ज्यादा खाली जगह होती है। खाली जगह क्यों होती है? क्योंकि वो, क्योंकि वो क्या करता है, वो अपने आप को हमेशा तैयार रखता है कि कभी भी मेरे पास फर्टिलाइज्ड एग अगर आ गया तो मैं उसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करूँगा। ये फर्टिलाइज्ड एग यहीं पे ही बच्चा बन जाएगा, ठीक है, यहाँ पे मैं बच्चे को बियर करूँगा और फिर बाद में यहीं से बच्चे को बाहर निकाल दिया जाएगा। तो यूटेरस का ये काम होता है।
फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस को देख लेते हैं हम एक बारी। अच्छा, उससे पहले दो चीज़ें और देखनी है। सर्विक्स, सर्विक्स वजाइना और यूटेरस के बीच के एरिया को सर्विक्स कहा जाता है। वजाइना क्या होती है? वजाइना एक बर्थ कैनाल होती है। बर्थ कैनाल क्यों? ये वजाइना है, बेबी जो है वो यूटेरस के अंदर है, जब वो बेबी निकलेगा वो वजाइना के थ्रू निकलता है, ठीक है। तो वजाइना के थ्रू निकले, कोई फ्रिक्शन नहीं होनी चाहिए, कोई फ्रिक्शन नहीं होनी चाहिए जो, तो यहाँ पे एक लुब्रिकेशन के लिए जो वजाइना है वो एक म्यूकस को प्रोड्यूस कर देती है। म्यूकस क्या करता है? फ्रिक्शन को खत्म कर देता है, चिकनी कर देता है ये जो वजाइना की इनर वॉल्स हैं इनको। तो ये वजाइना क्या है? बर्थ कैनाल होती है, यहीं से ही बर्थ दिया जाता है, ठीक है। म्यूकस सिक्रीट करती है जिससे जो ट्रैक है वो ट्रैक गीला रहे। फर्टिलाइजेशन क्या होती है? कॉपुलेशन के टाइम पे क्या होता है? Millions of sperm, million of sperm जो है वो वजाइना के अंदर रिलीज करते हैं। वजाइना के अंदर मिलियन स्पर्म आ जाते हैं। ये जो स्पर्म है ये यूटेरस तक पहुंचते हैं। यूटेरस तक पहुंचने के बाद ये फेलोपियन ट्यूब में जाते हैं, फेलोपियन ट्यूब में जाते हैं। तो देखिए क्या हो रहा है, वजाइना के रास्ते से, वजाइना के रास्ते से स्पर्म जो है वो कहां तक पहुंच रहा है? फेलोपियन ट्यूब तक पहुंच रहा है। और फीमेल बॉडी में ओवरी क्या करती है? ओवरी एग प्रोड्यूस करके कहां पे अपने एग को पहुंचा देती है? वो एग को पहुंचा देती है फेलोपियन ट्यूब में। तो फेलोपियन ट्यूब में एग भी है और फेलोपियन ट्यूब के अंदर स्पर्म भी पहुंच गया, ठीक है। तो जब ये दोनों के दोनों ओवम, ओवम यानी कि एग, एग भी फेलोपियन ट्यूब में है और स्पर्म भी फेलोपियन ट्यूब में पहुंच गया है, तो यहाँ पे क्या हो जाता है? स्पर्म एग के अंदर एंटर कर जाता है। मिलियन ऑफ स्पर्म चलते हैं, कुछ स्पर्म वहां तक पहुंचते हैं और कितने स्पर्म एग के साथ मिलते हैं? सिर्फ एक स्पर्म एग के साथ मिलता है। जैसे ही एग में एक स्पर्म एंटर कर जाता है, वो जो एग है वो अपने चारों तरफ एक मेम्ब्रेन बना लेता है ताकि बाकी कोई स्पर्म उससे ना मिल सके। तो जैसे ही एक स्पर्म उस एग में एंटर कर जाता है, वो एग एक मेम्ब्रेन को बना लेता है ताकि कोई और स्पर्म उसके अंदर एंटर ना कर पाए। इसको क्या कहा जाता है? जिसके अंदर हम एग के अंदर स्पर्म घुस गया है, स्पर्म जो है वो अब एग के अंदर है, इसको कहा जाता है कि एग जो है वो फर्टिलाइज हो गया है। इस प्रोसेस को फर्टिलाइजेशन कहते हैं, ठीक है। एग जब फर्टिलाइज हो जाता है तो उसका नाम हम चेंज करके कह देते हैं कि अब एग एग नहीं रहा, वो जाइगोट बन गया है। एग तो वो था जो ओवरी ने प्रोड्यूस किया, अब जो है ये एग के साथ साथ स्पर्म भी है इसके अंदर, तो ये क्या बन गया है? ये जाइगोट बन गया है। जाइगोट कहाँ पे बनता है? ये फेलोपियन ट्यूब के अंदर बनता है। छह से नौ दिन तक ये फेलोपियन ट्यूब में रहेगा। फिर उसके बाद वो क्या करता है? उसके बाद वो नीचे आना चालू कर देता है। ये फेलोपियन ट्यूब के अंदर जाइगोट है, फेलोपियन ट्यूब से छह से नौ दिन के बाद वो जाइगोट यूटेरस में आता है, यूटेरस के अंदर आता है। और जाइगोट, जाइगोट भी एक तरह का सेल है और यहाँ पे सेल की डिवीजन स्टार्ट हो जाती है। मैंने आपको क्या बताया था, हर सेल डिवाइड होता है तो जाइगोट भी डिवाइड होगा।
ठीक है, तो जाइगोट की डिवीजन चालू हो जाती है। जाइगोट यूटेरस में आया तो यूटेरस क्या करता है, इसको अपनी, ये यूटेरस है तो यूटेरस अपनी दीवार को जैसे ही जैसे ही ओवरी ने एग बनाने चालू कर दिए होते हैं, वैसे यूटेरस अपनी दीवार को मोटा कर लेता है। क्यों? क्योंकि उसको ऐसा लगता है कि इसने एग बना दिया, एग जो है वो फेलोपियन ट्यूब में पड़ा है, अगर वजाइना के रास्ते से स्पर्म आके इस एग में मिल गया तो मुझे उस एग को यहाँ पे पालन पोषण करना पड़ेगा उस एग का, तो उस पालन पोषण करने के लिए मुझे खून चाहिए, खून के लिए मैं अपनी दीवारों को मोटा कर लेता हूँ और यहाँ पे ढेर सारे ब्लड वेसल को लेके आ जाता हूँ। ये वो कब कर लेता है? ये वो उसी टाइम पे कर लेता है जब ओवरी ने जब ओवरी ने एग को प्रोड्यूस किया होता है। तो जैसे ही यूटेरस के पास छह से नौ दिन के बाद फेलोपियन ट्यूब से जाइगोट यूटेरस के पास आएगा तो यूटेरस क्या करेगा, अपनी दीवार के साथ उस जाइगोट को चिपका लेता है, उसको अटैच कर लेता है। इसको कहा जाता है इम्प्लांटेशन हो चुकी है। ठीक है, इम्प्लांटेशन कितने दिन के बाद होती है? छह से नौ दिन के बाद होती है। इम्प्लांटेशन के बाद जाइगोट का नया नाम पड़ जाता है और उसको कहा जाता है एम्ब्रियो। ठीक है, ओवरी जब प्रोड्यूस करेगी तो वो एग होता है, एग फेलोपियन ट्यूब के अंदर होता है। अगर इस एग में स्पर्म एंटर कर गया तो ये जो एग है ये जाइगोट बन जाता है। जब ये जाइगोट यूटेरस में आता है, यूटेरस इसको अपनी दीवार के साथ चिपका लेता है और जब वो दीवार के साथ चिपका लेता है तो ये जो जाइगोट है ये क्या बन जाता है, ये एम्ब्रियो बन जाता है। अब जो बच्चा है वो इसी एम्ब्रियो के अंदर बच्चा धीरे धीरे डेवलप होता जाएगा। एम्ब्रियो को न्यूट्रिशन कहाँ से मिलती है? माँ के खून से मिलती है थ्रू प्लेसेंटा। और जो एम्ब्रियो के अंदर वेस्ट बन रहा होता है वो वेस्ट भी प्लेसेंटा के थ्रू रिमूव हो जाता है। ठीक है, ये जो यूटेरिन वॉल के साथ इम्प्लांटेशन हो गई है ये 36 हफ्तों तक रहती है, छत्तीस छत्तीस हफ्ते यानी कि नाइन मंथ्स तक रहती है। और 9 महीने के बाद बर्थ कैनाल से यानी कि वजाइना से बच्चे को निकाल लिया जाता है और बच्चे का बर्थ हो जाता है। बच्चा हमेशा पहले सर आता है, उसका हेड आता है और फिर उसके बाद उसका बाकी का शरीर और पैर आते हैं। ये हमारा पूरा फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होता है। ये तो उस केस में है, ठीक है, जब वो फ्यूज कर गया है। अब देखिए ओव्यूलेशन क्या होती है। जब कोई भी फीमेल 10 से 13 साल की होती है तो वो एग्स को प्रोड्यूस करना चालू कर देती है। ठीक है, एक फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन होता है। ठीक है, जैसे ही फीमेल 10 से 13 साल की होती है वैसे ये फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन होता है। फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन क्या करता है, ये ओवरीज को स्टिमुलेट करता है, ओवरीज को स्टिमुलेट करता है और ओवरीज को कहता है कि अब तेरा, अब अब जो ये लड़की है, इस लड़की की प्यूबर्टी हम स्टार्ट कर रहे हैं और अब ये जो लड़की है ये क्या करने चालू कर देगी, ये एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन प्रोजेस्टेरोन प्रोड्यूस करना चालू कर देगी अलोंग विद एग्स। तो 10 से 13 साल के आसपास कभी भी इन लड़कियों की जो प्यूबर्टी है वो स्टार्ट हो जाती है। स्टार्ट करने में कौन सा कौन सा हार्मोन काम आता है, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन काम आता है। और ये फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन कहाँ पे पाया जाता है, ये पाया जाता है पिट्यूटरी ग्लैंड के अंदर। अब आपको मैं यहाँ पे याद दिलाऊंगा, मैंने आपसे क्या कहा था, मैंने आपसे कहा था कि पिट्यूटरी ग्लैंड ब्रेन के अंदर एग्जिस्ट करता है। पिटाई हुई, पिटाई हुई ये आपको कौन बताएगा? ये ब्रेन बताएगा। इस तरह से याद करने के लिए कहा था। तो पिट्यूटरी ग्लैंड ब्रेन में होता है, तो ब्रेन में पिट्यूटरी ग्लैंड क्या करता है, जब लड़की 10 से 13 साल के बीच में होती है तब वो फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन रिलीज करता है और लड़कियों की प्यूबर्टी स्टार्ट कर देता है। प्यूबर्टी का मतलब ये वो एज आ गई है जहां पे लड़की अब एग्स प्रोड्यूस करना चालू कर देगी और साथ ही साथ एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन को प्रोड्यूस करेगी। एक लड़की जो है वो कितने सालों तक रिप्रोडक्टिव फेज में रहती है, यानी कितने सालों तक वो बच्चा हो सकता है, वो होती है 45 साल से 50 साल की उम्र तक। मेल्स कब तक रहते हैं? मेल्स अपनी पूरी लाइफ रह सकते हैं, जब तक भी उनके स्पर्म प्रोड्यूस हो रहे हैं तब तक वो अपनी रिप्रोडक्टिव लाइफ के अंदर होता है। फीमेल की ये जो रिप्रोडक्टिव फेज है, यानी कि 10 से 13 साल के आसपास की जब वो होती है तब वो स्टार्ट हो जाता है, और 45 से 50 साल की वो होती है तब तक ये फेज चलता रहता है। इस फेज में हर महीने उसकी ओवरी एग को प्रोड्यूस करेगी, ठीक है, हर महीने ओवरी जो है वो एग्स को प्रोड्यूस करती रहेगी। अगर वो एग फर्टिलाइज हो जाएगा तो, तो वो एग यूटेरस की थिक वॉल से चिपक जाएगा, यूटेरस की थिक वॉल से चिपक जाएगा। लेकिन अगर वो एग फर्टिलाइज नहीं होता तो क्या होता है, वो एग जो है वो एज इट इज नीचे गिर जाता है, वो फर्टिलाइज नहीं होता, जो यूटेरस है वो उसको चिपकाता नहीं है। साथ ही साथ यूटेरस ने जो अपने आप को ये थिक कर रखा है, एग को, एग को न्यूट्रिशन देने के लिए उसने अपने आप को थिक कर लिया था, वो इन चीजों को भी शेड करना चालू कर देता है, ठीक है। तो इसको कहते हैं यूटेरस वॉल की, यूटेरस वॉल की शेडिंग हो रही है या फिर यूटेरस लाइनिंग की शेडिंग हो रही है। ये जो लाइनिंग की शेडिंग होती है ये ब्लड और म्यूकस की फॉर्म में हर महीने लड़कियों में दिखाई देती है, और इस चीज को क्या कहा जाता है, इस चीज को मेंस्ट्रुअल साइकिल कहा जाता है, ठीक है। ओवरी हर 28वें दिन, महीने के 28वें दिन में या फिर हर 28 दिन के बाद ओवरी जो है एक एग प्रोड्यूस करती है। जैसी वो एग प्रोड्यूस कर देगी यूट्रस वॉल थिक हो जाती है। क्यों? क्योंकि वो अब तैयार कर रही है अपने आप को कि क्या पता जाइगोट आ जाए। अगर जाइगोट आ गया तो, तो जो प्रोसेस मैंने आपको फर्टिलाइजेशन की बताई थी वो होता है। अगर जाइगोट नहीं आया तो यूट्रस की वॉल टूटने लग जाती है और वो शेडिंग हो जाती है और ब्लड और म्यूकस की फॉर्म में वो वजाइना से निकल जाती है, ठीक है। कुछ ये बर्थ कंट्रोल मेथड होते हैं जो आपको पता होने चाहिए। लूप और कॉपर टी, ये एक तरह का इंट्रा यूटेराइन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस है। वजाइना के अंदर कॉपर टी को इंसर्ट कर दिया जाता है ताकि जो आपके स्पर्म है वो स्पर्म कभी भी फेलोपियन ट्यूब्स तक ना पहुंच पाए, ठीक है। ये यूट्रस के अंदर प्लेस होता है ताकि प्रेगनेंसी ना हो। वेसेक्टोमी के अंदर क्या होता है, मेल्स की मेल्स की जो स्पर्म डक्ट होती है जिसका नाम होता है वेस डेफरेंस, हम जो स्पर्म डक्ट की बात करें ये उसी की नाम है। मेल्स के स्पर्म डक्ट को ब्लॉक कर दिया जाता है। मेल का अगर स्पर्म डक्ट ब्लॉक हो जाएगा तो क्या स्पर्म वेसिकल तक पहुंचेगा? नहीं पहुंचेगा। स्पर्म अगर वेसिकल तक नहीं पहुंचेगा तो क्या इजैक्यूलेशन के टाइम पे, इजैक्यूलेशन के टाइम पे जब आपका सीमन बाहर निकल रहा है तो उस सीमन में स्पर्म होंगे तो उसमें स्पर्म नहीं होंगे। सीमन की प्रोडक्शन होगी पर स्पर्म नहीं होगा उसके अंदर।
ठीक है। फीमेल्स के केस में क्या होता है, फीमेल्स के केस में फेलोपियन ट्यूब को ब्लॉक कर दिया जाता है। फेलोपियन ट्यूब को ब्लॉक कर दिया तो क्या फेलोपियन ट्यूब के अंदर स्पर्म या फिर एग पहुंच पाएगा? नहीं पहुंच पाएगा, तो फिर वो प्रेग्नेंट नहीं हो पाएंगे, ठीक है। कुछ सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज होते हैं, ये नाम आपको पता होना चाहिए, एड्स, गोनोरिया, सिफिलिस और जेनिटल हर्पिस। जब आपके पास टाइम हो तो ये आपको एक बारी गूगल करके पढ़ लीजिएगा, ठीक है, इसके बारे में थोड़ा थोड़ा आपको आइडिया लग जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक हमारा एक्सक्रीटरी सिस्टम का है, बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना, ठीक है। एक्सक्रीटरी सिस्टम क्या है? एक्सक्रीटरी सिस्टम का मतलब ये है कि हमारी बॉडी जो भी वेस्ट प्रोड्यूस कर रही है उसे अपनी बॉडी से एलिमिनेट करना है, अपनी बॉडी से बाहर भगाना है। तो हम जो भी खाना खाते हैं उस खाने का मेटाबॉलिज्म होता है जिससे एनर्जी मिलती है। मेटाबॉलिज्म दो तरह का हो सकता है, पहला मेटाबॉलिज्म होता है एनाबॉलिज्म, दूसरा कैटाबॉलिज्म। एनाबॉलिज्म के अंदर क्या होता है? एनाबॉलिज्म के अंदर सिंपल सिंपल मॉलिक्यूल्स होते हैं, इन सिंपल मॉलिक्यूल से कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल बनाया जाता है, कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल बनाया जाता है एनाबॉलिज्म के अंदर। और इस प्रोसेस के अंदर, इस प्रोसेस के अंदर भी कुछ एनर्जी रिलीज हो जाती है, ठीक है। ज्यादा डिटेल में नहीं जाना, बस एनाबॉलिज्म क्या है, सिंपल मॉलिक्यूल से कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल बन रहे हैं जिसमें कुछ एनर्जी रिलीज हो रही है। इसको कंस्ट्रक्टिव मेटाबॉलिज्म कहा जाता है क्योंकि इसके अंदर छोटे से बड़ी चीज बन रही है, ठीक है, कंस्ट्रक्टिव मेटाबॉलिज्म। कैटाबॉलिज्म क्या होता है? कैटाबॉलिज्म के अंदर कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स पहले से होते हैं और इन कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल से सिंपल मॉलिक्यूल बनाया जाता है। इसको डिस्ट्रक्टिव, डिस्ट्रक्टिव मेटाबॉलिज्म कहा जाता है क्योंकि इसके अंदर डिस्ट्रक्शन हो रही है और इसकी डिस्ट्रक्शन के टाइम पे भी एनर्जी रिलीज होती है, ठीक है। तो ये दो तरह के मेटाबॉलिज्म होते हैं, ज्यादा हमें डिटेल में नहीं जाना। ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम के अंदर क्या होता है, देखिए एक किडनी होती है, ठीक है, एक पेयर ऑफ किडनी होती है, यानी कि दो किडनीज हैं। इन दोनों किडनी से, किडनी किडनी, इन दोनों किडनी से ट्यूब निकल रही होती है, उस ट्यूब का नाम होता है यूरेटर। यूरेटर नाम की ट्यूब निकल रही होती है और ये यूरेटर नाम की ट्यूब यूरेथ्रा में जाके मिल जाती है दोनों की दोनों। तो किडनी जो है वो ढेर सारा वेस्ट प्रोड्यूस करती है, वो जो वेस्ट है वो इन यूरेटर के थ्रू कहाँ पे आ जाता है, यूरेथ्रा में आ जाता है और यूरेथ्रा के अंदर यूरिन जो है वो कलेक्ट हो जाता है। सॉरी, यूरे, यूरेथ्रा नहीं, ये यूरिन ब्लेड, यूरिनरी ब्लेडर होता है, यूरिनरी ब्लेडर होता है, ठीक है। यूरिनरी ब्लेडर के यहाँ पे टिप पे यूरेथ्रा होता है। यूरेथ्रा में हम क्या करते हैं, यूरिन को अपनी बॉडी से एक्सपेल कर देते हैं थ्रू यूरेथ्रा, ठीक है। जहां पे इकट्ठा हो रहा है वो ब्लेडर है, ठीक है, गुब्बारे जैसी ब्ले, ब्लेडर होता है, गुब्बारे जैसा, ठीक है। तो किडनी से कुछ ट्यूब्स निकल रही हैं जो कि यूरिनरी, यूरिनरी ब्लैडर में लेके आ रही हैं और यूरिनरी ब्लैडर से हमारी बॉडी से बाहर निकाल देता है यूरेथ्रा। तो किडनी जो ट्यूब आ रही है उस ट्यूब का नाम है यूरेटर, जहां पे आ रही है वो यूरिनरी ब्लैडर, जहां से निकल रही है, जिस ऑर्गन से निकल रही है वो यूरेथ्रा।
अब फिल्ट्रेशन कैसे होती है? मैं कह रहा हूँ किडनी फिल्टर करती है, तो वो कैसे करती है? किडनी फिल्टर करती है with the help of nephrons. Nephrons क्या होते हैं? नेफ्रॉन्स कुछ नहीं है, ये इस तरह की आप एक स्ट्रक्चर मान लीजिए। इस स्ट्रक्चर में क्या होता है, यहाँ पे ये हमने फिल्टर लगा रखा है, तो जो भी चीज आएगी ये फिल्टर कर लेगी उस चीज को। फिल्टर कर लिया, इस फिल्टर का नाम होता है ग्लोमेरुल्स। और ये जो ग्लोमेरुल्स होते हैं, ग्लोमेरुलस, ये ग्लोमेरुलस एक बोमन्स कैप्सूल के अंदर कैप्चर्ड होते हैं। तो किडनी के अंदर ढेर सारे नेफ्रॉन्स होते हैं, यानी कि ये एक लगा हुआ है, ऐसा ही एक यहाँ पे लगा होगा, एक यहाँ पे लगा होगा, एक यहाँ पे लगा होगा, ऐसे ढेर सारे नेफ्रॉन्स होते हैं। और इसका काम क्या होता है, ये फिल्टर कर देता है और फिर कलेक्टिंग डक्ट के अंदर वो चीजें फिल्टर होती जाती हैं। ठीक है, तो किडनी की फंक्शनल यूनिट का नाम होता है नेफ्रॉन। एक किडनी मैनी फिल्टरिंग यूनिट से, यानी कि मैनी नेफ्रॉन से मिलकर बनी होती है और किडनी की शेप बीन के जैसी होती है। ठीक है, <clears throat> nephron क्या होता है? नेफ्रॉन के अंदर एक तो ट्यूब्स का मैस होता है और दूसरा एक फिल्टरिंग पार्ट होता है जिसको ग्लोमेरुलस कहते हैं। ग्लोमेरुलस जो है एक बोमेन्स कैप्सूल के अंदर एनक्लोज्ड होता है, इसके चारों तरफ एक बोमेन्स कैप्सूल लगा होता है। ग्लोमेरुलस के अंदर ढेर सारी ब्लड कैपिलरी होती हैं जो कि रीनल आर्टरी से अटैच की जाती हैं। ठीक है, फिल्ट्रेशन कैसे होती है, बस इतना याद कर लीजिए कि ग्लोमेरुलस कैसे फिल्टर कर रहा है। ये हाई प्रेशर का यूज करता है, हाई प्रेशर का यूज करता है वेस्ट को सेपरेट करने के लिए। तो यूरिन जो बनता है वो हाई प्रेशर की मदद से बनता है। ये आपको याद रखना है कि ग्लोमेरुलस के अंदर कौन सा मैकेनिज्म लग रहा है, तो आप सीधा आंसर कर देंगे हाई प्रेशर उसके अंदर लग रहा है। ठीक है, इससे ज्यादा आपको इसके अंदर जानने की जरूरत नहीं है। ठीक है, ये एक थोड़ा सा कि जो ब्लड है ग्लोमेरुलस के अंदर ब्लड कौन लेके आता है, एफरेंट आर्टीरियोल जो है वो ब्लड ग्लोमेरुलस के अंदर लेके आता है, और ग्लोमेरुलस से ब्लड को लेके कौन जाता है, वो इफरेंट आर्टीरियोल लेके जाती है। ये हमारा छोटा सा एक्सक्रीटरी सिस्टम का वो है, एनसीईआरटी में बस इतना ही दिया हुआ है। अगला चैप्टर हमारा ग्लैंड्स का है। देखिए ग्लैंड्स वाला चैप्टर जो है आपकी एनसीईआरटी के अंदर नहीं है, और जो सबसे इंपॉर्टेंट ग्लैंड्स हैं, सबसे इंपॉर्टेंट ग्लैंड्स मैं आपको साथ साथ कराता गया हूँ, जैसे कि थैलेमस के बारे में आपको मैंने बताया था, हाइपोथैलेमस बताया, पिट्यूटरी ग्लैंड के बारे में बताया, ये सारी चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी बताता चल रहा हूँ। यहाँ पे मैं सिर्फ जो सबसे इंपॉर्टेंट हैं मैं उनको कवर करता चलूँगा, बाकी आपको मैंने लिस्ट पूरी प्रोवाइड कर दी है इन नोट्स के अंदर, तो आपको जब भी फ्री टाइम मिले, अगर टाइम परमिट करता है तो इनको डिटेल में पढ़ लेना, वरना जो इंपॉर्टेंट है वो मैं यहाँ पे कवर करता चलूँगा। ठीक है, ये बहुत ही ज़्यादा फैक्चुअल टॉपिक है ग्लैंड्स का और हार्मोन्स का। तो देखिए ग्लैंड क्या होता है, ऐसा कोई भी ऑर्गन जो किसी सब्सटेंस को सिक्रीट करता है उसको ग्लैंड कहते हैं। ग्लैंड दो तरह के होते हैं, या तो ग्लैंड एंजाइम प्रोड्यूस करेगा या फिर ग्लैंड हार्मोन प्रोड्यूस करेगा। अगर वो एंजाइम को प्रोड्यूस करता है तो इसको पाइप की जरूरत पड़ी जरूरत पड़ती है या फिर नल्ली की जरूरत पड़ती है। मुझे पता नहीं नल्ली की स्पेलिंग यही होती है या नहीं, पर आप समझ गए होंगे। ठीक है, पाइप की जरूरत पड़ती है। तो एंजाइम को रिलीज करने के लिए उसको डक्ट की जरूरत पड़ती है और हार्मोन को रिलीज करने के लिए उसको डक्ट की जरूरत नहीं पड़ती है। ये जो हार्मोन है ये डायरेक्टली ब्लड में मिक्स कर दिया जाता है।
ठीक है, तो ऐसे ग्लैंड जो एंजाइम को रिलीज कर रहे हैं जिनको डक्ट की जरूरत होती है, इनको एक्सोक्राइन ग्लैंड कहते हैं। और ऐसे हार्मोन, ऐसे ग्लैंड्स जो कि हार्मोन रिलीज कर रहे हैं जो डक्टलेस होते हैं, उनको एंडोक्राइन ग्लैंड्स कहा जाता है। कुछ ग्लैंड ऐसे होते हैं जो कि एंजाइम भी प्रोड्यूस कर रहे हैं और हार्मोन भी प्रोड्यूस कर रहे हैं, जैसे कि पेनक्रियास। ये सब ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। पिट्यूटरी ग्लैंड के बारे में बता चुका हूँ, ये कहाँ पे पाया जाता है, ये आपके ब्रेन में पाया जाता है, हाइपोथैलेमस के पास। पिट्यूटरी ग्लैंड के अंदर तीन हिस्से होते हैं। इन तीन हिस्सों में जो सबसे, देखिए, एंटीरियर होगा, मिडल होगा और पोस्टीरियर होगा, ये तीन हिस्से होते हैं। इसके अंदर मैंने आपको अभी अभी थोड़ी सी देर पहले बताया कि एक follicle stimulating hormone pituitary gland release करता है, और जब ये फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन रिलीज होता है तो 10 से 13 साल की लड़कियों को ये पता चल जाता है, उनके शरीर को ये पता चल जाता है कि अब प्यूबर्टी आने का समय हो गया, अब वो एग्स प्रोड्यूस करेंगी और एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन को प्रोड्यूस करेंगी। तो ये जो फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन है ये कौन प्रोड्यूस करता है, ये पिट्यूटरी ग्लैंड प्रोड्यूस करता है। यहाँ से ये पैरा आप हटा लीजिएगा, पैरा नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो पिट्यूटरी ग्लैंड तीन हिस्सों में होता है, एंटीरियर, मिडल और पोस्टीरियर। एंटीरियर से कौन-कौन से हार्मोन निकलते हैं, एक तो फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ये आपको याद करना है। ग्रोथ हार्मोन निकलते हैं, थायराइड हार्मोन निकलते हैं, एड्रीनोकोर्टिकोइड निकलते हैं और ल्यूटेनाइजिंग निकलते हैं। जितना याद हो सके उतना याद करना, जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो मैंने कवर करा दिया था आपको। मिडल के अंदर से, मिडल पिट्यूटरी ग्लैंड से एक हार्मोन निकलता है जिसका नाम होता है मेलिनोसाइट। मेलिनोसाइट, मेलिनोसाइट। इसके साथ जैसे ही आपको मेलिनोसाइट याद आए तो देखिए आपको पेपर के अंदर क्या होगा, आपको ये वर्ड मिला होगा कि मेलिनोसाइट किस चीज को कंट्रोल करता है। तो आपको ये वर्ड याद रखने की जरूरत नहीं है कि मेलिनोसाइट वर्ड याद रहे दिमाग के अंदर। आपको क्या याद रखना है कि जैसे ही मेलिनोसाइट सुनो आपके दिमाग में मेलेनिन आ जाना चाहिए, मेलेनिन आ जाना चाहिए। मेलेनिन क्या होता है, ये आपकी स्किन का एक पिगमेंट होता है, स्किन का पिगमेंट होता है। और इस पिगमेंट का काम क्या होता है, सन से, सन से जो अल्ट्रावायलेट रेज आ रही हैं, यूवी रेज आ रही हैं, ये मेलेनिन पिगमेंट हमें उस यूवी रेज से प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। अगर ये मेलेनिन हमारी स्किन में नहीं होगा तो हमें स्किन कैंसर का खतरा रहता है, ठीक है। तो मेलेनोसाइट जो मिडल पिट्यूटरी ग्लैंड में होता है वो क्या करता है, वो मेलेनिन से, मेलेनिन को प्रोड्यूस करता है, ठीक है। किसी किसी जगह पे क्या होता है, मान लीजिए किसी की बॉडी है, ये उसकी बॉडी है, इस बॉडी में इस एरिया में मेलेनिन प्रोड्यूस नहीं हो रहा। मेलेनिन जो है वो डार्क कलर प्रोवाइड करता है हमारी स्किन को या ब्राउन कलर प्रोवाइड करता है हमारी स्किन को। तो अगर मेलेनिन प्रोड्यूस नहीं हो रहा तो क्या ये डार्क कलर की क्यों नहीं, ये पूरी की पूरी सफेद हो जाएगी। और इस कंडीशन को क्या कहा जाता है, इस कंडीशन को ल्यूकोडर्मा कहा जाता है। कुछ लोग इसको विटिलिगो भी प्रोनाउंस, विटिलिगो भी इसको बोला जाता है, ठीक है। तो ल्यूकोडर्मा किस केस में होता है, जब मेलेनिन की प्रोडक्शन नहीं हो रही होती उसको ल्यूकोडर्मा कहा जाता है। पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड के अंदर ऑक्सीटोसिन निकलता है और एंटी डायूरेटिक हार्मोन निकलता है। इसमें ऑक्सीटोसिन बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑक्सीटोसिन क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ऑक्सीटोसिन हार्मोन क्या करता है, ये लैक्टेशन में हेल्प करता है। लैक्टेशन का मतलब क्या है, जब कोई प्रेग्नेंट लेडी बच्चे को बर्थ देती है तो बच्चे को मदर्स मिल्क चाहिए होता है। तो मदर्स मिल्क जो होता है, मदर्स मिल्क प्रोड्यूस करने लगते हैं उनके जो ब्रेस्ट होती हैं। तो ये जो मदर मिल्क प्रोड्यूस करने वाला प्रोसेस होता है इसको लैक्टेशन कहा जाता है। तो ये जो है मिल्क प्रोड्यूस करने में हेल्प करता है। तो इसी वजह से जो गाय भैंस होती हैं, जो गाय भैंस के दूध निकाल रहे होते हैं, ठीक है, काव के जो दूध निकाल के आपके यहाँ पे लेके आ रहे हैं, अगर कभी गाय दूध नहीं दे रही होती, गाय दूध नहीं दे रही होती, भैंस दूध नहीं दे रही होती, तो उनको एक इंजेक्शन लगाया जाता है। उस इंजेक्शन में क्या होता है, उस इंजेक्शन में ऑक्सीटोसिन होता है। तो ऑक्सीटोसिन टोसिन क्या करता है, लैक्टेशन में हेल्प करता है। दूसरा क्या नाम है, इस ऑक्सीटोसिन को बर्थ हार्मोन भी कहा जाता है। बर्थ हार्मोन क्या कहते हैं, हमने रिप्रोडक्शन के टाइम पे पढ़ा कि वजाइना को बर्थ कैनाल भी कहते हैं। ये जो वजाइना है ये क्या करती है, ये कॉन्ट्रैक्शन प्रोड्यूस करती है, ये सिकुड़ती है ताकि जो यहाँ पे बेबी है वो धीरे धीरे सरक सरक के बाहर आ जाए। कॉन्ट्रैक्शन नहीं होगा तो ये जो बर्थ कैनाल है यहाँ से बेबी को निकालना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो फिर क्या करना पड़ता है, सिजेरियन या फिर सी सेक्शन करना पड़ता है, पेट का ऑपरेशन करना पड़ जाता है, ठीक है। तो ये जो कॉन्ट्रैक्शन नहीं होती, तो किसी किसी फीमेल के अंदर ये कॉन्ट्रैक्शन नहीं हो रही होती, तो उसको क्या करते हैं, उसको एक इंजेक्शन लगाया जाता है। उस इंजेक्शन के अंदर ऑक्सीटोसिन हार्मोन होता है और ये इंजेक्शन लगाने के बाद जो फीमेल है वो कॉन्ट्रैक्शन प्रोड्यूस करना चालू कर देती है और बेबी बाहर आने लग जाता है। इस इंजेक्शन का नाम होता है पिटोसिन इंजेक्शन, ठीक है। तो ये नॉर्मल डिलीवरी में हेल्प करता है, इसीलिए ऑक्सीटोसिन को बर्थ हार्मोन भी कहा जाता है। यहाँ पे ये लिखा हुआ है क्लियरली, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। डायूरेटिक क्या होता है, जिन चीज़ों से ज़्यादा टॉयलेट है उनको डायूरेटिक चीज़ कही जाती है। तो जो चीज़ ज़्यादा टॉयलेट आने से रोके उसको एंटी डायूरेटिक कहा जाता है, ठीक है। तो ये भी पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड करता है। ग्रोथ स्टिमुलेटिंग हार्मोन जो है वो ग्रोथ को कर देगा। अगर ग्रोथ स्टिमुलेटिंग हार्मोन बहुत ज़्यादा हो जाए तो क्या बीमारी होती है, तो बीमारी का नाम होता है एक्रोमेली, एक्रोमेगली या एक्रोमेली, जैसे भी आप इसको प्रोनाउंस करें। इसके अंदर क्या होता है, जो फेस है वो गोरिल्ला की तरह दिखने लग जाता है। और अगर ग्रोथ हार्मोन बहुत ही कम हो जाए तो ड्वार्फनेस हो जाती है। फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, एग और स्पर्म प्रोडक्शन की जो सिग्नल है वो ये देता है। ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन जो है वो भी एग और स्पर्म की प्रोडक्शन में हेल्प करता है। थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन थायराइड को स्टिमुलेट करता है। देखिए नाम से ही याद हो जाना चाहिए, thyroid stimulating hormone thyroid stimulate कर रहा है। ल्यूटेनाइजिंग में आपको याद रखना है कि एग और स्पर्म। फॉलिकल स्टिमुलेटिंग में आपको मैं ऑलरेडी याद करा चुका हूं, ठीक है। एड्री एड्रीनोकोर्टिकोइड हार्मोन जो है वो एड्रीनल ग्लैंड को स्टिमुलेट करता है।
फिर हम आ जाते हैं थायराइड ग्लैंड को। थायराइड ग्लैंड आपकी ट्रैकिया में पाया जाता है और ये थायरॉक्सिन हार्मोन को रिलीज करता है। ये थायरॉक्सिन हार्मोन क्या करता है, ये ग्रोथ हार्मोन को सिग्नल करता है कि ग्रोथ हार्मोन अब तू रिलीज होना चालू हो जा। तो थायराइड ग्लैंड जो है, थायराइड ग्लैंड का एक दूसरा काम क्या होता है, थायराइड ग्लैंड का दूसरा काम होता है आयोडीन का बैलेंस मेंटेन करना। तो अगर बॉडी के अंदर आयोडीन की डेफिशिएंसी होती है तो थायराइड ग्लैंड जो है वो सूज जाते हैं, थायराइड ग्लैंड के अंदर सूजन आ जाती है। तो थायराइड ग्लैंड कहाँ पाए जाते हैं, ट्रैकिया में पाए जाते हैं। ट्रैकिया कहाँ पे होती है, आपकी गर्दन में होती है, आपकी नेक में होती है। तो अगर थायराइड ग्लैंड सूज जाएंगे तो आपकी गर्दन भी सूज जाएगी और इस कंडीशन को गोइटर कहा जाता है। ठीक है, जब तुम्हारा thyroid gland, thyroid gland hormone को सिक्रीट नहीं करता है तो तुम्हारी बॉडी क्या कहती है, बॉडी कहती है इस थायराइड ग्लैंड की मुझे जरूरत क्या है, ये जो थायराइड ग्लैंड है ये तो टॉक्सिन का काम कर रहा है, टॉक्सिन का काम कर रहा है, मैं इसको मार देती हूँ। तो हमारी बॉडी अगर थायराइड ग्लैंड हार्मोन को सिक्रीट नहीं करेगा, बहुत ही कम सिक्रीट कर रहा होगा, तो हमारी बॉडी इस ग्लैंड को पॉइजन समझती है और अपने आप को खुद ही मार देती है। इसको हाशिमोतो बीमारी कहा जाता है। हास-, हाशिमोटो बीमारी के अंदर क्या होता है, थायराइड ग्लैंड खुद को सेल्फ डाइजेस्ट कर लेता है। गोइटर के अंदर क्या होता है, आयोडीन की कमी की वजह से थायराइड ग्लैंड स्वेल हो जाता है। थायराइड ग्लैंड थायरोक्सिन हार्मोन को प्रोड्यूस करता है। ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे कवर किया है। अगला होता है पैराथायराइड ग्लैंड, ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आप इसको एक बार पढ़ लेना कि कैल्शियम अमाउंट को ये कंट्रोल करता है। थाइमस ग्लैंड, थाइमस ग्लैंड क्या करता है, ये हमारे इम्यून सिस्टम को मेंटेन करने के काम आता है। पीनियल ग्लैंड, इसके अंदर आप बस ये याद करेंगे, ब्रेन के अंदर मैंने आपको एक हाइपोथैलेमस बताया था जिसकी कहानी बताई थी कि हिपोक्रेट लोग हैं, उन्हें भूख भी लग रही है, उन्हें प्यास भी लग रही है, उन्हें सेक्स डिजायर भी हो रही है, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो डिजायर वाली चीजें हैं वो कहाँ पे आती हैं, हाइपोथैलेमस ग्लैंड की वजह से होती हैं। फिर मैंने आपको थैलेमस के बारे में बताया था। थैलेमस क्या करता है, थैलेमस आपके रिप्रोडक्शन के लिए हेल्प करता है, रिप्रोडक्शन में हेल्प करता है। इसको याद कैसे कराया था, जब शादी हो जाती है तो थैला लेके ही आप बाजार में घूमते रहते हैं और घिया तोरई खरीदते रहते हैं, तो शादी होगी तभी तो रिप्रोडक्शन करेंगे आप, ठीक है। <clears throat> तो ये मैंने ब्रेन के अंदर हाइपोथैलेमस और थैलेमस आपको ऑलरेडी बताया था। एक पीनियल ग्लैंड और आप याद करेंगे ये भी ब्रेन में पाया जाता है। तो ब्रेन के अंदर हाइपोथैलेमस, थैलेमस, पीनियल ग्लैंड और साथ ही साथ पिट्यूटरी ग्लैंड, ये सारे पाए जाते हैं। पीनियल ग्लैंड मैं क्यों बता रहा हूँ, देखिए कई बार क्या होता है, हमारी एक बायोलॉजिकल क्लॉक बनी होती है, हमारी अचानक ही सुबह सात बजे छः बजे अपने आप ही आंख खुल जाती है, रात को दस ग्यारह बजे के बारह बजे के आसपास हमारी आंख अपने आप बंद होने लग जाती है, ठीक है। ये हमारी एक बायोलॉजिकल क्लॉक है। ये बायोलॉजिकल क्लॉक मेंटेन करने में कौन हेल्प करता है, पीनियल ग्लैंड हेल्प करता है। पीनियल ग्लैंड जो है ये थैलेमस के साथ कनेक्टेड होता है और जो बच्चे होते हैं ये बच्चों में पाया जाता है।
इसीलिए बच्चों को शुरू से एक रूटीन बनाना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है ताकि उनका पीनियल ग्लैंड अच्छे से काम करता रहे। जैसे जैसे बच्चा अडल्ट बनता है, जैसे जैसे बच्चा अडल्ट बनता है वैसे ही वैसे ये पीनियल ग्लैंड फाइब्रस टिश्यू के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। पीनियल ग्लैंड सेरोटोनिन और मेलेटोनिन हार्मोन को भी रिलीज करता है। मेलेटोनिन अगर आ जाएगा तो मेलेनिन याद रखेंगे, सेरोटोनिन आ जाएगा तो आपको ब्लड प्रेशर ये याद करना पड़ेगा, ठीक है। एड्रीनल ग्लैंड ये आपके किडनी के पास लोकेटेड होता है, ठीक है। ये आपके सेक्स हार्मोन प्रोडक्शन में काम करता है। एड्रीनल से आप याद करेंगे एड्रीनलिन, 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 एड्रीनलिन को हम फाइट, फ्लाइट एंड फॉरगेट, ठीक है, थ्री एफ हार्मोन भी कहते हैं, थ्री एफ हार्मोन भी कहते हैं। इसका मतलब क्या है, जब भी कोई डेंजर की सिचुएशन आती है तो कुछ आदमी का नेचुरल इंस्टिंक्ट होता है कि मैं लड़ जाऊं इसके साथ, ठीक है। वो काम कौन करवाता है, एड्रीनलिन कराता है। जब कोई डेंजरस सिचुएशन आती है तो कुछ लोगों का नेचुरल इंस्टिंक्ट करता है कि मैं यहां से भाग जाऊं, I should run away from this place. तो ये फ्लाइट वाला सिग्नल कौन देता है, ये एड्रीनलिन देता है। फॉरगेट का मतलब क्या होता है कि भाई मैं जो भी खराब चीज़ हुई थी मैं उसको भूल ही गया, मेरे को याद ही नहीं कि मेरे साथ क्या हुआ है, तो वो कौन कराता है, वो एड्रीनलिन कराता है, ठीक है। तो एड्रीनलिन एक सोर्स ऑफ एनर्जी का काम करता है। इसके साथ हमारा ये जो ग्लैंड्स वाला चैप्टर था ये भी खत्म हो गया। इसके जो इंपॉर्टेंट पोर्शन था वो मैंने यहाँ पे कवर किया है। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं और आपको लग रहा है कि हम आपकी प्रिपरेशन में आपकी मदद कर रहे हैं, आपकी प्रिपरेशन में वैल्यू ऐड कर रहे हैं, तो आप इस यूपीआई आईडी पर हमें कुछ सहयोग कर सकते हैं पैसे डोनेट करके। ये अमाउंट कितनी भी हो सकती है, ग्यारह रुपये, इक्कीस रुपये, इक्यावन रुपये, आपके द्वारा डोनेट की हुई हर एक अमाउंट हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा हमें सपोर्ट प्रोवाइड करेगी। ये रिक्वेस्ट सिर्फ उन लोगों के लिए है जो कि सक्षम है, जो कि केपेबल हैं हमें डोनेट करने के लिए। अगर आप डोनेट नहीं भी कर सकते तो भी किसी तरह का गिल्ट नहीं है, आप बस वीडियो से अच्छे से सीखते रहिए। वीडियो पे आप अपना लाइक कीजिए, कमेंट छोड़िए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। पीडीएफ आप हमारे Telegram Channel से डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे मैराथन सेशन का ये जो आखिरी चैप्टर है ये है आइज़ का, ठीक है। तो आइज़ का वेट होता है सात ग्राम का। आइज़ जो है वो एक तरह की फोटो रिसेप्टर होती है। फोटो का मतलब लाइट, तो आइज़ जो है हमारी वो लाइट को रिसीव करती हैं और फिर उसके बाद ब्रेन तक वो सिग्नल पहुंचा देती है। ब्रेन तक सिग्नल कैसे पहुंचाएगी, ऑप्टिक नर्व को यूज करेगी वो। ऑप्टिक नर्व ब्रेन तक सिग्नल पहुंचा देगा और ब्रेन ये डिसाइड कर लेगा कि हम क्या देख रहे हैं, ठीक है। ब्रेन जो है उसको ये पता चल जाएगा कि हमारे सामने जो विजुअल चीज़ है जो दिखाई दे रही है वो क्या है, वो ब्रेन इंटरप्रेट करता है ऑप्टिक नर्व का यूज करके। तो आईज क्या है, वो लाइट को लेके बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती हैं, इसलिए आईज को फोटो रिसेप्टर कहा जाता है। इनकी तीन लेयर हैं, ये सिर्फ आप नाम याद कर लीजिए और ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं है।
ठीक है, स्क्लेरा ये सबसे बाहर का पार्ट होता है, फिर उविया या फिर कोरोइड और लास्ट में रेटिना। ठीक है, सिर्फ आप इसको याद कर लीजिए, जो याद करने वाला है, जो समझाने वाला है वो मैं बताते चल रहा हूँ। आपकी आंखों का जो सबसे फ्रंट का पार्ट होता है उसको कॉर्निया कहा जाता है। ये एक तरह की ट्रांसपेरेंट खिड़की होती है। कॉर्निया से जो लाइट है वो आपकी आंख के अंदर एंटर करती है और लाइट की बेंडिंग हो जाती है। तो जो कॉर्निया है वो क्या करता है, आपकी लाइट की बेंडिंग करता है और आपकी आंख के अंदर लाइट को आने देता है। कॉर्निया जो है वो कॉन्वेक्स शेप का होता है, ये आपको याद रखना है। कॉर्निया के ठीक पीछे एक कलर वाला हिस्सा होता है, ये कॉर्निया है, कॉर्निया के ठीक पीछे एक हिस्सा होता है जो हमारी आंख को कलर दे रहा होता है कि आंख किस कलर की होगी, वो हिस्सा आइरिस होता है। ये ठीक कॉर्निया के पीछे होता है और कलर्ड पार्ट होता है। प्यूपिल क्या करता है, प्यूपिल ये डिसाइड करता है कि कितनी रोशनी आएगी। तो आपने कई बार देखा होगा जब आप अंधेरे कमरे से एकदम से उजाली जगह में जाते हैं, अंधेरे कमरे से आप बाहर निकल गए और बाहर सन चमक रहा है, तो क्या होता है, अंधेरे कमरे में बिल्कुल भी लाइट नहीं थी और आपके बाहर निकले हैं तो वहां पे ढेर सारी लाइट है, आपको देखने के लिए बहुत ही कम लाइट की जरूरत है, तो आपकी आंखें अपने आप ही बंद होने लग जाती हैं, आप उसको आंखों को एकदम भींच लेते हैं, पिचका लेते हैं। ठीक है, ये क्यों हो रहा है, क्योंकि आपकी प्यूपिल जो है वो रेगुलेट कर रही है कि कितनी रोशनी आपकी आंख के अंदर घुसे। वो नहीं चाहती कि ढेर सारी रोशनी आपकी आंख के अंदर घुस जाए, इसीलिए वो क्या कर देती है, आपकी आंखों को एकदम छोटा कर देती है। प्यूपिल जो है ज्यादा रोशनी को नहीं आने देती। ऐसे ही जब आप उजाले कमरे से अंधेरे वाले कमरे में जाते हैं तो आपको चीजें दिखाई बहुत ही मुश्किल से देती हैं, बहुत डार्कनेस है यहाँ पे, उसको ज्यादा लाइट चाहिए होती है, तो वो क्या करती है, वो आपकी आंखों को चौड़ा कर देती है, वाइड कर देती है, ताकि ज्यादा रोशनी आपकी आंखों में घुसे और आपको दिखाई देने लगे। तो ये काम कौन करता है, ये प्यूपिल करता है। ठीक है, प्यूपिल रेगुलेट करता है लाइट को एंटर करने का। ये कहाँ पे स्थित होता है, ये कॉर्निया और आइरिस के बीच में होता है। ठीक है, प्यूपिल बेसिकली जो कॉर्निया और आइरिस के बीच का जो एरिया होता है वहां पे एक वाटरी फ्लूइड होता है जिसको एक्वस ह्यूमर कहा जाता है। ये आपको याद रखना है। आइरिस और प्यूपिल हम देख चुके हैं, सबसे आगे कॉर्निया, कॉर्निया के बाद कलर्ड हिस्सा आइरिस का, फिर प्यूपिल आ गया। ठीक है, फिर हम देखेंगे आइरिस और प्यूपिल के बाद यहाँ पे, यहाँ पे एक बाय कॉन्वेक्स लेंस लगा होता है। यहाँ पे क्या लगा होता है, एक बाय कॉन्वेक्स लेंस लगा होता है। ये लेंस क्या करता है, ये लेंस इमेज प्रोड्यूस करने में जो हम देख रहे हैं उसकी एक इमेज बना देता है, उसकी इमेज बना देता है। और किसके ऊपर बनाता है, ये एक पर्दा होता है, पर्दा, पर्दे का नाम होता है रेटिना। रेटिना के ऊपर ये जो हमारा बाय कॉन्वेक्स लेंस है ये एक इमेज को प्रोड्यूस कर देता है। और ये जो इमेज प्रोड्यूस हुई है ये इमेज ब्रेन तक कौन पहुंचा देती है, ऑप्टिक नर्व। ऑप्टिक नर्व जो है वो ब्रेन तक इस इमेज को पहुंचा देती है कि हम क्या इमेज देख रहे हैं। ठीक है, तो ये जो लेंस है, बाय कॉन्वेक्स लेंस है, ये कैसी इमेज बनाता है, रेटिना के ऊपर जो इमेज बनेगी वो कैसी होगी, वो इन्वर्टेड होगी और रियल होगी। फिजिक्स के लेक्चर के अंदर मैं इसके बारे में आपको अच्छे से समझा चुका हूं।
रेटिना स्क्रीन होती है जहां पे इमेज जो बन रही है वो रेटिना पे बनती है। ये लाइट सेंसिटिव होती है और आपकी आंख का, ये अगर आपकी आंख है तो आपका आंख का ये पीछे वाला हिस्सा जो है ये रेटिना कहलाया जाता है। फिजिक्स के लेक्चर में आपने आई होप ये देख लिया होगा। सीलियरी मसल्स क्या होती है? जो आपकी लेंस है, लेंस की देखिए लेंस यहाँ पे है, हो सकता है इस लेंस को एडजस्ट करने के लिए थोड़ा सा आगे जाना पड़े, थोड़ा सा ऊपर नीचे जाना पड़े। आगे जाने के लिए इसको हेल्प करती है सीलियरी मसल्स, ठीक है। लेंस की शेप को डिटरमाइन कौन करती है? सीलियरी मसल। उसकी फोकल लेंथ को कौन डिटरमाइन करती है? सीलियरी मसल। आगे पीछे जाने से फोकल लेंथ चेंज होती है। फिर उसके बाद आता है आपका एक और एक लिगामेंट आता है जिसका नाम होता है सस्पेंसरी लिगामेंट। सस्पेंसरी लिगामेंट क्या करता है? ये लेंस को अपनी जगह पे मेंटेन करने में हेल्प करती है। लेंस ज़्यादा ऊपर नीचे ना जाए उस चीज़ को रोकती है। सीलियरी मसल्स इसको फोकल लेंथ एडजस्ट करने में हेल्प करती है, लेकिन बाद में लेंस जो है वो अपनी जगह पे रहे उसमें कौन हेल्प करता है? सस्पेंसरी लिगामेंट करती है। ये इलास्टिक के जैसी होती है और लेंस को अपनी जगह पे ही रखने की कोशिश करती है। ये सीलियरी मसल्स और लेंस दोनों को सपोर्ट प्रोवाइड करती है। ऑप्टिक नर्व क्या करती है? आप जो भी देख रहे हैं रेटिना पे जो भी इमेज बन रही है वो आपके ब्रेन तक कौन लेके जाएगा? ऑप्टिक नर्व लेके जाएगी। एक ब्लाइंड स्पॉट होता है हमारी आंख के अंदर। ये ब्लाइंड स्पॉट क्या होता है? ये बेसिकली वो एरिया होता है जहां पे कोई भी सेंसरी ऑर्गन नहीं होता। तो यहाँ पे जो भी हो रहा है वो हमारे ब्रेन तक उसकी इंफॉर्मेशन नहीं पहुंचती। ये एरिया कौन सा है? ये एरिया वो होता है जहाँ पे ऑप्टिक नर्व रेटिना के साथ मिल रही होती है, उस एरिया को ब्लाइंड स्पॉट कहते हैं। आईलिड, आपकी आंखों की जो आईलिड होती है वो क्या करती है? आपको धूल मिट्टी से बचाती है। जैसी कोई धूल मिट्टी आएगी आपकी आईलिड अपने आप बंद हो जाती है। ये कुछ डिफेक्ट हैं। इन तीन डिफेक्ट के बारे में हम ऑलरेडी फिजिक्स की क्लास के अंदर बात कर चुके हैं, चार डिफेक्ट के बारे में, इनफैक्ट एस्टिग्मेटिज्म के बारे में आप वहां से देख लीजिएगा। कैटरेक्ट क्या होता है? कैटरेक्ट क्या होता है? आपकी लेंस के ऊपर एक ओपेक पर्दा पड़ जाता है। आपका लेंस जो है वो थोड़ा सा उसके ऊपर एक ओपेक पर्दा पड़ जाता है सफेद कलर का। इसको सफेद मोतिया कहा जाता है हिंदी में। इसकी करेक्शन के लिए इसकी सर्जरी करानी पड़ती है। जैसे ये सफेद पर्दा पड़ा है ऐसे ही काला पर्दा भी पड़ जाता है जिसको काला मोतिया कहा जाता है, जिसका नाम होता है इंग्लिश में ग्लाउकोमा। ये क्यों होता है? जब आपकी आंख के अंदर एक्वस ह्यूमर ज्यादा प्रोड्यूस होने लग जाता है या फिर जो स्क्लेम नाम की चीज होती है उसके अंदर ज्यादा ब्लॉकेज हो जाती है, तो उस टाइम पर क्या होता है, जो फोटो रिसेप्टर्स हैं, जो लाइट को रिसीव करने वाली चीजें होती हैं, वो मर जाती हैं, जिसकी वजह से अंधे हो जाते हैं। ठीक है, तो उसको काला मोतिया कहा जाता है। ये सफेद मोतिया है और ये काला मोतिया। एक होता है स्ट्रेबिस्मस। स्ट्रेबिस्मस के अंदर इसको आपने भेंगा जो कहा जाता है, स्क्विंट आईज, यानी कि देख कहीं रहा है और बात कहीं कर रहा है, वो उसको स्ट्रेबिस्मस कहा जाता है। इसके अंदर जो आपकी आई बॉल होती है वो एक साइड में चली जाती है। और ऐसा क्यों होता है? आपकी जो मसल्स हैं उनकी लेंथ बदल गई। जो मसल्स आपके आई बॉल को अपनी जगह पे रखती हैं वो मसल्स एक जगह ज़्यादा स्ट्रांग है, दूसरी जगह वीक है, जिसकी वजह से वो स्ट्रांग की तरफ चली गई। तो इससे आपकी आई बॉल टेढ़ा देखने लग जाती है। इसको करेक्ट करने के लिए ऑपरेशन कराना पड़ता है। एक और बीमारी है जिसको कुकरे कहा जाता है हिंदी में और इंग्लिश में जिसका नाम होता है ट्रकोमा। ट्रकोमा इसके अंदर क्या होता है, जो आपकी कंजक्टिविटा हो, कंजक्टिवा होता है या कॉर्निया होता है, उसके अंदर सूजन आ जाती है। सूजन क्यों आती है? इसकी वजह से आती है। ये एक बैक्टीरिया होता है क्लिमिडिया ट्रैकामोटिस। ये जो बैक्टीरिया होता है इसकी वजह से सूजन आ जाती है आपकी कंजक्टिवा और कॉर्निया में, जिससे बहुत ज़्यादा पेन होता है और आपकी आंखों से पानी आने लगता है। तो इसको अगर तुरंत ही ठीक करना है तो आपको तुरंत ही एंटीबायोटिक्स ले लो, ये जल्दी ठीक हो जाएगा। अगर आपने एंटीबायोटिक्स लेने में देर कर दी या एंटीबायोटिक्स आपके ऊपर काम नहीं कर रहे तो सर्जरी करानी पड़ती है। इसके साथ हमारा आई वाला चैप्टर भी खत्म और ये जो हमारा मैराथन सेशन है बायोलॉजी का ये भी खत्म हो गया। मेरी कोशिश रही है कि ज़्यादातर चीज़ें आपको लेक्चर में ही याद हो जाएं। बाकी आप जनरल नॉलेज की जो लूसेंट आती है उस लूसेंट के अंदर बायोलॉजी वाले सेक्शन को अगर आप देखेंगे तो आप पाएंगे कि कम से कम हमने 80% के आसपास सिलेबस कंप्लीट कर लिया है। जो 20% रह गया है वो फैक्चुअल है और ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। मैंने बेसिकली एनसीईआरटी को कवर किया है, ठीक है। तो जो 20% रह गया है वो आप लूसेंट से कवर करेंगे। एक बारी मैं सजेस्ट करूंगा आप लूसेंट ज़रूर पढ़ लें, क्योंकि हैंड रिटन नोट्स के अंदर हर एक फैक्ट को नहीं लिखा जा सकता। बहुत सारे फैक्ट हमसे छूट जाते हैं एनसीईआरटी पढ़ते हुए, कुछ चीज़ें हमें लगती है इंपॉर्टेंट नहीं है और हम नोट्स नहीं बना पाते, लेकिन लूसेंट के अंदर वो सब लिखा है। लूसेंट पढ़ना आपके लिए आसान क्यों हो जाएगा? क्योंकि 80% फैक्ट हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। तो इसके साथ हमारा ये सेशन यहीं पे ख़त्म होता है। Thank you.